हेलो एवरीवन, राधे राधे। आज आप लोगों के CA final FR के सिलेबस का लास्ट लेक्चर है। अभी तक हमने पूरे एफआर के सिलेबस में अकाउंटिंग करना हर एक चीज़ सीख ली है डिटेल के अंदर। तो आज के इस लेक्चर में मैं आप लोगों को दो चैप्टर कंप्लीट करवाने वाला हूं जो कि प्योर थियोरेटिकल चैप्टर है, बिल्कुल फालतू के कचरा चैप्टर है मैं जिन्हें बोलूँगा, जिसमें आपको कुछ अलग सीखना नहीं है, कोई अकाउंटिंग वगैरह कुछ नहीं सीखनी है। जो भी अकाउंटिंग, जो भी इंडेक्स, सब कुछ आपको पढ़ने थे वो ऑलरेडी आप पढ़ चुके हो। ये दोनों चैप्टर्स एकदम कंप्लीट कचरा है, थियोरेटिकल है। तो सर क्या करेंगे पढ़ के? भाई सिलेबस में तो एग्जाम में एक आध क्वेश्चन देखने को मिलेगा, लेकिन इनको बस सिर्फ थियोरेटिकल है, जितना मैं पढ़ाऊंगा उतना सुन लेना और आगे बढ़ जाना। इनमें कोई दिमाग मत लगाना कि इनमें ज़्यादा दिमाग लगाने बैठो। तो आज अपन अपने इस लेक्चर में इन दोनों चैप्टर्स को फटाफट से कंप्लीट करते हैं, फिर मैं आप लोगों को गाइडेंस वगैरह सब चीज़ें दूंगा, बताऊंगा कि अब आगे किस तरीके से आप स्ट्रेटेजी रखेंगे। तो आज लास्ट लेक्चर है, तो आप मोटिवेशन रखिए और अच्छे से आज के लेक्चर में खुश होकर पढ़ाई करिए, क्योंकि ये दोनों चैप्टर कचरा है तो ज़्यादा दिमाग भी नहीं लगाना है, ठीक है। बाकी आपको पता है आपके एफआर का सिलेबस कितना वास्ट है, अभी तक आपने पढ़ा है, आपने समझा है, तो आपको समझ आया होगा क्या ही सिलेबस है इस सब्जेक्ट का। तो आज लास्ट लेक्चर है तो इसे थोड़ा सा और खुशी से लास्ट लेक्चर को झेल लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट करे। सबसे पहले professional and ethical duty of a chartered accountant. तो ये चैप्टर आपको क्या सिखाने वाला है? देखिए इस चैप्टर में कोई अकाउंटिंग वगैरह नहीं सीखनी, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया प्योर थियोरेटिकल चैप्टर है, सिर्फ ज्ञानबाजी की बातें होंगी। फालतू ज्ञानबाजी की बातें करेंगे तो वो सुनते रहना मस्त आराम से, कोई ज़्यादा दिमाग लगाना मत। चार्टर्ड अकाउंटेंट की प्रोफेशनल और एथिकल ड्यूटी की बात करेगा। आप सीए बन चुके हो, आप अपने आप को सीए फील करो एक बार कि आप सीए बन गए हो, और सीए बनने के बाद फिर आपकी प्रोफेशनल और एथिकल ड्यूटी क्या होंगी, प्रोफेशनल और एथिकल ड्यूटी क्या होंगी एज अ सीए। सीए बनने के बाद आपके मन में आता रहा हो बस काश एक बार मैं सीए बन जाऊं, धड़ल्ले से मैं साइन मारता फिरूंगा, किसी भी बैलेंस शीट पे साइन मार दूंगा, लोगों से पैसा लूंगा। तो यहाँ पे ये जो चैप्टर है आपको ज्ञान देगा कि ऐसा आपको नहीं करना है, आपके कुछ समाज के लिए नैतिक प्रिंसिपल्स भी है, नैतिक सिद्धांत भी हैं आपके, कुछ एथिकल ड्यूटी बताएगा कि ऐसे नहीं चलना। आप सीईओ तो फिर आपको एक बाउंडेशन में, एक लिमिटेशन में काम करना पड़ेगा, आपकी समाज के लिए दायित्व आ जाएंगे, आपके ड्यूटीज आ जाएंगी समाज के लिए काम करने की। तो उस वक्त आपको सोच समझ के अपने दिमाग को काम लेते हुए ढंग से काम करना पड़ेगा, प्रोफेशनल बिहेवियर दिखाना पड़ेगा। तो इस तरीके के कुछ ज्ञान की बातें करेगा। मैं आपको बता दूं इस चैप्टर का अपन इंट्रोडक्शन जो समझ रहे हैं, ये जो चैप्टर है ना आपके पास सीए फाइनल जो ऑडिट वाला सिलेबस है, ऑडिट एक सब्जेक्ट है आपके पास, ऑडिट के सब्जेक्ट के अंदर ये पूरा का पूरा एक डिटेल्ड चैप्टर है प्रोफेशनल एथिक्स करके, पूरा एक डिटेल्ड चैप्टर है, वास्ट चैप्टर है, अच्छे खासे मार्क्स का आता है ऑडिट सब्जेक्ट के अंदर आपके पास ये, वहाँ इसको आप पूरा डिटेल में पढ़ने वाले हो। यहाँ पे उसका कुछ पोर्शन उठा के बिना बात में डाला है इन्होंने। तो जिन स्टूडेंट्स ने ऑडिट सब्जेक्ट ऑलरेडी पढ़ रखा होगा उनको पता है ये सारी चीज़ें, उनको कुछ समझ में ऐसा नहीं लगेगा कि कोई नई चीज़ पढ़ रहे हैं, उनके लिए बिल्कुल नॉर्मल है, बिल्कुल फालतू सा कंटेंट है।
जिन्होंने ऑडिट नहीं पढ़ा है तो उनको मैं जितना यहाँ रेलिवेंट आपके लिए पोर्शन है जो इंस्टीट्यूट ने आपके सिलेबस में एफआर में डाला है उतना मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, कोई डिटेल के अंदर नहीं है, जितना मैं पढ़ाऊंगा उतना सुनना। आप बोलो कि सर इसमें ये भी हो सकता है, वो सब ऑडिट सब्जेक्ट की बात है। ऑडिट में बहुत अच्छा खासा लंबा चौड़ा चैप्टर है, वहाँ डिटेल में पढ़िएगा आप लोग, ठीक है। तो अब इसमें एक चार्टर्ड अकाउंटेंट की Professional और Ethical Duty की बात करी गई है। सर अकाउंट्स में Professional और Ethical Duty कैसे? बिल्कुल बिल्कुल है अकाउंटिंग में Professional Ethical Duty. आप चार्टर्ड अकाउंटेंट बन के एक कंपनी में जॉब करने जाते हो, वहाँ नौकरी करते हो, वहाँ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स आपको कंपनी के बनाने हैं, वहाँ आपको अकाउंटिंग करनी है, तो वहाँ आप घपला नहीं करो, वहाँ आप घपला नहीं करो, घपलेबाजी ना करो, फ्रॉड वगैरह ना करो, वहाँ आप मिस इन्फॉर्मेशन ना प्रेजेंट करो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में किसी के दबाव में आकर। इसलिए इंस्टीट्यूट ने आप लोगों को बोला कि आपकी एक Professional और Ethical Duty बनती है, आपको अपने एथिकल प्रिंसिपल्स ध्यान रखने पड़ेंगे, आपको अपने नैतिक सिद्धांत जिन्हें आप बोलते हो, हिंदी में मैं बोलूँ प्योर हिंदी में तो नैतिक सिद्धांत, समाज के लिए भी आपके दायित्व आपको पता होने चाहिए, यानी सोसाइटी के लिए आप कुछ कर रहे हो। ये चार्टर्ड अकाउंटेंट बन गए इसका मतलब ये नहीं कि अब आपको खुली छूट मिल गई कुछ भी करोगे आप, ऐसा नहीं है। आपको फिर सोसाइटी को देखना पड़ेगा क्योंकि सोसाइटी आप पे ट्रस्ट करती है। एक बार पीएम सर ने बोला था, हमारे मोदी जी ने, आपको याद हो तो सीएडी पर जब फंक्शन हुआ था तो पीएम सर चीफ गेस्ट थे वहाँ पे मोदी जी, और उन्होंने बोला था कि एक चार्टर्ड अकाउंटेंट के सिग्नेचर की एक प्रेसिडेंट के सिग्नेचर से भी ज़्यादा वैल्यू है। और उसके पीछे का रीज़न यही है क्योंकि इसको सोसाइटी पूरा बिलीव करती है चार्टर्ड अकाउंटेंट पे, तो आपकी एक एथिकल ड्यूटी भी बनती है। तो बस वही सब बातें करेगा। तो इंट्रोडक्शन में मैंने यही लिखा है कि एक चार्टर्ड अकाउंटेंट की ड्यूटी है कि उसको पब्लिक इंटरेस्ट में काम करना है, समाज के लिए उसको काम करना है। ऐसा नहीं है कि जिस कंपनी ने मेरे को एम्प्लॉय किया है, मैं जिस कंपनी के अंडर नौकरी कर रहा हूँ उसकी गुलामी करूँ। मेरा कंपनी का बॉस मुझे बोलता है कि यार तू एक काम करना, इसका ट्रीटमेंट ये दिखा दे, इंडिया जबकि कुछ और बोलता है। तो ऐसा नहीं है, मुझे समाज के लिए पब्लिक इंटरेस्ट के लिए काम करना है। पब्लिक इंटरेस्ट का मतलब स्टेक होल्डर्स के लिए काम करना है। सर स्टेक होल्डर्स कौन होते हैं? स्टेक होल्डर्स में कंपनी के यूजर्स, कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट के यूजर्स, यानी कंपनी जिन जिन लोगों को इंपैक्ट कर सकती है, यानी शेयर होल्डर्स, एम्प्लॉइज या कोई third party, creditor, debtors, bank, कोई भी आ जाएगा उसके अंदर जिसको कंपनी की इंफॉर्मेशन अफेक्ट कर सकती है। इसके अलावा Professional बॉडी आईसीआई, यानी जो आप काम कर रहे हो, आप मान लीजिए किसी कंपनी में नौकरी करने गए, वहां पे आप कंपनी के जो डायरेक्टर हैं उसकी बातों में आके आपने गलत इंफॉर्मेशन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में दे दी। उसके बाद क्या हुआ, कभी मान लीजिए वो पोल खुल गई, मार्केट में ये बात लीक हो गई कि इस फलाना चार्टर्ड अकाउंटेंट ने इस कंपनी की बुक्स में घपलेबाजी करी थी, इमेज किसकी खराब होगी, इंस्टीट्यूट की इमेज खराब होगी, Professional बॉडी आईसीआई की, जिसने आपको सीए बनाया कि ये कैसे सीए बना रही है। समझ में आ रही है बात? तो एक चार्टर्ड अकाउंटेंट की ड्यूटी है कि वो पब्लिक इंटरेस्ट में काम करे, ना कि एक एम्प्लॉइंग ऑर्गेनाइजेशन जिसके लिए वो काम, जिसकी वो नौकरी कर रहा है कुछ पैसों के लिए, तो उसकी गुलामी ना करे वो, ठीक है, उसकी बाउंडेशन में ना आए, उसे पूरे पब्लिक इंटरेस्ट को ध्यान में रखना है, ये बात करी गई।
तो इसके लिए इंस्टीट्यूट ने, जो हमारा प्यारा इंस्टीट्यूट है आईसीएआई, उसने कुछ कोड ऑफ एथिक्स में कोड ऑफ एथिक्स बनाया, एक कोड ऑफ एथिक्स करके उन्होंने रिलीज किया, जिसके अंदर कुछ फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ऑफ एथिक्स बताए गए जो हर एक चार्टर्ड अकाउंटेंट को कंप्लाई करने पड़ेंगे। फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ऑफ एथिक्स का मतलब है नैतिक सिद्धांत दिए। हमारे इंस्टीट्यूट ने कुछ नैतिक सिद्धांत दिए। नैतिक सिद्धांत यानी आपको ये चीज़ें एक चार्टर्ड अकाउंटेंट में होनी चाहिए, एक चार्टर्ड अकाउंटेंट को कैसे बिहेव करना चाहिए, वो सब बातें उसमें लिखी हुई है। फंडामेंटल प्रिंसिपल्स दिए एथिक्स के कि एक चार्टर्ड अकाउंटेंट को इस तरीके का व्यवहार करना चाहिए, इस तरीके की प्रैक्टिस करनी चाहिए, इस तरीके से काम करना चाहिए। ठीक है, कुछ गाइडलाइंस दी इंस्टीट्यूट ने, फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ऑफ एथिक्स जिन्हें बोला जाता है। हर एक चार्टर्ड अकाउंटेंट को उन फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ऑफ एथिक्स को कंप्लाई करना पड़ेगा। ये रिलीज किसने करें? इंस्टीट्यूट ने। कैसे? कोड ऑफ एथिक्स करके एक उन्होंने इशू किया है प्रोनाउंसमेंट, जिसके अंदर उन्होंने कुछ फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ऑफ एथिक्स दिए। क्यों दिए? ताकि अकाउंटेंसी प्रोफेशन का ऑब्जेक्टिव अचीव हो सके। चार्टर्ड अकाउंटेंट का पर्पज है कि वो इंश्योर करे कि जो भी अकाउंटेंसी हो रही है वो ट्रू एंड फेयर व्यू हो रहा है उसमें रिफ्लेक्ट, ताकि यूजर सही डिसीजन मेकिंग कर सके। तो अकाउंटेंसी का प्रोफेशन, अकाउंटेंसी प्रोफेशन का ऑब्जेक्टिव अचीव किया जा सके, इसलिए इंस्टीट्यूट ने fundamental principles of ethics release करे जो कि हर एक चार्टर्ड अकाउंटेंट को कंप्लाई करने हैं। इसके बाद देखिए, जब चार्टर्ड अकाउंटेंट उन फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ऑफ एथिक्स को कंप्लाई करने जाएगा, मान लीजिए मैं एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, मैं एक कंपनी में नौकरी कर रहा हूँ, मैंने देखा कि मेरे कुछ फंडामेंटल प्रिंसिपल्स हैं, मेरे कुछ नैतिक सिद्धांत हैं। आप बोलते हो ना किसी के मॉरल वैल्यूज है, मेरे प्रिंसिपल्स होते हैं ना, हर एक इंसान के अपने प्रिंसिपल्स होते हैं, हर इंसान अपने प्रिंसिपल्स पर चलता है, उसके कुछ ना कुछ तो प्रिंसिपल्स होते ही होते हैं। चाहे कितना ही बर्बाद आदमी हो, वो बर्बाद होगा तो भी उसके बर्बादी के प्रिंसिपल्स होंगे, पर होंगे जरूर कुछ ना कुछ। ऐसे ही एक चार्टर्ड अकाउंटेंट के लिए फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ऑफ एथिक्स बताए गए, मॉरल वैल्यूज बताई गई कि उसको ये ये फॉलो करना है। लेकिन जब एक chartered accountant moral values follow करने जाएगा, नैतिक सिद्धांत फॉलो करने जाएगा, तो उसके रास्ते में कुछ कठिनाइयां आएंगी। उसे क्या करना पड़ेगा? उन कठिनाइयों को पार करना पड़ेगा। आपने सुना है ना, जब आप सच्चाई के रास्ते पे चलते हैं तो आपके सामने बहुत सारी कठिनाइयां आती हैं। तो आपको क्या करना पड़ेगा? उन कठिनाइयों को ओवरकम करना पड़ेगा, तब जाके आपकी जीत होगी। ठीक है, आप समझते हैं ये चीज़। तो सच्चाई के रास्ते पे चलिए। तो इंस्टीट्यूट ने बोला अब फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ऑफ एथिक्स जब चार्टर्ड अकाउंटेंट फॉलो करने जाएगा, अपने एथिकल प्रिंसिपल्स को फॉलो करने जाएगा, तो हो सकता है उसके सामने कुछ कठिनाइयाँ आए, उसके सामने कुछ खतरे आए, कुछ उसको डर महसूस हो, ठीक है, थ्रेट्स जिसे बोला गया है इंग्लिश में, उसके सामने कुछ कठिनाइयां आएंगी। तो चार्टर्ड अकाउंटेंट को वो कठिनाइयां, वो थ्रेट्स आइडेंटिफाई करने पड़ेंगे कि मेरे सामने क्या-क्या कठिनाइयां हैं इन फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ऑफ एथिक्स को फॉलो करते वक्त। अगर मैं सच्चाई के रास्ते पे चलता हूं तो मेरे को क्या-क्या कठिनाइयां, क्या-क्या थ्रेट्स फेस करने को पड़ सकते हैं। अब मैं इन थ्रेट्स को, इन कठिनाइयों को ओवरकम कैसे कर सकता हूं, इनको एड्रेस मैं कैसे कर सकता हूं, वो चार्टर्ड अकाउंटेंट को देखना पड़ेगा और उसके बाद उसको फिर अपने एथिकल प्रिंसिपल्स पे चलना रहेगा। तो वो सब बातें आपको सीखनी है। इसके बाद देखिए लिखा है मैंने, अगर चार्टर्ड अकाउंटेंट ने अपने एथिकल प्रिंसिपल्स को फॉलो नहीं किया, चार्टर्ड अकाउंटेंट ने अपने एथिकल प्रिंसिपल्स को फॉलो नहीं किया, चार्टर्ड अकाउंटेंट मैंने सोचा इन मॉरल वैल्यूज़ में क्या रखा है, इनके चक्रों में पढ़ूंगा तो मेरे को थ्रेट्स मिलेंगे, मेरे को कठिनाइयाँ आएंगी, बहुत दिक्कत आएगी, इससे अच्छा मैं थोड़ा घपलेबाजी कर लेता हूँ, ज़्यादा अच्छा पैसा कमाऊंगा, ऐसा मैंने सोचा, क्या रखा है मॉरल वैल्यूज़ में, थोड़ा ज़्यादा पैसा कमा लेते हैं। तो अगर chartered accountant ethical principles follow नहीं करता तो उसको मिसकंडक्ट फेस करना पड़ेगा चार्टर्ड अकाउंटेंट्स एक्ट के अंदर। इसका मतलब क्या है, देखिए चार्टर्ड अकाउंटेंट्स का भी एक एक्ट है 1949 के अंदर जो आया था, ये भी आप वही ऑडिट सब्जेक्ट में मैंने बोला प्रोफेशनल एथिक्स चैप्टर में पूरा डिटेल के अंदर यही है। तो चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट जो 1949 में आया था, इसमें बहुत सारे शेड्यूल्स हैं, इसमें कुछ शेड्यूल्स हैं, उन शेड्यूल्स में कुछ क्लॉजेज दे रखे हैं। जैसे आपके किसी भी एक्ट में सेक्शंस वगैरह होते हैं तो शेड्यूल्स भी होते हैं। ऐसे चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट में दो शेड्यूल्स हैं, उनमें कुछ क्लॉजेज है, उन क्लॉजेज में लिखा हुआ है कि चार्टर्ड अकाउंटेंट को ये फलाना फलाना चीज़ करनी है, अगर वो नहीं करता है, वो क्लॉज का वायलेशन करता है, तो उसे मिसकंडक्ट माना जाएगा चार्टर्ड अकाउंटेंट के पार्ट पे कि सीए ने मिसकंडक्ट किया है। मिसकंडक्ट यानी दुर्व्यवहार, भाई मिसकंडक्ट यानी दुर्व्यवहार, कंडक्ट यानी कुछ भी काम करना, व्यवहार करना, मिसकंडक्ट यानी दुर्व्यवहार करना, गलत काम करना। तो अगर चार्टर्ड अकाउंटेंट ने जो इस एक्ट के अंदर क्लॉजेज में दिए हुए काम हैं अगर वो नहीं करें तो उसे मिसकंडक्ट माना जाएगा, और मिसकंडक्ट कर दिया तो उस एक्ट के अंदर डिसिप्लिनरी एक्शन दिया हुआ है, डिसिप्लिनरी एक्शन दिया हुआ है, यानी उस चार्टर्ड अकाउंटेंट को कुछ पेनल्टी, इंप्रिजनमेंट हो सकता है, ये सब फेस करना पड़ेगा। तो ये सब चार्टर्ड अकाउंटेंट्स एक्ट के अंदर लिखा हुआ है। बहुत सारे डिटेल में बातें हैं अब चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट की, क्या सर वो यहाँ पढ़नी है? नहीं, ये आपको ऑडिट सब्जेक्ट में डिटेल में पढ़ना है। यहाँ क्या पढ़ना है, बस जितना मैं बता रहा हूँ उतना सुनना। आप यहाँ पे ये लेक्चर होने के बाद ये ऐसा मत बोलना सर इसमें इतना ये भी तो लिखा हुआ होगा, ये सब ज्ञान भी तो होगा, ये आपके यहाँ सिलेबस का पार्ट नहीं है, यहाँ ये बिल्कुल कचरा चैप्टर है, ऑडिट के अंदर ये रेलिवेंट है सब कुछ। वहाँ आप डिटेल में पढ़ोगे तो यहाँ ऑटोमेटिकली हो जाएगा, फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ। तो ये सब मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है इंट्रोडक्शन में। बस सिंपल सी बात इतनी है कि चार्टर्ड अकाउंटेंट पब्लिक इंटरेस्ट में काम करना चाहिए, ना कि कंपनी के लिए जिससे जिसने उसको एम्प्लॉय किया। इसके लिए उसे fundamental principles of ethics follow करने पड़ेंगे, अगर नहीं करता है तो उसका मिसकंडक्ट माना जाएगा चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट में, जो आप डिटेल में इस चैप्टर में पढ़ने वाले हो। ये इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन था। तो सबसे पहले अपन बात करेंगे अब इस चैप्टर में फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ऑफ एथिक्स क्या होंगे, जिसे आप एथिकल प्रिंसिपल्स भी बोल सकते हो, एथिकल प्रिंसिपल्स भी बोल सकते हो। हम सबसे पहली बात क्या करें कि एक सीए को फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ऑफ एथिक्स जो इंस्टीट्यूट ने रिलीज करे हम वो फॉलो करने पड़ेंगे, जिन्हें आप एथिकल प्रिंसिपल्स भी बोल सकते हो। तो आपके 5 फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ऑफ एथिक्स हैं जो हर एक सीए को कंप्लाई करने पड़ते हैं, हर एक सीए को फॉलो करने पड़ते हैं। आईसीआई ने आपको 5 फंडामेंटल प्रिंसिपल्स दिए, 5 मॉरल वैल्यूज बताई है, एक तरीके से 5 आपके एथिकल प्रिंसिपल्स है, यानी नैतिक सिद्धांत है। ये चीजें तो एक चार्टर्ड अकाउंटेंट में होनी ही होनी चाहिए। वो चार्टर्ड अकाउंटेंट बन गया तो उसको ये 5 प्रिंसिपल्स तो फॉलो करने ही पड़ेंगे जब भी वो अपना काम करेगा।
सबसे पहला प्रिंसिपल क्या है? इंटीग्रिटी। इंटीग्रिटी मतलब straight forward and honest. Straight forward and honest यानी एक चार्टर्ड अकाउंटेंट स्ट्रेट फॉरवर्ड होना चाहिए, ऑनेस्ट होना चाहिए। यानी वो ऐसा नहीं कि अपनी बातें, जो सच्चाई की बातें उसको रखनी आनी चाहिए, डर डरना नहीं चाहिए। मान लीजिए मैं कंपनी में नौकरी करने चला गया, मैं नौकरी कर रहा हूँ, मैं किसी दिन आ, मैं अकाउंटिंग कर, वहाँ पे अकाउंटिंग का पार्ट मेरे को देखने को मिला कि मेरे को फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाने थे और अकाउंटिंग करवानी थी, इंश्योर करवानी थी एज पर ind AS। तो अकाउंटिंग मैं बिल्कुल ind AS के अकॉर्डिंग कर रहा था। एक दिन कंपनी का डायरेक्टर आता है और मुझे बोलता है एक काम कर, तू इसकी अकाउंटिंग है ना, ये जो पीपी एक मशीन खरीदी है, इसको तू एक काम कर असेट मत दिखा और इसको खर्चे में दिखा दे। तो उस वक्त मेरे अंदर इंटीग्रिटी होनी चाहिए, मेरे अंदर दम होना चाहिए, मैं अपने डायरेक्टर को बोल सकूँ सर बिल्कुल गलत है, आप कैसे खर्चा डलवा रहे हो, ind AS 16 PP बोलता है कि इसे रिकॉर्ड करो एज एन एसेट, तो सर मैं तो वही फॉलो करूँगा, बाकी आप देख लीजिए आपकी मर्जी है, मैं तो वही फॉलो कराऊंगा, आपको जो करना है करो। स्ट्रेट फॉरवर्ड होना चाहिए, ऑनेस्ट होना चाहिए, ठीक है। आजकल वो Professional ज्ञानी बनते हैं ना लिंक्डइन पे, वैसा नहीं होना चाहिए। दम होना चाहिए सामने मुंह पे बात करने का, मुंह पे बोलने का, ईमानदारी वाला। ऐसा नहीं कि कुछ भी बोल रहे हो, ईमानदारी से, ईमानदारी से दम होना चाहिए मुंह पे बोलने का। इसके बाद ऑब्जेक्टिविटी होनी चाहिए। ऑब्जेक्टिविटी मतलब चार्टर्ड अकाउंटेंट बायस नहीं होना चाहिए, या फिर उसमें कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं आना चाहिए, और ना ही उसको कोई अनड्यू इन्फ्लुएंस होना चाहिए किसी और का जो कि Professional जजमेंट करने में उसको दिक्कत करे। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए वही चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, मैं अकाउंटिंग कर रहा था, डायरेक्टर आया बोला कि यार इस मशीन को तू एक काम कर खर्चा दिखा, इसे पीपी एसेट मत रिकॉर्ड कर, डायरेक्टर अपने किसी इंटेंशन से बोल रहा होगा, तो मेरी ऑब्जेक्टिविटी मुझे रोकेगी, ऑब्जेक्टिविटी के अकॉर्डिंग मैं मना करूंगा, मेरे ऊपर कोई कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट या अनड्यू इन्फ्लुएंस बायसनेस नहीं होनी चाहिए। अब मैं बायस ना हो जाऊं कि यार ये डायरेक्टर है, अब इससे मेरा अच्छा रिलेशन है इस कंपनी से, चलो इसकी एक बात मान लेते हैं, किसको क्या ही पता चलेगा, छुप जाएगा ये ट्रांजेक्शन इतने करोड़ों के ट्रांजेक्शन में, ठीक है। ऐसे मेरे को बायसनेस नहीं लानी है, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं होना चाहिए। डायरेक्टर ने बोला एक काम कर, तू इस मशीन को है ना खर्चा दिखा दे, बुक्स में असेट मत दिखा, तेरे को हज़ार रुपये देता हूँ, आज शाम को पार्टी करते हैं चलते हैं, ठीक है। तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आ गया, वो मेरे को थोड़ी सी रिश्वत देने की बात कर रहा है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। या किसी का अनड्यू इन्फ्लुएंस नहीं आना चाहिए कि ज़बरदस्ती का इन्फ्लुएंस आ रहा है किसी का, ये सब नहीं होना चाहिए मेरे Professional जजमेंट में। मेरे को ऑब्जेक्टिविटी मेंटेन करनी है, इंश्योर करनी है। इसके बाद professional competence and due care. Chartered accountant में हमेशा Professional कॉम्पिटेंस यानी Professional नॉलेज उसे मेंटेन करनी है टाइम टू टाइम, और उसे डायलिजेंटली वर्क करना है। ड्यू केयर यानी डायलिजेंटली उसे वर्क करना है। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये है कि मैं एक कंपनी में जॉब कर रहा हूँ और सामने वाली कंपनी ने मुझे ind AS के अकॉर्डिंग अकाउंटिंग करने की काम दिया हुआ है, मैं अकाउंटिंग कर रहा था, पर मेरे को ind AS में सब आता था, पर मैंने ind AS 116 कभी नहीं पढ़ा था, leases मैंने वो कभी नहीं पढ़ा और आज तक नहीं पढ़ा। और एक दिन कंपनी ने एक लीज कॉन्ट्रैक्ट में एंटर किया और उसकी अकाउंटिंग करनी है, मुझे आता ही नहीं, मुझे लीजेज वाला ind AS आता ही नहीं है, मेरे पास Professional नॉलेज ही नहीं है, तो ये गलत बात है भाई। अब इसका मतलब ये नहीं कि मेरे को ind AS नहीं आता, मैं कुछ भी अकाउंटिंग कर रहा हूँ, मेरे को अपनी Professional नॉलेज मेंटेन करनी पड़ेगी, टाइम टू टाइम अपडेट करनी पड़ेगी, Professional कॉम्पिटेंस होनी चाहिए एक चार्टर्ड अकाउंटेंट में। इसके बाद उसे डायलिजेंटली वर्क करना चाहिए। डायलिजेंटली यानी सूझबूझ से काम करना चाहिए, सोच समझ के काम करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि लापरवाही से काम कर रहा है, उसे सूझबूझ से काम लेना चाहिए, अपने दिमाग को सही तरीके से काम में लेना है। ऐसा नहीं है मैंने ind as 116 leases पढ़ा नहीं, कंपनी ने एक असेट लीज पे ली है और मैंने एएस पढ़ा हुआ है लीजेज वाला, एएस में क्या होता था असेट लीज पे लेते हैं तो अभी ऑपरेटिंग और फाइनेंस लीज देखते हैं। मैंने ind as पढ़ा नहीं तो मैंने सोचा एएस के अकॉर्डिंग अकाउंटिंग कर देते हैं, सेम ही होगी, किसको क्या पता चलेगा, ठीक है। तो ऐसा नहीं करना। ind as में क्या होता है, हमें R O U asset lease liability book करनी होती है, या ऑपरेटिंग फाइनेंस लीज जैसा कुछ नहीं होता लेसी के लिए, तो आपको दिक्कत आएगी। तो आपको सूझबूझ से काम करना है, Professional नॉलेज मेंटेन करके। इसके बाद नेक्स्ट है कॉन्फिडेंशियलिटी। आपको जो भी इंफॉर्मेशन है कंपनी का, जो भी डेटा चार्टर्ड अकाउंटेंट के पास है, उसकी कॉन्फिडेंशियलिटी मेंटेन करनी है। ऐसा नहीं है कि मैं उसको अपने दोस्तों को देता फिरूँ, अपनी किसी गर्लफ्रेंड को जाके उसे बता दूँ कि देख ऐसा ऐसा है उस कंपनी में, और उसके सामने हाँ, बहुत बड़ा अपने आप को दिखाने के लिए, ठीक है। तो ऐसा कोई कॉन्फिडेंशियलिटी की धज्जियाँ नहीं उड़ानी है आपको, सारी कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन अपने पास तक लिमिट करके रखनी है, कहीं बाहर उसको नहीं निकालना। इसके बाद Professional बिहेवियर, एक चार्टर्ड अकाउंटेंट को Professional बिहेवियर मेंटेन करना है हर वक्त। Professional बिहेवियर का क्या मतलब है सर? Professional बिहेवियर का ये मतलब नहीं है कि वो लिंक्डइन पे एकदम सूट बूट टाई वगैरह लगा के बैठ जाओ, एक फोटो वहाँ पे लिंक्डइन पे डाल दो, एक अच्छा सा पैराग्राफ लिख दो बड़ा सारा 3-4 पेज का, और उसके बाद उसमें ज्ञान पेल दो, वो वाला काम नहीं करना है, ठीक है। वो Professional बिहेवियर नहीं होता, वो तो पागल बना रहे हैं सब लोग, उनको Professional का ए बी सी डी भी नहीं पता, वो बहुत ही महान लोग हैं, क्या ही बोलूँ मैं उनका, वो कोई Professional बिहेवियर नहीं है। Professional बिहेवियर का मतलब है आप लॉज एंड रेगुलेशंस का कंप्लायंस करने वाले होने चाहिए। आप लो एंड रेगुलेशन जितने भी उनका कंप्लायंस करो। आप एक कंपनी में जब काम कर रहे हो तो वहाँ देखिए कोई लॉज और रेगुलेशंस आप पे लग रहे हैं, आप उनका कंप्लायंस करिए। मान लीजिए मेरे को अकाउंटिंग करने का रोल मिला, तो अकाउंटिंग में मुझे क्या कंप्लाई करना है, ind as, तो मुझे ind as का कंप्लायंस करना है, तो वो मेरा Professional बिहेवियर होगा। तो जब मैं अकाउंटिंग कर रहा हूँ, मेरे डायरेक्टर ने बोला यार तू इसकी अकाउंटिंग इस तरीके से मत कर, तो मैं उसे बोलूँगा देख फलाना ind as ऐसा बोलता है तो मैं तो ind as के अकॉर्डिंग ही चलूँगा, तो ये मेरा Professional बिहेवियर शो करेगा। तो ये होता है Professional बिहेवियर। ऐसा नहीं है कि Professional बिहेवियर का मतलब है कि सूट बूट लगा लो, टाई लगा लो, लिंक्डइन पे फोटो डाल के 4 पैराग्राफ भर दो, वो Professional बिहेवियर नहीं होता, वो तो लोगों का काटना होता है, ठीक है। वो आप अच्छे से समझते हैं, फाइनल के स्टूडेंट्स हैं, जो बेचारे फाउंडेशन के इंटर के स्टूडेंट्स हैं वो फंस जाते हैं उन बेचारों के चक्रों में, तो उसके चक्रों में उन लोगों का धंधा चल जाता है लिंक्डइन वाले लोगों का, वो ज्ञान ही पेल सकते हैं, वो आता जाता उनको कुछ है नहीं। चलिए, तो ये 5 फंडामेंटल प्रिंसिपल्स एक चार्टर्ड अकाउंटेंट में होने चाहिए। यहाँ पे मैं आपको थोड़ी सी ज्ञान की बातें और कर देता हूँ, बाकी ऑडिट में आपको अच्छे से डिटेल में पढ़ाया जाता है, फिर भी मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। किसी स्टूडेंट को ऐसा लग रहा होगा sir professional competence and due care and professional behaviour वाले पॉइंट में डिफरेंस क्या है, बहुत माइनर सा डिफरेंस है, मैं आपको क्लियर करता हूँ, कोई थोड़ा ज़्यादा दिमाग लगा रहा हो तो। तो देखो professional competence and due care क्या है, मान लीजिए मेरे को एक पर्टिकुलर चीज़ की अकाउंटिंग करनी है, लेकिन मुझे उसकी अकाउंटिंग पता ही नहीं है, मुझे उसकी अकाउंटिंग पता ही नहीं है, मैंने कभी वो ind as पढ़ा ही नहीं, तो यानी मेरे पार्ट पे Professional कॉम्पिटेंस है ही नहीं, Professional कॉम्पिटेंस और ड्यू केयर नहीं है मेरे पार्ट पे, मैं इसे कंप्लाई नहीं कर पा रहा।
Professional बिहेवियर क्या है फिर? Professional बिहेवियर का मतलब है कि मुझे पता है इस फलाना चीज़ की अकाउंटिंग कैसे होनी चाहिए, वो इंडेक्स क्या बोल रहा है, फिर भी मैं उसे कंप्लाई नहीं कर रहा। दोनों में एक थिन लाइन डिफरेंस है। इसमें मुझे उस फलाना इंडेक्स का कुछ एबीसीडी भी नहीं पता, ठीक है, तो मैं गलत अकाउंटिंग कर रहा हूँ। इसमें मैं इंडेक्स का मुझे सब नॉलेज है, मुझे पता है कैसे अकाउंटिंग होनी चाहिए, एकदम करेक्ट ट्रीटमेंट क्या होना चाहिए, फिर भी मैं जानबूझ के गलत कर रहा हूँ, तो यानी वो मेरा Professional बिहेवियर नहीं है। तो ये थोड़ा सा थिन लाइन डिफरेंस था, दोनों पॉइंट में मैंने आपको बताया। चलिए अब आगे चलते हैं। मैंने आपको बता दिया कि फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ऑफ एथिक्स यानी एथिकल प्रिंसिपल्स क्या क्या फॉलो करने हैं। अब मैंने बताया जब भी chartered accountant ethical principles follow करने जाएगा, सच्चाई के रास्ते पे चलेगा, तो उसके सामने कुछ कठिनाइयां आएंगी, थ्रेट्स आएंगे, कुछ उसके सामने खतरे आएंगे, कुछ डर उसे फेस करने को पड़ेंगे। तो वो डर क्या क्या फेस करने पड़ेंगे एक चार्टर्ड अकाउंटेंट को, वो मैंने आपके सामने लिखे हैं। Threats to compliance with fundamental principles of ethics, जिसे आप एथिकल कॉन्फ्लिक्ट या फिर एथिकल डिलेमा भी बोल सकते हो कि एक चार्टर्ड अकाउंटेंट एथिकल कॉन्फ्लिक्ट में फंस जाएगा, ठीक है, वो कॉन्फ्लिक्ट में फंस जाएगा। जब आपके सामने कठिनाइयां आती है ना, तो आप सोच नहीं पाते कि अब मैं कौन से रास्ते पे जाऊं, अब मैं ये रास्ता चूज करूं कि ये चूज करूं, उसमें आप फंस जाते हो। फिर जब कठिनाइयां होंगी तो ठीक है, आगे कुआ पीछे खाई, एक कहावत सुनी होगी ना, वो वाली चीज हो रही है बेचारे के साथ। एथिकल डिलेमा में फंस गया, वो बीच में लटक गया चार्टर्ड अकाउंटेंट, अब भाई इधर जाऊं कि इधर जाऊं, कुछ समझ नहीं आ रहा उसे, क्योंकि उसके सामने कठिनाइयां आ चुकी हैं, कुछ डर उसको फेस करने पड़ रहे हैं। तो ये भी खूब होते हैं डिटेल के अंदर, जिन लोगों ने ऑडिट पढ़ी है या वो पढ़ेंगे तो बाद में वो देखेंगे कि वहाँ थ्रेट्स और भी डिटेल में पढ़ाए जाते हैं। वो बाद में आके मुझे ये ना बोलें कि सर आपने तो ये दो थ्रेट्स ही पढ़ाए हैं, जो आपके एफआर के सिलेबस में इस चैप्टर का पोर्शन है उतना ही मैं यहाँ पढ़ाऊंगा, मैं ऑडिट नहीं पढ़ा रहा हूँ, ये क्लैरिफाई वापस कर रहा हूँ। क्योंकि कुछ ज्ञानी लोग आ जाते हैं, फिर वो ऐसा बोलते हैं, फिर उनको रिप्लाई देना पड़ता है, फालतू का टाइम वेस्ट होता है। तो इससे अच्छा मैं यहीं क्लैरिफाई कर दूँ, जितना यहाँ एफआर में है उतना ही पढ़ाऊंगा, वहाँ बहुत अच्छा खासा वास्ट चैप्टर है, ठीक है, बहुत मेजर मार्क्स का पोर्शन है, यहाँ तो छोटा सा फालतू का पोर्शन है। तो दो थ्रेट्स आपको देखने हैं, बस दो ध्यान रखने हैं अकाउंटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, इंटीमिडेशन थ्रेट और एडवोकेसी थ्रेट्स। इंटीमिडेशन थ्रेट्स क्या होता है? इंटीमिडेशन थ्रेट का मतलब है कि एग्जाम्पल मैंने लिखा है threat of dismissal by employing organisation. मैं एक कंपनी में नौकरी कर रहा हूँ सीए बनने के बाद, और नौकरी कर रहा था, मैं अकाउंटिंग करता था इंडेक्स के अकॉर्डिंग। एक दिन कंपनी का डायरेक्टर आता है और मुझे बोलता है कि इस फलाना मशीन को तुम खर्चा दिखा दो, पीपी मत दिखाओ। वही एग्जाम्पल मैं लेके चल रहा हूँ, ठीक है, उसे नहीं चेंज कर रहा मैं। तो मैं अब उसके सामने अपनी इंटीग्रिटी दिखाऊं, मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड हो जाऊँ, नहीं सर ये तो इंडेक्स सिक्सटीन पीपी लगेगा, मैं तो इसे असेट दिखाऊंगा। डायरेक्टर बोलेगा असेट दिखाना है, एक काम कर असेट दिखाओ और निकल ले, आज के बाद अपनी घटिया शक्ल मत दिखाना फिर, ठीक है। उसको एक लात मार के निकालेगा डायरेक्टर, बोलेगा निकल जा चुपचाप, अपनी दो चार गालियाँ देगा वो अलग है, ठीक है। तो ये वाले एक थ्रेट होता है। चार्टर्ड अकाउंटेंट को थ्रेट भी दिया जा सकता है, सिंपल सी बात है, कंपनी का मालिक है, थ्रेट दे सकता है, काम करना है तो जो मैंने बोला है सुन ले वरना निकल ले, ऐसा डायरेक्टर उसे बोलेगा। तो थ्रेट ऑफ डिसमिसल मिल गया, यानी इंटीमिडेशन थ्रेट आ सकते हैं। जब वो सच्चाई के रास्ते पे चलेगा तो उसके सामने इंटीमिडेशन थ्रेट आ सकते हैं। या फिर इसका एक और example, pressure on CA of his personal circumstances that he can not afford to lose his job. इसका मतलब क्या है मान लीजिए एज अ सीए मैं एक कंपनी में जॉब कर रहा हूँ और जब मैं जॉब करने गया था तभी मैंने डायरेक्टर्स इन सबको बता दिया था कि मेरे को जॉब की सख्त रिक्वायरमेंट है सर, प्लीज़ मुझे रख लीजिए। और जॉब ज्वाइन होने के बाद मैंने बोला कि बस मुझे इस कंपनी की ही सेवा करनी है, मैं अपनी जॉब को लॉस नहीं कर सकता, यानी मैं इस जॉब को गलती से भी नहीं छोड़ सकता क्योंकि मेरे पर्सनल सर्कमस्टांसेस मेरा साथ नहीं दे सकते। मैं एक बहुत lower middle class family background से बिलोंग करता हूँ, इतना पैसा नहीं है मेरे पास कि भाई मैं जॉब छोड़ के कहीं और चला जाऊँ। तो ऐसे केस में मान लीजिए मैं एक ऐसा पर्सन हूँ, कंपनी में नौकरी कर रहा हूँ और डायरेक्टर ने आया भाई इसका ट्रीटमेंट ऐसे दिखा, अब मैं उसके सामने अपनी इंटीग्रिटी दिखाऊं, अरे सर मैं तो इंडिया सिक्सटीन पीपी लगा के इसे पीपी दिखाने वाला हूँ, आप कैसी बात कर रहे हो, मैं तो ऑनेस्ट चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ। तो डायरेक्टर क्या बोलेगा, ऑनेस्ट है बेटा घर चला जा, ठीक है। तो वहाँ पे इंटीमिडेशन थ्रेट उसने डायरेक्टली नहीं भी बोला होगा ना, तो चार्टर्ड अकाउंटेंट अपनी इंटीग्रिटी नहीं दिखा पाएगा क्योंकि वो पहले से दबा हुआ है, ठीक है। आप किसी के दबाव में हो, चार्टर्ड अकाउंटेंट अपने पर्सनल सर्कमस्टांसेस की वजह से अपनी ईमानदारी नहीं दिखा पाएगा। देखो कोई इंसान होता है ईमानदार, पर उसके कुछ ऐसे सर्कमस्टांसेस बन जाते हैं कि वो ईमानदारी नहीं दिखा पाता, ठीक है। उसको पता है कि ईमानदारी के चक्कर में वो दो रोटियां बेचारा खा रहा है वो भी नहीं खा पाएगा, तो उसने जैसे इंटीग्रिटी दिखाई उसकी जॉब खतरे में आ सकती है। तो जरूरी नहीं है डायरेक्टर ने उसको धमकी दी हो, धमकी दी हो तो भी इंटीमिडेशन थ्रेट है। लेकिन चार्टर्ड अकाउंटेंट को मालूम है कि उसके पर्सनल सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं कि उसको जॉब लॉस नहीं करनी, तो वो इंटीग्रिटी नहीं दिखाना चाह रहा है, यानी उसको इंटीमिडेशन थ्रेट है, कहीं ना कहीं उसको डर है कि वो कंपनी से निकल गया तो क्या करेगा, तो इसे इंटीमिडेशन थ्रेट ही माना जाता है। इसके बाद देखिए एडवोकेसी थ्रेट। एडवोकेसी थ्रेट क्या है? एज अ सीए मैं एक कंपनी में नौकरी कर रहा हूँ, कंपनी में नौकरी करते काफ़ी टाइम हो गया मुझे, और नौकरी करते करते मैं अब उस कंपनी का गुलाम हो चुका हूँ। वो कंपनी मेरे को अपना घर जैसा लगता है। कुछ लोग होते हैं, मैं आपको बता रहा हूँ सच्चाई है, कुछ लोग ऐसा समझते हैं कि जिस कंपनी में वो नौकरी कर रहे हैं ना उसको समझते हैं कि तो हमारा घर है, इससे बढ़ के हमारे लिए कुछ नहीं है, हमारा सेकंड होम है, पता नहीं क्या क्या मान लेते हैं कंपनी वालों को, भगवान बना लेते हैं वो, पता नहीं क्या ही दुनिया हो रही है। नौकरी कर रहे हैं जबकि कंपनी वालों की नज़र में उनकी कोई वैल्यू नहीं है, कंपनी वालों की नज़र में बस इससे काम निकलवाओ पैसे तो निकल, वो इससे ज़्यादा नहीं है, बस काम निकलवाने के लिए मीठे बनते हैं कंपनी वाले, ठीक है। तो वो ऐसा सीए जब नौकरी कर रहा है खूब टाइम तक, वो गुलाम बन जाता है वो उसका, वो उसको उसके लिए कंपनी है ना बीवी से ज़्यादा प्यारी हो जाती है। मान लो सीए की कोई गर्लफ्रेंड है या बीवी है तो उससे ज़्यादा प्यारी उसको कंपनी लगने लग जाती है, वो एडवोकेसी करने लग जाता है कंपनी की। एडवोकेसी का मतलब ऐसा नहीं कि वो कोर्ट में जाके कंपनी के लिए केस लड़ रहा है, एडवोकेसी यानी वो उस कंपनी के लिए किसी के किसी से भी लड़ सकता है, वो उस कंपनी के लिए किसी से बुरा नहीं सुन सकता। कोई यूट्यूब पे आके उस कंपनी के बारे में गालियाँ देता है ना तो वो बंदा जाके कमेंट में लिखता रहता है, ठीक है। तो ऐसा बंदा है, वो एडवोकेसी करता है कंपनी की, हर जगह एडवोकेसी करता है कि हमारी कंपनी ऐसे है, मैं बस चाहता हूँ मेरी कंपनी ग्रो करे। तो अब मान लीजिए उस कंपनी के ऊपर, उस कंपनी को एक फाइनेंस लेना है, लोन लेना है कंपनी को, और बैंक वालों ने कंडीशन डाली है कि लोन लेना है ना तो आपको अपनी फाइनेंशियल पोजीशन बतानी पड़ेगी कि कंपनी की फाइनेंशियल पोजीशन कैसी है, और उसके लिए आप अपने सीए के साइन करवा के ले आओ।
अब ये जो बंदा है सीए, ये तो कंपनी की गुलामी कर रहा है, तो इसको मालूम है कि कंपनी के ऊपर प्रेशर है कि कंपनी को फाइनेंस चाहिए, पैसा चाहिए, तभी कंपनी ग्रो करेगी। तो ये बंदा बोल रहा है यार ये कंपनी अपनी ही तो कंपनी है, कर देते हैं साइन, कंपनी को लोन मिल जाएगा। तो भाई तुम सिर्फ कंपनी के लिए काम नहीं कर रहे हो, तुम्हें पब्लिक इंटरेस्ट में काम करना है। ऑलरेडी बताया था ना मैंने आप लोग आपको सबसे पहला पॉइंट। तो ये एडवोकेसी थ्रेट है, ठीक है, ये भी एक तरीके का थ्रेट है फंडामेंटल प्रिंसिपल्स के लिए। चार्टर्ड अकाउंटेंट सोच रहा है थोड़ा सा ही तो मैं साइन कर रहा हूँ, इसे ईमानदारी, मतलब मान लीजिए कंपनी की एक्चुअल में फाइनेंशियल पोजीशन अच्छी नहीं है, फिर भी वो साइन करके दे रहा है, ठीक है, तो वो इंटीग्रिटी नहीं दिखा रहा अपनी, तो यानी वो गलत कर रहा है, फंडामेंटल प्रिंसिपल्स के खिलाफ है। ऐसा नहीं है कि वो कंपनी का भला सोच रहा है, अरे भला क्या सोच रहा है वो, मान लीजिए कंपनी पैसा लेने के बाद आगे बिजनेस और डुबा देती है, तो ये नया बैंक जिससे लोन लिया उसके बेचारे के और नुकसान हो गया, थर्ड पार्टी के भी नुकसान हो गया, तो उसको तो पब्लिक इंटरेस्ट में काम करना था ना, तो इसने नुकसान ही करवा दिया, तो ये एडवोकेसी थ्रेट होता है। तो ये दो तरीके के थ्रेट मैंने आपको बताया जो आपको ध्यान रखने होते हैं। आ, सच्चाई के रास्ते के चलते वक्त आपके सामने भी आएंगे, जब आप जॉब करेंगे, सीए बन जाएंगे, तो इस तरीके की चीज़ें आपके साथ होंगी कभी ना कभी, तो तो आपको देखना आप क्या करोगे। तो इन सभी चीज़ों के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो आपके लिए पॉइंट दिया गया है addressing the threats to compliance with fundamental principles of ethics. जब आप सच्चाई के रास्ते पे चलेंगे तो कुछ कठिनाइयाँ आएंगी, कुछ डर आपको फेस करने पड़ेंगे जिन्हें आप थ्रेट्स बोल रहे हैं, तो उनको एड्रेस कैसे करोगे, उनको ओवरकम कैसे करोगे। जब आपके सामने ऐसी कठिनाइयाँ आएँ तो आपको क्या करना पड़ेगा, एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट आपकी क्या रेस्पॉन्सिबिलिटी बनेगी, क्या ड्यूटी बनेगी। तो एथिकल रेस्पॉन्सिबिलिटीज या एथिकल ड्यूटीज भी इसे बोला जा सकता है। चार्टर्ड अकाउंटेंट की इस केस में एथिकल रेस्पॉन्सिबिलिटी या एथिकल ड्यूटी क्या बनने वाली है। तो देखिए अब इसमें दो सिनेरियो मैंने लिखे हैं, इनको आप समझिएगा। देखिए जो चार्टर्ड अकाउंटेंट है ना, एक कंपनी के लिए दो तरीके से काम कर सकता है। अब ये आपको सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट समझना है यहाँ पे। मैं कंपनी में एक तो एम्प्लॉय हो सकता हूँ, एक कंपनी की नौकरी कर सकता हूँ, जो अभी मैं एग्जांपल लेके इतनी देर से आपसे बात कर रहा हूँ। मैं कंपनी में सीए बनने के बाद कंपनी की नौकरी करने चला गया, ठीक है, इसे बोलते हैं CA in service, chartered accountant in service. ऐसा चार्टर्ड अकाउंटेंट जो सर्विस में है, ठीक है, बाहर सर्विस कर रहा है, कहीं पे किसी भी कंपनी में जॉब कर रहा है, उसे बोला जाता है CA in service, chartered accountant अगर कंपनी का एम्प्लॉय है तो। दूसरा होता है सीए इन प्रैक्टिस, जो चार्टर्ड अकाउंटेंट कंपनी में जॉब करने नहीं गया सीए बनने के बाद, सीए बनने के बाद वो किसी कंपनी में जॉब करने नहीं गया, उसने अपनी प्रैक्टिस डाली, उसने अपनी फर्म खोली, जिस फर्म में वो बहुत सारी मल्टीपल सर्विसेज देता है, एडवाइजर की सर्विसेज, कंसल्टेंट सर्विसेज देता है, ठीक है, ऑडिटिंग की सर्विसेज देता है, बहुत सारी कुछ भी सर्विसेज दे सकता है, वो उसकी मर्जी है। तो इसे बोला जाता है चार्टर्ड अकाउंटेंट इन प्रैक्टिस, यानी जिसने अपनी खुद की दुकान खोल के बैठा है। दो तरीके के चार्टर्ड अकाउंटेंट है।
तो सबसे पहले अगर सीए जो आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है वो एडवाइजर या कंसल्टेंट है कंपनी का, यानी क्या मतलब है इसका, सीए इन प्रैक्टिस है। सिंपल सी बात है, मैं एग्जांपल से बताता हूँ। मान लीजिए एक कंपनी है और इस कंपनी का एक कंसल्टेंट है सीए। एक कंसल्टेंट सीए का मतलब है वो उस कंपनी में जॉब नहीं कर रहा। कंसल्टेंट का मतलब है उसने अपनी प्रैक्टिस डाली हुई है, अपनी फर्म खोली हुई है। हो सकता है कंसल्टेंट वो ऑडिटर भी हो, कुछ भी हो, उससे अपने को ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना, बस समझ जाना वो आउटसाइडर है, यानी वो प्रैक्टिस वाला सीए, प्रैक्टिस वाला सीए। तो जो कंपनी का मैनेजमेंट है उसने उस सीए को बोला है कि यार तुम हमारे लिए कहना फाइनेंशियल पोजीशन बता दो कि कंपनी की बहुत अच्छी खासी है और उस रिपोर्ट पर साइन कर दो, जबकि कंपनी की फाइनेंशियल पोजीशन अच्छी नहीं है। बाहर वाले बैंक वालों को रिपोर्ट चाहिए थी और उन्होंने बोला था कि किसी बाहर वाले सीए से लेके आओ जो आपके अंडर आपकी कंपनी में जॉब कर रहा है, उसकी रिपोर्ट नहीं चलेगी, बाहर वाले किसी सीए की चल जाएगी जो प्रैक्टिस में है। तो कंपनी कंसल्टेंट एडवाइजर सीए के पास गई, यानी सीए इन प्रैक्टिस के पास गई और उससे रिपोर्ट साइन करा ली और सीए ने साइन भी कर दी, गलती थी, मतलब इंटीग्रिटी उस, उसने छोड़ दी। समझ में आ रहा है? तो वही सेम चीज़ उसको भी फंडामेंटल प्रिंसिपल्स फॉलो करना है, चाहे सीए प्रैक्टिस वाला हो चाहे कंपनी की सर्विस कर रहा हो, सभी को fundamental principles of ethics follow करना है, ये आपको ध्यान रखना है, ये चीज़ आपके माइंड में क्लियर होनी चाहिए। तो उसको भी करना है, अगर वो नहीं करता तो वही मिसकंडक्ट होगा उसके पार्ट पे। तो सबसे पहले अपन उसी की बात कर रहे हैं जो सीए एडवाइजर या कंसल्टेंट है कंपनी का, एडवाइजर या कंसल्टेंट है यानी सीए प्रैक्टिस के अंदर है, सीए प्रैक्टिस के अंदर है, वो कंपनी में जॉब नहीं कर रहा। तो अगर ऐसा CA fundamental principles of ethics को फॉलो करना चाह रहा है लेकिन उसके सामने थ्रेट्स आते हैं, कठिनाइयां आती हैं, तो उनको वो कैसे एड्रेस करेगा? तो उसके लिए सबसे पहले मैंने लिखा है इन्फॉर्म या guide those charged with governance, यानी डायरेक्टर्स और management about the correct treatment and get the financial statements rectified. सबसे पहले वो क्या करेगा, जो भी दोस्त चार्ज विद गवर्नेंस, ये जो वर्ड है ना दोस्त चार्ज विद गवर्नेंस, जिसे शॉर्ट फॉर्म में टीसीडब्ल्यूजी बोला जाता है, बहुत आपसे प्रिय वर्ड होगा, आप इसे पढ़ते आ रहे हो, ऑडिट सब्जेक्ट जब से आपने पढ़ना चालू किया होगा तभी से ये वर्ड आपको याद करवा दिया गया होगा शॉर्ट के अंदर टीसीडब्ल्यूजी। यानी जो कंसल्टेंट यानी प्रैक्टिसिंग सीए जो है उसे सबसे पहले ये चीज़ बतानी पड़ेगी जो गवर्नेंस के अंदर है, जो उस कंपनी के गवर्नेंस को देख रहे हैं, मैनेजमेंट वाले पार्ट को देख रहे हैं, डायरेक्टर्स वगैरह, डायरेक्टर्स या मैनेजमेंट वाले लोगों को उसे इन्फॉर्म करना पड़ेगा, गाइड करना पड़ेगा। क्या इन्फॉर्म या क्या गाइड करना है अबाउट द करेक्ट ट्रीटमेंट, इसे बताना पड़ेगा कि यार आप लोग ये गलत कर रहे हो, इसका करेक्ट ट्रीटमेंट ये होना चाहिए और ऐसे करो आप लोग, ठीक है। जो भी चीज़ें करेक्टिव मेजर्स उसको बताने रहेंगे और उसके बाद फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को रेक्टिफाई करवा लेना रहेगा, ठीक है। बताएगा कि देखो ये आपने गलत दिखाया है, इसको करेक्ट करो और फिर फाइनेंशियल स्टेटमेंट सही करके मेरे पास लेके आओ, ऐसा वो करेगा इन्फॉर्म या गाइड those charge with governance को। सबसे पहला काम, सबसे पहला काम उसके लिए यही होगा, थ्रेट्स जब सामने आएंगे तो उसको इन्फॉर्म या गाइड करना ही पड़ेगा, थोड़ा सा इन्फॉर्म या गाइड करेगा। इन्फॉर्म या गाइड किया पर सामने वाले मैनेजमेंट वालों ने सुना नहीं, बोला तेरे को साइन करने हैं तो कर, नहीं तो जा। तो इसके बाद ये क्या करेगा, इस नॉन कंप्लायंस को अप्रोप्रिएट अथॉरिटीज़ को जाके रिपोर्ट कर देगा। नॉन कंप्लायंस को अप्रोप्रिएट अथॉरिटीज़ को इसको रिपोर्ट करना है, यानी ये रिपोर्ट बनाएगा। देखो इसने मैनेजमेंट वालों को बोला, उन्होंने कुछ भी एक्शन नहीं लिया, इसको रिप्लाई नहीं दिया। तो इसने क्या किया, ऑडिट रिपोर्ट वगैरह जो भी इसको रिपोर्ट बनानी थी उसमें लिख दिया कि भाई ये नॉन कंप्लायंस है। या फिर कोई और अप्रोप्रिएट अथॉरिटी है, जैसे कंपनीज एक्ट का जो रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज है उसको जाके बता दिया, जो भी एप्लीकेबल अप्रोप्रिएट अथॉरिटी है, हो सकता है इनकम टैक्स अथॉरिटी हो, जीएसटी अथॉरिटी हो, जहाँ कंपनी गड़बड़ कर रही है उनको जाके कम्युनिकेट कर देगा। या फिर सबसे लास्ट इसके पास चॉइस है, इंगेजमेंट से विड्रॉ कर लेगा, ठीक है। कंपनी वालों ने इसने जैसे ही सीए ने बोला कि भाई करेक्ट ट्रीटमेंट वगैरह करो, कंपनी वालों ने बोला तू निकल ले, तेरी जरूरत ही नहीं है, तू निकल यहाँ से, ठीक है, हम दूसरे को ढूंढ लेंगे, ठीक है। तो सीए ने बोला कि हाँ मैं इंगेजमेंट से विड्रॉ कर लेता हूँ, आप रहने दो, मैं ऐसा गलत काम नहीं करूँगा। मतलब ये आपको एथिकल प्रिंसिपल्स क्या बोल रहे हैं, पहले दोस्त चार्ज विद गवर्नेंस को इन्फॉर्म करो, सही करवाओ ट्रीटमेंट, नहीं कर रहे तो आप नॉन कंप्लायंस को जो अप्रोप्रिएट अथॉरिटीज है कोई भी हो सकते हैं उनको आप जाके रिपोर्ट कर दो। और अगर फिर भी बात नहीं बनती है ना, आप एक काम करो, इंगेजमेंट से विड्रॉ कर लो। जो आपकी इंगेजमेंट है यानी कंपनी के साथ जो भी आपका कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, जिस भी चीज़ से रिलेटेड आप सर्विस दे रहे हो, उससे आप विड्रॉ कर लो, आप बोल दो कि भाई मैं नहीं दे पाऊंगा सर्विस, ठीक है। पर ऐसा कोई करता नहीं है प्रैक्टिकल लाइफ में, ये वाले पार्ट पे कोई जाना ही नहीं चाहता, ठीक है। ये वाले पार्ट पे भी बहुत मुश्किल से जाते हैं, यही मान जाते हैं, ठीक है। सीए ही मान जाता है, मैनेजमेंट नहीं मानता, सीए ही मान जाता है, बोलता है ठीक है सर थोड़ा सा ऐसे करके दिखा दो ताकि कभी पकड़ में ना आए। ये हाल है सीए के। तो ये सच्चाई है, मैं आपको बता रहा हूँ, मतलब मैं खुद सीए हूँ और आप लोग भी फ्यूचर सीए हैं, तो आपको समझना चाहिए। पर ठीक है, दुनिया ख़राब है, फालतू का ज्ञान बांटते हैं कि प्रोफेशनल है, प्रोफेशनल है, कोई प्रोफेशनल नहीं है, सब धंधा कर रहे हैं बस, ठीक है। लोग दुकान खोल के धंधा कर रहे हैं, सीए डिग्री लेके धंधा कर रहा है, धंधा पूरी दुनिया कर रही है, सिर्फ सीए की बात नहीं है, पूरी दुनिया धंधा ही कर रही है। लोगों को किसी से मतलब नहीं है, अच्छा ही करने वाले भी बहुत हैं, ऐसा नहीं है कि कोई नहीं है जो पूरा प्रोसीजर वगैरह सब फॉलो करते हैं, पर ठीक है, ऐसे ही चल रहा है सब कुछ। नेक्स्ट देखिए, अगर सीए एम्प्लॉई है कंपनी का, सीए इन सर्विस है, तो मैं कंपनी में जॉब कर रहा हूँ, डायरेक्टर ने आके बोला ये गलत ट्रीटमेंट कर दो, तो सबसे पहले मुझे दोस्त चार्ज विद गवर्नेंस यानी डायरेक्टर या मैनेजमेंट जो भी हैं उनको याद दिलाना पड़ेगा एथिकल रेस्पॉन्सिबिलिटीज। मैं उनको रिमाइंड कराऊंगा कि देखो ये एथिकल रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, ये मेरी एथिकल रेस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, आपकी भी है, आप सोचो ना, आपको भी ईमानदारी से काम करना चाहिए। जो ये आईसीएआई ने एथिकल प्रिंसिपल्स बताए हैं ना, ये केवल सीए के लिए नहीं है, सभी के लिए एक तरीके से। सीए को तो फॉलो करने ही पड़ेंगे, पर सभी के लिए, हर इंसान को इंटीग्रिटी, ऑब्जेक्टिविटी, इन सब चीज़ों को फॉलो करना चाहिए। तो सीए उनको बोलेगा देखो ये एथिकल रेस्पॉन्सिबिलिटीज मेरी हैं, मेरे को इंस्टीट्यूट ने बोला है, और बाकी आप भी अपने पार्ट पे सोचो, ये नैतिकता के सिद्धांत है, मॉरल वैल्यूज़ है, आप ऐसा कैसे कर सकते हो, किसी के साथ गलत हो जाएगा। आप एक ट्रीटमेंट गलत दिखाओगे तो हो सकता है किसी यूज़र को इम्पैक्ट हो जाए, उसका बहुत मेजर इम्पैक्ट हो सकता है। यूज़र्स इस पर भरोसा करके आपकी कंपनी में पैसा डाल दे, उनका पैसा डूब जाए, आप सोचो एक बार। ऐसा मेरे को याद दिलाऊंगा उनको प्यार से बोल के भाई, क्योंकि मैं नौकरी में हूँ, और उनको मैं कम्युनिकेट करूँगा फिर नेसेसरी एडजस्टमेंट। सबसे पहले मैं बताऊंगा एथिकल रेस्पॉन्सिबिलिटीज, और फिर मैं उनको कम्युनिकेट करूंगा देखो अब अपन ये इनकरेक्ट ट्रीटमेंट से बचने के लिए ये करेक्ट ट्रीटमेंट कर लेते हैं ना, अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट गलत दिखे उससे अच्छा हम ये नेसेसरी एडजस्टमेंट कर दीजिए सर, ऐसा मैं उनको बोलूँगा, सर प्लीज़ आप ध्यान रखिए थोड़ी एथिकल रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ और ये करेक्ट ट्रीटमेंट कर दीजिए।
मैनेजमेंट ने मना कर दिया, बोला नहीं कर रहा। तो उसके बाद क्या होगा, मेरे को ये जो फैक्ट है ना ये कहाँ लेके जाना है, to the attention of appropriate internal authority और ऑडिटर्स। कंपनी की कोई अप्रोप्रिएट इंटरनल अथॉरिटी, मान लीजिए कंपनी के जो टॉप में लोग हैं, मान लीजिए सीईओ या प्रमोटर्स वगैरह, उन्होंने कंपनी में एक सेपरेट अथॉरिटी बना रखी है कि भाई डायरेक्टर्स मैनेजमेंट अगर कुछ गलत करवाए तो आप यहाँ के रिपोर्ट कर दीजिए, जैसे कि एक ऑडिट कमेटी होती है, तो वहाँ जाके आप उनको रिपोर्ट करो कि देखो ये एक फैक्ट मेरी नज़र में है कि ये ट्रीटमेंट गलत हो रहा है फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, इसे आप सही करवाइए। इसको मैं इस अप्रोप्रिएट अथॉरिटी को बता दूंगा। ऐसी कोई अथॉरिटी है नहीं, या मान लो वो अथॉरिटी भी नहीं सुन रही है, तो मैं जो कंपनी के ऑडिटर्स है ना उनको ये बात बताऊंगा। सर ऑडिटर्स मैं खुद सीए हूँ, अरे मैं तो कंपनी में जॉब कर रहा हूँ, सर्विस वाला सीए हूँ, ऑडिटर तो कौन होगा, कोई सीए इन प्रैक्टिस होगा ना जो कंपनी में आके ऑडिट करता होगा, स्टैट्यूटरी ऑडिट, जो आपने स्टैट ऑडिट करी होगी प्रैक्टिकल लाइफ में, तो वो आके ऑडिट करता होगा। मैं उसको बताऊंगा कि देखो भैया मैं कंपनी में जॉब कर रहा हूँ, मेरा तो कुछ बस चलता नहीं है, लेकिन इस कंपनी ने इस फलाना ट्रीटमेंट को गलत किया हुआ है, एक बार आप इस पर ध्यान देना। फिर मेरी मैंने तो एड्रेस कर दिया मेरा थ्रेट, अब वो जो ऑडिटर है वो सीए इन प्रैक्टिस है, वो सारे प्रिंसिपल्स लगाएगा, वो अपने थ्रेट देखेगा और रिपोर्ट वगैरह, ये भी मैंने बताया था ना, वो अपने काम करेगा। ठीक है, ऐसे प्रोसेस है जिस पे आपको डिटेल में नहीं जाना है, वैसे ऑडिट यहाँ नहीं पढ़ रहे हैं अपन। इसके बाद भी मान लो ये कुछ भी नहीं होता, वो ऑडिटर भी नहीं सुनता, बोलता निकल तू यहाँ से, भाग यहाँ से, तू तो कंपनी का जॉब करने वाला एम्प्लॉई है, तेरी क्या हैसियत है, मैं ऑडिटर हूँ, तेरी बात है कि वो सुनूंगा, मैं तो कंपनी वालों की सुनूंगा, वो मुझे पैसा दे रहे हैं। ठीक है, तो इसके बाद मैं अपनी ईमानदारी दिखाते हुए कंपनी में मैं अपने बॉस के पास जाऊंगा, एक लेटर लिख के कि सर प्लीज़ मैं रिज़ाइन करना चाहता हूँ, आपकी कंपनी मेरी इंटीग्रिटी के लायक नहीं है। ठीक है, मैं इंटीग्रिटी से रहने वाला इंसान हूँ, तो मुझे इस कंपनी से रिज़ाइन करना है। तो आप में से कितने लोग ऐसा करने वाले हैं? तो जो लोग करने वाले हैं वो एक भी नहीं है, मुझे पता है। तो इस प्रोविज़न को पढ़ाने का कोई फ़ायदा नहीं है, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद देखिए सबसे लास्ट पॉइंट इस चैप्टर का कंप्लीट हो जाएगा फटाफट से। ये professional misconduct under chartered accountants act 1949। अभी मैंने आपको बताया कि सीए को fundamental principles of ethics follow करने हैं काम करते वक्त। जब वो फॉलो करेगा तो कुछ कठिनाइयाँ आएंगी, कठिनाइयाँ क्या क्या हो सकती है, थ्रेट्स वो आपको बताए, थ्रेट्स को एड्रेस कैसे करेगा वो मैंने आपको बता दिया। अब मान लीजिए मैं सीए हूँ, चाहे प्रैक्टिस वाला या फिर सर्विस वाला, कोई सा भी हो सकता है। पहले प्रैक्टिस वाले की बात कर लेते हैं। मैं प्रैक्टिस वाला सीए हूँ, यानी कंपनी का एडवाइजर, कंसल्टेंट या कुछ भी हो सकता था, बस जो मैंने अपनी दुकान खोल रखी है और ये कंपनी मुझसे कुछ काम करवा रही है, कुछ भी सर्विस ले रही है, कंसल्टेंसी की सर्विस ले रही है, किसी भी अकाउंटिंग ट्रीटमेंट वगैरह किसी से भी रिलेटेड। तो इस केस में इस केस में मेरे सामने गलत ट्रीटमेंट रखा गया और मेरे को फंडामेंटल प्रिंसिपल फॉलो करने थे। मेरे सामने कठिनाइयाँ आई पर मैंने उन पर ध्यान नहीं दिया, मैंने ओवरकम नहीं किया, एड्रेस नहीं किया, मैं अपनी प्रोफेशनल ड्यूटी कंप्लाई करने में फेल रहा।
मैंने बोला इंटीग्रिटी जाए बाहर में, बस अपने पास तो पैसा आना चाहिए, पैसे से मतलब है, इंटीग्रिटी ऐसी तैसी कराए, इंटीग्रिटी ऐसी तैसी कराए, क्या बात की इंटीग्रिटी, सीए करिए, इतनी मेहनत करिए, पाँच पाँच साल हमने यहाँ पे कोर्स को रटा है तब जाके सीए बने हैं, और अब यहाँ पे इंटीग्रिटी देखेंगे क्या, पैसा आने दो अब तो, ठीक है। तो मैंने ऐसा काम किया, मैंने ऐसा काम किया, यानी मैंने इनकरेक्ट ट्रीटमेंट एक्सेप्ट कर लिया। कंपनी के डायरेक्टर ने बोला कि साहब ये स्टेटमेंट साइन करना है, फाइनेंशियल पोजीशन अच्छी दिखा दो, गलत है, अरे सर दिखा दो ना, एक लाख रुपए एक्स्ट्रा फीस ले लेना। मैंने बोला लो यार तुम कैसी बात कर रहे हो, एक लाख रुपए के लिए तो मैं अपनी जान रख दूं, तुम क्या बात कर रहे हो, ठीक है। तो मैंने इनकरेक्ट ट्रीटमेंट एक्सेप्ट कर लिया, Professional ड्यूटी को कंप्लाई करने में मैं फेल रहा। तो अब इस केस में एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट मुझे प्रोफेशनल मिसकंडक्ट फेस करना पड़ेगा under clause 5, 6, 7 and 8 of part first of second schedule of the chartered accountant act 1949। अब ये क्या है, मैं थोड़ा सा आपको इसके लिए ऑडिट का ज्ञान मुझे देना पड़ेगा, आपको थोड़ा सा समझ में आए, वरना है कुछ भी नहीं है। Professional and ethical duty of a CA. देखिए ऑडिट के अंदर तो आप डिटेल में पढ़ोगे तो वहाँ जिसने पढ़ रखा होगा उसको तो पूरा क्लिक हो गया होगा, सब चीज़ें वो समझ गया होगा, जिसने नहीं पढ़ा उसको मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। आपका चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट 1949 एक एक्ट है आपके पास। एक जो एक्ट होता है ना, ये लॉ सब्जेक्ट में आपको पढ़ाया जाता है, लॉ आपने इंटरमीडिएट में पढ़ा होगा तो वहाँ आपके पास पहली बार लॉ आता है, जिसमें जिसने भी आपको लॉ पढ़ाया होगा उसने आपको बताया होगा कि एक एक्ट है ना, वो आपको सेक्शन देता है, उसमें सेक्शंस में प्रोविज़न लिखे होते हैं। सेक्शन के अलावा एक एक्ट में सब सेक्शन भी होते हैं, कुछ प्रोविजोस भी होते हैं, कुछ शेड्यूल्स भी होते हैं। तो ऐसे ही चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट में कुछ सेक्शंस वगैरह ये सब भी हैं, वो अपने यहाँ सिलेबस का पार्ट नहीं, ऑडिट में पढ़ना वो सब। तो ऐसे ही इस एक्ट में कुछ शेड्यूल्स भी हैं, कुछ कितने, फर्स्ट शेड्यूल है एक और एक सेकंड शेड्यूल है। जैसे कि मैं कंपनीज एक्ट की बात करता हूँ, जिसको आप अच्छे से जानते हैं, कंपनीज एक्ट में शेड्यूल 2 है, वो बताता है कि कंपनीज को डेप्रिसिएशन कैसे कितनी यूजफुल लाइफ पे लगाना है। शेड्यूल 3 है जो बताता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स कैसे बनाने हैं, ठीक है, उनका फॉर्मेट वगैरह दे रखा है। ऐसे ही एक्ट में शेड्यूल्स भी लगाए जाते हैं, पहले सेक्शंस लिखे जाते हैं फिर शेड्यूल्स वगैरह लगाए जाते हैं। तो सीए एक्ट में दो शेड्यूल है, फर्स्ट शेड्यूल और सेकंड शेड्यूल। अब फर्स्ट शेड्यूल और सेकंड शेड्यूल, इन दोनों शेड्यूल में कुछ पार्ट्स हैं, इन दोनों शेड्यूल में कुछ पार्ट्स हैं। फर्स्ट शेड्यूल में आपके पास है part 1, part 2, part 3, part 4। Second schedule में आपके पास तीन पार्ट हैं, पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3। ठीक है, मैं बता रहा हूँ इसमें थोड़ा ऊपर नीचे हो, किसी ने ऑडिट में पढ़ रखा हो और वो बोले कि सर ऐसा ऐसा है, थोड़ा डिटेल में जाने की बात करें, तो वो यहाँ ऐसा डाउट मत लेके आना, मैं सिर्फ थोड़ा सा नॉलेज पर्पज से बता रहा हूँ, बाकी डिटेल में आप ऑडिट में पढ़ोगे वहाँ करेक्ट तरीके से पढ़ोगे, यहाँ बस मैं अपने तरीके से एक बार एक्सप्लेन कर रहा हूँ थोड़ा सा बताने के लिए।
तो दो शेड्यूल है इस एक्ट के अंदर, दोनों शेड्यूल में कुछ पार्ट दिए गए हैं, उन पार्ट में कुछ क्लॉजेज लिखे गए हैं, ठीक है। उन पार्ट्स में कुछ क्लॉजेज हैं, जैसे इस पार्ट फर्स्ट में दस ग्यारह जो भी कुछ क्लॉजेज है, मुझे एग्जैक्टली ध्यान नहीं है, जो भी है वो अपने सिलेबस का यहाँ पार्ट भी नहीं है, जितना है वो मैं आपको बताऊंगा। ऐसे इस पार्ट में कुछ क्लॉजेज है, इस पार्ट में कुछ क्लॉजेज है और इसमें, ऐसे इसमें, इसमें और इसमें यहाँ कुछ क्लॉजेज लिखे हुए हैं। उनमें लिखा हुआ है कि चार्टर्ड अकाउंटेंट अगर ऐसा नहीं करता तो गिल्टी माना जाएगा, ठीक है, यानी उसने मिसकंडक्ट किया ऐसा माना जाएगा, दुर्व्यवहार किया, गलत काम किया उसने, सही से काम नहीं किया, ठीक है। दुर्व्यवहार से अच्छा वर्ड होगा सही से काम नहीं किया, सही व्यवहार नहीं किया, सही से काम नहीं किया उसने, तो सही काम नहीं किया तो उस पर डिसिप्लिनरी एक्शन चलेगा। डिसिप्लिनरी एक्शन भी इसी एक्ट में दिया गया है। डिसिप्लिनरी एक्शन का मतलब है उसके खिलाफ प्रोसिक्यूशन प्रोसीडिंग्स चलाएगा इंस्टीट्यूट, अपना आईसीआई चलाता है वो एक्शन, ठीक है। तो इंस्टीट्यूट उसके खिलाफ एक्शन चलाएगा जिसमें इंस्टीट्यूट जजमेंट देगा कि इस चार्टर्ड अकाउंटेंट को कितनी पेनल्टी भरनी है या फिर जेल वगैरह में जाना है, वो सब इंस्टीट्यूट के पास पावर रहेगी, वो इंस्टीट्यूट डिसीजन लेगा। या उसकी डिग्री रद्द करनी है, सस्पेंड करनी है, जो भी करना है वो इंस्टीट्यूट की बात है, वो सब आपके यहाँ नहीं पढ़नी है आपको, मैं आपको बस बता रहा हूँ। तो वो सब यहाँ लिखा हुआ है। अब यहाँ पे आप देखोगे ना तो जो मिसकंडक्ट है, मिसकंडक्ट जो मैं दुर्व्यवहार या गलत व्यवहार की बात कर रहा हूँ, ये दो तरीके का हो सकता है इस एक्ट के अंदर। Professional भी हो सकता है और अदर मिसकंडक्ट भी हो सकता है। Professional मिसकंडक्ट भी हो सकता है, अदर मिसकंडक्ट भी हो सकता है। तो देखिए जो फर्स्ट शेड्यूल है ना, इसके जो स्टार्टिंग के तीन पार्ट हैं, इन तीन पार्ट में जो भी क्लॉजेज में लिखा हुआ है अगर उसका वायलेशन करता है सीए तो उसे Professional मिसकंडक्ट माना जाएगा। ऐसे ही सेकंड शेड्यूल के पार्ट वन और पार्ट टू में जो भी क्लोजेज हैं उसका वायलेशन करता है तो भी Professional मिसकंडक्ट माना जाएगा। Professional मिसकंडक्ट, ये भी Professional मिसकंडक्ट। फर्स्ट शेड्यूल के फोर्थ पार्ट के अंदर जो भी क्लोजेज हैं और सेकंड शेड्यूल के थर्ड पार्ट में जो भी क्लोजेज है, इनमें अगर वो कोई कॉन्ट्रावेंशन करता है तो उसे अदर मिसकंडक्ट की कैटेगरी में माना जाएगा। अब ये होता क्या है Professional और अदर मिसकंडक्ट का फर्क थोड़ा सा बता रहा हूँ, इस सिलेबस का पार्ट नहीं है, वही क्लैरिफिकेशन। देखिए Professional मिसकंडक्ट यानी Professional पार्ट पे उसने गलतियां करी हैं, ठीक है, प्रोफेशनली जैसा उसको बिहेव करना चाहिए था, जो चीज़ें फॉलो करनी चाहिए थी वो नहीं करी, वो इन क्लॉजेज में आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि इसमें आपको देखने को मिलेगा कि उसने आ, गलत रिपोर्ट पे साइन कर दिया, इस तरीके के काम किए उसने क्लाइंट की मनी को हड़प लिया, इस तरीके के काम उसने करे, तो वो Professional मिसकंडक्ट है, भी प्रोफेशनली सही बिहेव नहीं किया। अब जैसे फर्स्ट शेड्यूल के फोर्थ पार्ट में और सेकंड शेड्यूल के थर्ड पार्ट में कुछ क्लॉजेज दिए गए हैं, यहाँ ज़्यादा क्लॉजेज नहीं है इनके अंदर, और अगर वो ये वाले कुछ काम करता है सीए तो उसे अदर मिसकंडक्ट माना जाएगा। यानी सीए ने दुर्व्यवहार तो किया है, गलत काम तो किया है, पर अदर प्रोफेशन से रिलेटेड नहीं, प्रोफेशन से रिलेटेड नहीं, लेकिन गलत काम है वो वो गलत काम है लेकिन प्रोफेशन से रिलेटेड नहीं है, तो भी उसको डिसिप्लिनरी एक्शन फेस करना पड़ेगा सीए को। यानी जब आप सीए बन जाओगे ना तो ऐसा नहीं है कि आप प्रोफेशनल ही, जो प्रोफेशनली है वैसे उसी चीज के अंदर सही काम करो, आपको अदर अदर देन Professional भी सही काम करना पड़ेगा आपकी पर्सनल लाइफ में भी।
ठीक है, इसका मतलब क्या है, एक एग्जांपल मैं देता हूँ, इसमें लिखा हुआ है अदर मिसकंडक्ट कि सीए कुछ ऐसा काम करे जिसकी वजह से प्रोफेशन जो है ना उसकी रेपुटेशन खराब हो जाए मार्केट में, सीए, सीए की रेपुटेशन बिगड़ जाए। मान लीजिए एक बंदा सीए बन के उसने सोचा अब तो मैं सीए बन गया, और सीए बन गया तो अब तो मैं अपने आप में मेरे से बड़ा कोई है ही नहीं, मेरे से ज़्यादा ज्ञानी कोई है ही नहीं, और वो एक दिन रास्ते में चलते किसी लड़की को छेड़ दिया। अब लड़की को छेड़ दिया तो वहाँ पे मार्केट में सीन हो गया, मीडिया आ गई, पब्लिक आ गई, और पता चला ये सीए, सबने कूटा उसको, पुलिस पकड़ के ले गई और न्यूज़ पे आने लगा कि एक सीए ने भरे बाजार में एक लड़की को छेड़ दिया। ठीक है, तो ऐसा उसने काम किया। इससे क्या हुआ, पूरे प्रोफेशन की रेपुटेशन खराब हुई कि ये सीए ऐसा काम करे। मीडिया वाले ऐसा नहीं चलाएंगे कि इस फलाना बंदे ने सिटी में ऐसा एक काम किया, वो चलाएंगे सीए ने ऐसा काम किया। ठीक है, यही होता है, ठीक है, यही चलता है मार्केट में। तो पूरे प्रोफेशन की रेपुटेशन खराब हो गई, लोग बोलेंगे ये क्या कर रहे हैं सीए लोग, ठीक है, ये सीए लोग क्या कर रहे हैं। तो जनरली आपने देखा नहीं होगा कि सीए ऐसा काम करते हैं, ठीक है, फिर भी कुछ होते हैं जो करते हैं ऐसा काम, जिन्होंने किया हुआ भी है, लेकिन अपने को उस पार्ट पे नहीं जाना। तो ये अदर मिसकंडक्ट है। उसने प्रोफेशनली ऐसा नहीं कि अपने प्रोफेशनल वर्क में कुछ गलत किया, प्रोफेशनल वर्क में तो वो अच्छा खासा आदमी था, पर वो कैरेक्टर से खराब था बेचारा, अदर मिसकंडक्ट कर दिया उसने, मार्केट में जाके लड़कियां छेड़ दी उसने खुले बाजार में, तो ये गलत काम किया उसने, अदर मिसकंडक्ट उस पर लग जाएगा। तो ऐसे क्लॉजेज में बांटा हुआ है बहुत सारे पार्ट वन टू थ्री। सर ये पार्ट बनाने की क्या जरूरत है? देखो पार्ट बनाने की क्या जरूरत है वो मैं बताता हूँ। पार्ट वन में लिखा हुआ है जो सीए प्रैक्टिस के अंदर है उसको क्या क्या बातें ध्यान रखनी है। पार्ट टू में लिखा हुआ है इसमें जो सीए सर्विस के अंदर है उसको क्या क्या फॉलो करना है। पार्ट थ्री में लिखा हुआ है प्रैक्टिस और सर्विस दोनों के लिए कॉमन क्लॉजेस, दोनों को कॉमनली ये चीज़ें तो फॉलो करनी ही करनी है। और पार्ट फोर में तो अदर मिसकंडक्ट वाली बात है। फिर सर सेकंड शेड्यूल की क्या जरूरत थी, फर्स्ट शेड्यूल में सब कुछ कवर तो हो गया। तो अब सुनिएगा, फर्स्ट शेड्यूल जनरली ऑडिट से रिलेटेड बातें कर लेता है, ठीक है, ऑडिट वगैरह से रिलेटेड बातें करता है। सेकंड शेड्यूल जो है ना उसमें अकाउंटिंग से रिलेटेड बातें भी आ जाती है। सेकंड शेड्यूल कुछ अदर चीज़ों की बातें करता है, यहाँ आपकी ऑडिट वगैरह से रिलेटेड बातें होंगी। सेकंड शेड्यूल में और थोड़ी अदर डिटेल्ड बातें हो जाती है, ठीक है। थोड़ा उसको बाइफरगेट करने का आपको ऑडिट में जब आप पढ़ोगे ना तो उसके अंदर आपको सीखने को मिलेगा, बाइफर्गेशन पूरा समझाया जाता है। यहाँ पर उतना डिटेल में टाइम नहीं दे सकते, उसके लिए क्लॉज बताने पड़ते हैं सब, फिर ताकि फिर जाके आप डिफरेंस समझ पाते हो। तो इसमें भी वही पार्ट फर्स्ट के अंदर जो सीए प्रैक्टिस के अंदर है उसको क्या क्या ध्यान रखना है। पार्ट सेकंड के अंदर जनरली सीए प्रैक्टिस और सर्विस दोनों के लिए एप्लीकेबल होता है पार्ट सेकंड, ठीक है। और पार्ट थर्ड अदर मिसकंडक्ट की बात करता है। अब मैं आपको बताता हूँ क्या होगा। आपको फंडामेंटल प्रिंसिपल एथिक्स ये फॉलो करने थे लेकिन आपने नहीं करे, आपने गलत ट्रीटमेंट एक्सेप्ट कर लिया तो मिसकंडक्ट होगा। मिसकंडक्ट कहाँ होगा? अकाउंटिंग वाले जो ट्रीटमेंट की बातें करते हैं ना वो सेकंड शेड्यूल में लिखी हुई है।
तो सीए इन प्रैक्टिस ने किया तो उसके ऊपर तो पार्ट फर्स्ट लगता है, तो पार्ट फर्स्ट के क्लॉज 5, 6, 7 और 8, क्लॉज 5, 6, 7 और 8, ये चार क्लॉज है, 5 क्लॉज 5, 6, 7, 8, इन चार क्लॉजेस के अंदर अकाउंटिंग से रिलेटेड गलतियों की सजा दी जाती है। इन चार क्लॉजेज में अकाउंटिंग से रिलेटेड बात करी गई है कि ये ये चीज़ें एक सीए को करनी पड़ेंगी, अदरवाइज मिसकंडक्ट माना जाएगा। बाकी क्लॉजेज भी है पर वो अकाउंटिंग से रिलेटेड नहीं है, वो रिपोर्ट देने वगैरह इन सबसे अलग अलग चीज़ों से रिलेटेड है, तो वो आपके काम में नहीं आएंगे इस सब्जेक्ट के अंदर, एफआर के अंदर, वो ऑडिट के अंदर ही काम में आएंगे। और जब सीए इन सर्विस की बात करेंगे गलत ट्रीटमेंट, तो उसके लिए पार्ट टू काम में ले लेंगे, बस ये ध्यान रखना। तो आपके लिए देखो सीए इन प्रैक्टिस अगर एक्सेप्ट करता है इनकरेक्ट ट्रीटमेंट तो प्रोफेशनल मिसकंडक्ट होगा, ठीक है। प्रोफेशनल मिसकंडक्ट किसमें, under clauses 5, 6, 7 and 8 of part first of second schedule of the chartered accountants act 1949। ये मैंने आपको समझा दिया है। अब आगे बढ़ते हैं, इसमें ज़्यादा दिमाग नहीं लगाएंगे, ऑडिट पढ़ेंगे तो आपको और क्लैरिटी मिल जाएगी। ये सारे क्लॉज वहाँ डिटेल में पढ़ने हैं, सिर्फ मैंने यहाँ लिखा है क्या बोलता है क्लॉज, बस सुन लो एक बार आप फटाफट से। क्लॉज 5 जो है वो बोलता है कि एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है वो प्रोफेशनल मिसकंडक्ट का गिल्टी माना जाएगा, गिल्टी ऑफ प्रोफेशनल मिसकंडक्ट माना जाएगा when he fails to disclose a material fact known to him which is not disclosed in financial statement. एक चार्टर्ड अकाउंटेंट गिल्टी माना जाएगा कि उसने प्रोफेशनली सही काम नहीं किया, वो गिल्टी माना जाएगा अगर उसने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में मैं कंसल्टेंसी एडवाइस या रिपोर्ट साइन कर रहा हूँ या फिर मैं ऑडिट कर रहा हूँ, कुछ भी सीए इन प्रैक्टिस होना मैं, तो उस फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कोई मटीरियल फैक्ट डिस्क्लोज होना चाहिए था पर वो हो ही नहीं रखा उस फाइनेंशियल स्टेटमेंट में डिस्क्लोज। ये मुझे पता है लेकिन फिर भी मैंने ये रिपोर्ट नहीं किया, मैंने मैंने इसका डिस्क्लोजर नहीं दिया अपनी रिपोर्ट वगैरह में, मैंने नहीं बताया, मैंने भी छुपा लिया। फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कोई चीज़ डिस्क्लोज नहीं हो रखी थी, मेरे को पता थी, फिर भी मैंने वो कहीं पे डिस्क्लोज नहीं किया, यानी रिपोर्ट नहीं करा मैंने अपनी ऑडिट रिपोर्ट वगैरह में, मैंने किसी को नहीं बताया, छुपा ली मैंने भी वो बात। तो क्लॉज 5 के अंदर मेरा मिसकंडक्ट है। इसके बाद क्लॉज 6, चार्टर्ड अकाउंटेंट गिल्टी माना जाएगा प्रोफेशनल मिसकंडक्ट का when he fails to report a material misstatement known to him to appear in financial statement. As a chartered accountant मान लीजिए मैं सामने वाली कंपनी की सीए इन प्रैक्टिस हूँ तो उसके ऑडिट कर रहा हूँ, उसके फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कुछ गलती है, उसने गलत अकाउंटिंग कर रखी है, गलत अकाउंटिंग कर रखी है, वही पीपी को मान लो खर्चे में दिखा रखा है असेट की जगह, उसको खर्चा दिखा रखा है। ये मटीरियल मिस स्टेटमेंट है, ठीक है। मिस स्टेटमेंट यानी गलती, मटीरियल यानी अच्छे अमाउंट की गलती, मटीरियल नेचर की गलती, कोई एक दो रुपए की गलती नहीं है, बड़े अमाउंट की, अच्छे अमाउंट की गलती है। तो ये जो मटीरियल मिस स्टेटमेंट मेरे सामने जो आई है, मेरी नज़र के सामने, मेरे को पता है, लेकिन फिर भी मैंने कहीं पे रिपोर्ट नहीं किया, मैंने भी छुपा ली ये बात, तो क्लॉज 6 लग जाएगा। Clause 7, chartered accountant guilty of professional misconduct माना जाएगा जब वो he does not exercise due diligence और is grossly negligent in conduct of his professional duties. एक चार्टर्ड अकाउंटेंट प्रोफेशनल मिसकंडक्ट माना जाएगा, गिल्टी माना जाएगा अगर उसने ड्यू डिलीजेंस एक्सरसाइज नहीं करी या वो ग्रॉसली नेग्लिजेंट है अपनी प्रोफेशनल ड्यूटी को कंडक्ट करने में, निभाने में। इसका क्या मतलब है?
मैंने मैंने एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट सूझबूझ से काम में नहीं लिया, मैंने अपना दिमाग चलाया ही नहीं। मेरे को तो सामने वाली कंपनी के मैनेजमेंट ने ये बोला कि ये अकाउंटिंग ट्रीटमेंट दिखा दो, मैंने वही दिखा दिया अपनी रिपोर्ट में, मैंने उसके अकॉर्डिंग ही फाइनेंशियल स्टेटमेंट रिपोर्ट वगैरह सब तैयार कर दी। मैंने अपनी सूझबूझ लगाई नहीं, ड्यू डिलीजेंस लगाया ही नहीं। मैंने बोला जो आप बोल रहे हो सही है, मैं ग्रॉसली नेग्लिजेंट हूँ, एकदम लापरवाह आदमी हूँ, मेरे को मेहनत करनी ही नहीं थी। ग्रॉसली नेग्लिजेंट यानी बिल्कुल लापरवाह आदमी हूँ, मैंने लापरवाही दिखाई है, बिल्कुल भी काम को सीरियसली नहीं लिया, ठीक है। तो इस केस में क्लॉज सेवन लग जाएगा। ये जनरली यही लगता है, यही लगता है। आप जनरली देखेंगे जब आप आर्टिकलशिप में भी जाते हैं ना, तो आर्टिकलशिप में आपका जो प्रिंसिपल होता है आपको यही बोलता है, यही क्लोज लगाता है आप पे रोजाना। वो आपको ये बोलता है कि क्या ही है, कोई दिमाग नहीं लगा रहे हो, लापरवाह हो, कुछ काम नहीं हो रहा तुमसे, ठीक है। वो आपको क्लॉज सेवन लगाता रहता है रोजाना आपके ऊपर, रोजाना क्लॉज सेवन ही लगाता है of part first of second schedule, ठीक है। इसके बाद देखिए क्लॉज एट, क्लॉज एट में चार्टर्ड अकाउंटेंट गिल्टी माना जाएगा प्रोफेशनल मिसकंडक्ट का। जब चार्टर्ड अकाउंटेंट अपनी रिपोर्ट, जो ऑडिट रिपोर्ट वो तैयार कर रहा है, उसमें ओपिनियन जब उसको देना है, उस ओपिनियन जो ऑडिट ओपिनियन देता है ना, उस ऑडिट ओपिनियन को देने के लिए उसे जो सफिशिएंट इन्फॉर्मेशन चाहिए थी वो उसने ऑब्टेन ही नहीं करी। जो भी उसको एविडेंसेस वगैरह चाहिए थे, कंपनी ने फाइनेंशियल स्टेटमेंट दिखाया, मैंने बोला हाँ एकदम परफेक्ट है, कोई डिस्क्वालिफिकेशन नहीं है, मैंने कोई एविडेंसेस वगैरह कुछ कलेक्ट करे नहीं, मैंने बोला आप क्या दोगे, आपने जो बोला सही है, वही क्लॉज एट लग जाएगा भाई, आप कुछ भी काम नहीं कर रहे हो, बस ये है। तो चार्टर्ड अकाउंटेंट प्रोफेशनल मिसकंडक्ट लग जाएगा अगर इनकरेक्ट ट्रीटमेंट फॉलो करता है, नहीं वो अपनी प्रोफेशनल ड्यूटी कंप्लाई नहीं करता। तो ये पांच क्लॉजेज के अंदर of part first of second schedule. इसके बाद सेकंड पॉइंट इसी टॉपिक का, सीए इन सर्विस अगर इनकरेक्ट ट्रीटमेंट एक्सेप्ट कर लेता है, कंपनी में जॉब कर रहा हूँ, डायरेक्टर ने बोला इसे गलत दिखाओ, मैंने बोला दिखा देंगे, मैं तो कंपनी का नौकर हूँ, कंपनी जैसा बोलेगी वैसा करूंगा, कंपनी छोड़ना मुझे है नहीं, तो मैं अपनी प्रोफेशनल ड्यूटी कंप्लाई नहीं कर रहा तो मुझे प्रोफेशनल मिसकंडक्ट लग जाएगा under clause one of part second of second schedule of the chartered accountants act 1949, ठीक है। सीए इन सर्विस के लिए क्या है, पार्ट सेकंड, देखो सेकंड शेड्यूल जो है ना वो पार्ट सेकंड बोलता है सभी मेंबर्स के लिए, चाहे वो सर्विस में हो या प्रैक्टिस में हो। तो पार्ट सेकंड का एक क्लॉज है जो अकाउंटिंग में अगर गलती वगैरह होती है और सीए इन सर्विस करता है तो उसी के लिए एप्लीकेबल होता है। तो ये सीए इन सर्विस वाले के लिए काम में आएगा। ऐसा मत बोलना कि सर पार्ट सेकंड तो प्रैक्टिस वालों के लिए भी एप्लीकेबल होता है, तो ये जो क्लॉज है प्रैक्टिस वालों की भी गलती बताएगा। तो इस क्लॉज में आप जब पढ़ोगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है केवल एम्प्लॉय वाले की बात होती है जो सर्विस के अंदर है। तो इसलिए यहाँ पे जो सीए इन सर्विस होगा उस पर बस केवल एक ही क्लॉज में वायलेशन होता है, clause one of part second of second schedule of the chartered accountant act 1949। Clause one states that a member of institute whether in practice or not. Clause one बोलता है कि इंस्टीट्यूट का मेंबर होना चाहिए, चाहे वो प्रैक्टिस कर रहा है या नहीं कर रहा है, यानी चाहे वो प्रैक्टिस में हो या सर्विस में हो कोई फर्क नहीं पड़ता, या फिर वो नल्ला बैठा है, ना उसने अपनी दुकान खोली ना वो कंपनी की जॉब में गया, वो नल्ला घर पे बैठा है, तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, मेंबर होना चाहिए इंस्टीट्यूट का।
Shall be deemed to be guilty of professional misconduct, उसे Professional मिसकंडक्ट का गिल्टी माना जाएगा, Professional मिसकंडक्ट का गिल्टी माना जाएगा। If he contravenes any of the provisions of this act और the regulations made there under और any guidelines issued by the council. अगर उस सीए ने इस एक्ट के अंदर जितने भी प्रोविजंस हैं यानी सेक्शन वगैरह जो भी है इस एक्ट के, जो कि आप ऑडिट में पढ़ोगे, यहाँ पे नहीं आपके सिलेबस में, उसका वायलेशन किया हो, या फिर उसने इस एक्ट के अंदर जो भी रेगुलेशंस हैं उनका वायलेशन किया हो, जो भी आपको नहीं पढ़ने हैं यहाँ पे, या फिर उसने जो भी काउंसिल है इंस्टीट्यूट की उसने जो भी गाइडलाइंस दी थी उसका वायलेशन किया हो। काउंसिल कौन थी सर? जो काउंसिल मेंबर्स आप देखते हो ना, जिनको हम कई बार आके स्पेशल बातें बोलनी पड़ती हैं क्योंकि उनके काम ही ऐसे होते हैं। काउंसिल मेंबर्स आप अच्छे से जानते हैं क्या हाल है उन लोगों के। तो काउंसिल मेंबर्स गाइडलाइन इशू करते हैं टाइम टू टाइम, तो काउंसिल मेंबर्स की गाइडलाइंस को आपने फॉलो नहीं किया तो अभी आप क्लॉज वन के अंदर मिसकंडक्ट में आ जाओगे। तो सर इस एक्ट में कोई प्रोविज़न या कोई रेगुलेशन ऐसी नहीं है जो अकाउंटिंग में गलती वगैरह पे पेनल्टी लगाने की या कॉन्ट्रावेंशन की बात करे, पर काउंसिल की एक गाइडलाइन है, काउंसिल की एक गाइडलाइन है जिसमें आपकी कुछ बात लिखी हुई है, वो एक बार अपन रीड करते हैं। As per the guidelines issued by the council, a member of the institute who is an employee shall exercise due diligence and shall not be grossly negligent in the conduct of his duties. Council की एक गाइडलाइन आई हुई है कि इंस्टीट्यूट का मेंबर जो कि एम्प्लॉई है किसी कंपनी में, उसको ड्यू डिलीजेंस एक्सरसाइज करनी चाहिए और उसको ग्रॉसली नेग्लिजेंट नहीं होना चाहिए अपनी Professional ड्यूटीज करते वक्त। यानी जो प्रैक्टिस वाले के लिए क्लॉज सेवन में लिखी हुई बात थी ना, वो काउंसिल ने एम्प्लॉई वाले लोगों के लिए जो सीए इन सर्विस है उनके लिए गाइडलाइन इशू करके बोल दी सेम बात, सेम टू सेम वही बात कि उसे लापरवाही नहीं करनी है, सूझबूझ से समझदारी से काम करना है। ठीक है, तो क्लॉज वन तो बोलता है कि भाई कॉन्ट्रावेंशन नहीं करना इस एक्ट के प्रोविजंस का, रेगुलेशंस का और काउंसिल की गाइडलाइन का। और काउंसिल की एक गाइडलाइन है कि एम्प्लॉय वाले चार्टर्ड अकाउंटेंट को ड्यू डिलीजेंस और ग्रॉस नेग्लिजेंस नहीं करनी है, ड्यू डिलीजेंस एक्सरसाइज करनी है और ग्रॉस नेग्लिजेंट नहीं होना चाहिए। तो यानी इस क्लॉज के अंदर, इस क्लॉज के अंदर वो वायलेशन हो जाएगा एम्प्लॉय सीए इन सर्विस का, अगर वो इनकरेक्ट ट्रीटमेंट एक्सेप्ट कर लेता है तो मिसकंडक्ट हो जाएगा, कंप्लीट हो चुका है। आगे देखिए, तो अब सर मिसकंडक्ट हो गए, मिसकंडक्ट होने के बाद क्या होगा सर, वो डिसिप्लिनरी एक्शन ये सब वो आपके ऑडिट सब्जेक्ट का पार्ट है, यहाँ आपका कोई पार्ट नहीं है, यहाँ अब अपन आगे बढ़ते हैं, यहाँ फालतू अब इस पर टाइम वेस्ट नहीं करना है। अब सर आपने पूरा चैप्टर पढ़ा दिया, बिल्कुल पूरा चैप्टर पढ़ा दिया है, बिल्कुल फालतू सा चैप्टर था। अब इसमें मैंने लास्ट में एक टॉपिक लिखा है, टॉपिक तो क्या है आपको ज्ञान देने के लिए, आपको थोड़ा समझाने के लिए कि करना क्या है। Answer framing for a question. Exam में क्वेश्चन आता है अगर इस चैप्टर से तो आपको आंसर कैसे लिखना है, मतलब क्वेश्चन क्या बोलेगा, क्वेश्चन में ऐसा बोलेगा Professional मिसकंडक्ट बताओ क्या क्या होते हैं, या क्वेश्चन डायरेक्टली ये बोलेगा थ्रेट्स एड्रेस कैसे करते हैं, ऐसा कोई डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आएगा। एग्जाम में पूरा एक केस सिनेरियो बन के आएगा। अरे सर केस सिनेरियो क्या करेंगे, अरे कुछ भी नहीं है, मैं आपको अभी दिखाऊंगा क्वेश्चन, आप हंसोगे इस चैप्टर को देख के कि मतलब क्यों टाइम पास कर रहा है इंस्टीट्यूट, मतलब पूरा प्योर टाइम पास करने का चैप्टर है। फ्री के मार्क्स से एग्जाम में अगर आ गया तो फ्री के मार्क्स है, ये मैं आपको अभी इंश्योर कर रहा हूँ। बस आपको याद करना है जो अभी तक मैंने आपको बताया, और जो कि ऑडिट में पढ़ोगे तो वहाँ इतने ज़्यादा मार्क्स का चैप्टर है ये, वहाँ पढ़ना ही पड़ता है कंपलसरी आपको ये चैप्टर, तो ऑटोमेटिकली याद हो जाती है सारी चीज़।
देखिए अब आंसर फ्रेमिंग कैसे होगी, आपके सामने एक क्वेश्चन में एक सिनेरियो दे रखा होगा कि कंपनी के मैनेजमेंट ने, डायरेक्टर ने गलत ट्रीटमेंट करने के बोला। सपोज सीए इन सर्विस था, कंपनी में जॉब कर रहा था, मुझे गलत ट्रीटमेंट करने को बोला, एक पीपीई को खर्चा ऐसे दिखाने के लिए बोला जबकि वो असेट दिखनी चाहिए थी, सपोज ये एग्जाम्पल दिया। तो अब बोलेगा कि डिस्कस करो एथिकल इंप्लीकेशंस और अकाउंटिंग इंप्लीकेशंस, ये आपको बोलेगा। और नहीं भी बोले तो आपको एथिक्स ऐसे एक लाइन दे रखा होगा, समझ जाओगे कि इस चैप्टर का क्वेश्चन है, एथिक्स वाली लाइन लिख रखी होगी, बस उससे आपको क्लियर पता चल जाएगा कि इस चैप्टर का क्वेश्चन है, एथिक्स वाली लाइन देख के। अब आपको आंसर कैसे देना है, सबसे पहले आप अकाउंटिंग इंप्लीकेशन बताओगे, ठीक है। अकाउंटिंग इंप्लीकेशन यानी कि इस पर्टिकुलर केस में रेलिवेंट इंडेक्स कौन सा लग रहा था और उसके अकॉर्डिंग करेक्ट ट्रीटमेंट क्या था। सबसे पहले वो बता दो, वो ज्ञान आपको देना आना चाहिए रेस्पेक्टिव हर इंडेक्स पढ़ा है, अब वो मत पूछना था ज्ञान कैसे दे, बार बार बताया। बाकी मैं आपको अब ये लास्ट चैप्टर है अपना, लास्ट लेक्चर है, इसके बाद गाइडेंस का वीडियो दूंगा, वो जरूर से देखना ही है, अभी बताऊंगा उसके बारे में भी आपको, तो उसमें मैं आपको बताऊंगा कैसे क्या आपको आंसर लिखने होते हैं, सब चीज़ें बताऊंगा। तो रेलिवेंट इंडेक्स आपको बताना है, एज पर ind as 16 PP ये होती है और इसको इस तरीके से बुक्स में असेट की तरह दिखाया जाता है, वो सारी चीज़ें आप बताओगे, यानी करेक्ट इंडेक्स का रेफरेंस देके आपने करेक्ट ट्रीटमेंट बता दिया। इसके बाद फिर आपको एथिकल इंप्लीकेशंस बताने हैं कि भाई ये ट्रीटमेंट होना चाहिए था। अब एथिकल इंप्लीकेशंस बताने हैं कि एक सीए जो है कंपनी का, उसे क्या क्या प्रिंसिपल्स फॉलो करने हैं, वही पांचों प्रिंसिपल्स आप लिख दो कि ये CA has to comply following five fundamental principles of ethics, integrity, objectivity, ये सब जो मैंने नोट्स में लिखा है ना वो एज इट इज छाप के आना। नो एज इट इज का मतलब ये नहीं कि सर रटना है, मतलब अपनी लैंग्वेज में ऊपर नीचे कर लो, यहाँ कोई रटने वाली चीज़ नहीं है इस चैप्टर के अंदर, ठीक है। अपने पूरे एफ आर के सिलेबस में कुछ रटते नहीं है अपन, यहाँ अपन कंसेप्चुअली समझते हैं, अपनी लैंग्वेज में लिखो, पर मेरे कहने का मतलब है जो मैंने नोट्स में लिखा है वो छापना है आपको, फंडामेंटल प्रिंसिपल्स आप छाप दोगे। उसके बाद एथिकल कॉन्फ्लिक्ट, यानी सीए को क्या क्या थ्रेट्स आएंगे, compliance to fundamental principles of ethics, intimidation threat और एडवोकेसी थ्रेट। फिर आपको छापनी है एथिकल रेस्पॉन्सिबिलिटीज और ड्यूटीज, यानी उसको जब थ्रेट्स आएंगे तो एड्रेस कैसे करना है आप बताओगे। वही सीए इन सर्विस है अपने वाले एग्जांपल में, तो सीए इन सर्विस को क्या करना था, सबसे पहले रिमाइंड करवाना था दोस्त चार्ज विद गवर्नेंस को एथिकल रेस्पॉन्सिबिलिटीज का, उनको कम्युनिकेट करना था नेसेसरी एडजस्टमेंट ताकि इनकरेक्ट ट्रीटमेंट से प्रिवेंट हो जाए फाइनेंशियल स्टेटमेंट। सेकंड, अगर ऐसा नहीं हो पाता है तो ब्रिंग करना है इस फैक्ट को टू अटेंशन ऑफ अप्रोप्रिएट आपकी इंटरनल अथॉरिटी और या फिर ऑडिटर्स, और लास्ट में रिजाइन कर देना है एम्प्लॉइंग ऑर्गेनाइजेशन से अगर वो भी काम नहीं करता है तो। और सबसे लास्ट में बताना है अदरवाइज अगर ये कुछ भी सीए नहीं फॉलो करता है तो उस पर प्रोफेशनल मिसकंडक्ट लग जाएगा अंडर सीए इन सर्विस वाला है तो आप लिखोगे clause one of part second of second schedule to the chartered accountants act. अगर सीए इन प्रैक्टिस वाला केस होता क्वेश्चन में लिखा रहेगा कौन सा सीए, वो आपको अभी दिखाऊंगा क्वेश्चन, तो फिर आपको ये सब चीज़ें लिखनी है। बस लास्ट में ethical responsibility CA in practice के लिखोगे और प्रोफेशनल मिसकंडक्ट आप बोलोगे अंडर क्लॉज 5 6 7 8, चारों क्लॉज छापने हैं, एज इट इज छापना है। मतलब आपका जब भी इस चैप्टर का क्वेश्चन आएगा पहले अकाउंटिंग का करेक्ट ट्रीटमेंट बता दोगे जो आप ऑलरेडी कर चुके हो बहुत बार अपनी लैंग्वेज के अंदर इंडेक्स का रेफरेंस देके। उसके बाद आपको सबसे पहले ये पॉइंट छापने, इसके बाद ये छापना है, फिर ये छापना है, जो भी प्रैक्टिस, प्रैक्टिस वाला है या सर्विस वाला है, या एज इट इज छापने हैं पूरे, ठीक है। अपनी लैंग्वेज में ऊपर नीचे करो कोई दिक्कत नहीं, पर मतलब ये कंटेंट छापना है। उसके बाद सीए इन प्रैक्टिस है तो Professional मिसकंडक्ट में ये छापने हैं, और सीए इन सर्विस है तो ये छाप के आना है। मतलब बड़ा सारा आंसर लिखना पड़ेगा, लेकिन मार्क्स पूरे मिलेंगे। देख लेते हैं अब अपन एक बार। उससे पहले एक बार जो मैंने पढ़ाया है मैं वापस से फटाफट से दो मिनट में रिवाइज कराता हूँ, फिर क्वेश्चंस पे आते हैं। ये चैप्टर कंप्लीट हो गया। Professional and ethical duty chartered accountant की, क्योंकि चार्टर्ड अकाउंटेंट जो है उसे पब्लिक इंटरेस्ट में यानी स्टेक होल्डर्स के लिए काम करना होता है, ना कि सिर्फ एम्प्लॉइंग ऑर्गेनाइजेशन को उसे सर्व करना है। इसलिए उसे फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ऑफ एथिक्स का कंप्लायंस करना पड़ेगा अकाउंटिंग प्रोफेशन के ऑब्जेक्टिव अचीव करने के लिए। ये करते वक्त उसके सामने कुछ कठिनाइयाँ आ सकती हैं, थ्रेट्स आ सकते हैं, तो उसे आइडेंटिफाई करके एड्रेस करना पड़ेगा, अदरवाइज मिसकंडक्ट हो जाएगा। फंडामेंटल प्रिंसिपल्स यानी एथिकल प्रिंसिपल्स क्या क्या हैं, वो पांच है: integrity, objectivity, professional competence and due care, confidentiality, professional behaviour. Threats क्या क्या आएंगे, यानी एथिकल कॉन्फ्लिक्ट या एथिकल डिलेमा, इंटिमिडेशन थ्रेट्स या एडवोकेसी थ्रेट। थ्रेट्स को एड्रेस कैसे करेगा, यानी एथिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी या ड्यूटीज क्या होंगी। अगर वो एडवाइजर या कंसल्टेंट यानी सीए इन प्रैक्टिस है तो वो दोस्त चार्ज विद गवर्नेंस को इन्फॉर्म करेगा करेक्ट ट्रीटमेंट के बारे में और फाइनेंशियल स्टेटमेंट रेक्टिफाई करा लेगा। अदरवाइज वो रिपोर्ट कर देगा नॉन कंप्लायंस को अप्रोप्रिएट अथॉरिटी पे, वो फिर भी कुछ नहीं हो पाता तो वो विड्रॉ कर लेगा एंगेजमेंट से। सीए एम्प्लॉय या कंपनी का यानी सीए इन सर्विस है, सबसे पहले वो टीसीडब्ल्यूजी को रिमाइंड करवाएगा एथिकल रिस्पॉन्सिबिलिटीज और उनको कम्युनिकेट करेगा नेसेसरी एडजस्टमेंट। अगर फिर भी कुछ नहीं होता तो इस फैक्ट को attention of appropriate internal authority या ऑडिटर्स के पास लेके जाएगा। फिर भी नहीं होता तो रिजाइन कर देगा एम्प्लॉइंग ऑर्गेनाइजेशन से। इसके बाद professional misconduct under chartered accountant act, अगर यानी इनकरेक्ट ट्रीटमेंट एक्सेप्ट कर लेते हैं तो सीए इन प्रैक्टिस है, इनकरेक्ट ट्रीटमेंट एक्सेप्ट किया तो Professional मिसकंडक्ट लग जाएगा under clause five six seven eight of part first of second schedule, जिसमें क्लॉज फाइव सिक्स सेवन एट में क्या लिखा है वो आपको बता दिया। इसके बाद सीए इन सर्विस है, इनकरेक्ट ट्रीटमेंट एक्सेप्ट कर लेता है तो मिसकंडक्ट हो जाएगा under clause one of part second of second schedule. Clause one आपके सामने लिखा हुआ है और आंसर फ्रेमिंग मैंने आपको बता दी। QUESTION BANK पे आइए आप लोग, क्वेश्चन टिक लगाने हैं, यहाँ कोई सॉल्विंग वाला नहीं है। आप बोलो कि सर इसमें भी सॉल्व करा दो, पूरा थियोरेटिकल है, यहीं टिक लगाएंगे, खत्म करेंगे इसको, कोई दिमाग नहीं लगाना। देखिए मैं फटाफट से बता देता हूँ क्या है आपको दे रखा है। एक केस सिनेरियो दिया हुआ है। रुस्तम लिमिटेड एक कंपनी है जो ऑयल एक्सट्रैक्शन का बिजनेस कर रही है और इसकी क्या है, एक प्रेजेंट में ऑब्लिगेशन है कि जो ऑयल रिग इसने इंस्टॉल करी थी, ऑयल एक्सट्रैक्शन करने के लिए कुछ मशीन वगैरह इंस्टॉल करी होगी पीपी, तो जब उसको डिसमेंटल करेगा, क्योंकि इसकी यूजफुल लाइफ दस साल है, डिसमेंटल यानी इसको हटाएगा दस साल बाद, तो उसको क्या करना पड़ेगा, कुछ कॉस्ट इंकर करनी पड़ेगी, डिसमेंटलिंग की कॉस्ट इंकर करनी पड़ती है। कोई उसने ज़मीन में खुदाई वगैरह करी होगी, उस सबको रिस्टोर करना पड़ेगा। वो इस ऑब्लिगेशन को कैंसिल वगैरह कुछ नहीं कर सकता। इसकी एस्टिमेटेड कॉस्ट सौ करोड़ नज़र आ रही है दस साल बाद। तो आपको क्या करना होता है, पीपी की कॉस्ट में डिसमेंटलिंग कॉस्ट को पीवी करके ऐड करना होता है, पीपी की कॉस्ट बढ़ जाती है, to provision for dismantling cost books में आ जाता है। ind as 37 और ind as 16 दो ind as की यहाँ एप्लीकेबिलिटी हो जाती है। ठीक है, तो डायरेक्टर्स जो थे रुस्तम लिमिटेड के, वो ind as 37 के और ind as 16 के प्रोविजन को जानते थे, उनको मालूम था ऐसा कुछ होता है। फिर भी उन्होंने क्या बोला, उन्होंने डिसाइड किया कि जो कॉस्ट ऑफ डिसमेंटलिंग है उसको एक्सपेंस आउट करेंगे जब वो कॉस्ट इंकर होगी। अभी उसकी कोई भी एंट्री नहीं करनी, अभी उसकी कोई भी एंट्री नहीं करनी है। डायरेक्टर्स ने क्या बोला कि ये जो खर्चा फ्यूचर में आएगा तब रिकॉर्ड करेंगे, अभी कोई पीपी की कॉस्ट मत बढ़ाओ, कोई प्रोविजन मत बढ़ाओ बनाओ। इनका आर्ग्यूमेंट क्या था कि देखो इंडिया से ना जजमेंट के लिए बोलते हैं कि प्रोफेशनल जजमेंट लगा लो, प्रूडेंस से काम करो, कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क ये सब में भी लिखा हुआ है, तो इसके लिए हम ये काम करना चाहते हैं। क्या डायरेक्टर सही है? बिल्कुल सही नहीं है, सही नहीं है डायरेक्टर्स, क्योंकि ये गलत बात है। इंडियस का आपको कंप्लायंस करना पड़ेगा। आप ऐसा थोड़ा ना इंडियस ने बोल दिया जजमेंट है तो इसका मतलब आप कुछ भी कर लोगे, फिर इंडियस का रोल ही क्या हुआ। तो आपको बताना है discuss whether directors are acting unethically, क्या डायरेक्टर्स अनएथिकली एक्ट कर रहे हैं, and what should be the practising chartered accountants course of action in this regard. इन्होंने बता दिया। अब आपको ये लाइन देख के समझ में आ रहा है एथिक्स के चैप्टर का क्वेश्चन है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, जो मैंने बताया सबसे पहले अकाउंटिंग इंप्लीकेशन बताने की डायरेक्टर सही है कि नहीं है, करेक्ट ट्रीटमेंट। इसके बाद प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट्स का कोर्स ऑफ एक्शन क्या होगा, यानी वही एथिकल प्रिंसिपल्स, थ्रेट्स और एड्रेसिंग द थ्रेट्स, और उसके बाद प्रोफेशनल मिसकंडक्ट। अब ये जो सॉल्यूशन है इसमें आप कैसे फ्रेम करोगे, सबसे पहले बताओगे कि एज पर ind as 16 और 37 आपको क्या करना होता है, इनिशियल जब असेट रिकॉग्नाइज करोगे तो जो पीवी ऑफ डिसमेंटलिंग कॉस्ट है उसे आपको असेट की कॉस्ट में ऐड करना है और सेम अमाउंट का प्रोविजन बनाना है। तो इस वजह से जो डायरेक्टर्स ने काम किया है, जो प्रपोज ट्रीटमेंट दिया है वो इनकरेक्ट है, इन कॉन्ट्रावेंशन है इन दोनों इंडियाज का। सबसे पहले ये चीज़ आप बता दोगे, अकाउंटिंग ट्रीटमेंट की बात हो चुकी है, ये कंप्लीट। इसके बाद एथिकल इंप्लीकेशंस आपको लेकिन अपनी लैंग्वेज में लिखोगे, ये मैं आपको बता रहा हूँ आंसर आपको अपनी लैंग्वेज में फ्रेम करना है, फ्रेम करना तो आता होगा एज पर इंडियाज, ये सब मैंने समझाया हुआ है कैसे फ्रेम करोगे अपनी प्योर अपनी लैंग्वेज में, कोई रटने वाला सब्जेक्ट नहीं है। यहाँ पे भी अगर रटने बैठे ना एफआर में तो कुछ नहीं होना, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको चार्टर्ड अकाउंटेंट के एथिकल प्रिंसिपल्स बताने हैं। तो आप बोलोगे कि chartered accountant has to comply with the following five fundamental principles of ethics: integrity, objectivity, professional competence and due care, confidentiality और प्रोफेशनल बिहेवियर। ये आप मेंशन कर दोगे। इसके बाद आप लिखोगे कि भाई चार्टर्ड अकाउंटेंट के सामने थ्रेट आ सकते हैं, इंटिमिडेशन एग्जांपल जो भी कुछ अगर लग रहा है आपको क्वेश्चन में केस के अकॉर्डिंग, और एडवोकेसी थ्रेट। फिर बाद में आप एड्रेसिंग द थ्रेट बताओगे कि जो चार्टर्ड अकाउंटेंट है उसको क्या करना पड़ेगा, ये कौन सा है, सीए इन प्रैक्टिस वाला है, तो ये सबसे पहले इन्फॉर्म करेगा दोस्त चार्ज विद गवर्नेंस को कि भाई करेक्टिव मेजर्स ले लो, अदरवाइज वो रिपोर्ट कर देगा और नहीं तो फिर विड्रॉ कर लेगा एंगेजमेंट। तो लास्ट में अगर वो कुछ भी नहीं कर पाता है चार्टर्ड अकाउंटेंट तो प्रोफेशनल मिसकंडक्ट हो जाएगा under clause 5, 6, 7 and 8 of part first of second schedule. Question complete. Clause 5, 6, 7, 8 छाप के आ जाना लास्ट में। तो इस तरीके से आंसर करोगे। सर इन्होंने तो पता नहीं क्या क्या भर रखा है, कुछ मतलब नहीं है यहाँ, जो बोल्ड है बस वही आपके काम का है। जो मैंने नोट्स में लिखा है, जैसे मैंने आपको आंसर बताया वैसे आंसर देना, कुछ भी अलग नहीं करना, कुछ भी अलग नहीं करना, जो बता रहा हूँ बस वो फॉलो कर लेना। बाकी बाद में पूछोगे सर ऐसा कर दिया वैसा कर दिया, कुछ भी नहीं करना, जो बोला है वो करना। अकाउंटिंग ट्रीटमेंट बता दो सही, वो आप ऑलरेडी करते आए हो। उसके बाद आपको वो चार पांच चीज़ें मैंने नोट्स में लिखवाई हैं वो छाप के आनी है।
कई बार ये किसी क्वेश्चन में उससे कम पॉइंट लिखेंगे, कई बार ज़्यादा पॉइंट लिखेंगे, ठीक है, कई बार कम पॉइंट लिखेंगे, कई बार ज़्यादा पॉइंट लिखेंगे। आपको ऐसा नहीं सर इस क्वेश्चन में इन्होंने तो एक ही पॉइंट लिखा, दो ही पॉइंट लिखे, फंडामेंटल प्रिंसिपल में दो ही लिखे हैं इन्होंने क्वेश्चन में, हम पांच लिख के आएगा, बिल्कुल लिख के आओ ना, आप पूरा लिख के आओ, ज़्यादा लिखने के मार्क्स नहीं करते, पर जो उनके आंसर में उससे कम कर दिया, जिसके कीवर्ड्स के जिस चीज़ के मार्क्स हैं वो नहीं है, तो फिर मार्क्स कट जाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना। तो सबसे पहले देखो वही अकाउंटिंग इंप्लीकेशन बताया, डायरेक्टर गलत है, कैसे रिकॉर्ड करना है इंड एस थर्टी सिक्सटीन और थर्टी सेवन के अकॉर्डिंग। इसके बाद सीए को इंटीग्रिटी होनी चाहिए, यहाँ पे बता दिया, professional behaviour, professional competence and due care, ऊपर नीचे कर रखा है सर इन्होंने, तो करो कोई फर्क नहीं पड़ता, आप तो एक साथ सीक्वेंस से चलना, तरीके से चलना, ये ऐसे ही करेंगे ऊपर नीचे, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आंसर का कंटेंट आना चाहिए, कंटेंट के मार्क्स होते हैं। इसके बाद थ्रेट्स वगैरह की हम बात करी नहीं इस क्वेश्चन में सर, फिर हम भी एग्जाम में लिखेगा, ये एक दो क्वेश्चन में लिखते हैं, आप सब में लिखना ना, आपको पाँच मिनट एक्स्ट्रा लगेंगी, पर आपका फुल इंश्योर हो जाएगा कि पूरे मार्क्स मिलने वाले हैं क्वेश्चन में। सिक्स मार्क्स का आया तो सिक्स आउट ऑफ सिक्स ही मिलेंगे। आगे देखिए, इसके बाद एड्रेस कैसे करेगा, चार्टर्ड अकाउंटेंट इन्फॉर्म करेगा दोस्त चार्ज विद गवर्नेंस को, नेसेसरी करेक्टिव मेजर्स। फिर बाकी जो और बाकी सिनेरियो है वो भी आप लिखो, report non compliance, withdraw from engagement, इन्होंने तो एक लिख के छोड़ दिया, ऐसे करेंगे उल्टा सीधा करेंगे, आपको पूरा डिटेल में लिखना है। किसी क्वेश्चन में एक पॉइंट छोड़ेंगे, किसी में दो पॉइंट छोड़ेंगे, आप पूरा तरीके से लिखो। इसके बाद लास्ट में क्या होगा, अगर ये नहीं फॉलो करता ये सब चीज़ें तो प्रोफेशनल मिसकंडक्ट लग जाएगा अंडर क्लॉज फाइव सिक्स सेवन ही लिखा है इन्होंने, आप फाइव सिक्स सेवन एट चारों लिख के आओ, ठीक है, छोड़ेंगे मैंने बोला ना, आप पूरा लिख के आओ, और पार्ट फर्स्ट और सेकंड शेड्यूल ये लिख दिया, क्लॉज फाइव सिक्स सेवन आपको लिख देने। आंसर कैसे फ्रेम करोगे दिखा दिया, वापस बता रहा हूँ। सबसे पहले जो अकाउंटिंग ट्रीटमेंट की बात हो रही है वो बता दो, इसके बाद आप एथिकल प्रिंसिपल्स, एथिकल डिलेमा वाले यानी एथिकल थ्रेट्स, इसके बाद एथिकल रेस्पॉन्सिबिलिटीज यानी एड्रेसिंग दी थ्रेट्स, और सबसे लास्ट में प्रोफेशनल मिसकंडक्ट। कंप्लीट हो जाएगा क्वेश्चन, बिल्कुल फालतू चैप्टर, अब टिक लगाते जाओ बस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये जो कंपनी है अगस्त्या लिमिटेड, ये अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना रही है। डायरेक्टर्स जो है ना इस कंपनी के, इनको इंसेंटिव यानी बोनस वगैरह कुछ मिलता होगा ऑपरेटिंग प्रॉफिट के बेसिस पे। कंपनी का जितना ज़्यादा ऑपरेटिंग प्रॉफिट होगा डायरेक्टर्स को उतना ज़्यादा इंसेंटिव मिलता है। आप कंपनी के कंसल्टेंट अपॉइंट करे गए हो, ये वर्डिंग ध्यान से देख लेना, बस यहीं से पता चलेगा। बाद में आप बोलोगे सर कैसे पता चला सीए इन सर्विस है कि सीए इन प्रैक्टिस है। कंसल्टेंट अपॉइंट गए गए हो यानी CA in practice, CA in practice. पहले मैंने सीए इन प्रैक्टिस के क्वेश्चन अपने QUESTION BANK में आपको पता है, आज अपना लास्ट लेक्चर है, आपने अभी तक पूरा सिलेबस पढ़ा, लाइन वाइज अपन ने क्वेश्चन करें हर चैप्टर में क्वेश्चन वन टू थ्री। कभी भी ऐसा नहीं किया कि आज क्वेश्चन वन करते हैं चलो अब क्वेश्चन फिफ्टीन पे आ जाओ डायरेक्टली, अब क्वेश्चन ट्वेंटी निकालो। जो लोग ऐसे कंपाइलर बनाते रोलते हैं वो अपन ने कभी नहीं किया, अपन ने सीक्वेंस वाइज किया और उसमें भी टॉपिक वाइज अरेंज करे क्वेश्चन, जो नोट्स में पहले जो टॉपिक है उसके अकॉर्डिंग ईजी टू हार्ड की तरफ, ऐसा अपन ने किया। तो वही चीज़ यहाँ चल रही है, सी इन प्रैक्टिस की बातें चल रही है अभी। और आपको आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे एडवाइस देनी है, कंसल्टेंट हूँ, सी इन प्रैक्टिस हूँ, आपने कुछ इशू नोटिस किया। क्या इशू नोटिस किया कि कंपनी ने करंट ईयर में जो डिफाइंड बेनिफिट पेंशन स्कीम थी, आपको याद है रिटायरमेंट प्लान जो अपने ind as 19 में पढ़े थे, रिटायरमेंट प्लान वाले जो अपने पढ़े थे, पोस्ट एम्प्लॉयमेंट प्लान, उसमें मैंने अमेंडमेंट किया है कंपनी ने 12% ऑफ फाइनल सैलरी से 18.5% ऑफ फाइनल सैलरी कर दिया। यह अमेंडमेंट की वजह से जो है।
आपके चार्टर्ड अकाउंटेंट ने इस इंक्रीज इन पेंशन एंटाइटलमेंट का अमाउंट 85 करोड़ बनता था, उसको एम्प्लॉय बेनिफिट का पार्ट दिखा दिया ऑपरेटिंग प्रॉफिट में से। यानी क्या किया देखो, defined benefit pension scheme, post employment plan, Ind AS 19 employee benefits में पड़ा हुआ है अपन ने। वहाँ अपन ने देखा था कि अगर प्लान में अमेंडमेंट होता है, मान लो हमने पहले बोला था 12% देंगे फाइनल सैलरी का, बोल दिया 18.5%, इसे बोलते हैं पार्ट सर्विस कॉस्ट। अभी तक का जितना भी उसके अकॉर्डिंग इंक्रीज डिक्रीज होता है उसे पी एंड एल में एडजस्ट कर दो, ये मैंने बताया था। तो हम इंक्रीज कर रहे हैं सामने वालों का बेनिफिट, 85 करोड़ और देंगे एम्प्लॉय को, तो ये क्या है कंपनी के लिए खर्चा लॉस। तो पार्ट सर्विस कॉस्ट खर्चा है, पी एंड एल में जाएगा खर्चे के रूप में, पी एंड एल में खर्चे के रूप में जाएगा। तो जो सीए है वो यही बोल रहा है कि एम्प्लॉय बेनिफिट के नाम से दिखाओ, ऑपरेटिंग प्रॉफिट के कैलकुलेशन में खर्चे में डालो <coughs> पी एंड एल में। डायरेक्टर्स है ना इस प्रेजेंटेशन से खुश नहीं है। अब देखो मैं बार बार आपको जब ये टॉपिक समझा रहा था चैप्टर, तब मैं बोल रहा था डायरेक्टर्स गलती करवा रहे हैं, डायरेक्टर्स गलत ट्रीटमेंट करने को बोल रहे हैं। क्यों बोल रहे हैं, उनका क्या इंटेंशन है, कुछ ना कुछ उनका कुछ फायदा होगा, ठीक है, इस वजह से बोल रहे हैं। जैसे यहाँ पे देखो डायरेक्टर्स को बोला गया कि इंसेंटिव मिलेगा ऑपरेटिंग प्रॉफिट के बेसिस पे, कंपनी का जितना ऑपरेटिंग प्रॉफिट ज्यादा होगा डायरेक्टर्स का उतना इंसेंटिव मिलेगा। तो अगर सी ए ये 85 करोड़ का खर्चा पी एंड एल में दिखाने को बोला गया एज पर इंड एएस, तो डायरेक्टर बोलेगा यार इसे तुम पी एंड एल में मत दिखाओ, क्योंकि पी एंड एल में दिखाने पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट कम हुआ, ऑपरेटिंग प्रॉफिट कम हुआ तो डायरेक्टर का इंसेंटिव कम। तो डायरेक्टर इसलिए खुश नहीं है इस प्रेजेंटेशन से। और उन्होंने बोला है कि देखो ये इंटीग्रल ऑपरेशन का पार्ट तो है नहीं, एक काम करो आप इसे ओसीआई के अंदर दिखा दो, इसे आप पी एंड एल के अंदर मत दिखाओ, पी एंड एल के अंदर इसकी प्रेजेंटेशन सही नहीं रहेगी, आप इसे ओसीआई के अंदर दिखा दो। डायरेक्टर्स बताओ कितने ज्ञानी है, डायरेक्टर्स अपना पूरा दिमाग चला रहा है डायरेक्टर। और प्रैक्टिकल लाइफ में ऐसा होता है, जब आप जाओगे ना ऑडिट पे, आप आर्टिकलशिप में भी जाते हो ना, कुछ कंपनी के डायरेक्टर्स होते हैं आपको ज्ञान देते हैं कि यार ये ऐसा ही हो, ऐसा कर लो ना, आपका एकदम बढ़िया है, पूरी फेयर प्रेजेंटेशन हो रही है, फलाना फलाना ज्ञान देते हैं। तो यार डायरेक्टर ने बोला कि ये कंपनी का इंटीग्रल पार्ट थोड़ी है भाई, प्लान अमेंडमेंट कभी कभी हो जाता है, ओसीआई में दिखा दो इसका गेन लो, पी एंड एल में क्यों दिखा रहे हो, ओसीआई में दिखाएंगे तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट एडजस्ट होगा ही नहीं, प्रॉफिट ज़्यादा रहेगा। समझ रहे हो डायरेक्टर क्या खेलना चाह रहा है। डायरेक्टर ने बोला कि इंड एएस तो हमें हमारी पॉलिसी चॉइस करने की पूरी छूट देते हैं, इंड एएस तो बोलते हैं ना ऐसी पॉलिसी चूज करो जिससे कि फेयर प्रेजेंटेशन हो, हो जाए, जो कि फ्रेमवर्क में भी लिखा हुआ है। तो डायरेक्टर कौन सा पॉइंट लेके आ रहा है, ट्रू एंड फेयर व्यू की बात होती है ना फ्रेमवर्क में, ट्रू एंड फेयर व्यू देना है, ठीक है, तो हम तो ट्रू एंड फेयर व्यू दिखाना चाहिए ना, अपनी पॉलिसी चॉइस करना चाहता हूँ। डायरेक्टर ने बोला कि मैं ये अकाउंटिंग पॉलिसी चेंज करना चाहता हूँ, पी एंड एल की जगह ओसीआई में दिखाना चाहता हूँ, तो एथिकल और अकाउंटिंग इंप्लीकेशन देने हैं। बस ये वर्डिंग देख के समझ में आ गया कौन से चैप्टर का क्वेश्चन है। तो अब देखिए क्या डायरेक्टर सही है, बिल्कुल गलत है। पहली बात अकाउंटिंग इंप्लीकेशन बताओगे, ind as 19 बोलता है कि पार्ट सर्विस कॉस्ट जो है ना, पहले accounting implication, part service cost कहाँ दिखाई जाती है, प्रॉफिट और लॉस में दिखाई जाती है। ind as 19 ने कोई अल्टरनेटिव ट्रीटमेंट नहीं दिया। डायरेक्टर क्या बोले, चेंज इन अकाउंटिंग पॉलिसी कर रहे हैं हम, यही ओसीआई पे दिखा रहे हैं, ऐसा आप बोल दो। अरे भाई ind as 19 बोलता ही नहीं पार्ट सर्विस कॉस्ट को पी एंड एल में दिखा लो, ओसीआई में दिखा लो, ऐसी कोई चॉइस देता है क्या? कोई चॉइस नहीं है वहाँ। वहाँ सिर्फ एक्चुरियल गेन लॉस, जो रीमेजरमेंट गेन लॉस थे उनको ओसीआई में दिखाने की बात करता है वो ind AS. Part service cost में साफ साफ बोलता है पी एंड एल। तो भाई जब चॉइस है ही नहीं तो किस बात की चेंज इन अकाउंटिंग पॉलिसी।
तो भाई कोई अल्टरनेटिव ट्रीटमेंट नहीं दिया तो कोई अकाउंटिंग पॉलिसी में चेंज नहीं करोगे ind as 8 में जाके। ind as 8 में अपन ने पढ़ा है ना कि चेंज इन अकाउंटिंग पॉलिसी कर सकते हो अगर ind as में चॉइस वगैरह है तो आपके पास, ठीक है। तो ind as में कहीं लिखा हुआ ही नहीं है कि पार्ट सर्विस कॉस्ट में ओसीआई में भी दिखा सकते हो, वहाँ तो पी एंड एल बोला तो पी एंड एल ही। डायरेक्टर अपना फालतू का ज्ञान दे रहा है, उसको बोलो तेरा ज्ञान तेरे पास रख, समझ में आई बात। तो डायरेक्टर का प्रपोजल जस्टिफाइड नहीं है, जस्टिफाइड बिल्कुल भी नहीं है। वो बोल रहे हैं ना फेयर प्रेजेंटेशन, कोई जस्टिफाइड नहीं है। ये हो गई आपकी अकाउंटिंग इंप्लीकेशन की बात कि जो अमेंडमेंट आपने किया है पार्ट सर्विस कॉस्ट जो आपकी है वो पी एंड एल में आपको दिखानी है। अकाउंटिंग इंप्लीकेशंस का काम कंप्लीट। अब आपको क्या करना है, एथिकल। एथिकल में सबसे पहले प्रिंसिपल, तो ऑब्जेक्टिविटी, इंटीग्रिटी, वो सब छापने हैं, इन्होंने लिखे, बस इतना ही छापना है आपको, बस आप तो जो नोट्स में ना वैसे के वैसे छाप के आ जाना नोट्स वाली चीज़ें। इसके बाद क्या करोगे, थ्रेट्स, थ्रेट्स जो भी हो लिख देना, इन्होंने लिखे नहीं। Addressing the threat, CA in practice है तो वही इन्फॉर्म करेगा टीसीडब्ल्यूजी को, रिपोर्ट करेगा नॉन कंप्लायंस या फिर विड्रॉ कर लेगा। तो ये रिपोर्ट और विड्रॉइंग यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर दिया। फिर क्या होगा, Professional मिसकंडक्ट, अगर ये चार्टर्ड अकाउंटेंट जो है इन्फ्लुएंस हो जाता है डायरेक्टर के सजेशन से, यानी मान लेता है उनकी बातें, तो क्लॉज 5 6 7 8, तो इन्होंने तीन लिखे हैं, आप सारे लिख देना, चारों लिख देना। नेक्स्ट देखिए, सेम वैसा ही केस है, ऊपर वाला पैराग्राफ बिल्कुल सेम है, वही अगस्त्या लिमिटेड डायरेक्टर को ऑपरेटिंग प्रॉफिट के बेसिस पे इंसेंटिव मिल रहा है, ये इन्होंने बोला। आगे देखिए, आप कंसल्टेंट है कंपनी के, यहाँ पे सेम वही लाइन है, आप कंपनी के क्या हैं, कंसल्टेंट है, आप कंपनी के कंसल्टेंट है, यानी सीए इन प्रैक्टिस वाला केस है, सीए इन प्रैक्टिस का केस है। आपके सामने एक इशू आया है नोटिस के अंदर, जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है कंपनी के, उनमें आपने देखा कि 75 लाख रुपीस का डायरेक्टर को एक लोन दिया गया था, तो फाइनेंशियल असेट दिखनी चाहिए। डायरेक्टर को लोन दिया तो financial asset to bank loan देना, भाई वापस फ्यूचर में पैसा मिलेगा तो फाइनेंशियल असेट है। ये जो लोन है रिपेबल ऑन डिमांड है, तो डायरेक्टर ने पता क्या बोला, इस लोन को आप है ना कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का पार्ट दिखा दो। रिपेबल ऑन डिमांड है तो बस कैश एंड कैश इक्विवेलेंट। ऐसा कहीं पढ़ा है आपने कि लोन रिपेबल ऑन डिमांड हो तो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का पार्ट बना दो? नहीं। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट कहाँ पढ़े अपन ने, ind as 7 में पढ़े थे कैश एंड कैश इक्विवेलेंट, याद हो तो। वहाँ क्या आता था, कैश बैलेंस, बैंक बैलेंस, कोई इन्वेस्टमेंट जो शॉर्टली आप कैश में कन्वर्ट कर सको, यानी विद इन 3 मंथ्स, ऐसा कुछ अपने ये चीज़ें पढ़ी थी। वहाँ कोई रिपेबल ऑन डिमांड जैसी ये वर्डिंग नहीं थी, ये तो ind as 109 में अपन ने कवर कर लिया था कि भाई लोन वगैरह देना फाइनेंशियल एसेट ही है। तो ये डायरेक्टर्स ने फालतू का ज्ञान दिया आप लोगों को। इसके बाद डायरेक्टर्स जो हैं वो बोल रहे हैं कि देखिए ind as का जो फ्रेमवर्क है वो भी आपको बोलता है कि आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग पॉलिसी दिखा सकते हो, वही सब ज्ञान इन्होंने वापस से दे दिया। तो हम अपनी पॉलिसी चूज़ कर रहे हैं कैश एंड कैश इक्विवेलेंट दिखाने की, हमारी प्रेजेंटेशन एकदम फेयर है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, सब ज्ञान दिया डायरेक्टर्स ने। आप बताओ वही एथिकल और अकाउंटिंग इम्प्लीकेशन। सबसे पहले अकाउंटिंग, तो आप बताओगे ind as 7 में कैश एंड कैश इक्विवेलेंट मतलब कोई भी short term highly liquid investment जिनको रेडीली कैश में कन्वर्ट किया जा सके। तो जो आपने डायरेक्टर को लोन दिया उसे कैश इक्विवेलेंट दिखाया, वो इनअप्रोप्रिएट है। ये लोन है आपका financial asset under ind as 109। ये हो गया आपका अकाउंटिंग इम्प्लीकेशन खत्म।
इसके बाद यहाँ पे इन्होंने ना इंडियस के फ्रेमवर्क का ज्ञान दिया। देखो इंडियस के फ्रेमवर्क का रेफरेंस दिया, तो जब भी इंडियस के कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क का रेफरेंस देना, इंडियस के कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क का रेफरेंस दे तो आप एक चीज़ और चिपका देना जो इस क्वेश्चन में इन्होंने चिपकाई। कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क के अकॉर्डिंग ये क्या बोल रहे हैं कि देखो कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क है ना, फेयर प्रेजेंटेशन की बात करता है, अपनी अकाउंटिंग पॉलिसी चूज करने की बात करता है। तो सर फ्रेमवर्क ने कब ऐसी बात करी अकाउंटिंग पॉलिसी चूज करने की? वो ट्रू एंड फेयर व्यू देने की तो जरूर बात करता है। तो आप फ्रेमवर्क के पॉइंट चिपकाओगे। याद करो फ्रेमवर्क में मैंने पढ़ाए थे क्वालिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स जो एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट में होने चाहिए, रेलिवेंस और फेथफुल रिप्रेजेंटेशन। इसके अलावा कुछ इनहेंसिंग क्वालिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स भी बताए थे, तो वो लिख दिए पॉइंट्स अंदर का बना के आप चेपते हो जो मैंने आपको वहाँ ज्ञान दिया था। सेम वही चीज़ है, कुछ अलग नहीं है। ये एक एक्स्ट्रा पॉइंट फ्रेमवर्क क्वेश्चन में लिखे तो आप ये भी चिपका देना साथ में। मतलब ये जो चैप्टर है ना इसमें क्वेश्चन आए तो आपको बाकी चैप्टर की चीज़ें चिपकानी है, कोई नई चीज़ नहीं है। और ये जो प्रोफेशनल एथिक्स वाली चीज़ है सर ये तो नहीं है ना, ये भी ऑडिट में पढ़ोगे तो ये चैप्टर सब बस बिना बात का चैप्टर है। इसके बाद वही एथिकल प्रिंसिपल्स वगैरह वो सब, तो इन्होंने तो बस एक लिख दिया कि ऑनेस्टली काम करना है एथिकली, यानी इंटीग्रिटी वाला पॉइंट लिख दिया, ठीक है, जो मैंने नोट्स में लिखा था ना, स्ट्रेट फॉरवर्ड एंड ऑनेस्ट। बस अब सर हम केवल इतना ही लिख दें, आप एग्जाम में पूरा छाप के आओ, ठीक है, क्या पता एग्जाम में कितना आंसर ले, आप पूरा लिखो। इसके बाद इन्होंने डायरेक्टली किस पे आ गए, क्या ड्यूटी होनी चाहिए। अब सीए इन प्रैक्टिस है तो क्या करना पड़ता है, इसको इन्फॉर्म करना पड़ता है टीसीडब्ल्यूजी को करेक्टिव मेजर्स और फाइनेंशियल स्टेटमेंट रेक्टिफाई करवाने होते हैं। तो रेस्पॉन्सिबिलिटी है फाइनेंशियल स्टेटमेंट रेक्टिफाई कराएगा कैसे, डायरेक्टर्स को गाइड करके, इन्फॉर्म करके। इसके बाद अगर ये ऐसा नहीं करता है तो प्रोफेशनल मिसकंडक्ट हो जाएगा अंदर अंडर क्लॉज 5, 6, 7 और 8। आप चारों क्लॉज लिखना है, ठीक है, खत्म। नेक्स्ट देखिए, इन्फो स्टार एक कंपनी है लिस्टेड, और ये कंपनी कुछ आईटी सर्विसेज वगैरह दे रही है। इस कंपनी के जो डायरेक्टर्स हैं ना उनको बोनस मिलता है। देखो ध्यान देना, हर क्वेश्चन में ऐसा होगा कि डायरेक्टर गलती करने के लिए आपको बोलेगा, और क्यों, क्योंकि डायरेक्टर को उस गलती से फ़ायदा हो रहा होगा, जैसा कि मैंने आपको बताया। तो डायरेक्टर को बोनस मिल रहा है, डायरेक्टर को बोनस मिल रहा है based on profits achieved by the company. अगर ड्यूरिंग द ईयर कंपनी का प्रॉफिट इतना रहा तो कोई बोनस नहीं, इससे ऊपर यहाँ से यहाँ तक रहा तो इतना बोनस, यहाँ से यहाँ तक रहा तो इतना बोनस। समझ जाओ बस, जितना ज़्यादा प्रॉफिट होगा डायरेक्टर को उतना ज़्यादा बोनस मिलेगा। ये सर कोई काम में आएगा इस क्वेश्चन में, कोई काम में नहीं आएगा, टाइम पास के लिए दिया आप, ताकि क्वेश्चन पढ़ने में टाइम वेस्ट करो। आपको लगना चाहिए ना भारी भरकम चैप्टर है, जबकि कुछ नहीं है, कचरा है। अभी आपको समझ में आ रहा है, अभी पढ़ते जाओ, सारे क्वेश्चन कचरे की तरह होंगे। अभी जो कंपनी की प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट है उसमें करंट ईयर में इतना प्रॉफिट दिखा, बिल्कुल टाइम पास है, कहीं कोई काम में नहीं आएगा सर, कोई कैलकुलेशन करनी पड़ेगी या कुछ नहीं करना है इस चैप्टर में, बस फा-, फालतू में आपको पैराग्राफ भरने हैं। अब ड्यूरिंग द ईयर देखो, इस कंपनी ने एक लैंड जो है उसको थर्ड पार्टी को बेचा 40 करोड़ के कंसिडरेशन में।
और साथ में मैंने एक option to purchase the land back लिया for rupees forty crore plus a premium of six percent. मेरे पास एक असेट थी लैंड, वो मैंने सामने वाले को चालीस करोड़ में आज बेची, लैंड दे दी, चालीस करोड़ ले लिए। बेचते वक्त मैंने उसके साथ एक ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट किया, ठीक है, एक ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट किया जिसके अंदर मेरे पास एक ऑप्शन है, मैं चाहूँ तो ये लैंड सामने वाले से फ्यूचर में खरीद लूँगा, ठीक है, ये फ्यूचर में लैंड खरीद लूँगा कितने में, forty crore plus a premium of six percent, forty crore plus a premium of six percent. सामने वाले से लैंड मैं फ्यूचर में वापस खरीद लूँगा forty crore plus a premium of six percent. ये मैंने सामने वाले से कॉन्ट्रैक्ट किया। तो ये होता है रीपर्चेज एग्रीमेंट, अगर आपको याद हो तो। ind as 115 में पढ़ा था सर, ind as 115 तो रेवेन्यू की बात कर रहा था, यहाँ रेवेन्यू का ट्रांजेक्शन है कि ये जो रीपर्चेज एग्रीमेंट है कि स्पेसिफिक केस अपन ने डिस्कस किया था ind as 115 में जो दिया हुआ है, रेवेन्यू की बात नहीं करता था ये केस। ये बोलता था कंपनी की कोई भी एसेट, कंपनी ने कोई भी एसेट किसी को बेची हो, कोई भी एसेट, जरूरी नहीं है इन्वेंट्री की बात हो, कोई भी एसेट, तो लैंड बेची, लेकिन साथ में सामने वाले के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर दिया फ्यूचर में वापस रिपर्चेज करने का, और रिपर्चेज के टाइम अगर आप सामने वाले को ज़्यादा पेमेंट देने वाले हो, जिस प्राइस में आपने सेल किया उससे ज़्यादा देने वाले हो, यानी ये फाइनेंसिंग अरेंजमेंट है, यानी एक तरीके से आपने लोन लिया। आप खुद सोचो ना मैंने क्या किया, अल्टीमेटली सब्सटेंस की बात करता था ind as 115। क्या बोलता था, आज देखो मैंने 40 करोड़ लिए, लैंड सामने वाले को देके फ्यूचर में लैंड वापस ले लूंगा, 40 करोड़ प्लस 6% उसको पे करूंगा। ये 6% के एक तरीके से इंटरेस्ट दे रहा हूँ मैं, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट, यानी लैंड को गिरवी रख के मैंने लोन लिया, बस ये काम हुआ। तो इसे फाइनेंसिंग अरेंजमेंट ind as 109 के अकॉर्डिंग अकाउंटिंग करने की बात करता था, जाके ind as 115 रिवाइज कर लेना। इस चैप्टर में ये लिंक आएंगे तो वो आपको पता होने चाहिए, यहाँ डिस्कशन डिटेल में नहीं होगा। इसके बाद देखिए जो चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर है कंपनी का, वो है एक चार्टर्ड अकाउंटेंट। अब की बात देखना क्वेश्चन में क्या लिखा, चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर सीएफओ जो है ना कंपनी का, वो चार्टर्ड अकाउंटेंट है, यानी सीए इन सर्विस है कंपनी का। सीएफओ तो कंपनी में नौकरी कर रहा है, सीए इन सर्विस। उसने इस ट्रांजैक्शन को डायरेक्टर की बात मान के क्या किया, सेल दिखा दिया, बुक्स में सेल रिकॉर्ड कर लिया, जो भी प्रॉफिट आया सेल पे वो पी एंड एल में दिखा दिया। इससे क्या हुआ, पी एंड एल का प्रॉफिट बढ़ा, प्रॉफिट बढ़ा तो डायरेक्टर का बोनस बढ़ गया, इसलिए डायरेक्टर ऐसा करवाया है, डायरेक्टर ने इसलिए ऐसा बोला। अब एथिकल अकाउंटिंग इंप्लीकेशन वही ज्ञान दे दो। सबसे पहले अकाउंटिंग इंप्लीकेशन तो ind as 115 के अकॉर्डिंग रीपर्चेज एग्रीमेंट है, ट्रांजैक्शन को फाइनेंसिंग अरेंजमेंट माना जाएगा, सेल नहीं है ये। तो ट्रांजैक्शन जो है वो लोन है फोर्टी करोड़ रुपीज़ का, ठीक है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, जो सेल आपने रिकॉर्ड करी है उसको रिवर्स करो और लैंड को वापस से बुक्स में कैरिंग अमाउंट पे दिखाओ, क्योंकि ये लोन रिकॉर्ड होगा अलग से, लैंड आपकी बुक से नहीं जाएगा, आप इसे डी डी क्लासीफाई नहीं करते, वो एज it is आपके बुक्स में रहेगा, क्योंकि आपने सामने वाले को कंट्रोल नहीं दिया, बस गिरवी रखवाया है एक तरीके से। इंडिया सब्सटेंस की बात करता था 115 इस पॉइंट पे। अब एथिकल की बात करते हैं, अकाउंटिंग इंप्लीकेशन हो गया। एथिकल में सबसे पहले फंडामेंटल प्रिंसिपल्स कंप्लाई करने, चार्टर्ड अकाउंटेंट को वही integrity, objectivity, professional behaviour, competence वो लिख दिए इन्होंने। फिर थ्रेट्स लिख दो जो इन्होंने लिखे नहीं, फिर एड्रेसिंग दी थ्रेट्स लिख दो वो भी इन्होंने क्वेश्चन में नहीं लिखे, नहीं लिखे तो भी सर हम अब हम भी नहीं लिखेंगे, आप लिख के आ जाना एग्जाम में। मैं वही बोल रहा हूँ कि ये कई बार कुछ छोड़ेंगे, आप सब कुछ लिख के आओ ताकि रिस्क ही खत्म हो जाए। आप थोड़ा ना याद रखोगे कौन से क्वेश्चन में कितना लिखा, आप पूरा ही लिख के आ जाओ ना जो नोट्स में।
और अभी क्या सीए इन सर्विस है तो प्रोफेशनल मिसकंडक्ट अगर नहीं किया तो इसने फॉलो, हाँ सही ट्रीटमेंट, तो क्लॉज वन ऑफ पार्ट टू, बस खत्म। क्लॉज वन आप लिख दोगे जो भी क्लॉज वन में लिखा हुआ है, जो मैंने आपको नोट्स में दिया हुआ है सेम वही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शास्त्र लिमिटेड एक कंपनी है और इसका वही ज्ञान दिया हुआ है। फर्स्ट अप्रैल 2005 को कंपनी ने एक लीज अरेंजमेंट में एग्री हुआ है, लीज कॉन्ट्रैक्ट में अपन एंटर हुए हैं। आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ये लीज से रिलेटेड कोई एसेट और लीज लाइबिलिटी दिखाई नहीं दे रही। कंपनी ने ड्यूरिंग द ईयर कोई लीज ली होगी, कोई एसेट लीज पे ली होगी फर्स्ट अप्रैल 2005 को, ये एसेट मैंने लीज पे ली, पर जब ईयर एंड के फाइनेंशियल स्टेटमेंट बने ना तो बुक्स में कोई आर ओ यू एसेट या लीज लाइबिलिटी दिख ही नहीं रही थी, जबकि Ind AS one one six R O U asset lease liability दिखाने की बात करता है। तो देखो अभी आगे क्या इन्फॉर्मेशन दे रखी है। कंपनी में एक फाइनेंस कंट्रोलर आया है नया, सीए सुनील राघवन, ठीक है, उसने अभी कंपनी ज्वाइन करी है, यानी वही सीए इन सर्विस का, ठीक है। अब सारे क्वेश्चन सीए इन सर्विस वाले हैं, मैंने लाइन से लगाए हैं। तो फाइनेंस कंट्रोलर है कंपनी का, यानी सीए इन सर्विस है, सीए सुनील राघवन, इसने कंपनी ज्वाइन करी है इसी फाइनेंशियल ईयर एंड में फर्स्ट अप्रैल 2005 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2006 इसी में। और ये कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट रिव्यू करवा रहा था, और क्यों करवा रहा था, क्योंकि कंपनी की अभी एक ऑडिट होने वाली थी, क्योंकि कंपनी को एक लोन की एप्लीकेशन लगानी थी to finance the new technology. Company को एक लोन लेना होगा मार्केट से, लोन लेना होगा न्यू टेक्नोलॉजी में पैसा लगाने के लिए, तो लोन लेना होगा, तो उसके लिए सामने जो बंदा लोन देने वाला है उसने कंपनी को एक ऑडिट करवाने के लिए, रिव्यू करवाने के लिए बोला होगा। तो सुनील राघवन ये सब चीज़ें देख रहा है। सीए सुनील राघवन ये मान के चल रहा है कि जो लीज एग्रीमेंट है वो बैलेंस शीट में आना चाहिए, बिल्कुल आना चाहिए था। आर यू एसेट और लीज लाइबिलिटी ind as 116 पड़ा है, लेकिन जो कंपनी का मैनेजिंग डायरेक्टर है कौन है, मिस अनुषा श्रीवास्तव है, ठीक है, लड़की है एक बेचारी, पर अभी देखना ये लड़की बहुत बड़ी बड़ी धमकियाँ देगी, ठीक है। मिस अनुषा श्रीवास्तव बोल्ड लड़की होगी, इतनी अच्छी अच्छी धमकियाँ देगी आगे इस बेचारे सुनील राघवन को। तो ये मैनेजिंग डायरेक्टर है कंपनी की, एमबीए फाइनेंस करी हुई है, इसको कोई सीए का तो ज्ञान है नहीं, एमबीए करके आ गई। अब एमबीए वाले लोग आप जानते हो ना, वो थोड़े मॉडल टाइप रहते हैं, और ऊपर से लड़की भी है, तो एकदम ऐसे मॉडल बन के ऑफिस में जाती होगी तो धमकियाँ देगी। अब ये बताओ, सीए को धमकी दे रही है एक एमबीए वाली, अब क्या करे, उसको सुननी पड़ेगी क्योंकि कंपनी की एमडी है, अब बेचारा सुनेगा। ये स्ट्रांगली डिसएग्री करे, ये स्ट्रांगली डिसएग्री का मतलब क्या है, सुनील राघवन ने बोला मैडम को जाके कि मैडम ind as 116 बोलता है आरओयू एसेट लीज लायबिलिटी दिखाते हैं। मैडम ने बोला बेटा तू कंपनी में जॉब कर रहा है ना, जॉब कर, मैं एमडी हूँ कंपनी की, ठीक है। मैडम ने अपनी वो साउथ बॉम्बे वाली जो लैंग्वेज होती है ना, कौन सी होती है, साउथ दिल्ली साउथ बॉम्बे की, भाया ऐसा ऐसा वो इंग्लिश में बोलते हैं, वैसे उस लैंग्वेज में बोला होगा। तो वो स्ट्रांगली डिसएग्री का ये मतलब है, अपना ज्ञान दिया होगा और उसको ऑफिस से धक्के मार के निकाला होगा, अपने कैबिन से बाहर निकाला होगा। इसके बाद मैडम बोलती हैं she wishes to charge the lease rental to the statement of P and L. Her opinion is based on understanding that lease arrangement is merely a monthly rental payment without any corresponding asset or obligation. फलाना फलाना ज्ञान दिया उसने, पता नहीं क्या क्या ज्ञान दिया।
मैडम क्या बोलती है कि लीज में तो मंथली पेमेंट हो रहा है, मंथली पेमेंट हो रहा है तो मंथली पेमेंट को खर्चा दिखाओ पी एंड एल में। मैडम ने सीए किया ही नहीं तो उस मैडम को क्या मालूम इंड एएस क्या चीज़ है, ठीक है। तो इंस्टीट्यूट भी बताना चाह रहा है कि इस मैडम को, एमबीए वाली मैडम को कोई ज्ञान नहीं है, इंस्टीट्यूट इसलिए ये क्वेश्चन फ्रेम किया है। तो एमबीए वाली मैडम को कोई ज्ञान नहीं है। एमबीए वाली मैडम बोलती है भाई लीज का मंथली पेमेंट हो रहा है, मंथली खर्चा दिखाओ। अब उस मैडम को कौन समझाए ind as 116 नाम की कोई चीज़ होती है, उसके बाप दादा ने कभी सुनी नहीं, तो बेचारी तो यही बोलेगी ना, वो बस साउथ बॉम्बे की लैंग्वेज में बोल सकती है लेकिन उसको ज्ञान थोड़ी है। तो उसका डिसएग्रीमेंट था इस पॉइंट पर। और मैडम को साथ में ये भी था कि लीज ऑब्लिगेशन अगर सीए की बात सुने, उसको लगता था कि सीए है तो कुछ ज्ञान होगा उसको और वो सही भी बोल रहा होगा, लेकिन अगर सीए की बात सुनेंगे तो लीज ऑब्लिगेशन एक लोन की तरह होता है, लीज लाइबिलिटी फाइनेंशियल लाइबिलिटीज होती हैं आपकी, इसकी वजह से कंपनी का गियरिंग रेशियो डेट रेशियो बढ़ जाएगा, एडवर्स इंपैक्ट आएगा, लोन एप्लीकेशन जो लगाई है हो सकता है वो लोन हमारा अप्रूव ना हो। इसलिए मिस अनुषा मैडम जी ने has made it clear to CA Sunil Raghavan that at stake is not only the loan application but also his future prospects is Shastri Limited. Madam ने बोला सुनील राघवन जी को कि देखो भाई साहब आप हैं सीए, हो सकता है आप सही हो, ठीक है, मैडम अभी भी अपनी गलती नहीं मान रही है, वो बोल रही है क्या हो सकता है आप सही हो, लीज को ऐसा दिखाना चाहिए, पर सुन लो अगर तुमने ऐसा किया ना तो सिर्फ कंपनी की लोन एप्लीकेशन स्टेक पे नहीं है कि कंपनी को लोन नहीं मिलेगा, सिर्फ यही इसका कॉन्सिक्वेंसेज होंगे। इसका कॉन्सिक्वेंस ये होगा कि तेरी शक्ल इस कंपनी में दोबारा कोई भी नहीं देखेगा, तेरा फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स इस कंपनी में नहीं दिखेगा, तो इस कंपनी में शक्ल दिखाने लायक नहीं बचेगा। मैडम से डर गया बेचारा, भाई मैडम है, तो मैडम ने ऐसी धमकी दे दी उसको। अब पोटेंशियल एथिकल कॉन्फ्लिक्ट्स बताओ बेचारे के, अब तो पूछ ही लिया इन्होंने, एथिकल कॉन्फ्लिक्ट पूछे गए ना, थ्रेट सामने की सामने ही दिख रहा है आपको, एथिकल प्रिंसिपल वगैरह ये बताने हैं फाइनेंस कंट्रोलर के लिए बेचारे के लिए। पहले ind as 116 का ज्ञान दे दो, इसको आर ओ एसेट और लीज लाइबिलिटी रिकॉर्ड करनी है, वही सब चीज़ present value of lease payment करके इस तरीके से आप रिकॉर्ड करते हो। तो ind as 116 का आपका वायलेशन हो रहा है, फाइनेंशियल पोजीशन बिल्कुल इनकरेक्ट दिखाई जा रही है। अब एथिकल, वही सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, इसको एथिकल प्रिंसिपल्स फॉलो करने चाहिए। तो वही इन्होंने एथिकल प्रिंसिपल्स लिखे हैं कि ऑब्जेक्टिविटी, इंटीग्रिटी, प्रोफेशनल कॉम्पिटेंस, ये इसका थ्रेट्स आएंगे। थ्रेट्स क्या आएंगे इस केस में, इसको इंटीमिडेशन थ्रेट है। इंटीमिडेशन थ्रेट क्या है, मैडम से धमकी मिली है कि भाई देख अगर तू नहीं करेगा तो तेरा कंपनी में आगे रहना मुश्किल है, केवल लोन एप्लीकेशन प्रोस्पेक्ट पे नहीं है। दूसरा एडवोकेसी थ्रेट भी है, क्योंकि अब सुनील राघवन को भी ये लग रहा है कि यार कंपनी की लोन एप्लीकेशन मेरे इस काम की वजह से, एथिकल प्रिंसिपल की वजह से हो सकता है रुक जाएगी, कंपनी को लोन नहीं मिल पाएगा। मैंने बताया ना pressure to obtain finance in company, तो एडवोकेसी थ्रेट भी है। थ्रेट हो गए, इसके बाद addressing the threat. Finance controller यानी सीए इन सर्विस है तो एड्रेस कैसे करेगा, सबसे पहले वो रिमाइंड करवाएगा मैनेजमेंट को। इसके बाद दूसरा क्या करता है, वो रिपोर्ट करता है, इस मैटर को ब्रिंग करता है किसके अटेंशन में, अप्रोप्रिएट इंटरनल अथॉरिटी या ऑडिटर्स, तो वो इन्होंने बता दिया। और अगर ये फाइनेंस कंट्रोलर फिर भी मैनेजिंग डायरेक्टर का ट्रीटमेंट एक्सेप्ट कर लेता है तो क्लॉज 1 ऑफ पार्ट सेकंड में प्रोफेशनल मिसकंडक्ट। आगे देखिए next question, मित्रा लिमिटेड एक कंपनी है, ड्यूरिंग द ईयर ये अपनी एक सब्सिडरी में 75% जो इसका स्टेक है, दोस्ती लिमिटेड इसकी सब्सिडरी है, उसका 75% स्टेक डिस्पोज ऑफ करना चाहती है। मेरी सब्सिडरी में मेरा 75% स्टेक था, वो मैं डिस्पोज ऑफ करना चाहता हूँ। जो नॉन कंट्रोलिंग शेयर थे वो 25% थे, तो दोस्ती लिमिटेड में 25% एनसीआई के पास था, 75% मेरे पास था। तो ये 75% भी मैं अब डिस्पोज कर रहा हूँ, यानी एनसीआई के पास चला जाएगा, बाकी लोगों के पास चला जाएगा पूरा स्टेक, ये इन्होंने यहाँ पे बोला हुआ है। जो सेल है वो अक्टूबर 2004 तक कंप्लीट हो जाएगी। 31 मार्च 2004 को मैं ये सोच रहा हूँ कि मैं इसको बेचूंगा, सब्सिडरी को प्लान कर लिया। अक्टूबर 2004 में ये सेल हो जाएगी, यानी नेक्स्ट वन ईयर के अंदर अंदर ये सेल होने वाली है, मुझे नज़र आ रहा है। ठीक है, इसके बाद आपको बता रखा है कि ये जो सब्सिडरी है दोस्ती लिमिटेड, इसके अंदर ट्रेडिंग लॉसेज होने वाले हैं, जब तक वो सेल होगी ये सब्सिडरी से लॉसेज इंकर होंगे। मिस्टर एक्स एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है जो इस कंपनी में एम्प्लॉई है, ठीक है, ध्यान से पढ़ लेना, एम्प्लॉई है in finance department of Mitra limited के अंदर, जिसकी अपन सब्सिडरी बेचने वाले हैं। ये जो चार्टर्ड अकाउंटेंट है, इस दोस्ती लिमिटेड जो सब्सिडी है ना, इसे हेल्ड फॉर सेल दिखाना चाहते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, Ind AS 105 disposal group held for sale, इस केस में डिस्पोजल ग्रुप सब्सिडरी है तो डिसकंटिन्यूड ऑपरेशन की तरह दिखना चाहिए, तो चार्टर्ड अकाउंटेंट वही दिखाना चाहता है। और साथ में रीस्ट्रक्चरिंग प्रोविजन भी क्रिएट करना चाहता है expected cost of disposal and future trading losses का। तो आपने ind as 37 में मैंने आपको लिंक करके पढ़वाया था कि जब आप ऐसे बेचते हो अपनी सब्सिडी वगैरह डिसकंटिन्यूड डिस्पोजल ग्रुप्स को, तो उस पर आपको जो भी रीस्ट्रक्चरिंग की कॉस्ट आपको नज़र आ रही है उसका प्रोविज़न आपको बना लेना चाहिए। लेकिन फ्यूचर के ऑपरेशन के ऑपरेटिंग लॉसेस, फ्यूचर ट्रेडिंग या ऑपरेटिंग लॉसेस का आपको प्रोविज़न नहीं बनता, तो इसका नहीं बनेगा, बाकी का इतना प्रोविज़न बनाने के लिए भी वो सही बोल रहा है। लेकिन हाउएवर जो कंपनी का चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर है वो नहीं चाहता कि दोस्ती लिमिटेड को हेल्ड फॉर सेल दिखाया जाए और ना ही प्रोविज़न बनाया जाए एक्सपेक्टेड लॉसेज यानी रीस्ट्रक्चरिंग कॉस्ट का, क्योंकि चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर को लगता है कि इसकी वजह से कंपनी की सेल्स अफेक्ट हो जाएगी, बोनस टारगेट मीट नहीं होंगे, मैनेजमेंट में दिक्कत आएगी, ये सब नुकसान होंगे। सीईओ क्या बोल रहा है, यार मत दिखाओ हेल्ड फॉर सेल, लोगों को लगेगा यार ये कंपनी तो अपनी सब्सिडरी बेच रही है, तो कस्टमर का विश्वास उठेगा, सेल नहीं आएगी कंपनी के पास और इसके खुद के बोनस टारगेट रुक जाएंगे, भाई प्रोविज़न बनाएंगे, खर्चा बनाएंगे तो बोनस इसको कम मिलेगा। तो इस सब के लिए वो बोल रहा है। इसने साथ में क्या बोला, he has also hinted that Mister X job could be at stake if such a provision were to be made in financial statement. साथ में जो चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर है ना, उसने सीए को क्या बोला कि देख भाई अगर फिर भी तू नहीं माना ना तो तेरी जॉब खतरे में आ सकती है, इंटिमिडेशन थ्रेट। ठीक है, इसके बाद देखो एक्सपेक्टेड कॉस्ट, जब आप सेल करोगे अपनी सब्सिडरी वगैरह को तो एक्सपेक्टेड कॉस्ट आपको नजर आ रही है, यानी रीस्ट्रक्चरिंग का प्रोविजन बनाने के, फ्यूचर ट्रेडिंग लॉसेस इसका प्रोविजन नहीं बनता, वेरियस लीगल कॉस्ट इसका प्रोविजन बनेगा, रिडंडेंसी कॉस्ट इसका प्रोविजन बनेगा, ind as 37 में लिखवाया हुआ है। इंपेयरमेंट लॉसेज ये ऑलरेडी बुक हो चुके होंगे इंपेयरमेंट के नाम पर, तो इनका तो अलग से वैसे प्रोविजन बनता ही नहीं है, रीस्ट्रक्चरिंग कॉस्ट में बताया हुआ है रीजन वगैरह सब।
आपसे पूछा क्या गया है, अकाउंटिंग ट्रीटमेंट बताइए जो मित्रा लिमिटेड को अडॉप्ट करना चाहिए, यानी वही अकाउंटिंग बता दोगे कि ind as 105 के अकॉर्डिंग, और फिर दूसरे में एथिकल इश्यूज बताने हैं, ठीक है, ये अपने को बताएंगे। तो पहले अकाउंटिंग इंप्लीकेशन ind as 105 के अकॉर्डिंग हेल्ड फॉर सेल दिखाना पड़ता है। अगर आप किसी भी एसेट वगैरह का अमाउंट सेल के थ्रू लेना चाहते हो रेदर देन कंटिन्यूइंग यूज, ये मैंने आपको लिखवाया हुआ है। इसके बाद आपको क्या करना है, दोस्ती लिमिटेड को इसे डिस्पोजल ग्रुप मान के डिसकंटिन्यूड ऑपरेशन दिखाना चाहिए फाइनेंशियल स्टेटमेंट में। मित्रा लिमिटेड दोस्ती लिमिटेड को ऐसा दिखाएगा, और किस अमाउंट पे at lower of carrying amount and fair value less cost to sell, ये ind as 105 में लिखा हुआ है। तो चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर जो है वो इनकरेक्ट ट्रीटमेंट बता रहा है क्योंकि वो रिस्ट्रक्चरिंग कॉस्ट का प्रोविजन बनाने के लिए मना कर रहा है। तो आपको रिस्ट्रक्चरिंग कॉस्ट का प्रोविजन बनाना पड़ेगा। इसमें अमाउंट दे रखे हैं तो आप अमाउंट बता देना। देखो इन दोनों कॉस्ट का प्रोविजन बनेगा सिर्फ, यानी 5.5 करोड़ का, ठीक है, 5.5 करोड़ का खत्म। सेकंड पार्ट देखो, प्रोफेशनल एथिक्स। सबसे पहले आप बताओगे एथिकल प्रिंसिपल्स, तो यहाँ पे एक एथिकल प्रिंसिपल इन्होंने लिख दिया, आप सारे लिखोगे, ठीक है। प्रोफेशनल कॉम्पिटेंस, ड्यू केयर इन्होंने बता दिया। इसके बाद आप बताओगे थ्रेट्स वगैरह है क्या, बिल्कुल है, इंटिमिडेशन थ्रेट, तो वही इंटिमिडेटिंग बिहेवियर यानी इंटिमिडेशन थ्रेट की बात हो रही है। तो ये आपका एथिकल डिलेमा है आपके सामने। अब इसे आप एड्रेस कैसे करोगे, आप सीए इन सर्विस हो तो आप जाओगे अपने चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर के पास, उसको रिमाइंड करवाओगे उसके basic ethical principles, ethical responsibilities, और उसे कम्युनिकेट करोगे नेसेसरी एडजस्टमेंट्स, ठीक है, ये आपको बताया था। फिर उसके बाद रिपोर्ट करते हैं, आप ब्रिंग करते हैं टू अटेंशन ऑफ ऑडिटर्स वगैरह, और लास्ट में रिजाइन करते हैं, वो सब आप लिखो। अगर फिर भी अपन मान लेते हैं अपने इनकरेक्ट ट्रीटमेंट को, तो प्रोफेशनल मिसकंडक्ट हो जाएगा, clause 1 part 2। Next question, Spin limited जो है इसके डायरेक्टर्स एक इंसेंटिव मिलेगा इनको, एलिजिबल है, percentage of cash generated from operations. Ind AS 7 के अकॉर्डिंग जो स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो बनेगा उसमें कैश फ्रॉम ऑपरेशंस आता है ना, वो जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा इनका इंसेंटिव होगा। आप समझ जाना ये वहाँ पे कुछ घपला करना चाहेंगे, ठीक है। इसके बाद देखिए कंपनी जो है वो पेंडेमिक वगैरह की वजह से अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाई है और कैश फ्रॉम ऑपरेशंस उनके बहुत कम हुए। अब देखिए जो डायरेक्टर्स है ना, उन्होंने क्या डिसाइड किया, डायरेक्टर्स को अब कैश फ्रॉम ऑपरेशंस बढ़ाने हैं। डायरेक्टर देखो कितने चालाक हैं इस कंपनी के, उनको तो इंसेंटिव से मतलब है, कंपनी बर्बाद हो रही है कोई लेना देना नहीं है, ऐसे वाहियात लोग हैं ये, ठीक है। अब इन्होंने क्या सोचा डायरेक्टर्स ने कि हम क्या करते हैं, कंपनी के इक्विपमेंट और इन्वेस्टमेंट जो है ना उनको बेच देते हैं, उनसे जो पैसा आएगा ना उस पैसे को हम क्या दिखाएंगे, कैश फ्रॉम ऑपरेशंस में दिखा देंगे, कैश फ्रॉम ऑपरेशंस में दिखा देंगे स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो में कैश इनफ्लो आएगा, लेकिन ये इन्वेस्टिंग एक्टिविटी होना चाहिए। भाई कंपनी के पीपी इन्वेस्टमेंट ये बिकते हैं तो उसका कैश फ्लो कहाँ जाता है, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में। बोल रहे हैं कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेशन में दिखा देंगे, ये रीजन देते हुए कि भाई ये जो पैसा आएगा फ्यूचर में बिजनेस में ही तो काम में आने वाला है, ऑपरेशंस में ही काम में आने वाला है, इसलिए हम इसे कैश फ्रॉम ऑपरेशन में दिखा रहे हैं, तो ये ट्रू पिक्चर रिफ्लेक्ट कर रहा है। ऐसा इन्होंने तुक दिया। कितने समझदार डायरेक्टर हैं सोचो। तो अब आप एथिकल रेस्पॉन्सिबिलिटी बताओ इस कंपनी के चार्टर्ड अकाउंटेंट की जो इस कंपनी में एक एम्प्लॉई है।
तो सबसे पहले आप वही अकाउंटिंग के according Ind AS seven, Ind AS seven बोल रहा है कि इन्वेस्टिंग एक्टिविटी के कैश फ्लो होते हैं, पीपी या इन्वेस्टमेंट वगैरह को बेचना। इसके बाद जो डायरेक्टर प्रपोज स्टेटमेंट दे रहे हैं वो स्टेक होल्डर्स जो हैं कंपनी के उनको मिसलीड करने का एक, हाँ, उनकी तरफ से अटेम्प्ट है, डेलिबरेट अटेम्प्ट है, जानबूझ के वो उनको मिसलीड करना चाहते हैं, गलत ट्रीटमेंट है, कहने का मतलब ये है। अब आप वही ज्ञान दे दीजिए चार्टर्ड अकाउंटेंट की। सबसे पहले इन्होंने इंट्रोडक्शन वाला पार्ट लिख दिया, चार्टर्ड अकाउंटेंट की ड्यूटी केवल कंपनी के लिए नहीं है, उनको स्टेक होल्डर सबके लिए काम करना है, तो इसे cash flow from investing activity दिखाएंगे। Fundamental principle of ethics follow करेंगे chartered accountant, professional competence and due care इन्होंने लिखा। इसके बाद देखिए आप थ्रेड्स बता देंगे जो इन्होंने लिखे नहीं। इसके बाद आप क्या बताते हैं आपका एड्रेसिंग दी थ्रेड्स, जिसमें चार्टर्ड अकाउंटेंट सबसे पहले रिमाइंड करवाएगा प्रोफेशनल एथिकल रिस्पॉन्सिबिलिटीज और कम्युनिकेट करेगा necessary adjustment to prevent incorrect treatment in financial statements. इसके बाद ब्रिंग करेगा इस फैक्ट को to attention of auditors, last में resign, otherwise subject to professional misconduct under clause one of part two of second schedule. Next देखिए क्वेश्चन, इसमें क्या हो रहा है, एक अलाप लिमिटेड कंपनी है, इसके डायरेक्टर्स को कंपनी में कैपिटल की सख्त ज़रूरत हो रही है। वो प्लांट एंड इक्विपमेंट में पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं कंपनी, ताकि अच्छी क्वालिटी के गुड्स प्रोड्यूस करके मार्केट में अपनी कमांड बढ़ा सके। अब करंट जो बैंक की पॉलिसीज है जहां कंपनी लोन लेने पहुंची है, वो पॉलिसीज़ के अकॉर्डिंग जो कंपनी के कैश फ्लोज हैं वो स्ट्रॉन्ग होने चाहिए और कंपनी का डेट सर्विस कवरेज रेशियो जो है वो टेन से ज़्यादा होना चाहिए। डेट सर्विस कवरेज रेशियो टेन से ज़्यादा होना चाहिए और जो कैश फ्लोज है यानी स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो है उसमें अच्छी कैश फ्लो पोजीशन दिखनी चाहिए, तभी बैंक लोन देगा। लेकिन करेक्ट स्टेटमेंट जो current statement of cash flow company का बना हुआ है वो बैंक के क्राइटेरिया को सेटिस्फाई नहीं करता, यानी उसमें कैश फ्लो ढंग के नहीं दिख रहे हैं। इसलिए डायरेक्टर्स ने बैंक को बोला कि आप परेशान मत हो, कंपनी की फाइनेंशियल पोजीशन बहुत एक्सीलेंट है, बहुत शानदार है, ये कैश फ्लो में सही पोजीशन नहीं रिफ्लेक्ट हो रही है, आप टेंशन मत लो, कंपनी की financial position, financial result, cash flow projection जो है वो क्राइटेरिया को मीट कर देंगे और हमारा जो चार्टर्ड अकाउंटेंट है ना जल्दी इसके रिगार्डिंग एक आपको रिपोर्ट सबमिट कर देगा। ठीक है, आप चार्टर्ड अकाउंटेंट को दबाव में लेके आएंगे। ये चार्टर्ड अकाउंटेंट अभी रिसेंटली अलाप लिमिटेड को ज्वाइन किया है और उसने ओपनली चार्टर्ड अकाउंटेंट ने बोला है कि वो अपनी जॉब को किसी भी कीमत पे नहीं छोड़ सकता उसके फाइनेंशियल कमिटमेंट्स की वजह से, यानी पर्सनल सर्कमस्टांसेस की वजह से, यानी एम्प्लॉई है, समझ में आ गया। और वो उसने बोल रहा है कि वही मैं अपनी जॉब नहीं छोड़ना चाहता पर्सनल सर्कमस्टांसेस, यानी वही आपका इंटिमिडेशन थ्रेट इसमें आपको नजर आएगा। तो एथिकल कॉन्फ्लिक्ट्स बताने साफ दिख रहा है आपको और एथिकल प्रिंसिपल्स वगैरह। इस केस में देखिए, इस केस में आपका कहीं पे भी कोई अकाउंटिंग इंप्लीकेशन बताना पड़ेगा क्या इस क्वेश्चन में? नहीं, अकाउंटिंग इंप्लीकेशन है ही नहीं इस क्वेश्चन में। अकाउंटिंग गलत करने की बात हो ही नहीं रही। चार्टर्ड अकाउंटेंट जो कंपनी में सर्विस में है, जॉब में है, उसे गलत रिपोर्ट साइन करवाई जा रही है, ठीक है, कि कंपनी की फाइनेंशियल प्रोजेक्शन वगैरह सब अच्छे हैं। तो इसमें अकाउंटिंग इंप्लीकेशन वगैरह नहीं बताना इस आंसर में, ठीक है, वो मत बताने बैठ जाना या वो मत ढूंढने बैठना बिना बात में। डायरेक्ट एथिक्स से स्टार्ट करेंगे। तो एथिक्स में देखो, चार्टर्ड अकाउंटेंट जो है उसको एथिकल प्रिंसिपल वगैरह फॉलो करने होते हैं, तो उन्होंने लिखे ऑब्जेक्टिविटी, इंटीग्रिटी, प्रोफेशनल कॉम्पिटेंस, ये सब।
इन्होंने थ्रेट्स वगैरह बताए तो उसके लिए इन्होंने स्टार्टिंग में ज्ञान दे दिया। सबसे पहले वही प्रेशर है कंपनी पे फाइनेंस लेने का और चार्टर्ड अकाउंटेंट को खुद के पर्सनल सर्कमस्टांसेस का कि वो अपनी जॉब लॉस नहीं कर सकता, यानी एडवोकेसी थ्रेट और इंटीमेशन इंटीमिडेशन थ्रेट दोनों आ रहे हैं इसके अंदर। इंटीमिडेशन क्यों? क्योंकि चार्टर्ड अकाउंटेंट को डर लग रहा है उसकी जॉब छूट जाएगी अगर वो ईमानदारी पे चला। एडवोकेसी थ्रेट यानी चार्टर्ड अकाउंटेंट को ये भी है कि यार कंपनी को लोन नहीं मिल पाएगा अगर मैं ईमानदारी पे चला। समझ में आया? तो दोनों चीज़ें यहाँ पे इन्होंने बता दी। आप वही लिखोगे जो नोट्स में नोट्स में मैंने इंटीमिडेशन थ्रेट में एग्जैक्ट यही लाइन लिख के एग्जाम्पल दिया था आपको, सेम एज इट इज छापना मैंने पहले ही बोला था। इसके अलावा जो बेसिक लाइन है इसमें इंट्रोडक्शन के इस चैप्टर में लिखी थी, ड्यूटी जो है चार्टर्ड अकाउंटेंट की पब्लिक इंटरेस्ट में, यानी share holder, employees, third party, यानी अपने केस में बैंक, सबके लिए होती है, ना कि सिर्फ कंपनी के लिए। वही सब बातें लिख दी। इसके बाद अब थ्रेट्स एड्रेस कैसे करेंगे, चार्टर्ड अकाउंटेंट एम्प्लॉई है कंपनी का, तो इसका जो एथिकल डिलेमा ये फेस कर रहा है, इसके लिए सबसे पहले इसको क्या करना पड़ेगा, कम्युनिकेट करना पड़ेगा डायरेक्टर्स यानी टीसीडब्ल्यूजी को कि भाई सही ट्रीटमेंट आप करिए। और उसके बाद अटेंशन ऑफ ऑडिटर्स पे जाता है और रिज़ाइन करता है। वो सब इन्होंने मेंशन नहीं किया, पर आप करना। फिर भी अगर चार्टर्ड अकाउंटेंट इनकरेक्ट ट्रीटमेंट करता है, इनकरेक्ट प्रोजेक्टेड स्टेटमेंट सबमिट कर देता है, तो क्लॉज वन पार्ट टू में गिल्टी हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, सनशाइन लिमिटेड एक कंपनी है कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में, और इसने कोई लोन लिए हुए हैं, उस लोन की कुछ कंडीशन है। डेट कॉवेनेंट्स मतलब डेट जो ली हुई है उसकी कुछ कंडीशन है, कुछ कंडीशन पे मुझे लोन मिला था। जो कंडीशन है, ये कंडीशन अगर मैंने फुलफिल नहीं करी तो जो डेट है वो मुझे रीपे करनी पड़ जाएगी फुल में, हाँ मतलब फुल पेमेंट इमीडिएटली करना पड़ जाएगा। और इसकी कंडीशन ये है कि मुझे कुछ लिक्विडिटी रेशियो बोले हुए हैं और ऑपरेटिंग मार्जिन है वो कुछ लिमिट मेरे को बता रखी है, वो मुझे मेंटेन करनी पड़ेगी। तो कंपनी ने जहाँ से लोन लिया था उसकी कुछ कंडीशन थी, कंडीशन थी liquidity ratio operating margin maintain करो, अदरवाइज लोन पूरा पे करना पड़ जाएगा इमीडिएटली। कंपनी का जो डायरेक्टर और जो कंपनी का सीएफओ है, तो सीएफओ जो बताया गया कि चार्टर्ड अकाउंटेंट है, यानी कंपनी में सर्विस कर रहा है, सीएफओ है, चार्टर्ड अकाउंटेंट है, सीए इन सर्विस, वो एक five year fresh lease agreement में एंटर हो रहे हैं कंपनी, ठीक है। कंपनी फाइव ईयर का लीज कॉन्ट्रैक्ट कर रही है, पाँच साल का मैं लीज पे असेट ले रहा हूँ। But are concern about the negative impact यानी पोटेंशियल लीज ऑब्लिगेशन। देखो क्या होगा, पाँच साल की लीज ले रहा हूँ तो लेसी के लिए क्या होगा, आरओयू एसेट और lease liability. Lease liability loan की तरह है तो उससे लिक्विडिटी रेशियो कंपनी का बदल रहा होगा, ठीक है, लिक्विडिटी हिल रही होगी कंपनी की, लिक्विडिटी रेशियो हिलेगा कंपनी का तो क्या होगा, इनको ये जो लोन है हो सकता है इसकी कंडीशन वायलेट हो जाए, उनको ये जो पुराना लोन है रीपे करने की जरूरत पड़ जाए। तो इसके लिए डायरेक्टर्स और सीएफओ ने क्या बोला कि लीज एग्रीमेंट, बहुत दिमाग लगाया, to be drafted in such a way that it is a series of six 10-month leases rather than a single 5-year lease in order to utilize the short-term lease exemption available in ind as 116 leases. क्या दिमाग चलाया देखो, डायरेक्टर और सीएफओ ने मिलके, सीएफओ चार्टर्ड अकाउंटेंट है, कंपनी में नौकरी कर रहा है, पाँच साल पे मैंने एक मशीन लीज पे ली है, तो अब मैंने क्या किया, मैंने देखा अगर लीज लाइबिलिटी वाली अकाउंटिंग करी ind as 116 की तो दिक्कत आएगी, तो हमने दिमाग चलाया कि ind as 116 में एक शॉर्ट टर्म एग्जेम्पशन का मैंने आपको एक पॉइंट लिखवाया था। अगर 12 मंथ से कम की लीज है, 12 मंथ से कम की लीज है तो आपको आर यू एसेट वाली अकाउंटिंग करने की जरूरत नहीं है। जब भी लीज पेमेंट करोगे आप उसे पी एंड एल में खर्चा दिखा दो, बस खत्म। लीज लाइबिलिटी वगैरह कुछ रिकॉर्ड करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो इन्होंने दिमाग चलाया कि भाई 5 साल की यानी 60 मंथ्स की लीज होगी, 5 साल में 60 मंथ्स ही तो आते हैं, 60 मंथ्स आते हैं। तो यानी इन्होंने टेन टेन मंथ्स की 5 कॉन्ट्रैक्ट में बांट दिए इसे। इन्होंने क्या कर लिए, टेन टेन मंथ्स के 5 कॉन्ट्रैक्ट सेम आदमी थे, सेम चीज़ के असेट के लीज के कॉन्ट्रैक्ट दिखा दिए कि 10 मंथ्स का, पहले 10 मंथ्स का, फिर अगले 10 मंथ्स का, फिर अगले 10 मंथ्स का, ऐसे 10-10 महीने के 5 अलग अलग कॉन्ट्रैक्ट बनवा लिए हाथ की हाथ सेम असेट को लीज पे लेने के, ताकि शॉर्ट टर्म लीज एग्जेम्पशन उनको ind as 116 पे मिल जाए। कितना दिमाग चलाया है। तो इसकी वजह से क्या होगा, आप देखो ind as 116 तो बोलता है शॉर्ट टर्म लीज, एक कॉन्ट्रैक्ट की बात करता है, अब ये कॉन्ट्रैक्ट सिंगल कॉन्ट्रैक्ट तो बोल देगा शॉर्ट टर्म लीज है, शॉर्ट टर्म लीज है तो इसकी अकाउंटिंग आप मत करो, चाहे ind as 116 वाली नॉर्मली जब पे करोगे खर्चे तब बस खर्चा पी एंड एल में दिखा देना। यानी लीगल फॉर्म में अकाउंटिंग आप करोगे बिल्कुल सही, लीगल फॉर्म में तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो डायरेक्टर बोल रहे हैं कि ये ट्रीटमेंट की वजह से हमें डेट कंडीशन जो थी पुरानी वाली वो मीट आउट हो जाएगी और ind as में भी कोई कॉन्ट्रावेंशन नहीं हो रहा। एथिकल अकाउंटिंग इम्प्लीकेशन बताओ। सबसे पहले अकाउंटिंग इम्प्लीकेशन की बात करें तो देखो लीज एग्रीमेंट को सब्सटेंस में दिखाने की बात करेंगे, ind as सब्सटेंस पे जाता है हर जगह। ind as में जब आप बात करोगे ना तो डायरेक्टर जो ट्रीटमेंट दे रहे हैं, डायरेक्टर जो ट्रीटमेंट बता रहे हैं कंपनी के, वो लीज कॉवेनेंट में जानबूझ के गलत चीज़ कर रहे हैं, वो कॉन्ट्रैक्ट को जानबूझ के टुकड़ों में बांट रहे हैं ताकि वो गलत रिप्रेजेंटेशन कर सके। स्टेक होल्डर्स को तो गलत इन्फॉर्मेशन जा रही है, लीज कॉन्ट्रैक्ट तो 5 साल का है, उसको टुकड़ों में बना दिया ताकि लीज की अकाउंटिंग वो वाली ना करनी पड़े, R U asset lease liability वाली। तो लीगल फॉर्म में तो ये अकाउंटिंग पे कोई सवाल खड़े कर ही नहीं सकता, लीगल फॉर्म में तो ये ट्रीटमेंट सही है, R U asset lease liability बनाने की जरूरत नहीं, ind as 116 short term leases में बोलता है। लेकिन इस एक्शन की वजह से, कंपनी के इस एक्शन की वजह से जो लिक्विडिटी रेशियो है ना वो गलत रिप्रेजेंट होगा, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन वगैरह भी एडवर्सली अफेक्ट होंगे, क्योंकि अब सारा जो खर्चा तुरंत पी एंड एल में जाया करेगा जब भी लीज का पेमेंट करेंगे, तो गलत पिक्चर आपके सामने आएगी। जबकि एक्चुअल में तो क्या था, वो एक ही कॉन्ट्रैक्ट था, आपने बस उसको जानबूझ के टुकड़ों में बांट के दिखाया। तो ind as सब्सटेंस पे जाने की बात करता है तो आप उसको एक ही दिखाना चाहिए था। तो अब इस केस में लीगली तो कोई सवाल खड़े नहीं कर पाएगा, पर सब्सटेंस में जाने की ind as बात करते हैं तो यहाँ पे आपको पॉइंट ध्यान रखना पड़ेगा। सीए को जो कंपनी की जॉब कर रहा है उसको अपने फंडामेंटल प्रिंसिपल्स पे आना पड़ेगा, मॉरल वैल्यूज़ पे, ठीक है। तो मॉरल वैल्यूज़, फंडामेंटल प्रिंसिपल देखेगा, ऑब्जेक्टिविटी, इंटीग्रिटी, वो सब लिख दिए। थ्रेट्स वगैरह कुछ इन्होंने बताया नहीं, एड्रेसिंग दी थ्रेट्स में इन्होंने पॉइंट लिख दिया कि उसको रिमाइंड करवाना पड़ेगा डायरेक्टर्स को भी कि उनकी एथिकल रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं कि भाई ये ये चीज़ देखो, ठीक है। क्योंकि ind as तो सब्सटेंस की बात करता है, इस ind as में सब्सटेंस के बेसिस पे दिखाने की बात थी, और हमारा एक्चुअल में कॉन्ट्रैक्ट 5 साल का ही है। लीगली हमने जरूर शॉर्ट टर्म लीज कर लिया होगा, पर एक्चुअल में तो 5 साल का ही कॉन्ट्रैक्ट है, हमने बस पाँच, हमने दस दस महीने के 6 कॉन्ट्रैक्ट कर लिए, लेकिन है तो टोटल एक ही एसेट के 5 साल के। कभी कोई आया और उसने देखा तो वो तो आराम से पता कर लेगा ना, तो हम गलत इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं तो इसे सही करो। और अगर सी एफ ओ फिर भी नहीं कर पाता तो क्लॉज 1 पार्ट 2 में मिसकंडक्ट। समझ में आया है यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लास्ट क्वेश्चन कंप्लीट, उसके बाद चैप्टर ये फालतू का था।
वही एक क्वेश्चन में अपन ने देखा था ना, सेम कंपनी है, डायरेक्टर्स को इस तरीके से बोनस मिलता है, वही एक फालतू पैराग्राफ चिपका दिया क्वेश्चन बढ़ाने के लिए। एक लाइन में भी लिख सकते थे कि डायरेक्टर्स को बोनस मिलता है प्रॉफिट के बेसिस पे, लेकिन बिना बात में क्वेश्चन आपको लगे अच्छा खासा है। आगे देखिए, जो एम्प्लॉई है इस कंपनी के उनको बोनस मिल रहा है। हाँ अब देखो इसमें यहाँ पे जो इस कंपनी के एम्प्लॉई है उनको कंपनी हिस्ट्रिकली पिछले पंद्रह सालों से परफॉर्मेंस बेस्ड बोनस दे रही है। सर कौन से बोनस की बात हो रही है? डायरेक्टर नहीं, ये तो डायरेक्टर्स को मिलता है कंपनी के प्रॉफिट के बेस पे, यहाँ कंपनी के एम्प्लॉयज़ की बात हो रही है। ये जो कंपनी है ये कंपनी अपने एम्प्लॉयज़ को पिछले पंद्रह सालों से हर साल जो ऐसी उनकी परफॉर्मेंस होती है उसके बेसिस पे बोनस देती है, डिस्क्रिशनरी बोनस है ये, कंपनी अपनी मर्जी से देती आ रही है, यानी कंपनी ने कभी भी उन एम्प्लॉयज़ को ऐसा प्रॉमिस नहीं किया कि हम आपको ऐसा बोनस देंगे, ठीक है। कंस्ट्रक्टिव ऑब्लिगेशन बोल सकते हैं, कंपनी पास्ट में ऐसा कर रही है तो उनके पार्ट पे उम्मीद है एम्प्लॉयज़ के पार्ट पे, लेकिन अगर कंपनी आज भी ये बोनस देना बंद कर देती है तो एम्प्लॉय कभी भी केस नहीं कर सकते कंपनी पे, कहीं पे लीगली कोर्ट में इसको ऐसा नहीं बोल सकते कि आप बोनस दो, क्योंकि कंपनी ने कहीं उनके साथ कॉन्टैक्ट नहीं किया, अपनी मर्जी से देती आ रही थी। समझ में आ रही है बात? तो पास्ट ट्रेंड और परफॉर्मेंस के बेसिस पे जो बोनस है वो करंट ईयर में भी नजर आ रहा है थ्री करोड़ का बनना चाहिए एम्प्लॉयज़ का। पास्ट ईयर के अकॉर्डिंग देखा जाए तो अभी भी तीन करोड़ का देना चाहिए करंट ईयर में। तो डायरेक्टर ने क्या बोला ना, in view of possibility of directors not receiving the bonus on account of company's poor performance, Infostar chief financial officer who is a chartered accountant has suggested that discretionary incentive usually payable to employees could be avoided in the current year. देखिए क्या बोला, ड्यूरिंग द ईयर कंपनी के प्रॉफिट्स कम हुए, प्रॉफिट्स कम हुए तो डायरेक्टर्स ने क्या बोला, अगर अपन एम्प्लॉयज़ को ये प्रॉफिट दे देंगे जो पिछले पंद्रह सालों से देते आ रहे हैं तो करंट ईयर में भी देना चाहिए कंस्ट्रक्टिवली एथिकली, तो अगर वो ये दे देंगे तो जो कंपनी का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो कम आएगा, वो कम आएगा तो डायरेक्टर्स को बोनस नहीं मिल पाएगा, ठीक है, ये एम्प्लॉयज़ का है, ये तो डायरेक्टर्स को नहीं मिल पाएगा, तो डायरेक्टर्स बेचारे टेंशन में है। तो कंपनी का जो चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर था वो डायरेक्टर्स का हो सकता है गुलाम होगा, वो चार्टर्ड अकाउंटेंट था, ठीक है, क्वेश्चन में लिखा हुआ है चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर कंपनी का चार्टर्ड अकाउंटेंट, ये हो सकता है डायरेक्टर्स का गुलाम होगा। इतने डायरेक्टर्स को सजेशन दिया, मतलब डायरेक्टर्स ने कुछ नहीं बोला आपकी बार, वो बेचारे टेंशन में थे कि कंपनी की प्रॉफिट नहीं रहेगा तो यार हमको बोनस नहीं मिल पाएगा। तो सीएफओ क्या बोलता है डायरेक्टर्स को कि सुनो आप एक काम करो ना, इन एम्प्लॉयज़ को तो जो बोनस है वो डिस्क्रिशनरी है, कोई मैंडेटरी नहीं है, अपने कॉन्ट्रैक्ट नहीं किया, मत दो इस साल बोनस, क्या कर लेंगे एम्प्लॉय, कोई केस वेस तो कर नहीं सकते, तो मत दो इस साल बोनस, प्रॉफिट कंपनी का ज़्यादा रहेगा, बोनस उनको नहीं देंगे तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स ज़्यादा रहेगा, आपको बोनस मिल जाएगा, ऐसा इसने बोला। तो इसके बाद क्या हुआ, देखो एम्प्लॉयज़ को बोनस नहीं देंगे तो कोई कुछ कर सकता, कोई भी कुछ नहीं कर सकता। क्या अकाउंटिंग गलत है? अकाउंटिंग की तो बात ही नहीं है, अकाउंटिंग में कोई ऐसा कुछ नहीं है भाई, कंपनी की मर्जी थी बोनस देना है तो दो, वरना मत दो। आप पिछले पंद्रह सालों से दे रहे तो एम्प्लॉय उम्मीद करेंगे आपसे, पर अगर आप नहीं दोगे तो एम्प्लॉय कुछ नहीं कर सकते और फिर आपको अकाउंटिंग भी नहीं करनी है। सिंपल सी बात है, मैंडेटरी बोनस नहीं था मेरे पार्ट पे, ये मैंने जो उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट किया हो या किसी एक्ट में मुझे पे करना हो, ये डिस्क्रिशनरी वाला था, तो कोई कुछ नहीं कर सकता। पर इससे पता है क्या होगा, एम्प्लॉयज़ का कंपनी से भरोसा टूटेगा, बोलेगा कितनी बर्बाद कंपनी है, देखो कैसे गंदे काम कर रही है ये, ठीक है, वो उनका सेटिस्फेक्शन नहीं रहेगा कंपनी में, धीरे धीरे एम्प्लॉयज़ कंपनी छोड़ के जाने लगेंगे, धीरे धीरे कंपनी एम्प्लॉयज़ छोड़ के जाने लगेंगे।
या धीरे धीरे वो कंपनी में लेट आने लगेंगे, एबसेंट ज़्यादा हो जाएगी उनकी, पार्ट टाइम जॉब करने लगेंगे, कंपनी में वो एफिशिएंसी से काम नहीं करेंगे, ठीक है। ये कंपनी में नोटिस में आएगा। और कंपनी को क्या करना होता है, जब वो कंपनी अपनी एनुअल रिपोर्ट बनाती है ना, तो उसमें फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स तो लगाती है, नॉन फाइनेंशियल परफॉर्मेंस भी बताती है कि कंपनी में कितने एम्प्लॉयज़ ऐसे हैं जो ड्यूरिंग द ईयर कंपनी छोड़ के गए, एट्रिशन रेट क्या रही, कंपनी में एम्प्लॉय का सेटिस्फेक्शन स्कोर क्या है जो एम्प्लॉय से मांगा जाता है फॉर्म फिल करवा के, जेंडर इक्वालिटी ये सब भी देना होता है कि कितने मेल फीमेल हैं, ये सब चीज़ें, एम्प्लॉय कितने एबसेंट रहते हैं कंपनी में उसका भी परसेंटेज रेट बताना पड़ता है। तो ये सब आपको एनुअल रिपोर्ट में देना होता है। तो डायरेक्टर्स ने बोला कि यार ठीक है, तू जो बात बोल रहा है कि एम्प्लॉयज़ को अपन बोनस नहीं देते हैं, वो डिस्क्रिप्शन पे है, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, कोई कुछ बोल भी नहीं सकता और हमको बोनस मिल जाएगा। लेकिन उसमें क्या होगा, एनुअल रिपोर्ट में यार ये एम्प्लॉयज़ फिर नाराज़गी जताएंगे, और नाराज़गी जताएंगे तो एनुअल रिपोर्ट में दिखेगा ना कि एम्प्लॉयज़ कैसे कंपनी छोड़ के जा रहे हैं, तो कंपनी की छवि मार्केट में ख़राब हो जाएगी, मार्केट में इमेज ख़राब हो जाएगी कंपनी की, ठीक है। तो सीएफओ जो था ना सी, वो और ज्ञान देता है डायरेक्टर को, वो बोलता है अरे सर कौन पढ़ता है नॉन फाइनेंशियल परफॉर्मेंस को, लोग एनुअल रिपोर्ट को कचरे में डालते हैं, बुकलेट आती है कचरे में डालते हैं, कोई नहीं पढ़ता सर, कोई नहीं ध्यान देता इन पे, फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ते हैं ज़्यादातर लोग, ये नॉन फाइनेंशियल कोई नहीं पढ़ता। तो सीएफओ क्या बोलता है, मेल पे, मेल पे लिख के और बोल रहा है, फ़ोन पे भी नहीं, मेल पे टाइप करके कि सर कोई स्टेक होल्डर नहीं पढ़ता इन सब इन्फॉर्मेशन को, क्यों दिमाग लगा रहे हो आप, टेंशन मत लो, मत दो उनको कुछ भी, ठीक है। कितना बड़ा गुलाम था ये, देख लो आप, ये था सीए सुशील भूपति, सीए सुशील भूपति। अब पता है ये क्वेश्चन जिस बंदे ने बनाया ना, उसने स्पेसिफिकली नाम लिखा सीए सुशील भूपति, तो जिस बंदे ने क्वेश्चन बनाया होगा उसकी इससे दुश्मनी होगी या तो, ठीक है, वो उसको गाली बकना चाहता होगा या गालियाँ देना चाहता होगा, इसलिए उसने नाम लिखा सीए सुशील भूपति। तो रियल लाइफ में कोई सीए सुशील भूपति होगा शायद, तो जानबूझ के उसने उसका लास्ट में नाम लिखा, स्टार्टिंग में कुछ नहीं, लास्ट में लिखा सीए सुशील भूपति, उससे अपने को मतलब नहीं है। इसके बाद देखिए अकाउंटिंग की तो इस क्वेश्चन में बात होगी ही नहीं, अकाउंटिंग का कोई दूर दूर तक लेना देना नहीं है, अरे भाई ठीक है मत दो बोनस, वो डिस्क्रिप्शन पे था, अकाउंटिंग कुछ मत करो, वो तो कोई बात है ही नहीं। एथिक्स की बात आती है। अब सर एथिक्स की बात भी ऐसी है कि अकाउंटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से कोई एथिकली कोई इनकरेक्ट चीज़ नहीं हुई, तो यहाँ मिसकंडक्ट जैसी चीज़ तो कहीं पे आएगी ही नहीं। अकाउंटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से बताओ किसी ने कोई गलती करी है क्या नहीं, अकाउंटिंग की तो गलती है ही नहीं कहीं पे भी, तो यहाँ मिसकंडक्ट भी नहीं होगा, प्रोफेशनल मिसकंडक्ट वाली चीज़ें भी नहीं आएंगी। ये स्पेशल क्वेश्चन है, फालतू क्वेश्चन है, दो चार पॉइंट इसमें स्पेशल है, यहीं पे आंसर हाथ के हाथ देख के कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पे देखो ये क्वेश्चन ही स्पेशल है पूरा का पूरा। जो सजेशन दिया गया वो इलीगल तो है ही नहीं भाई, गलत है ही नहीं ना, बोनस डिस्क्रिशनरी था। सीएफओ ने जो सजेशन दिया वो एक्ट के अकॉर्डिंग तो लीगल है, मतलब हर जगह वो स्टैट्यूटरी मैंडेटरी नहीं था, कोई कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशन नहीं थी, तो वो कहीं से भी इलीगल तो नहीं है, कोई भी केस नहीं कर सकता, कोई भी आके उनको गलत नहीं ठहरा सकता कि भाई तुमने ये गलत किया, इस एक्ट के अकॉर्डिंग ये फलाना चीज़ गलत करी, क्योंकि ना कोई अकाउंटिंग गलत है ना और कुछ गलत है। गलती कहाँ पे है सर, मोरल ग्राउंड पे। ऑन मोरल ग्राउंड ये सजेशन है ना बिल्कुल भी सही नहीं है, कंपनी के लिए नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेज लेके आएगा सर।
आप बोल रहे हो नॉन फाइनेंशियल मेजर्स कोई नहीं पढ़ता, पढ़ेंगे लोग जो स्टॉक मार्केट में इन्वॉल्व होते हैं, वो कंपनी की छवि देखेंगे क्या कर रही है, मार्केट में प्राइस गिरेगी, लोग कंपनी पे भरोसा करना छोड़ेंगे। हो सकता है कंपनी की मार्केट में फ्यूचर में सेल्स गिर जाए, कंपनी की परफॉर्मेंस खराब हो जाए, जब एम्प्लॉयज़ का भरोसा छूटेगा तो वो कंपनी में सही से परफॉर्म नहीं करेंगे, तो ये सब नुकसान आएगा आपके पास। इसके अलावा चार्टर्ड अकाउंटेंट जो है उसको तो ड्यू डिलीजेंस एक्सरसाइज करनी चाहिए, चार्टर्ड अकाउंटेंट को तो थोड़ा सूझबूझ से काम लेना चाहिए। वो एक सीएफओ चार्टर्ड अकाउंटेंट होके ऐसी राय कैसे दे सकता है, ऐसा सजेशन कैसे दे सकता है डायरेक्टर को, उसमें थोड़ी तो ड्यू डिलीजेंस उसको दिखानी चाहिए, ड्यू केयर से उसे काम करना चाहिए, ऐसे नहीं कर सकता। उसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी क्या थी, पब्लिक इंटरेस्ट में काम करना, ना कि कंपनी की गुलामी करना। सबसे पहली लाइन ये बताई थी मैंने, duty to act in public interest. उसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है पब्लिक इंटरेस्ट में काम करने की, ना कि सिर्फ कंपनी के लिए काम करने की कि कंपनी के डायरेक्टर्स की वो गुलामी करे। समझ में आई बात? तो पब्लिक इंटरेस्ट में उसे काम करना है, ना कि सिर्फ कंपनी के लिए उसे काम करना है। तो इसलिए चार्टर्ड अकाउंटेंट को अपने प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स को ऊपर रखना है और एथिकल प्रिंसिपल्स के अकॉर्डिंग उसे काम करना चाहिए, ठीक है। उसको ऐसा सजेशन नहीं देना चाहिए था। बस ये फालतू क्वेश्चन था, इसमें थोड़ा अलग वे से आंसर दिया, आपको समझ आ गया होगा। इसी के साथ ये फालतू सा चैप्टर आपका कंप्लीट हो चुका है, इसमें कोई डाउट होना नहीं चाहिए। इसमें भी किसी का डाउट रहता है तो मैं क्या ही बोलूँ। अब नेक्स्ट आ जाइए अब आप लोग, अपन ने अपना चैप्टर कंप्लीट किया। अब नेक्स्ट चैप्टर आपके पास ऐसे ही फालतू कैटेगरी में एक लास्ट चैप्टर, जिसके बाद आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाने वाला है, Accounting and Technology. ये जो चैप्टर है ये और भी महान चैप्टर है, ये और भी महान चैप्टर है। जो हमने चैप्टर देखा Professional and Ethical Duty, उसमें फिर भी थोड़ा कुछ आपने समझा, बातें करी। ये तो और भी घटिया चैप्टर मैं बोलूँगा। एग्जाम में आया तो अभी तक देखो मैंने एफआर के सिलेबस में आपको कभी नहीं बोला था कि कुछ याद करनी है, चीज़ें समझनी है, अपने तरीके से लैंग्वेज में लिखो, कोई दिक्कत नहीं। पर ये चैप्टर एक तरीके से रटने वाला चैप्टर होगा। सर रटने वाला मतलब समझने ज़्यादा कुछ नहीं है, समझने वाली चीज़ें होंगी तो क्या होंगी वो मैं आपको बताऊंगा, समझ लोगे आप, समझ के कुछ नहीं निकलना, अल्टीमेटली आपको याद करके लिखना पड़ेगा। अभी तक मैं बोल रहा था पूरे एफआर में आप अपनी लैंग्वेज चलाओ, कोई दिक्कत नहीं, थियरी सब्जेक्ट जो होते हैं उनमें आप रट के लिखते हो कीवर्ड्स। पर ये चैप्टर ऐसा है जो थियरी सब्जेक्ट का चैप्टर है। पहले आपके सिलेबस में आपका जो सीए कोर्स है उसमें एक सब्जेक्ट हुआ करता था ईआईएस करके, ठीक है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का सब्जेक्ट हुआ करता था, उसमें कंप्यूटर से रिलेटेड बहुत सारे ज्ञान दिए जाते थे। वो सब्जेक्ट हटा के अब उस सब्जेक्ट के कुछ पॉइंट्स इस एफआर के सिलेबस में डाल दिए गए हैं। इस एक चैप्टर बना के Accounting and Technology, अकाउंटिंग और टेक्नोलॉजी को मिक्स कर दिया गया, अकाउंटिंग और टेक्नोलॉजी का आपस में क्या इंटरलिंकिंग है वो बताने के लिए।
तो ये प्योर थियोरेटिकल होता था, कंप्यूटर वाले वर्ड्स आएंगे, टेक्निकल वर्ड्स आएंगे, तो वो वर्ड्स एज इट इज़ ही आपको याद करने पड़ेंगे। वो याद करने का काम आप ही का होगा, उसमें अपन कुछ कर नहीं सकते। बस मैं आपको बताऊंगा कि क्या क्या चीज़ें हैं, कैसे ये काम करती हैं। ज़्यादा इसमें बिल्कुल दिमाग लगाना नहीं है, कोई काम की चीज़ नहीं है, फालतू घटिया चैप्टर इंस्टीट्यूट ने बिना बात में आपके सिलेबस में डाला है, ठीक है। फिर भी आप याद करोगे क्योंकि एग्जाम में मिल सकता है क्वेश्चन, फ्री के मार्क्स हैं, याद कर लिए तो फिर फ्री के मार्क्स से छापना है एज इट इज़, और कुछ भी नहीं है। एकदम घटिया चैप्टर है, इसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं देना आपको ज़्यादा अलग से, जितना पढ़ा रहा हूँ उतना सुन लेना। पढ़ाने जैसा तो वैसे कुछ है नहीं इसके अंदर, बिल्कुल फालतू की बातें करनी है अपने को, बस आप सुनते जाना। थोड़ा सा अजीब लगेगा ये चैप्टर क्योंकि अकाउंटिंग से इसमें दूर दूर तक कोई रिश्ता नहीं आने वाला, थोड़ा बहुत आएगा वो अपन देख लेंगे क्या आएगा, बाकी सब फालतू बातें होंगी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड। देखिए फटाफट कंप्लीट करते हैं हम इस चैप्टर को, ज़्यादा टाइम नहीं देंगे अपन इसमें। इस चैप्टर में देखिए इंट्रोडक्शन में मैंने यही लिखा है कि इस चैप्टर में आप क्या सीखने वाले हो। इस चैप्टर में आप देखोगे कि टेक्नोलॉजी है उसे अकाउंटिंग प्रोफेशन में, अकाउंटेंसी प्रोफेशन में कैसे यूज़ किया जा सकता है टेक्नोलॉजी को, और उसकी वजह से इम्पैक्ट क्या आएगा अकाउंटेंसी प्रोफेशन पे। बहुत सारी टेक्नोलॉजीज़ हैं आजकल, बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स हैं, ये सब अकाउंटिंग के अंदर यूज़ में लिए जा रहे हैं, उसकी वजह से अकाउंटिंग पे बहुत इम्पैक्ट्स आ रहे हैं। वो सब अपन समझेंगे कि टेक्नोलॉजी को अगर अपन अकाउंटिंग में इंप्लीमेंट करें तो हमारी अकाउंटिंग किस तरीके से चलेगी, हमारी अकाउंटिंग में क्या क्या इम्पैक्ट्स आएंगे, कैसे टेक्नोलॉजी को यूज़ किया जा सकता है अकाउंटिंग करने में। तो उसके लिए यहाँ पे चीज़ें लिखी है। सबसे पहले तो current technology in accounting. Current scenario में मार्केट में कौन कौन सी टेक्नोलॉजी है जो अकाउंटिंग में यूज़ में लिए जा रही है। तीन है, automation process, cloud computing, enterprise resource planning. सब समझेंगे, टेक्निकल वर्ड्स हैं, आगे देखेंगे। Then cyber security in accounting. जब भी आप टेक्नोलॉजी की बात करोगे ना तो साइबर सिक्योरिटी आपके माइंड में आएगी, क्योंकि टेक्नोलॉजी जो चीज़ ऐसी है इसमें साइबर सिक्योरिटी सबसे इंपॉर्टेंट है। साइबर आपको सिक्योरिटी मेंटेन करनी पड़ती है, तो किस तरीके से करोगे। Future of technology in accounting, technology का फ्यूचर क्या है अकाउंटिंग के अंदर, यानी अकाउंटिंग में फ्यूचर में क्या क्या टेक्नोलॉजी आने वाली है जो अकाउंटिंग को और रिवोल्यूशनलाइज कर देंगी। इसके बाद Ind AS and information technology, Ind AS और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी किस तरीके से पैरेलली काम करेंगे, कैसे इंडेस के इम्प्लीमेंटेशन में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यूज़ में ली जाएगी, वो अपन लास्ट में देखेंगे। सबसे पहले अपन बात करते हैं ऑटोमेशन प्रोसेस। ये क्या थी, करंट टेक्नोलॉजी इन अकाउंटिंग चल रहा है अपना, ठीक है, उसमें ऑटोमेशन प्रोसेस यहाँ से अपना स्टार्ट है। देखिए अब ये पूरा आपका टेक्नोलॉजी वाले पार्ट की बातें होगी, अकाउंटिंग आप भूल जाओ, अकाउंटिंग का इधर कोई अपन लिंक नहीं आएगा, थोड़ा बहुत जो आएगा समझाने के लिए एग्जांपल के रूप में मैं दूंगा। अकाउंटिंग का अभी कोई लिंक नहीं है, बस टेक्नोलॉजी के नाम से समझना आपको। तो ऑटोमेशन प्रोसेस क्या होता है, देखिए ऑटोमेशन प्रोसेस का मीनिंग क्या है। ऑटोमेशन प्रोसेस का मीनिंग क्या है, आप कोई सॉफ्टवेयर या कोई भी टूल्स, देखो अब यहाँ पे पूरी टेक्निकल लैंग्वेज होगी, सॉफ्टवेयर या टूल्स एक ही बात है, ठीक है। कोई भी सॉफ्टवेयर या टूल्स आप यूज़ में ले रहे हो, क्यों यूज़ में ले रहे हो? क्योंकि कोई मैनुअल प्रोसेस को आप ऑटोमेट करना चाहते हो। मेरा कोई मैनुअल प्रोसेस होता था पहले, मैनुअल प्रोसेस इंसानों को करना पड़ता था, उसको अब मैं ऑटोमेटिक करना चाहता हूँ, उसको मैं ऑटोमेटिक करना चाहता हूँ, उसके लिए मैंने एक सॉफ्टवेयर को यूज़ में लिया, इसे ही बोला जाता है ऑटोमेशन प्रोसेस। इससे क्या होगा, वो प्रोसेस एकदम फास्ट हो जाएगा और एक्यूरेसी आ जाएगी। जो प्रोसेस को करने में पहले टाइम लगता था, अब एकदम स्पीड से फास्टर होने लगेगा वो, और उसमें एक्यूरेसी आ जाएगी, क्योंकि जब इंसान कर रहा होगा तो कुछ ना कुछ गलती हो रही होगी शायद, पर अब वो एकदम एक्यूरेसी से होगा। मैं इसका एक एकदम बढ़िया आपको एग्जाम्पल देता हूँ, आपको समझ में आएगा। मैं अपने कोचिंग इंस्टीट्यूट का एग्जाम्पल देता हूँ। पहले हम लोग जब हमने अपना कोचिंग इंस्टीट्यूट स्टार्ट किया था स्टार्टिंग से, तो स्टार्टिंग के टाइम पे हम लोग क्या करते थे, जब भी आप लोग हमारी क्लासेस लेते थे तो हमारी वेबसाइट पे जाते थे। वेबसाइट पे जाके आप ऑर्डर प्लेस करते थे, ऑर्डर लग जाता था। फिर एक दिन बाद हमारा जो स्टाफ है, जो टीम मेंबर है, वो ऑर्डर्स एक्यूमुलेट करता था और ऑर्डर्स का डेटा एक्सेल शीट में डालता था कि भाई ऑर्डर नंबर, स्टूडेंट का नेम, मोबाइल नंबर, एड्रेस, कौन सी क्लास ली है, ये सब डिटेल्स डालता था। और उसके अगेंस्ट फिर वो आपको मेल भेजता था, खुद मैनुअली मेल भेजता था कि हाँ भाई ये आपका मेल आईडी है और इस पर ये वाली क्लास भेजनी है, सीरियल की वगैरह सॉफ्टवेयर जो भी आपको भेजना होता था वो भेजा जाता था। ये पूरा मैनुअल प्रोसेस, इसमें टाइम लगता था भाई, क्लासेस एक दिन बाद दो दिन बाद ऐसे आपको मिलती थी और एक्यूरेसी भी थोड़ी कम रहती है ऐसे मैनुअल प्रोसेस में। हो सकता है मान लो इतने सारे ऑर्डर्स आ गए, एक दिन 500 ऑर्डर्स आ गए, तो 500 ऑर्डर्स हैं तो हो सकता है कोई एक आध ऑर्डर में किसी और मेल आईडी पे दूसरा मेल चला गया, या फिर इस बच्चे ने एफआर की क्लास ली तो इसको एएफएम का लिंक चला गया। ये जनरली होता नहीं पर हो सकता है, ऐसी एक्यूरेसी इनएक्यूरेसी वाली चीज़ें हो सकती हैं। लेकिन अब मैंने इस प्रोसेस को ऑटोमेशन कराया हुआ है, ऑटोमेशन कराया हुआ है मैंने। कैसे? अभी आप जैसे ही वेबसाइट पे ऑर्डर लगाते हो ना, तुरंत आपको मेल चला जाता है, तुरंत के तुरंत, आपको कुछ भी वेट नहीं करना। ऑर्डर आपने लगाया, पेमेंट किया, तुरंत आपकी मेल आईडी पे ऑटोमेटिकली मेल आएगा। आपने जिस सब्जेक्ट की क्लास ऑर्डर करी थी उससे रिलेटेड आपको क्लासेस, सॉफ्टवेयर, सीएल की वगैरह सब ऑटोमेटिकली मिल जाएगा। इससे क्या हुआ, इससे ये हुआ कि जो मैनुअल प्रोसेस था वो पूरा का पूरा ऑटोमेटिक हो गया एक सॉफ्टवेयर वेबसाइट पे इंटीग्रेट करवाने की वजह से जो मैंने बनवाया। उससे प्रोसेस फास्ट हो गया, तुरंत के तुरंत आपको लिंक मिल गया और एक्यूरेट हो जाएगा पूरा काम। अब कोई गलती होने के चांसेस ही नहीं है, क्योंकि सिस्टम को पता है जो आपने ऑर्डर किया वही भेजेगा, सिस्टम उसमें कभी गलती नहीं करेगा, ठीक है, उसमें पूरी हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी आएगी। तो ये होता है ऑटोमेशन प्रोसेस। तो सर ये जनरल एग्जाम्पल था, अकाउंटिंग में कैसे क्या यूज़ में आ सकता है। अकाउंटिंग का मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल दे देता हूँ आपको। अकाउंटिंग में आपने डी मार्ट में देखा होगा, डी मार्ट वगैरह में आप जाते हैं, जब कुछ भी शॉपिंग करते हैं तो कैशियर के पास आप ले जाते हैं, वो फटाफट आइटम पे बारकोड स्कैन करते हैं और आइटम आगे खिसकाते चले जाते हैं। बारकोड स्कैनर तुरंत उस आइटम का नाम, प्राइस, जो भी डिस्काउंट वगैरह चल रहा होता है सब वहाँ पे सिस्टम में अपडेट कर देता है और पूरा टैक्स वैक्स लगा के पूरा बिल बना के दे देता है। ये पूरा सिस्टम चलता है। तो ये एक ऑटोमेशन प्रोसेस ही है जो डीमार्ट वाले फॉलो कर रहे हैं अकाउंटिंग वगैरह सब चीज़ों के लिए, बिल बनाने के लिए। वरना मैनुअली बंदा करे तो पहले नाम देखेगा, फिर उसकी एमआरपी चेक करेगा, फिर मैनुअली डालेगा, फिर दूसरा देखेगा एमआरपी डालेगा, डिस्काउंट के कुछ आ रखे हैं आगे से ऑथराइजेशन, तो फाइल खोल के देखेगा कोई डिस्काउंट वगैरह है क्या, पता नहीं एक कस्टमर का बिल बनाने में आधा घंटा लगा देगा। फिर अकाउंटिंग के रिकॉर्ड्स में तो पता नहीं बिल कब बनेगा, वो चढ़ाएगा और फिर बाद में पीसी में चढ़ेगा, सिस्टम में चढ़ेगा, तो कितना टाइम लग जाएगा। ये पूरा ऑटोमेट हो गया प्रोसेस, समझ में आ रहे हो? ये अकाउंटिंग में इस तरीके से ऑटोमेशन किया गया है। बेनिफिट्स देखिए इस प्रोसेस के बेनिफिट्स, रटने वाली चीज़ है ये, आपको एज इट इज़ याद करना है। यहाँ पे मैं बोलूँगा, बाकी आज तक नहीं बोला, यहाँ पे मैं बोलूँगा एज इट इज़ यही याद करना है, यही लिखना है, तो मार्क्स मिलेंगे, एग्जाम में आता है तो। बेनिफिट्स क्या होंगे ऑटोमेशन प्रोसेस के, आपके बेनिफिट्स क्या हैं? इस प्रोसेस को अगर आप यूज़ करोगे तो बेनिफिट्स क्या मिलेंगे? तो देखो अब यहाँ पे पूरा रटने वाली बात आ गई, तो मैंने यहाँ निमोनिक्स बना के दे दिया, आप अपने भी बना सकते हो, मैंने यहाँ बना दिए सेफ सी, सेफ सी, ठीक है, safe C, S A F E S I, safe C, इस तरीके से आप इसे रट लेना। शॉर्ट फॉर्म है सबकी। एस मतलब streamlining data entry, A accelerated data processing, F facilitating compliance, E enhancing accuracy, वापस एस जो है वो सेविंग टाइम एंड मनी, और आई मतलब इंप्रूविंग डिसीजन मेकिंग, ठीक है, ये आपको समझ में आ जाना चाहिए। तो अब एग्जाम में आएगा बेनिफिट्स, तो आपको ये लिखने हैं, ये पॉइंट्स एज इट इज लिखोगे और इनके अंदर दो तीन लाइन अपनी मर्जी से बना के लिखोगे। मैं इनका एक्सप्लेनेशन दे देता हूँ, बाकी आपको ध्यान रहे ठीक है, वरना अपनी मर्जी से बना के कुछ भी लिखना, वो कोई नहीं देखने वाला, सिर्फ ये पॉइंट्स की वजह से मार्क्स मिलेंगे। तो फिर केवल ये पॉइंट्स ही लिख दे, अंदर का कुछ भी ना लिखे तो फिर मार्क्स कटेंगे। आपको अंदर लिखना है लेकिन अपनी मर्जी से दो तीन लाइन बना के, ये पॉइंट्स एज इट इज, इनमें आप ऊपर नीचे कुछ भी मत करना, ये एज इट इज लिखने हैं रट के। यहाँ पे इस चैप्टर में मेरे को बोलना पड़ेगा क्योंकि ये है ही थियरी सब्जेक्ट का चैप्टर जो आपके डाला गया है। देखिए अब streamlining data entry, data entry streamline हो जाएगी भाई पूरी की पूरी आपकी। आप अगर अकाउंटेंसी वगैरह में आपने ये यूज़ में कर लिया ऑटोमेशन प्रोसेस, तो डेटा एंट्री स्ट्रीमलाइन यानी सुव्यवस्थित एक तरीके से पूरा प्रोसेस आपका हो जाएगा, डिफाइंड हो जाएगा प्रोसेस। अब उसमें आपका कोई घपलेबाजी या कोई दिक्कत वगैरह नहीं आ सकती। वरना आप मैनुअली एक बिल यहाँ बना रहे हो, एक बिल यहाँ बना रहे हो, एक बंदे को डिस्काउंट दे दिया, एक को देना रह गया, एक बंदे के में टैक्स गलत लग गया, कुछ ऐसा नहीं होगा। बारकोड स्कैन करेगा वो ऑटोमेटिकली डिस्काउंट वगैरह कुछ होगा, कैलकुलेट करेगा, टैक्स कैलकुलेट करेगा, डेटा एंट्री सिस्टम एकदम परफेक्ट होगी, streamline. Accelerated data processing, data processing की स्पीड बढ़ गई, एक्सिलरेट हो गई, ये आपको पता चल गया। फैसिलिटेटिंग कंप्लायंस, कंप्लायंस फैसिलिटेट हो जाएंगे, जो भी कुछ कंप्लायंस आपको फॉलो करने थे वो सब उसमें आप सिस्टम में डालोगे तो ऑटोमेटिक हो जाएंगे। जैसे बारकोड स्कैन करेगा तो आपने कंडीशन डाली थी कि भाई इस प्रोडक्ट पे इतना डिस्काउंट है, वो ऑटोमेटिक ले लेगा। डी मार्ट में जाते हो, कई बार होता है एक प्रोडक्ट पे होता है buy one get one free, अब आप वो प्रोडक्ट के एक ही यूनिट खरीद के ले जाते हो कैशियर काउंटर पे, तो कैशियर जैसे उसको सेलेक्ट करता है ना, सिस्टम में डाला हुआ होता है बाय वन गेट वन वाला है, ऑटोमेटिकली वो फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट कर देता है। यानी जो भी कंप्लायंस वगैरह है, कोई अदर कंप्लायंस है अकाउंटिंग से रिलेटेड इंडियस वाले, वो सब भी ऑटोमेटिक हो जाएंगे। जीएसटी वगैरह, इस प्रोडक्ट पे कितना लेना है, फाइव परसेंट, ट्वेल्व परसेंट, जो भी है वो सब ऑटोमेटिक ले लेगा।
इसके बाद इनहेंसिंग एक्यूरेसी, आपका जो ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड हो रहा है उसमें एकदम एक्यूरेसी है। अगर वहाँ पे मैनुअली कोई बंदा कैशियर बैठा होता, हो सकता है एम आर पी 290 की जगह 190 लिख देता, ठीक है, कैलकुलेशन में ये डिस्काउंट गलत डाल देता, कुछ भी हो सकता था, एक्यूरेसी रहेगी। आप मतलब जो मीनिंग में पॉइंट थे वही तो आ रहे हैं, स्पीड बढ़ गई, एक्यूरेसी आ गई। सेविंग टाइम एंड मनी, एक ही पॉइंट रिपीट होकर आता है। देखो ये थियोरेटिकली जो चैप्टर होता था ना, पहले जो सब्जेक्ट होता था उसमें भी ये था, एक ही चीज़ रिपीट होकर अलग अलग बार लिखी जाती है बार बार। अब सर एग्जाम में आप बोलोगे सर यहाँ पे एक्सीलरेटेड डेटा प्रोसेसिंग लिख रहा हूँ, फिर बाद में वापस सेविंग टाइम एंड मनी लिख रहा हूँ, एक ही पॉइंट लिख के आ जाता हूँ, दोनों क्या करूँगा, मार्क्स नहीं मिलेंगे, सब लिखना है जो लिखा है यहाँ पे, ठीक है। पाँच छः नंबर का आया तो ये लिखने हैं सारे, ठीक है। जनरली एक पॉइंट का एक मार्क होता है, एग्जाम में देख लेना उसके अकॉर्डिंग। तो छः नंबर का आया तो छः पॉइंट, पाँच का आया तो पाँच, चार का आया तो चार, लिखने ही पड़ेंगे। और ये एज इट इज़ लिखने। टाइम और मनी दोनों सेव होंगे भाई, आपका टाइम भी सेव होगा और मनी सेव इसलिए होगा क्योंकि ऑटोमेटिक काम हो रहा है, तो फटाफट सारा काम हो रहा है, वरना आपको पता नहीं कितने सारे कैशियर बैठाने पड़ते हैं, अब लिमिटेड बैठा सकते हो आप। इंप्रूविंग डिसीजन मेकिंग, क्या हो रहा है, तुरंत बिल बनते जा रहे हैं, सिस्टम में जा रहे हैं, अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर के अंदर पूरा कंप्लीट सेल्स का डेटा आपको हर पल का मिल रहा है, हर सेकंड सेल्स का डेटा सब कुछ अपडेट हो रहा है सिस्टम में, स्टॉक वगैरह सब अपडेट हो रहा है। तो मैं तुरंत देख सकता हूँ अभी किस चीज़ का कितना स्टॉक है, अभी कितनी सेल्स हुई है, तुरंत उसके अकॉर्डिंग डिसीजन मेकिंग कर सकता है कंपनी का मैनेजमेंट। पहले क्या होता है, ऐसा मान लो डीमार्ट में पहले वाला सिस्टम होता है भाई, वो बिल ऐसे मैनुअल बना रहे हैं बंदे, तो बिल मैनुअल बनाएंगे, दिन खत्म होगा तो हो सकता है दिन के एंड में उसको सिस्टम में चढ़ाएंगे, या एक हफ्ते में एक बार चढ़ाएंगे, या महीने में एक बार। डिसीजन मेकिंग आप इतनी एक्यूरेटली, इतना इंप्रूव तरीके से नहीं ले पाते। खत्म, आगे चलो। चैलेंजेस, ड्रॉबैक, ड्रॉबैक या इसमें कमियां क्या हैं या चैलेंजेस क्या हैं, लिमिटेशन, कुछ भी बोल दो आप, डिसएडवांटेजेस, जो आपकी मर्जी हो, आप समझ जाओ बस मीनिंग। कैसे याद करना है, P N R, P N R याद है ना, वो रेलवे में आपका पी एन आर नंबर आता है, रेलवे टिकट बुक कराते हो, वैसे ही पी एन आर। सबसे पहला है पोटेंशियल लॉस ऑफ जॉब। अगर ऑटोमेटिक हाँ, करा लोगे प्रोसेसेस तो जो जॉब्स है, नौकरियां हैं, उनमें पोटेंशियल लॉस आएगा, उनमें कमियां आएगी, जॉब्स हैं वो लोगों को खोनी पड़ेंगी, अपनी नौकरियां खोनी पड़ जाएंगी लोगों को। आप खुद देखो ना, ऑटोमेटिक होने लगेगा। जैसे मैंने मेरी वेबसाइट का बोला तो मेरी वेबसाइट पर ऑटोमेटिक लिंक जाने लगे, तो जो बंदा बेचारा लिंक भेजता था उसका क्या होगा, तो नौकरी छोड़नी पड़ेगी, उसका कोई काम नहीं रहना, ठीक है। अब सर आपने भी ऐसे नौकरी से निकाला, अच्छी बात है कि नहीं? मैं आपको बता दूं वैसे रियलिटी में मैंने उनको नहीं निकाला है, हम ऐसा नहीं करते, हमारे वैसे भी लिमिटेशन लिमिटेड स्टाफ ही होता है इस सब में। तो उस बंदे को हमने कोई दूसरे काम में शिफ्ट कर रखा है, तो वो काम कर रहे हैं अपना, पर वो जो चीज़ ऑटोमेट हो जानी चाहिए वो हमने करा दी है। तो बाकी जो बड़ी कंपनीज है वो सब ये नहीं सोचती हैं, वो ये नहीं देखते कि ये आपके भरोसे काम कर रहे हैं या जैसे भी लोग हैं, वो लोग इतना नहीं दिमाग लगाते। उनका तो भाई है कि भाई ठीक है काम ऑटोमेटिक करा लिया तो इनकी क्या ज़रूरत है, निकालो, फालतू में कंपनी का कॉस्ट आएगी, तो जॉब्स में कमी हो जाएगी। Need for ongoing training and education, आप अगर ऑटोमेट कराओगे ना प्रोसेस तो टेक्नोलॉजी का बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट होगा, तो जो भी आप जब ऑटोमेट करा लोगे तो ऐसा नहीं कि स्टाफ की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, स्टाफ की फिर भी ज़रूरत पड़ती है। जैसे आप जो डी मार्ट पे कैशियर वाला है, मैंने बोला कि बारकोड स्कैनर से काम हो रहा है, पूरी अकाउंटिंग वगैरह सब कुछ, फिर भी चाहिए ना एक बंदा जो बारकोड को तो बारकोड से स्कैन करेगा, मशीन आके खुद से तो स्कैन नहीं कर रही है अभी, अभी ऐसी तो टेक्नोलॉजी है नहीं। तो अब बंदे आपको बैठाओगे तो आपको उनको बताना पड़ेगा कि स्कैन कैसे करना है बारकोड से, उसके बाद किस तरीके से और भी जो वर्किंग होती है, कुछ ना कुछ तो मैनुअल इंटरवेंशन रहेगा ही रहेगा, तो उनको बार बार ट्रेनिंग एंड एजुकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। इसके बाद risk of data breaches and cyber attacks, सबसे इंपॉर्टेंट, मतलब जब भी आप काम करोगे ना टेक्नोलॉजी में तो सबसे इंपॉर्टेंट रिस्क ये होती है, data breach and cyber attack. Technology जहाँ पे भी इन्वॉल्वमेंट आती है ना, तो आप हैकिंग में, एक हैकिंग आपके ऊपर होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं, क्योंकि टेक्नोलॉजी में ऑनलाइन इन्वॉल्वमेंट भी बहुत हो जाता है, तो डेटा ब्रीच के चांसेस। अब देखो तुरंत डेटा पूरा सिस्टम में जा रहा है, सिस्टम एक्सेसिबल है सबके पास, तो डेटा ब्रीच हो सकता है, कहीं से भी डेटा ब्रीच हो सकता है। पहले तो क्या था, आप मैनुअली अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स बना रहे हो, ठीक है, मैनुअली बिल बना रहा हूँ, तो वो एक बुक के अंदर है, जिसके पास बुक है उसके पास डेटा है। अब सिस्टम में कोई भी उसको एक्सेस कर सकता है हैक करके, तो साइबर अटैक्स हो सकते हैं। समझ में आई? आगे बढ़ते हैं फटाफट। नेक्स्ट है robotic process automation, RPA, robotic process automation. ये क्या चीज़ है? देखिए ऑटोमेशन के अंदर ही एक और प्रोसेस बताया जिसको बाइफर्केट कर दिया, रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन। देखो डिटेल में जाए ना, इनमें बहुत सारी बातें जो आपके सिलेबस में नहीं है, आपको पढ़नी भी नहीं है, वो मैं आपको बता रहा हूँ। कोई इसमें इंटरेस्ट लेने वाला बंदा हो वो मेरे से इनमें आके बोले कि सर इसमें डिटेल में और बताओ, तो वो मैं नहीं बताऊँगा, तो क्योंकि अपना ये काम है भी नहीं, अपन इन सब चीज़ों को समझते भी नहीं है। जितना अपने को समझना है उतना मैं आपको समझा देता हूँ, जितना मैं समझता हूँ उतना ही मैं आपको समझाऊंगा इसमें, ठीक है। आप मेरे से कोई इंडेक्स का डाउट पूछोगे तो उसमें मैं खुल के बोलूँगा कि आप कुछ भी पूछो मैं बताऊँगा, पर इसमें आप बोलोगे कि सर ये सॉफ्टवेयर चलाना बता दो, ठीक है, तो इसमें भाई हम एक्सपर्ट नहीं है, पहले ही बता दें। इसमें जितनी नॉलेज इंस्टीट्यूट ने हमें लेने को बोला है उतनी मैंने ली है और उतनी नॉलेज मैं आपको शेयर करूँगा। तो रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन आरपीए, ये क्या होता है? रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन, देखिए ऑटोमेशन करने का ही तरीका है, लेकिन रोबोटिक प्रोसेस यूज में लेके, रोबोटिक प्रोसेस यूज में लेके मैनुअल एंड रिपीटेटिव टास्क को आप ऑटोमेट कर रहे हो। यहाँ पे मैनुअल एंड रिपीटेटिव, फोकस करना, रिपीटेटिव टास्क को आप ऑटोमेट कर रहे हो रोबोट्स यूज में लेके, सॉफ्टवेयर रोबोट्स। तो मैनुअल टास्क होता था लेकिन रिपीटेटिव नेचर का, बिल्कुल रिपीटेटिव नेचर का, उसमें कोई चेंज नहीं है, हर बार सेम चीज ही करनी है, हर बार बिल्कुल सेम डिट्टो चीज करनी है, रिपीटेटिव चेंज हाँ चीजें करनी है। तो ऐसे प्रोसेस को ऑटोमेट करने के लिए आप सॉफ्टवेयर के रोबोट्स बनाते हो, सॉफ्टवेयर के रोबोट्स जिन्हें आप बोट्स भी बोलते हो, जिन्हें आप बोट्स के नाम से भी जानते हो, और आपने बहुत बार इन बोट्स को सुना होगा, यूज़ किया होगा या देखा होगा, बताऊंगा कैसे किया होगा। देखिए आप रोबोट्स जानते हैं, फिजिकल रोबोट्स तो आप जानते हैं आजकल तो नॉर्मल हो, हो गए हैं, पॉपुलर हो गए हैं मार्केट में, जिनको आप टच भी कर सकते हो, जो फिजिकली अलग अलग चीज़ें करते हैं, ठीक है। सॉफ्टवेयर रोबोट्स क्या है, जिनको आप टच वगैरह नहीं कर सकते, वो सॉफ्टवेयर के थ्रू बनाए गए रोबोट्स हैं, ठीक है। वो सॉफ्टवेयर वाले रोबोट्स हैं जिन्हें बोट्स बोला जाता है, जिन्हें बोट्स बोला जाता है। ये क्यों बनाए जाते हैं? ताकि मैनुअल और रिपीटेटिव टास्क को ऑटोमेट किया जा सके, इनको ऑटोमेट किया जा सके। तो जो सॉफ्टवेयर रोबोट्स बोट्स है ना, वो अकाउंटिंग में, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के अंदर, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में भी आपको बहुत हेल्प करते हैं, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में भी हेल्प करते हैं। फाइनेंशियल रिपोर्टिंग को इन्होंने एक तरीके से रिवोल्यूशनराइज कर दिया, रिवोल्यूशनराइज कर दिया। एक इमर्जिंग टेक्नोलॉजी है, उभरती हुई टेक्नोलॉजी है, जिसने फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, अकाउंटिंग वाले प्रोसेस को रिवोल्यूशनराइज कर दिया, ठीक है। जैसे कई बार कुछ स्टूडेंट मैसेज करके बोलते हैं कि सर आपने, अतुल सर ने, आप लोगों ने जो है सीए कोचिंग इंडस्ट्री का रिवोल्यूशन रिवोल्यूशनराइज कर दिया, ठीक है, पूरा चेंज कर दिया जो पहले सिस्टम था। तो इसी तरीके से सॉफ्टवेयर रोबोट्स जो हैं इन्होंने पूरा अकाउंटिंग का सिस्टम है वो रिवोल्यूशनराइज कर दिया, इस पर पूरा का पूरा रिवोल्यूशन लेके आ गए, ठीक है। अभी ऐसा मत बोलना कि सर अपनी खुद की वो तारीफ़ कर रहे हैं, मैं बता रहा हूँ जो एक एग्जाम्पल मैंने आपको दिया। अगर फिर भी आपको किसी को लगता है ऐसा है तो आप भी बता सकते हो ऐसा। आपके ये, ये मैसेज आते हैं यही अच्छे लगते हैं, ये क्या दिमाग में याद हो जाते हैं और ये मैसेज पढ़ के ही खुशी मिलती है, बाकी तो पूरा टाइम इन्हीं चीज़ों में जाता है काम वगैरह में, बस इन्हीं मैसेज से मोटिवेशन आता है। चलिए अब आगे चलते हैं अपन टॉपिक में। तो सॉफ्टवेयर बोट्स के कुछ एग्जाम्पल है क्या, तो मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ, अकाउंटिंग की बात बाद में करेंगे, पहले एग्जाम्पल आपको नॉर्मल देता हूँ। आप टेलीग्राम पे मेजरली सीए स्टूडेंट्स आ रहे हैं, आप में से मेजरली लोग टेलीग्राम यूज़ करते होंगे और टेलीग्राम के बहुत सारे सीए ग्रुप्स में होंगे। तो जितने भी टेलीग्राम के सीए ग्रुप्स हैं ना, हर ग्रुप में कोई ना कोई एक बॉट आपको मिलेगा, बॉट मिलता है आपको टेलीग्राम ग्रुप के अंदर, अपने ग्रुप में भी बॉट है आपको मिल जाएगा। तो ये बॉट क्या करते हैं, ये मॉडरेटर का काम करते हैं, ये ऑटोमेटिकली आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि ये बंदा क्या मैसेज कर रहा है, उसके बेसिस पे ये उस मैसेज का कॉन्सिक्वेंस कर लेते हैं, ठीक है। तो टेलीग्राम ग्रुप में आपने देखा होगा कई बार कोई मान लो टेलीग्राम ग्रुप में ऐड हो गया और वहाँ पे वो इरेलीवेंट स्टफ डाल रहा है। आपको जैसे ग्रुप में हम लिखते हैं कि भाई ये डाउट्स के लिए आप डाउट्स पूछो, वहाँ पे इरेलीवेंट स्टफ डाल रहा है, कोई गाली गलौज कर रहा है मान लो, या फिर वो अपना खुद का कोई अदर प्रमोशन कर रहा है, है ना। तो वो बंदा क्या होगा, उस बॉट में कमांड अपन रखेंगे, उसकी वजह से वो बंदे का मैसेज हट जाएगा या वो बंदा ही ग्रुप से बाहर हो जाएगा। समझ में आ रही है बात? या वो कुछ वल्गैरिटी फैला रहा है ग्रुप में, तो ऑटोमेटिकली बॉट से आइडेंटिफाई कर लेगा और उसे बाहर कर देगा, बैन कर देगा। समझ में आई? तो ये क्या था, मैनुअल रिपीटेटिव टास्क था। इसके लिए क्या, मान लो अब मैं तो टेलीग्राम को बार बार देखूंगा नहीं, ठीक है, कि हर मिनट में देख रहा हूँ। अब कोई बंदा मान लो मैंने अभी देख नहीं रहा और वो उस पर टेलीग्राम ग्रुप पे गाली गलौज कर रहा है और मैंने एक घंटे बाद देखा, एक घंटे में तो पता नहीं उसने पूरे मैसेजेस भर दिए। तो बॉट क्या है, जैसे उसने पहली बार क्या होगा, आइडेंटिफाई किया और आइडेंटिफाई करके तुरंत उस बंदे को बैन कर दिया, ब्लॉक कर दिया। तो उसका मैसेज हट गया, वो ब्लॉक हो गया, ग्रुप शांत हो गया ऑटोमेटिकली। मतलब मैनुअल रिपीटेटिव टास्क को ये कंट्रोल कर रहा है। ऐसे बॉट्स जो आप जनरली यूज़ में लेते हो वो है जोमेटो और स्विगी। जोमेटो और स्विगी आप लोगों ने, बहुत लोगों ने यूज़ में लिया होगा और हर कोई यूज़ में लेता है आजकल। तो जोमेटो स्विगी पे आप जब ऑर्डर करते हो ना खाना, तो मैं पहले की बात बताता हूँ, जब जोमेटो स्विगी नए नए आए थे तो उस टाइम पे क्या होता था ना, आप खाना ऑर्डर करते थे और खाना ऑर्डर करते थे तो उसमें क्या होता था, एक हेल्प का सेक्शन होता था, हेल्प एंड सपोर्ट। तो पहले कोई ये सॉफ्टवेयर बोट्स नहीं थे उनके पास भी, मैनुअल उन्होंने स्टाफ बैठाया हुआ था और वो स्टाफ का आपके पास मैसेज आता था, आप वहाँ मैसेज डालते थे तो, और उनको आप फिर बोलते थे अरे हमने ये ऑर्डर किया था, इसमें बाल आ गया, इसमें ये कॉकरोच आ गया, आप पता नहीं कोई भी उधर से आइटम उठा के एक डाल के फ़ोटो खींच के उनको भेजते थे। फिर वो बोलते थे अरे सर सॉरी, अभी आपको ये इशू हुआ उसकी वजह से हम आपको ये रिफ़ंड दे देते हैं, आपका ऑर्डर वापस प्लेस करा देते हैं। बहुत लोगों ने किया होगा ये मुझे पता है, ठीक है। और सीए वाले ज़्यादा ही करते हैं, थोड़ा ज़्यादा दिमाग चल जाता है, तो ये सबने किया हुआ है, कोई ऐसी गलत बात नहीं है, मतलब गलत बात है पर ठीक है, ये बहुत लोगों ने किया हुआ है, सब लोग करते थे ऐसा। तो उनके भी क्या होते थे, मैनुअल लोग होते थे, वो चेक करते थे, वो देखते थे इस बंदे का रिकॉर्ड कैसा है, कि ये बंदा भाई पहली बार इशू डाल रहा है, अभी पाँच दस बार इसके ऐसे इशू आए हैं इतने ऑर्डर्स में, तो ठीक है कोई बात नहीं, जेन्युइन इशू होगा कर देते हैं। पर उन्होंने देखा यार ये बंदा तो हर ऑर्डर के बाद तुरंत दो मिनट बाद मैसेज कर देता है, हर ऑर्डर के दो मिनट बाद मैसेज कर देता है, कभी बोलता है कि ये आइटम ऑर्डर में आया नहीं, कभी बोलता है ख़राब आ गया, कभी बोलता है फलाना ऐसा आ गया। और ये बंदे का आज तक एक भी ऑर्डर में इसने कोई ऐसा नहीं हुआ कि इसने कोई मैसेज ना किया हो। तो समझ गए ये तो बर्बाद आदमी है भाई, इसको फोकट का खाना खाना है। तो उन्होंने उसको बोला भाई साहब माफ़ करिए, आपको अब हम सर्विस नहीं दे पाएंगे, आपको कुछ नहीं मिलेगा, आपको दिक्कत है, कोई बात नहीं, आप इस खाने को जो करना है करो, हम कुछ नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो वो रिकॉर्ड्स में देखते थे और इस तरीके से उनको बातें करते थे। तो इसमें क्या एक मैनुअल रिपीटेटिव टास्क था पूरा का पूरा जो करा जा रहा था, बहुत लोगों का स्टाफ रखना पड़ता था, कितना टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस हो जाता था उनके लिए भी, और कॉस्ट भी कंपनी की बहुत आती थी। तो कंपनी ने इन्होंने क्या किया, बोट्स बना लिया। आज अगर देखोगे ना, आप जब भी जोमेटो स्विगी से ऑर्डर करोगे, अब आपको कंप्लेन करनी होती है, वही हेल्प एंड सपोर्ट आता है, पर उसमें जाओगे ना उन्होंने कैटेगरीज बना दी, वेयर इज़ माई ऑर्डर, अगर अभी ऑर्डर किया, I want to cancel my order, I want to modify items in my order. इसके बाद ऑर्डर अगर डिलीवर हो गया तो उसमें आता है कि ऑर्डर नॉट डिलीवर्ड का इशू है, या फिर मिसिंग आइटम्स इन ऑर्डर, या फिर और भी बहुत होते हैं, क्वालिटी इशू, फलाना इशू, जो भी है वो सब उसमें लिखा आता है। तो ये सब ऑप्शन आते हैं, आप उस पर क्लिक करते हो, पर्टिकुलर जो भी इशू होता है उनको मालूम है ये ये इशू आते हैं, उन्होंने बना दिए। आप उस पर क्लिक करते हो, उसके बाद वो बोलता है पिक्चर आप अपलोड करिए, आपने बोला मान लो मिसिंग आइटम इन ऑर्डर, तो आपने दस आइटम ऑर्डर करे सपोज, तो बताएगा कौन सा आइटम मिसिंग है, उस पर टिक लगाओ, आपने टिक लगाया, उसके बाद बोलेगा फोटो दो आप ऑर्डर किया, आप फोटो देते हो। उसके बाद वो सिस्टम ऑटोमेटिकली देखेगा आपका पास्ट रिकॉर्ड। अब कोई इंसान नहीं बैठा, सिस्टम देखेगा इस बंदे ने पास्ट में कैसी हरकतें करी है। उसने देखा यार ये बंदा तो सौ ऑर्डर कर चुका है और आज तक इसका कभी ऐसा इशू आया नहीं, जेन्यून है। अगले ही मैसेज आ जाएगा, आ, हम आपको इस ऑर्डर के अगेंस्ट इतना रिफंड इनिशिएट कर सकते हैं, इतना कूपन दे सकते हैं, तो आप क्या रिफंड लेना चाहेंगे, या फिर आप एजेंट से बात करना चाहेंगे, या फिर आपको केवल ये इशू रिपोर्ट करना था। इस तरीके से पूरा एक उन्होंने बनाया हुआ है बॉट, आप जो क्लिक करेंगे उस अकॉर्डिंग वो प्रोसीड कर देगा। सबसे लास्ट में अगर आप अपना इशू नहीं पहचान पाते उसके अंदर, तो लास्ट में आ जाता है I want to talk to agent, ऐसा करके लाइव एजेंट, तो उससे फिर वो डायरेक्टली स्टाफ से कनेक्ट करवा देता है। तो ये पूरा प्रोसेस उन्होंने बना दिया, यही सॉफ्टवेयर बोर्ड्स हैं और कुछ भी नहीं है ये, ठीक है। तो कितने अब उनका स्टाफ कम हो गया सोचो, और सब चीज़ें ऑटोमेटिक हो गई, कोई किसी को दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं। यहाँ पे सिस्टम अपने आप ऑटोमेटिकली देख लेगा वो बंदा क्या कर रहा है, जो ऑर्डर करने वाला है वो क्या कर रहा है। फिर आप किसी से लड़ झगड़ भी नहीं सकते। पहले तो क्या था, मैनुअल बंदे बैठते थे, फिर आप उनसे लड़ने लग जाते थे, मेरा तो जेन्युइन कंसर्न है, आप ऐसा कैसा बोल सकते हो, मेरे में तो देखो ये बाल आया है, मैं आपको फ़ोटो दिखा रहा हूँ, ठीक है। वो तो आपने खुद का ही बाल निकाल के उसमें डाला हो, वो एक अलग बात है, आपको तो लग रहा है कि अपना बाल डाल लेते हैं, हटा लेंगे, खा लेंगे, फ्री का खाना मिलेगा, लेकिन आप करते थे ऐसी हरकतें, आप मतलब जो भी करते हैं थे, अभी भी कर लेते हैं लोग, पर ठीक है, नहीं करना चाहिए वैसे तो, एथिकली रॉन्ग है, आपने पढ़ा है एथिकल ड्यूटीज़ आपको फॉलो करनी चाहिए, पर कोई बात नहीं, कभी कभी चलता है। आगे देखिए, बोट्स जो हैं इनको डेटा, बोट्स कैसे परफॉर्म करते हैं, अब आगे बात करते हैं अपन। Bots can extract data, perform calculations and generate reports by mimicking, mimicking human intervention with digital systems. अब बोट्स वर्क कैसे करते हैं? बोट्स मैंने अभी आपको बताई वर्किंग, तो बोट्स क्या करते हैं, डेटा एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं, सिस्टम में देख लेते हैं बंदे का क्या पास्ट रिकॉर्ड है, उसके बेसिस पे कैलकुलेशन परफॉर्म करते हैं कि ऐसे रिफंड देना चाहिए नहीं देना चाहिए, इसे क्या जवाब दे रहा है। कई बार वो बोल देंगे आ, आपका रिकॉर्ड देखा कि भाई इस बंदे का रिकॉर्ड ख़राब ही रहा है, तो बोलेंगे अपॉलोजीज फॉर द इनकन्वीनियंस, हम इंश्योर करते हैं कि आगे से ऐसा कुछ नहीं होगा आपके साथ और आप इस इशू को अब आप रिपोर्ट कर सकते हैं और हम आगे रेस्टोरेंट को कम्युनिकेट कर देंगे। इस तरीके से वो आपका मैसेज कर देता है, तो आप समझ जाओ कि आपका रिकॉर्ड उनके पास अच्छा नहीं है, ठीक है, आप गलत बात कर रहे हो। तो और इसमें रिकॉर्ड का मतलब ये है कि आपकी तरफ से भी और रेस्टोरेंट दोनों का रिकॉर्ड देखा जाता है, क्योंकि रेस्टोरेंट के पास ऐसे मेजर कंसर्न्स मान लो बहुत कस्टमर्स ने रेज करे तो वो समझ जाते हैं कि हाँ उनके पास से भी गलती है, तो डेटा एक्सट्रैक्ट करके वो कैलकुलेशन परफॉर्म करेंगे और रिपोर्ट जनरेट कर देते हैं। रिपोर्ट यानी आपको फाइनल आंसर दे देते हैं कि रिफंड मिलेगा नहीं मिलेगा जो भी। और ये कैसे करते हैं, ह्यूमन इंटरवेंशन जो डिजिटल सिस्टम्स के साथ हो रही थी उनको मिमिक करके। पहले ह्यूमन इंसान सिस्टम में देखता था क्या क्या हो रहा है, है ना, तो वो जो एक इंसान करता था सिस्टम में इंटरवीन करके, वही काम अब ये खुद कर रहे हैं, बोट्स मिमिक कर रहे हैं, जो ह्यूमन करता था उसको मिमिक कर रहे हैं, यानी कॉपी कर रहे हैं। मिमिक्री आपने सुना है ना, कुछ लोग अक्षय कुमार की आवाज़ मिमिक करते हैं, ठीक है, कुछ कोई अदर लोगों की आवाज़ मिमिक करते हैं, तो वो मिमिक्री यही तो होती है, यानी उसको कॉपी करना। तो बोट्स जो है, जो एक इंसान करता था उसको पूरा का पूरा एज इट इज़ कॉपी करता है। अब अकाउंटिंग में कहाँ काम में आता है? अकाउंटिंग में आरपीए बोट्स सीएफएस बनाने में बहुत काम में आता है, कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट। देखो सीएफएस में क्या अकाउंटिंग नहीं होती, सीएफएस एक क्या प्रोसेस है जिसमें आपको क्या करना, आपको देखना है कि भाई एक्विजिशन डेट पे इतनी नेट एसेट्स थी, आज इतना है, अब पोस्ट एक्विजिशन में कितना शेयर लेना है वो ले लिया, गुडविल कैपिटल रिजर्व एक मेथड से कैलकुलेट किया, एनसीआई कैलकुलेट किया फेयर वैल्यू पीएसएनए मेथड से, बैलेंस शीट बनाई line by line, subsidiary parent के एसेट लाइबिलिटी जोड़ के, इंट्रा ग्रुप आइटम हटाए, तो एक पूरा प्रोसेस है। तो मैंने एक सॉफ्टवेयर बोर्ड बना दिया कि भाई तू बस ये काम करना, ये ये प्रोसेस लगाना, तो बस एक सॉफ्टवेयर बोर्ड में अगर ये सब कमांड डाल दी तो वो ऑटोमेटिकली बनाने लग जाएगा, ठीक है। आपका सीएफएस बनाया जा सकता है, जो कि बहुत लोग यूज़ में भी ले रहे हैं। एटलीस्ट एक ड्राफ्ट लेवल का सीएफएस मिल जाएगा, आप उसमें फिर आगे वर्किंग कर लीजिए अपने अकॉर्डिंग, बट ड्राफ्ट लेवल का आपको मिल जाता है आज के ज़माने में प्रैक्टिकल लाइफ में। इसी के साथ ऑटोमेशन प्रोसेस कंप्लीट है जो अकाउंटिंग में करंट टेक्नोलॉजी यूज में ली जा रही है। इसके अलावा अकाउंटिंग में करंट टेक्नोलॉजी एक और यूज में ली जा रही है, क्लाउड कंप्यूटिंग। देखिए क्लाउड कंप्यूटिंग ये जो टेक्नोलॉजी मैं आपको बता रहा हूँ ना, ये सिर्फ अकाउंटिंग में यूज में नहीं ली जा रही है, ये वर्ल्ड वाइड हर चीज़ में यूज में ली जा रही है। जैसे मैंने अपना एग्जाम्पल दिया अपनी वेबसाइट वाला, दो हर जगह यूज में लिए जा रहे हैं, बहुत इनके यूजेज हो गए, टेक्नोलॉजी के बिना दुनिया चल ही नहीं सकती आज के टाइम पे, ऐसा सीन हो गया। देखिए next cloud computing. Cloud computing क्या है?
क्लाउड कंप्यूटिंग बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। क्लाउड कंप्यूटिंग समझो पूरी दुनिया अब इसी पे चल रही है क्लाउड कंप्यूटिंग के ऊपर। इसका नाम से क्या समझ आता है क्लाउड कंप्यूटिंग? तो क्लाउड यानी बादल, बादल पे कंप्यूटिंग यानी बादल पे कंप्यूटर चल रहा है, नाम से तो ये लग रहा है। तो सब बादल पे कंप्यूटर कैसे चल सकता है? तो नाम पे मत जाओ, सब्सटेंस पे जाना। एक्चुअल में बादल पे कोई कंप्यूटर नहीं चल रहा। कुछ लोग ऐसा समझ रहे थे कि बादलों से कंप्यूटर की सर्विसेज मिल रही है। इसका मतलब है कि आपको कंप्यूटर वाली सर्विसेज मिल रही है over the internet, over the internet computer वाली सर्विसेज मिल रही है। ओवर द इंटरनेट आप कंप्यूटर वाली सर्विसेज ले पा रहे हो। देखो इंटरनेट जो है वो आपको दिखता है कि इंटरनेट चल रहा है। ये मेरा मोबाइल है, अब इस मोबाइल के अंदर मेरा इंटरनेट है, चालू है, पर कहीं से आ रहा है क्या इंटरनेट इसके अंदर? ऑटोमेटिक है, वाईफाई ऑटोमेटिकली कनेक्ट है इसके अंदर। तो इंटरनेट हवा के अंदर है, यानी बादल एक तरीके से आप उसे बोल देते हो। तो इंटरनेट के थ्रू आप कंप्यूटर वाली सर्विसेज ले पा रहे हो। इस मोबाइल के अंदर मैं कंप्यूटर वाली सर्विसेज ले सकता हूँ इंटरनेट के थ्रू, कंप्यूटर वाली सर्विसेज, ठीक है। कंप्यूटर वाली सर्विसेज आप रिमोटली एक्सेस कर सकते हो, रिमोटली एक्सेस कर सकते हो यानी डेटा और सिस्टम को। आप किसी भी सिस्टम या डेटा को रिमोटली एक्सेस कर सकते हो, इसे बोला जाता है क्लाउड कंप्यूटिंग। अभी एग्जांपल से बताऊंगा, बहुत अच्छे से समझ आएगा। तो क्लाउड कंप्यूटिंग का मीनिंग है it refers to delivery of computing services over the internet that is remote access to data and system. आप किसी भी सिस्टम को रिमोटली एक्सेस कर सकते हो। अब मैं इसका एग्जांपल आपको बताता हूँ, आपको क्लाउड कंप्यूटिंग पे पूरी क्लैरिटी मिल जाएगी एग्जैक्टली क्या चीज़ हो रही है क्लाउड कंप्यूटिंग। देखिए क्लाउड कंप्यूटिंग क्या है, एक्चुअल में बादल वगैरह पे कोई कुछ नहीं है, ठीक है, वो तो नाम है इसका, सब्सटेंस पे समझना है आपको। मैं आपको बताता हूँ पहले के ज़माने में क्या था। जब पहले इंटरनेट इतना ज़्यादा नहीं था ना, ठीक है, अभी इंटरनेट जब से फोर जी वगैरह आया था, जियो, तब ज़्यादा हुआ है। उससे पहले क्या होता था, आपको कुछ भी चाहिए होता था ना, आपको मान लीजिए आपके दोस्त से कुछ लेना होता था उसके सिस्टम से, कोई फाइल्स चाहिए होती थी मान लो, उससे आपको कुछ भी कॉपी करना है उसके सिस्टम से, तो आप उसको फ़ोन करते थे, यार तेरे पीसी में ये एक फ़ाइल है, ये मेरे को चाहिए। तो वो बोलता था कि हाँ मेरे घर आ जा, पेन ड्राइव ले आना, उसमें कॉपी करके डाल दूंगा। ये होता था, मतलब आपको किसी का सिस्टम एक्सेस करना है तो आप उसके पास जाते थे और वहाँ से फिर फाइल लेके अपने पास आते थे। या फिर आपको फाइल देखनी होती थी तो आपको उसके घर जाके उसके कंप्यूटर पे एक्सेस करना होता था, फिर देख पाते थे। सपोज़ मान लो ये मेरा कंप्यूटर है, ठीक है, ये कंप्यूटर है, इसमें कोई फाइल है जिसको मुझे एक्सेस करना है या मुझे देखना है, तो मुझे इसके पास जाना पड़ेगा, इस पर क्लिक करके इसको एक्सेस करना पड़ेगा, इसको टच करके फील लेना पड़ेगा। आप समझो मेरे कहने का मतलब, इस पर्टिकुलर कंप्यूटर को अगर मुझे एक्सेस करना है तो इसको टच करके मैं फील लेता था, इस, इसको टच करके उस फाइल का एक्सेस लेता था, डेटा का एक्सेस लेता था, ठीक है, ये काम होता था। पर क्लाउड कंप्यूटिंग ने क्या कर दिया, आपको उस कंप्यूटर के पास जाने की ज़रूरत ही नहीं है। आप क्लाउड में यानी इंटरनेट को यूज़ में लेके वो कंप्यूटर की सर्विसेज ले सकते हो, उस कंप्यूटर की सर्विसेज क्लाउड को यूज़ में लेके ही ले सकते हो, उस कंप्यूटर के पास जाने की ज़रूरत ही नहीं है आपको, उस कंप्यूटर के पास जाने की ज़रूरत ही नहीं है आपको, आप क्लाउड यूज़ में लेके ले सकते हो, ठीक है, ये आप करते हो। जैसे पहले क्या होता था ना, मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ, फालतू चैप्टर है तो थोड़ा इंटरेस्ट आपका जाग जाए। तो आ, आ, मैं अपनी खुद की बात बता रहा हूँ। जब मैं स्कूल में था, स्टार्टिंग की बातें हैं, तो हमारी जो हम एक छोटे से टाउन से बिलोंग करते थे, कोटपुतली है वो हाँ टाउन, तो वहाँ पे मतलब जो हमारी स्कूल है उसमें एक तरीके से हमारे पास कंप्यूटर था और किसी के पास था नहीं कंप्यूटर। जनरली उस टाइम की बात बता रहा हूँ, जनरली किसी के पास नहीं था, बाद में तो सबके पास आने लग गया था, पर हमारे पास था कंप्यूटर स्टार्टिंग से, बचपन से हमने यूज़ किया हुआ था। तो सर आप तो बहुत मतलब ज़्यादा पैसे वाले रहे होगे इसलिए रहा होगा, ऐसा कुछ नहीं है। वो भी आपको मैं बताऊंगा क्या हमारे इश्यूज़ वगैरह सब, कि कैसे पढ़ाई करी, तो वो सब गाइडेंस वाली वीडियो में पूरा मोटिवेशन दूंगा मैं आपको, आपको पता चलेगा। तो ऐसा उसका भी रीज़न बताऊंगा कैसे था कंप्यूटर। तो हमारे पास कंप्यूटर था, तो कंप्यूटर पे मतलब एक तरीके से उस टाइम के लेवल के अकॉर्डिंग एक्सपर्टाइज नॉलेज थी कि कंप्यूटर किस तरीके से क्या चलता है, तो पूरा अच्छे से हम चलाते थे। फिर बाकी एक दो फ्रेंड्स बाकी धीरे धीरे उनके पास भी कंप्यूटर वगैरह आने लगे नॉर्मल। तो हम क्या बचपन से ही चला रहे थे ना, तो हमें पता चल गया था कंप्यूटर चलाना कैसे है, क्या करना है, बहुत सारी चीज़ें पता चल गई थी, है ना। तो कई बार उस टाइम पे जब मैं स्कूल में था, ये मानो फिफ्थ सिक्स क्लास में या फोर्थ क्लास में, तब मुझे पता चल गया था कि विंडोज़ करप्ट है तो विंडो कैसे इंस्टॉल करनी है, कहाँ से लानी है, क्या करना है, अगर रैम वर्क नहीं करनी तो कंप्यूटर खोल के रैम सही कैसे करनी है, वो सब मैं कर लिया करता था। मैं भैया हम दोनों कर लिया करते थे। तो हम मेरे फ्रेंड्स वगैरह के बाद में जब भी कंप्यूटर वगैरह ख़राब होते तो हम जाते थे और हम ही उनके सही करके आ जाते थे। उनके घर वालों को लगता था क्या कर देंगे, पर वो सही करके हम कर ही आते थे। हमें मतलब किसी को भी कंप्यूटर से रिलेटेड कोई भी काम होता था तो हमें बुला लेते थे। तो ये चीज़ होती थी। तो उस टाइम पे हम गेम्स बहुत खेलते थे कंप्यूटर पे। आ, मेरे पास आज भी रखा होगा, इतना बड़ा सी डी डी वी डी का बॉक्स है, कभी मौका मिला तो दिखाऊंगा। इतना बड़ा बॉक्स है जिसके अंदर कम से कम 100-200 डीवीडीज़ होंगी, सी डी डीवीडीज़ गेम्स की, ठीक है, गलत मत ले लेना, तो गेम्स की सी डी डीवीडीज़ होंगी। भयंकर शौक था। और सॉफ्टवेयर्स की भी बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स हम इकट्ठे करते थे जिसमें अलग अलग चीज़ें हों, तो वो पूरी हमने बना रखे थे। कम से कम 10-20 हज़ार गेम्स का कलेक्शन पड़ा होगा मेरे पास आज भी, वो सी डी डी वी डी में एकदम सही पोजीशन में। आजकल सी डी डी वी डी कोई यूज़ भी लेता नहीं, उस टाइम पे वो ही सबसे ज़्यादा चलती थी। पहले से डी वी डी प्लेयर आता था आपके सी पी यू के अंदर, आजकल तो हटा दिया गया है, पेन ड्राइव का ज़माना है, अब तो और भी आगे पहुंच गया ज़माना, जो भी अपन पढ़ेंगे वही मैं आपको लिंक करवाने वाला हूँ। तो वो सब मैं करता था। तो मेरे जो फ्रेंड्स वगैरह होते थे जिनके पास कंप्यूटर होते थे, तो उनको अगर गेम्स वगैरह कुछ भी चाहिए होते थे तो वो आके मेरे पास ही लेते थे। तो अब उनको कुछ भी चाहिए होता था तो फाइव गेम्स वगैरह चाहिए होते तो लेके आते थे अपने पास से पेन ड्राइव। उस टाइम पे पेन ड्राइव बस जब लॉन्च हुई थी थोड़ी कॉस्टली होती थी, मेरे पास कभी भी कोई पेन ड्राइव नहीं रही जब तक मैं ट्वेल्थ क्लास में था, ये मैं आपको बता देता हूँ। मतलब मैंने बताया ना हमारा फाइनेंशियल बैकग्राउंड बहुत अलग था, कंप्यूटर क्यों था वो एक अलग रीज़न है, बाकी पेन ड्राइव कभी भी नहीं थी हमारे पास, वो बहुत कॉस्टली आती थी उस टाइम पे, हमारे लिए कॉस्टली थी। तो वो लेके आते थे, उनके पास होती थी तो, तो उनको मैं पेन ड्राइव में कॉपी कर करके देता था। तो मतलब देखो उनको अगर कुछ भी चाहिए था तो वो मेरे पीसी में आके अपना डिवाइस लगाते थे और उसमें डेटा कॉपी करते थे, कुछ भी उनको चाहिए तो मेरे डिवाइस में से कॉपी करके लेके जाते थे। तो मैं गेम्स वगैरह उनको कॉपी करके देता था, जो भी फाइल्स उनको चाहिए होती थी, ठीक है। अब जो भी चाहिए होता था आप समझ जाओ, हर चीज़ कॉपी होती थी। अब मेरे पास से कलेक्शन ले लेके जाते थे गेम्स का, मान के चलो आप, तो मेजरली गेम्स का ही लेके जाते थे, तो वो मैं ही उनको भर भर के देता था।
और बहुत सारी चीज़ें वो सब बाद में बात करेंगे इस सबसे रिलेटेड। तो आ, ये सब चीज़ें फिजिकल डिवाइस कनेक्टिविटी होती थी। इसके अलावा मान लो आ, सामने वाला जो मेरा आ, मेरा दोस्त है उसको मेरे कंप्यूटर में मान लो कुछ फाइल देखनी है, तो उस टाइम पे मैं उसको बोलता था कि आजा भाई मेरे कंप्यूटर पे आके यहाँ बैठ के देख लेना। लेकिन आज के ज़माने में ऐसा नहीं है, वो घर बैठे भी बोल सकता है। घर बैठे क्या होगा, घर बैठे एनी डेस्क खोले और देख ले, ये हो जाएगा। आज घर बैठे वो मेरे से फाइल कॉपी करवा सकता है नेटवर्क पे, एनी डेस्क पे फाइल भी कॉपी हो जाती है, या फिर मैं उसको सर्वर पे दे दूंगा, गूगल ड्राइव वगैरह के थ्रू दे दूंगा। समझ में आ रही है? मतलब उसको मेरे डिवाइस पे आके एक्सेस करने की ज़रूरत ही नहीं है, वो, वो आके पेन ड्राइव लगाने की ज़रूरत नहीं है, वो फाइल्स लेके चला जाएगा। वो फाइल्स लेके वहीं, मतलब उसको क्लाउड के थ्रू फाइल्स मिल जाएंगी, क्लाउड के थ्रू फाइल्स मिल जाएंगी। यही है क्लाउड कंप्यूटिंग। मतलब उसको मेरे डिवाइस में एक्सेस करने के लिए मेरे पास आने की ज़रूरत नहीं है, वो रिमोटली एक्सेस कर सकता है, मेरे सिस्टम का डेटा रिमोटली एक्सेस कर सकता है। ये मैंने आपको एक एग्जाम्पल से बताया। तो क्लाउड कंप्यूटिंग क्या होता है ये समझना ज़रूरी है, बाकी आप समझ जाओगे इसके एप्लीकेशन कहाँ कहाँ होती है। बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन है इसकी, कहाँ कहाँ क्लाउड कंप्यूटिंग यूज़ में आता है, क्या क्या केसेस हैं, क्या क्या एप्लीकेशन है जहाँ जहाँ क्लाउड कंप्यूटिंग आज, आज यूज़ में लिया जा रहा है। तो इसका निमोनिक बनाया मैंने C S I P C C big, C S I P C C big. देखो कहाँ कहाँ, सी एस में, I P C C में, बिग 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 जगह, बड़ी बड़ी जगह, ठीक है। तो ऐसे याद करो C S I P C C big, इतनी सारी एप्लीकेशन है इसकी। तो C for cloud storage, cloud storage सबसे पहले यही एग्जांपल दिया, क्लाउड स्टोरेज गूगल ड्राइव जो आप, आप जनरली आज के टाइम पे हर कोई यूज़ में ले रहा है। गूगल ड्राइव में आप कितने डेटा स्टोर कर लेते हो, आप किसी को भी कभी भी शेयर कर सकते हो, ठीक है। गूगल ड्राइव पे पूरा स्टोरेज आपको मिलता है, वो क्लाउड कंप्यूटिंग ही है। आप गूगल ड्राइव पे स्टोर करते हो, आपकी फाइल, आपके पास कोई मेमोरी नहीं है, हार्ड डिस्क नहीं है, वो वो बस आपका स्टोर हो गया हवा में। मतलब गूगल ने अपने सर्वर वगैरह सब कहीं लगा रखे होंगे, पर आपने तो एक तरीके से क्लाउड में इंटरनेट पे अपलोड कर दिया डेटा, और वो वहीं अपलोडेड रहेगा जब तक आप नहीं हटाओगे। इस बार software as a service SaaS बहुत ज़्यादा चल रहा है, ये software as a service SaaS जिसे बोला जाता है। तो कौन सी सास, मतलब जो शादी के बाद बनती है वो वाली सास नहीं है, ये सॉफ्टवेयर वाली सास है, ठीक है, सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस। तो ये क्या सास होती है, तो इसका मैं एग्जांपल देता हूँ हमारे सॉफ्टवेयर से। आप जो ये लेक्चर देख रहे हो, ये लेक्चर आप मेरे सॉफ्टवेयर पे देख रहे हो जो मैंने दिया होगा, तो ये मेरा कोई मेरा खुद का सॉफ्टवेयर थोड़ी है, किसी और का सॉफ्टवेयर है, पर उसने मैं उससे मैंने सॉफ्टवेयर ले लिया वाइट लेबल करा के, और उसको मैं पेमेंट करता हूँ जितनी सीरियल की एक्टिवेट होती है उसके बेसिस पे, पे एज अ गो बेसिस, ठीक है, पे ऑन गो बेसिस जो होता है उस पर मैं उसको पेमेंट कर देता हूँ, जितनी सीरियल की एक्टिवेट हुई उतना उसको पेमेंट हो जाता है। तो इस तरीके से काम करती है सॉफ्टवेयर एज ए सर्विस। यानी क्लाउड कंप्यूटिंग क्या हो गई, पहले अगर पहले के ज़माने की बात करूँ तो मुझे खुद का सॉफ्टवेयर बनाना है तो खुद के सिस्टम में बनाऊंगा, मैं वहाँ पे डेवलप कराऊंगा, उसके बाद वो सॉफ्टवेयर यूज़ लूँगा। आज मैं किसी से भी मार्केट में इतने सारे सॉफ्टवेयर हैं, बस खरीदो आप, लाइसेंस ले लो ऑनलाइन और फिर यूज़ में लो आराम से, कुछ भी नहीं करना पड़ा मुझे। ऐसे जैसे माइक्रोसॉफ्ट 365 का एक पूरा पैकेज आता है, आप माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट पे जाइएगा, 365 का पूरा पैकेज, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, एक्सेल सब आपको ऑनलाइन चलेगा। ऑनलाइन की बात कर रहा हूँ। ऐसे गूगल का पैकेज होता है, गूगल आपका वर्क फोर्स का पूरा पैकेज होता है, वर्क स्पेस का, गूगल वर्क स्पेस का, जिसमें आपको पूरा गूगल वर्क स्पेस का एक्सेस मिल जाता है, क्लाउड स्टोरेज, गूगल वन, और उसके अलावा गूगल शीट्स, गूगल जितनी भी चीज़ें, गूगल फॉर्म वगैरह, इनमें पूरा डिटेल्ड एक्सेस मिलता है आपको, बहुत सारा एक्सेस मिलता है, बहुत चीज़ें होती हैं उसके अंदर।
तो आपने बस पेमेंट किया, वहीं से आपको एक्सेस मिल गया, लाइसेंस वहीं ऑनलाइन मिल गया। पहले क्या होता था, कोई भी सॉफ्टवेयर खरीदना होता था ना, वही कैसेट्स में आता था और वो आपको सिस्टम में डालना पड़ता था, इंस्टॉल होता था और उस तरीके से चलता था। आजकल वो सिस्टम खत्म, ऐसा कुछ नहीं है, बस ऑनलाइन पेमेंट करो, वहीं से आपका सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस हो जाएगा। इसके बाद infrastructure as a service, infrastructure की भी सर्विस आपको क्लाउड कंप्यूटिंग में मिलने लग गई। इंफ्रास्ट्रक्चर की सर्विस का मतलब क्या है? इंफ्रास्ट्रक्चर तो फिजिकल चीज़ होती है बिल्कुल। पहले क्या होता था, हार्ड डिस्क जो है फिजिकल, अभी भी है हार्ड डिस्क, पहले की तो बात क्या है, लेकिन पहले मेजरली आपको अगर कोई डेटा स्टोर करने के लिए कुछ चाहिए, स्टोरेज की कैपेसिटी चाहिए, तो आप हार्ड डिस्क लेके आते थे या एसएसडी लेके आते थे और इंस्टॉल करते थे फिजिकल में। आज भी इंस्टॉल करते हैं वो, लेकिन आज ज़रूरी नहीं है कि आप फिजिकल फॉर्म में ही हार्ड डिस्क लगाएं, ठीक है, फिजिकल फॉर्म में स्टोरेज का इंफ्रास्ट्रक्चर सेटअप करें। आप सर्वर ले लीजिए ऑनलाइन, आपको सर्वर मिल जाएंगे, गूगल का सर्वर मिल जाएगा, अमेजन वेब सर्विसेज मिल जाता है, ए डब्ल्यू एस का सर्वर मिल जाता है आपको। इसके अलावा पता नहीं कितने हज़ारों सर्वर है। गूगल का तो आपका बताया, गूगल ड्राइव है आपके सामने, और माइक्रोसॉफ्ट वन ड्राइव है, बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर की सर्विस दे रहे हैं। स्टोरेज की सर्विसेज देखो ना क्लाउड पर, कुछ मेरे को हार्ड डिस्क वगैरह नहीं लगानी अपने सिस्टम में, क्लाउड पे डेटा जा रहा है बस upload. Platform as a service, platform एक पर्टिकुलर चीज़ के लिए प्लेटफॉर्म मिल रहा है। किस चीज़ के लिए प्लेटफॉर्म? पहले क्या होता था, आपको सॉफ्टवेयर वगैरह कुछ भी बनाने हैं ना, तो उसके लिए कोडिंग वगैरह करनी है तो अपने पीसी के अंदर ही आपको पूरा कोडिंग का सेटअप करना पड़ेगा और उसी में कोडिंग करनी पड़ती थी। आजकल इसके लिए प्लेटफॉर्म दे रहा है गूगल का एक ऐप इंजन, आपने अगर नाम सुना हो, एक माइक्रोसॉफ्ट का अजूर करके है, ठीक है, ओरेकल ग्रुप का भी आता है, बहुत सारे लोगों का आता है। टेक्नोलॉजी में इतना डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, एग्जाम्पल दिए हैं दो तीन मैंने। बाकी गूगल ऐप इंजन आपने सुना होगा, गूगल ऐप इंजन आप सर्च कर लेना चाहिए, वो सभी को एक्सेस दे रखा है उसने थोड़ा बहुत, तो बाकी डिटेल तो पेमेंट करके होता है उसमें। तो गूगल ऐप इंजन ने पूरा कंसोल बना रखा है जिसमें आप कोडिंग आराम से कर सकते हो और तुरंत ऐप आप तैयार कर सकते हो अपनी, या कुछ भी बनाना हो वो आप बना सकते हो सॉफ्टवेयर पूरा। उसने एक कंसोल दे रखा है, प्लेटफॉर्म दे रखा है आपको, जिसमें डीबगिंग, टेस्टिंग, सॉफ्टवेयर की सब कुछ वहीं पे हो जाएगी, सारी चीज़ें उसने कर रखी है। कंसोल चाहिए होता है आपको सॉफ्टवेयर वगैरह बनाने के लिए, जो उसने करा हुआ है। प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस इसे बोला जाता है, प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस। तो प्लेटफॉर्म आपको मिल रहा है, ठीक है, वरना पहले खुद तैयार करना पड़ता था, पेमेंट करो, प्लेटफॉर्म, क्लाउड कंप्यूटिंग, ऑनलाइन सब। Cloud based communication and collaboration, आप generally day to day life में यूज में आने लग गया ये तो। क्लाउड बेस्ड कम्युनिकेशन कोलैबोरेशन करते हैं आजकल हम, Zoom meeting, Google Meet, Microsoft Teams, पता नहीं क्या क्या है, अनेकों सॉफ्टवेयर हो गए हैं इसके। क्लाउड बेस्ड कम्युनिकेशन, पहले किसी से मीटिंग करनी होती तो मिलने जाना पड़ता था, आजकल फ़ोन उठाओ और मीटिंग कर लो। Cloud based communication collaboration, cloud computing. Cloud based e commerce, पहले मुझे दुकान खोलनी है, मेरे को कोई भी सामान बेचना है तो दुकान शटर डाल के पूरी खोलनी पड़ेगी, वहाँ सामान रखना पड़ेगा, टीवी फ्रिज कुछ भी बेचना है तो। आजकल सब ई कॉमर्स, अमेजन पे जाओ ऑर्डर करो, घर पे आ जाएगा सब। क्लाउड बेस्ड ई कॉमर्स पूरा का पूरा, ये क्लाउड कंप्यूटिंग। आजकल तो खाना भी घर पे आ जाता है ना, तो सब वो भी ई कॉमर्स क्लाउड बेस्ड ही है। बिग डेटा एनालिटिक्स, बहुत लार्ज अमाउंट का जो लार्ज वॉल्यूम ऑफ डेटा है उसको भी एनालाइज, एनालाइज आप कर सकते हो क्लाउड कंप्यूटिंग की एक एप्लीकेशन है क्लाउड कंप्यूटिंग की वजह से, क्योंकि सारा डेटा आपका क्लाउड पर है, सारा डेटा सर्वर पर है, सर्वर के थ्रू आप प्रोसेस रन कर रहे हो। मान लो मेरी वेबसाइट है, आज मैं अपने प्रोडक्ट बेच रहा हूँ तो मेरी वेबसाइट AIR1ca.com से बेच रहा हूँ, वहाँ पे सारा डेटा वहीं पे है। मेरे को पता चल रहा है कि आज कितने यूज़र्स आए हैं, इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के कितने यूज़र्स क्लास ले रहे हैं, इस सब्जेक्ट के कितने यूज़र्स ले रहे हैं। तो मेरे पास पूरा डेटा है, मैं एनालाइज कर सकता हूँ कि हाँ इतना सब्जेक्ट, इस सब्जेक्ट का इतना हिस्सेदारी है, इस सब्जेक्ट की इतनी हिस्सेदारी है, ठीक है, मार्केट में शेयर कितना चल रहा है, वो सब मैं एक पूरा एनालाइज कर सकता हूँ। बिग डेटा एनालिटिक्स पूरा क्लाउड कंप्यूटिंग की एप्लीकेशन में आता है। नेक्स्ट आइए बेनिफिट्स। क्लाउड कंप्यूटिंग कहाँ कहाँ यूज़ में आ रहा है वो मैंने आपको बताया। अब बेनिफिट्स देखिए, बेनिफिट्स है सर ई सर, ठीक है, ई सर, ई सर ऐसे याद करो, ई सर, सर जोर लगा के यानी सर में तीन आई आएंगे, ठीक है, ई सर, ई सर। तो बेनिफिट्स में क्या है, ई का मतलब है इनहेंस सिक्योरिटी, वही सेम रिपीटेटिव बातें आएंगी, कुछ नहीं। तो सर सबसे ज़्यादा दिक्कत तो क्या होती है टेक्नोलॉजी में, सिक्योरिटी वाली दिक्कत होती है, तो यहाँ तो सिक्योरिटी बेनिफिट में आ रही है। अगला पॉइंट देखोगे ना, ड्रॉबैक में भी सिक्योरिटी आ रही है। सर सिक्योरिटी बेनिफिट भी है, सिक्योरिटी ड्रॉबैक भी है, ऐसा कैसे हो सकता है? तो थोड़ा सा इसमें फ़र्क है कि बेनिफिट किस तरीके से सिक्योरिटी में और चैलेंजेस कौन सा वाले हो रहा है, ठीक है। पहले बेनिफिट की बात चल रही है, तो इनहेंस सिक्योरिटी, सिक्योरिटी इनहेंस कैसे हुई है उसका मैं आपको बताता हूँ क्लाउड स्टोरेज के एग्जाम्पल से। पहले मान लीजिए मेरे पास हार्ड डिस्क थी, उसमें मैं मैं डेटा रखता था अपना, पर वो हार्ड डिस्क किसी दिन करप्ट हो गई, ख़राब हो गई, सारा डेटा गायब, कुछ नहीं कर सकता मैं। पर अगर मैंने गूगल सर्वर पे, क्लाउड पे स्टोर कर दिया डेटा, तो जब तक मैं डिलीट नहीं करूँगा वो कहीं नहीं जाने वाला। समझ में आई? तो सिक्योरिटी इनहेंस हो गई ऐसे डेटा की मेरी। स्ट्रीमलाइन कोलेब्रेशन, जो भी कोलेब्रेशन हो रहा है क्लाउड की वजह से वो स्ट्रीमलाइन है, पूरा व्यवस्थित तरीके से हो रहा है। आपस में इंटरकनेक्शन, कम्युनिकेशन, तालमेल जो है यूजर्स के बीच में, हर सॉफ्टवेयर के बीच में, हर चीज़ के बीच में कम्युनिकेशन आप स्ट्रीमलाइंड है आपका, किसी से भी आप कम्युनिकेट कर सकते हो, कभी भी कम्युनिकेट कर सकते हो। इंप्रूव्ड एक्सेसिबिलिटी, आप कभी भी कोई भी चीज़ एक्सेस कर सकते हो कहीं से भी। मैंने बताया ना, मैं किसी गांव में भी हूँ तो भी मैं अपनी गूगल शीट्स वगैरह बस क्लाउड पे एक्सेस कर सकता हूँ, कहीं पे भी मैं एक्सेस कुछ भी कर सकता हूँ। गाँव में बैठा बैठा मैं अमेरिका में मीटिंग ले सकता हूँ। इंक्रीज स्केलेबिलिटी, स्केलेबिलिटी इंक्रीज हो जाती है, मेरा मेरे बिजनेस को मैं स्केल कर सकता हूँ। किसी भी चीज़ को आपको स्केल करना हो वो आपके क्लाउड कंप्यूटिंग के थ्रू पॉसिबल है। अगर ई कॉमर्स नहीं पॉसिबल हो पाता तो दुकान खोलनी पड़ती है, और दुकान में तो आपको मालूम है लिमिटेड कस्टमर ही आ सकते हैं उस एरिया के, उस सिटी के। आपको अगर उससे ज़्यादा मार्केट चाहिए तो ऑनलाइन जाना पड़ता है। समझ में आ रही है आपको बात। इसके बाद improved reporting and analytics, reporting और एनालिटिक्स में इंप्रूवमेंट आया है। अभी बताया बिग डेटा को आप एनालाइज कर सकते हो क्लाउड कंप्यूटिंग में, डेटा ही तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, पूरा डेटा आपके पास रहता है ऑनलाइन में, आप कभी भी एनालाइज करो। लेकिन पहले की बात करें तो कुछ ऑनलाइन था ही नहीं, आप लिमिटेड डेटा है उसको कैसे एनालाइज करोगे, करने में भी टाइम लगेगा।
इसके बाद रिड्यूस्ड कॉस्ट, कॉस्ट रिडक्शन हुआ है बहुत। जब आपका क्लाउड कंप्यूटिंग नहीं था तो कॉस्ट बहुत ज़्यादा लगती थी, ठीक है। फिजिकल आप मानते हैं, फिजिकल सर्वर अपना लगाने बैठते मान लो, तो कितनी ज़्यादा कॉस्ट आती थी। आज आप क्लाउड कंप्यूटिंग में बहुत सस्ते सस्ते पैकेज मिल जाते हैं। सॉफ्टवेयर मेरे को पे ऑन गो बेसिस पे मिल जाता है, मैं खुद का सॉफ्टवेयर बनाने बैठूँ तो हो सकता है एक करोड़ रुपया लग जाए। पे ऑन गो बेसिस पे जितना यूज़ किया उतना पैसा देना है। समझ में आ रही है आपको बात। धंधा मेरे को खोलना है, ई कॉमर्स अपना कोई बिजनेस करना है तो खुद की दुकान लेता मैं तो उसका मेरे को रेंट भरना पड़ता है, प्रॉपर्टी खरीदता तो उसकी भयंकर कॉस्ट आती। ई कॉमर्स में क्या वेबसाइट बना दी बस खत्म, वेबसाइट की कोई ऐसे ज़्यादा कॉस्ट नहीं आती, तो रिड्यूस कॉस्ट है। नेक्स्ट देखिए चैलेंजेस या ड्रॉबैक क्या है, क्लाउड कंप्यूटिंग के नुकसान क्या है। तो क्लाउड कंप्यूटिंग का वही नुकसान सबसे पहले सिक्योरिटी वाला, prone to hackers who could steal data और compromise the integrity of process data. Sir इतनी ऐसी डिटेल लैंग्वेज लिखी, क्या मैं ऐसा लिख दूँ सिक्योरिटी में दिक्कत आएगी तो मार्क्स नहीं मिलेंगे, आपको यही लिखना पड़ेगा। बस ये एक ऐसा चैप्टर है। तो हैकर्स के लिए प्रॉन प्रॉन टू हैकर्स रहेगा, यानी हैकर्स कभी भी आपके डेटा को चोरी कर सकते हैं। सारा डेटा क्लाउड पे, किसी को अगर मेरे गूगल ड्राइव का एक्सेस मिल गया, पासवर्ड वगैरह मिल गया तो वो एक्सेस कर सकता है, मेरा डेटा पूरा ले जा सकता है वहाँ पे जो भी है। या फिर मेरे डेटा की इंटीग्रिटी को कॉम्प्रोमाइज़ कर सकता है। डेटा की इंटीग्रिटी मतलब गूगल ड्राइव पे मानो मैंने गूगल शीट मेंटेन करके थी जिसमें कुछ शीट में डेटा था, किसी हैकर ने चोरी तो नहीं किया डेटा, पर जो शीट में डेटा था ना उसके साथ छेड़खानी कर दी, तो ये भी पॉसिबल है, तो ये रिस्क है। इसके अलावा strong net connectivity is must for cloud computing. Strong net connectivity आपको ज़रूरी होती है क्लाउड कंप्यूटिंग के लिए। अब मान लीजिए कहीं पे नेट के कनेक्शन ही नहीं आ रहे, धरा का धरा रह गया सारा का सारा क्लाउड कंप्यूटिंग, क्या कंप्यूटिंग कर लोगे आप। तो इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इंटरनेट है, जो मैं पहले से बोलता रहा हूँ कि इंटरनेट के ऊपर सर्विसेज लेना। तो बिना इंटरनेट के तो क्लाउड कंप्यूटिंग कुछ है ही नहीं, ये सिर्फ इंटरनेट की वजह से पॉसिबल है, तो स्ट्रॉन्ग नेट कनेक्टिविटी चाहिए होगी। अब आ जाइए next topic, enterprise resource planning, ERP जिसे शॉर्ट में आप बोलते हो। देखिए अब ईआरपी क्या होता है आपका, enterprise resource planning, ERP software. ERP का मैं एक एग्जांपल दूं, आप लोगों ने अगर आर्टिकलशिप में काम किया है तो आपको पता होगा, जो बड़ी कंपनीज हैं उनके पास एक सैप सॉफ्टवेयर होता है जो शायद ओरेकल ग्रुप का है, तो उनका एक सैप सॉफ्टवेयर अकाउंटिंग के लिए यूज़ में लेते हैं। तो वो ईआरपी सॉफ्टवेयर ही है, एंटरप्राइज रिसोर्स प्लानिंग सॉफ्टवेयर ही होता है। तो सर ईआरपी और सैप सेम ही है। देखो ईआरपी एक कैटेगरी है, ठीक है, एक सॉफ्टवेयर टाइप है, सैप एक ब्रांड है। जैसे बिस्किट है, बिस्किट एक कैटेगरी है जिसमें पार्ले का भी बिस्किट है, सनफिस्ट कंपनी का भी है, ब्रिटानिया कंपनी का भी है। समझ में आ रही है ना आपको बात? तो बस वही चीज़ है। तो ईआरपी एक कैटेगरी है जिसमें अलग अलग कंपनी अपने अपने ईआरपी सॉफ्टवेयर मार्केट में ला सकते हैं, जिसमें सबसे फेमस है आपका सैप वाला सॉफ्टवेयर जो ओरेकल ग्रुप का है, शायद किसी का भी उससे मतलब नहीं है, सैप सॉफ्टवेयर आपका सबसे फेमस है।
जो कि जनरली बड़ी कंपनीज यूज़ में लेती हैं। तो ये ईआरपी सॉफ्टवेयर होते क्या, आप जिन्होंने सैप यूज़ में लिया होगा उनको मालूम है इसमें होता क्या है। ये एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो ऑर्गेनाइजेशंस यूज़ करते हैं, क्यों? क्योंकि वो अपने day to day business activities को मैनेज करना चाहती है। Day to day business activities को मैनेज करने के बाद, यानी ये सॉफ्टवेयर सिर्फ अकाउंटिंग से लिमिटेड नहीं है, मतलब इस सॉफ्टवेयर में सिर्फ अकाउंटिंग नहीं होती, ये सॉफ्टवेयर पूरी की पूरी बिजनेस एक्टिविटीज़ को मैनेज कर सकता है। यानी इस सॉफ्टवेयर में अकाउंटिंग भी होगी, इस सॉफ्टवेयर में सप्लाई चेन ऑपरेशंस भी होंगे, यानी कितना रॉ मटेरियल, कितनी क्वांटिटी आई, कितनी गई, कितना स्टॉक में, क्वांटिटी वगैरह अकाउंटिंग में नहीं आती, उसमें तो अमाउंट आते हैं। एचआर को भी मैनेज कर लेगा, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट भी इसमें डाला रहता है, कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट वगैरह भी इसमें होता है, सीआरएम वगैरह। जितने भी आप इसमें प्रोसेस डालना चाहो अपने बिजनेस के, वो प्रोसेस आप इसमें इंटीग्रेट कर सकते हो। इसमें मॉड्यूल्स होते हैं, जिन्होंने सैप यूज़ में लिया होगा उनको मैं बता रहा हूँ, जिन्होंने नहीं किया उनको नहीं पता होगा तो थोड़ा सा सुन लो, जिन्होंने यूज़ किया वो लिंक कर पाएंगे। सैप सॉफ्टवेयर में जैसे हमने भी आर्टिकलशिप के टाइम पे यूज़ में लिया था, तो सैप सॉफ्टवेयर में बहुत सारे मॉड्यूल्स होते हैं, बहुत सारे उसके अंदर मॉड्यूल्स होते हैं। मॉड्यूल होता है फाइनेंस का module, accounting module, general module, पता नहीं क्या क्या मॉड्यूल होते हैं, ठीक है। अब तो ध्यान भी नहीं है, इतना टाइम हो गया मुझे यूज़ करे हुए। तो बहुत सारे उसके अंदर मॉड्यूल्स हैं, उस मॉड्यूल्स के अंदर आप जो चाहे ना वो रिपोर्ट निकाल सकते हो, अगर बिजनेस उनको इंटीग्रेट कर रखा है तो बिजनेस की सारी एक्टिविटीज़ को मैनेज कर सकता है। एक ही जगह पे सारा बिजनेस का डेटा मिल जाएगा, यानी बिजनेस के जितने भी प्रोसेसेस है ना सबको वो कनेक्ट करके रख सकता है, सबको कनेक्ट करके रख सकता है। उसी सॉफ्टवेयर में आपको सप्लाई चेन की भी रिपोर्ट मिल जाएगी, कस्टमर रिलेशनशिप रिपोर्ट भी मिल जाएगी, अकाउंटिंग रिपोर्ट भी मिल जाएगी, फाइनेंशियल रिपोर्ट्स भी मिल जाएंगी, फोरकास्ट भी मिल जाएंगे, बजट्स भी मिल जाएंगे, सब कुछ उसी में मिल जाएगा। तो मल्टीपल बिजनेस प्रोसेसेस को ये कनेक्ट करता है और डेटा का डुप्लीकेशन एलिमिनेट कर देता है। जब ये सॉफ्टवेयर नहीं हुआ करते थे ना ईआरपी वाले, तो कंपनी एक बजट फोरकास्टिंग के लिए एक बंदा बैठा रखी है, टैक्स प्लानिंग के लिए एक बंदा बैठा रखी है, एक अकाउंटिंग के लिए बैठा रखी है, एक बंदा सप्लाई चेन ऑपरेशन देख रहा है, ठीक है, एक बंदा इन्वेंट्री का मैनेजमेंट देख रहा है। तो इससे क्या हो रहा है कि डेटा डुप्लीकेशन हो रहा है। अब इन्वेंट्री मैनेजमेंट वाला बंदा इन्वेंट्री का रिकॉर्ड बना रहा है, इधर अकाउंटिंग वाला अकाउंटिंग की एंट्री पास करता है, तो ये इन्वेंट्री के रिकॉर्ड भी मंगवाता है क्योंकि इसको भी क्लोजिंग स्टॉक दिखाना है। तो यहाँ से डेटा यहाँ पे भी जा रहा है, दो दो जगह रिकॉर्ड हो रहा है, तो डेटा का डुप्लीकेशन भी होता था। सैप यानी ईआरपी सॉफ्टवेयर में ये डेटा डुप्लीकेशन खत्म, एक ही जगह सब कुछ है, सब लोग जिस जिसको जो जो एक्सेस देना था वो दे दिया होगा कंपनी ने, तो सब वो डेटा वहाँ पे एक ही जगह पे रहेगा और मल्टीपल बिजनेस प्रोसेसेस कनेक्ट हो जाते हैं। यानी ये टेक्निकली मैं आपको बोलूँ ना, जो ईआरपी सॉफ्टवेयर है, स्कीमा स्कीमा करके एक टेक्नोलॉजी है जिसको यूज़ में लेते हैं, यानी single defined data structure with common database. Single defined data structure होता है, यानी सिंगल जगह पे आपका डिफाइंड स्टैंडर्ड तरीके से रखा हुआ डेटा स्ट्रक्चर है कॉमन डेटाबेस के अंदर। डेटाबेस कॉमन है, एक ही डेटाबेस है, यानी एक ही सर्वर बोल दो, एक ही फोल्डर बोल दो जहाँ पे सारा डेटा रखा हुआ है, ठीक है। तो इसे स्कीमा बोला जाता है टेक्नि-, टेक्निकल लैंग्वेज में टेक्नोलॉजी को। तो ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा meaning. It is a software that organisations use for managing day to day business activities like accounting and supply chain operation. It connects multiple business processes and eliminates data duplication. It has single defined data structure with common database schema. ठीक है, मीनिंग पूछा तो ये आपको लिखना है। इसके बाद बेनिफिट्स, देखिए इसके ईआरपी के बेनिफिट्स क्या होते हैं आपके ईआरपी सॉफ्टवेयर के। तो ईआरपी सॉफ्टवेयर के बेनिफिट्स क्या है, बीसी लायर, ठीक है, बीसी लायर। अब इसका जो मीनिंग निकालना है निकाल लेना, वो आपकी इच्छा है, बस याद करने के लिए मिमोनिक्स दिया, और अपने मिमोनिक्स बनाना चाहो वो बना लेना, पर मिमोनिक्स ऐसे बनाओ जिसको आप याद रख सको। तो बीसी लायर यानी झूठ बोल रहा है, कोई बेनिफिट्स नहीं है, ये परेशान कर देता है सॉफ्टवेयर। मैं आपको बताता हूँ, देखो वही थोड़ा सा एग्जाम्पल दे देता हूँ, बीच बीच में बोरिंग चैप्टर होता है ये थोड़ा, तो एक एग्जाम्पल मैं आपको दे देता हूँ। मैंने जब आर्टिकलशिप करी थी मेरी, तो हमारे पास जिस फर्म से मैंने आर्टिकलशिप करी थी उनके पास एक क्लाइंट था टैब इंडिया करके। आ, मैंने आर्टिकलशिप जयपुर में आर सोगानी करके एक फर्म है, टॉप फर्म्स में आती है, साठ सत्तर आर्टिकल रहते हैं उनके पास। तो उनका एक क्लाइंट है टैब इंडिया करके, जो कि बेंगलोर के पास का है। बेंगलोर के पास एक होसुर है तमिलनाडु में, बेंगलोर कर्नाटक में सर, वो तमिलनाडु में, हाँ पास में ही है, दो घंटे का शायद रास्ता है। तो बेंगलोर की हम उसे ऑडिट बोलते थे। तो टैब इंडिया जो इनका क्लाइंट था, वहाँ सैप सॉफ्टवेयर यूज़ में होता था और वहाँ पूरी अकाउंटिंग इसी सॉफ्टवेयर के थ्रू करी जाती थी। तो वहाँ बहुत सारे मॉड्यूल्स होते थे उस सॉफ्टवेयर में। पहली बार हमने वहीं यूज़ किया था इस सॉफ्टवेयर को, तो वहाँ पे हमने देखा था। तो उसमें अकाउंटिंग का जो तरीका होता है ना, अकाउंटिंग की एंट्री पास होना, वो भी बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। जो बंदा पहली बार देखेगा बहुत टाइम लग जाता है लोगों को समझने में भी, यहाँ ऐसे अकाउंटिंग चल रही है। हमें तो टैली की आदत पड़ी रहती है, उसमें थोड़ा अलग तरीका है, थोड़ा क्या बहुत ही अलग तरीका है, तो बहुत अलग तरीके से, पर उसमें बहुत सारी रिपोर्ट्स जनरेट हो सकती है, बहुत सारी आप रिपोर्ट्स निकाल सकते हो जिसके बेसिस पे आप ऑडिट कर सकते हो। तो वहाँ पे अकाउंटिंग वगैरह का तो हम वो एक्सेस कर लेते थे, पर उसके अलावा हमारी क्या वहाँ इंटरनल ऑडिट का काम था, तो इंटरनल ऑडिट की रिपोर्ट वगैरह के लिए हमें डेटा वगैरह चाहिए होता था। तो वहाँ एक पर्सन थे उनके वहाँ, शायद शिवराज जी नाम था उनका, जितना मुझे ध्यान है, वो उसमें एक्सपर्ट थे, पूरे सैप सॉफ्टवेयर में पूरे एक्सपर्ट थे। उनका काम था उस सॉफ्टवेयर को ही मेंटेन करना। तो उनके पास चले जाते थे हम और उनको बोल देते थे कि ऐसे ऐसे हमें रिपोर्ट चाहिए, वो पूरी रिपोर्ट निकाल के हमें दे देते थे और उसी के बेसिस पे मैं पूरी इंटरनल ऑडिट की अपनी ऑब्जर्वेशंस देता था। तो एकदम इतना शानदार सॉफ्टवेयर है, अगर इसको ढंग से यूज़ में लिया, दिमाग से यूज़ में लिया, ठीक है। तो ये वाली चीज़ थी। तो ये सॉफ्टवेयर वैसे चलाने में बहुत इसको आपको नॉलेज चाहिए, एक्सपर्टाइज चाहिए, बिना ट्रेनिंग के आप नहीं चला सकते, कोई नहीं चला सकता, ट्रेनिंग ज़रूरी है इसके अंदर। तो देखिए अब इस सॉफ्टवेयर के बेनिफिट्स, तो वही बात है, बेनिफिट्स मैं बोल रहा हूँ। तो इस सॉफ्टवेयर को जो देखता है ना एक बार वो घबरा जाता है, तो बेनिफिट्स तो किस बात के हुए, किस बात के हुए, इसलिए बीसी लायर झूठ बोल रहा है यार ये तो। तो यानी बी का मतलब बेटर एफिशिएंसी, ठीक है, एफिशिएंसी बढ़ जाती है, क्योंकि एफिशिएंसी इसलिए बढ़ गई क्योंकि एक ही जगह सारी चीज़ें मिल रही हैं, सब कुछ पूरे बिजनेस मैनेज हो रहे हैं, कंपनी के बिजनेस एक ही सॉफ्टवेयर के थ्रू मैनेज हो रहे हैं बिजनेस एक्टिविटीज़, तो एफिशिएंसी तो आएगी कंपनी में। कंसिस्टेंट इंफ्रास्ट्रक्चर, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो कंसिस्टेंट है, ये आपको समझ में आ रहा है, एक ही जगह कॉमन डेटाबेस है, तो उसी से आपका सब कुछ रन हो रहा है। Less operational cost, operational cost company की कम हो जाती है क्योंकि एक ही सॉफ्टवेयर से सारे बिजनेस एक्टिविटीज़ मैनेज हो गई, तो पहले ज़्यादा स्टाफ की जरूरत थी, तो अब आप कम स्टाफ में भी काम कर सकते हो, ऑपरेशनल कॉस्ट आप बहुत कम कर सकते हो।
Improve business insights, business insights यानी बिजनेस की एनालिटिक्स एक तरीके से आप बोल सकते हो। बिजनेस की जो रिपोर्ट्स हैं, डिसीजन मेकिंग वगैरह करने के लिए आपको इंप्रूवमेंट आएगा, क्योंकि अब आप डेली बेसिस पे बहुत सारी रिपोर्ट्स निकाल सकते हो। मैंने बोला बहुत सारी रिपोर्ट्स निकाल सकते हो, जिससे आप देख सकते हो कि कहाँ क्या दिक्कत चल रही है, कहाँ क्या इंप्रूवमेंट किया जा सकता है। इसके बाद enhanced collaboration of users, users के बीच में जो तालमेल है, जो कम्युनिकेशन है, वो इनहेंस हो जाता है, क्योंकि सारे यूजर्स एक ही सॉफ्टवेयर के थ्रू कम्युनिकेट कर रहे हैं, तो सारा डेटा एक पूरा इंटरलिंकेज चल रहा है बिजनेस प्रोसेसेस में, तो यूजर्स आराम से कम्युनिकेट कर पाते हैं। रिडक्शन इन रिस्क, रिस्क कम हो जाती है। रिस्क कौन से रिस्क की बात चल रही है यहाँ पे? चल रही है कि आपका डेटा गलत वगैरह नहीं चल गया हो। अब यहाँ पे देखो, एक बार डेटा सिस्टम में डाला किसी बंदे ने, तो वो डेटा ही बाकी बिजनेस प्रोसेस से लिंक होगा, तो कहीं पे भी डेटा आगे गलत नहीं जाएगा। एक बार जो डेटा गया सब जगह वही डेटा काम में आएगा, तो यानी आपका जो डेटा चला गया सिस्टम में वो फुल एंड फाइनल है, तो रिस्क कम हो गई। वरना तो क्या होता है, मैनुअल रिकॉर्ड में इस बंदे ने एक रिकॉर्ड किया डेटा, दूसरा बंदे को उस डेटा की जरूरत थी तो उसने गलती से डेटा गलत सुन लिया, गलत देख लिया और गलत यूज़ में ले लिया, तो आगे उधर का डेटा खराब हो गया। ये इसके बेनिफिट्स। अब देखिए ईआरपी सिस्टम वर्क कैसे करता है। ईआरपी सिस्टम वर्क कैसे करता है, तो सेम वही चीज़ है जो ईआरपी की मीनिंग। अब एग्जाम में आया ना तो अब आपको देखना है क्या पूछा है, वो लिखना पड़ेगा। मीनिंग पूछा है तो ये छापोगे, और ये लिख दिया how does an ERP system work, तो ये छाप के आना है। इसमें सेम वही बातें रिपीट होके आएंगी, बस थोड़ी अलग तरीके से। वही it uses a defined standard data structure, इसका डिफाइंड स्टैंडर्ड डेटा स्ट्रक्चर है, ठीक है, स्टैंडर्ड तरीके से डेटा स्ट्रक्चर किया जाता है सॉफ्टवेयर में, where information of department is available to authorised users. किसी भी एक डिपार्टमेंट की इंफॉर्मेशन ऑथोराइज्ड यूजर्स ही एक्सेस कर सकते हैं। मतलब भाई उस सॉफ्टवेयर में डिसाइड कर दिया जाता है कि फाइनेंस वाला जो मॉड्यूल है वो इन दो बंदों को अलोकेटेड है, ये दो बंदों इस फाइनेंस मॉड्यूल को ऑथोराइज्ड यूजर्स है, इसी को यही एक्सेस कर पाएंगे। सीआरएम मॉड्यूल को ये बंदे एक्सेस कर पाएंगे, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग मॉड्यूल को ये दो बंदे एक्सेस कर पाएंगे। तो इस तरीके से उसमें आप ऑथराइजेशन कर सकते हो। आपके पासवर्ड आईडी वगैरह क्रिएट किए जाते हैं। जैसे हम ऑडिटर की तरह गए थे वहाँ, तो हमारे भी उसमें पासवर्ड आईडी वगैरह सब क्रिएट करे गए थे, तो हमें कुछ कुछ मॉड्यूल्स के एक्सेस मिलते थे, वो हम एक्सेस कर पाते थे। तो इस तरीके से वहाँ चलता है। Real time data is woven into business processes across departments. वही सेम चीज़ कि रियल टाइम जो डेटा है बाकी सब बिजनेस प्रोसेस में ऑटोमेटिकली वुवन हो जाता है। वुवन मतलब एक तरीके से सिलाई करने वाली चीज़ होती है ना, तो वही हो रहा है कि एक बार आपने डेटा डाल दिया है एक पर्टिकुलर मॉड्यूल में, तो वो डेटा बाकी बिजनेस प्रोसेस में जहाँ जहाँ जरूरत है वहाँ अक्रॉस डिपार्टमेंट्स ऑटोमेटिकली लिंक हो जाएगा, ऑटोमेटिकली चला जाएगा जहाँ जरूरत है। इसके बाद ये सबसे ज़्यादा यूज़ में जब आता है ईआरपी सिस्टम, जब कंपनी अपने मेजर हर एक मेजर बिजनेस फंक्शन के लिए मॉड्यूल्स यूज़ में ले रही है। देखो ईआरपी सिस्टम में बहुत मॉड्यूल्स है, बहुत हर एक चीज़ के लिए, कंपनी के हर एक बिजनेस एक्टिविटीज़ के लिए मॉड्यूल्स क्रिएट हो जाते हैं उसमें। तो अगर कंपनी अपने हर एक मेजर बिजनेस फंक्शन के लिए मॉड्यूल्स ईआरपी सिस्टम के काम में ले रही है तो ये कंपनी को जरूर बेनिफिट देगा, क्योंकि कंपनी का पूरा बिजनेस उस सॉफ्टवेयर के थ्रू रन कर रहा है, जहाँ पे सब कुछ रिपोर्ट्स वगैरह निकाली जा सकती है, कंपनी आराम से वर्क कर सकती है। बस यही यहाँ पे लिखा हुआ है, फालतू थियरी है, अल्टीमेटली याद करना है तो इससे ज़्यादा इसमें अपन बात करेंगे नहीं। आगे देखो, illustrative steps for integrating internal control over financial reporting with ERP, या फिर इसे आप बोल सकते हो illustrative steps for financial closing and reporting with ERP.
अब देखिए क्या स्टेप्स है, ये क्या चीज़ है। देखिए फाइनेंशियल रिपोर्टिंग जो भी आप कर रहे हो, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग यानी हम अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना के यूज़र्स को देना चाहते हैं। तो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग करने के लिए यानी अकाउंटिंग और फाइनेंशियल रिपोर्टिंग वाली बात की बात चले कि हम अकाउंट अकाउंटिंग करें, फाइनेंशियल स्टेटमेंट फाइनलाइज करके उनको रिपोर्ट करें। तो इस प्रोसेस के ऊपर इंटरनल कंट्रोल आपको रखना पड़ता है, क्योंकि इस प्रोसेस में कहीं ना कहीं इंटरनली कंपनी में गलतियां हो सकती हैं, कुछ लोग गड़बड़ी कर सकते हैं, कुछ गलत दिखा सकते हैं या छेड़छाड़ कर सकते हैं। तो इंटरनल कंट्रोल होना चाहिए, ऑडिट में आप पढ़ते हैं internal control over financial reporting होना चाहिए। तो internal control over financial reporting ERP के थ्रू कैसे इंटीग्रेट किया जा सकता है, ईआरपी सॉफ्टवेयर को यूज में लेके फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के ऊपर इंटरनल कंट्रोल कैसे बनाया जा सकता है, सॉफ्टवेयर के थ्रू इंटरनल कंट्रोल कैसे किया जा सकता है, जिसे आप बोल सकते हो financial closing and reporting with ERP. ERP use में लेके आप फाइनेंशियल्स को क्लोज करके रिपोर्टिंग कैसे कर सकते हो, यानी सेम बात है, क्वेश्चन में कुछ भी पूछे दोनों का सेम मीनिंग है। फाइनेंशियल क्लोज करना मतलब वही अकाउंट फाइनलाइज करना और रिपोर्टिंग करना, यानी वही इंटरनल कंट्रोल की बात हो रही है ईआरपी के थ्रू। तो इसमें कुछ पॉइंट्स हैं, ध्यान रखने पड़ेंगे, ये आपको लिखने एग्जाम में आ जाए तो बहुत सारे पॉइंट्स हो सकते हैं जो आप ऑडिट में एक तरीके से मैं बताऊँ ना, हाँ, वाउचिंग वेरिफिकेशन टाइप की जो चीज़ें होती थी वैसे इसमें आपको अपनी तरफ से लिखने के पॉइंट्स होते हैं। कुछ पॉइंट्स मैंने यहाँ लिखे एग्जाम में, पाँच छः नंबर से ज़्यादा कहा नहीं सकता, तो आप पाँच छः पॉइंट्स लिखोगे आपका काम हो जाएगा, ठीक है। एक जितने मार्क्स का होता है उतने पॉइंट्स आपको लिखने हैं, उससे ज़्यादा का कभी आएगा नहीं। तो आप उस अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पॉइंट्स आपको दे दिए, ये पॉइंट ध्यान रख लेना, ईजी से पॉइंट्स है। क्या क्या पॉइंट्स है देखो, सबसे पहले आप देखो ईआरपी का जो प्रोसेस है ना, ईआरपी सॉफ्टवेयर, उसके प्रोसेस के अंदर क्या ये डाला गया है कि फाइनेंशियल रिपोर्टिंग की रिक्वायरमेंट्स क्या क्या है। यानी सॉफ्टवेयर के अंदर तो ये पहले सॉफ्टवेयर को तो बताओ कि फाइनेंशियल रिपोर्टिंग की रिक्वायरमेंट्स क्या है, तभी तो सॉफ्टवेयर देखेगा कि ये चीज़ गलत हो रही है कि सही हो रही है। यानी सॉफ्टवेयर में डाल दो कि भाई कि हाँ इंडिया का ये ये कंप्लायंस होना चाहिए, इस तरीके से फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनने चाहिए, इस तरीके से आइटम क्लासीफाई होके यहाँ यहाँ जाने चाहिए, ठीक है। इसके अलावा भाई फाइनेंशियल रिपोर्टिंग की इस डेट तक फाइनेंशियल स्टेटमेंट बन जाने चाहिए, इस डेट तक जीएसटी जमा हो जाना चाहिए, जो भी डेडलाइंस वगैरह है, रिक्वायरमेंट्स है, वो सब सॉफ्टवेयर को तो पता होनी चाहिए, तभी तो उस पर सॉफ्टवेयर कंट्रोल कर पाएगा, इंटरनली कंट्रोल कर पाएगा, चेक कर पाएगा। तो पहली बात, verify that process includes identification of financial reporting requirements. Financial reporting की हमारी रिक्वायरमेंट्स क्या क्या है, क्या सॉफ्टवेयर उनको आइडेंटिफाई कर सकता है, पहले तो वो चेक करो आपका प्रोसेस जो है, ठीक है। सॉफ्टवेयर के अंदर वो चीज़ आपने बता दी है ना सॉफ्टवेयर को, वो आपको सॉफ्टवेयर में बताना पड़ता है, डालना पड़ता है। इसके बाद देखिए, review documented process to ensure it aligns with financial reporting policies. अगर आपने सॉफ्टवेयर में बता दिया, सॉफ्टवेयर को बता दिया कि हाँ भाई देखो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में ये ये रिक्वायरमेंट्स होनी चाहिए, ये ये रिक्वायरमेंट्स होनी चाहिए, तो जो प्रोसेस आपने बनाया उसको डॉक्यूमेंट करो आप, कंपनी डॉक्यूमेंट करती है, उसको लिखना पड़ता है कंपनी को कि भाई हमने प्रोसेस में ये ये डाला है कि प्रोसेस फाइनेंशियल रिपोर्टिंग की इन इन रिक्वायरमेंट्स को देखेगा।
तो आपको क्या करना है ये चेक करने के लिए कि भाई हाँ, internal control over financial reporting ERP के थ्रू हो पा रहा है, तो आपको देखना है डॉक्यूमेंटेड प्रोसेस जो है, डॉक्यूमेंटेड प्रोसेस जो है उनको रिव्यू करना है आपको, उनको रिव्यू करो और देखो कि क्या कंपनी की जो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग की पॉलिसीज है, यानी फाइनेंशियल रिपोर्टिंग जो होना चाहिए एज पर इंड एएस वगैरह, क्या उससे वो अलाइन कर रहे हैं डॉक्यूमेंटेड प्रोसेस, यानी सॉफ्टवेयर को जो बताई गई है रिक्वायरमेंट्स, क्या वो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग की पॉलिसीज के साथ मैच कर रही हैं। बस इसके बाद देखिए use change management functionality to track and validate changes. देखिए सॉफ्टवेयर में एंट्री पास हुई और 10 दिन बाद किसी ने एंट्री चेंज कर दी, सॉफ्टवेयर में कर सकते हैं। तो सैप में पता है क्या होता है, जब एंट्री चेंज करता है ना कोई मॉडिफाई करता है, उसमें लिखा आता है किस यूजर ने चेंज करी, कौन सी डेट को करी, कितने बजे करी, पहले क्या एंट्री थी और अब उसने क्या करी, सब पूरा चेंज आप उसमें ट्रैक कर सकते हो। तो आप उसके लिए एक फंक्शनैलिटी होती है सैप सॉफ्टवेयर में जिसे चेंज मैनेजमेंट फंक्शनैलिटी बोला जाता है, जिसने यूज़ किया उसको मालूम है सैप सॉफ्टवेयर ये आती है फंक्शनैलिटी। तो चेंज मैनेजमेंट फंक्शनैलिटी यूज़ में लो और उससे देखो कि जो जो चेंजेस हुए थे वो क्या क्या हुए थे और क्या वो सही थे क्या चेंजेस, ठीक है, उनमें कुछ गड़बड़ियाँ तो नहीं हुई है ना, कोई फ्रॉड वगैरह तो नहीं हुए है ना। इसके बाद verify that changes are authorised by designated individuals, link होते जा रहे हैं पॉइंट। वेरीफाई करो फिर साथ में आप कि जो चेंज किए गए थे अकाउंटिंग एंट्री वगैरह में उनको किसी डिजाइनेटेड इंडिविजुअल ने ऑथोराइज किया है या नहीं। देखो जब भी सैप में चेंज करा जाता है ना एंट्री में, तो उसके बाद उसमें एक ऑप्शन रखा जाता है कि इसको ऑथोराइज करने का ऑप्शन, कि चेंज की रिक्वेस्ट अगर कोई डालेगा तो उसके बाद एक पर्सन मैनेजमेंट ने अलोकेट कर दिया कि ये बंदा उस चेंज को ऑथोराइज कर सकता है कि हाँ ये चेंज अलाउ है या नहीं अलाउ है, तो ऑथोराइज कर देगा तो सैप में वो चेंज इम्प्लीमेंट हो जाएगा। तो आप ये देखो कि जो भी चेंजेस हुए थे क्या वो डिजाइनेटेड इंडिविजुअल्स ने ऑथोराइज करे थे या नहीं करे थे। इसके बाद देखो review change request to ensure proper authorisation. आप देखो कि जो चेंज रिक्वेस्ट है, चेंज रिक्वेस्ट जो आ रही है वो प्रॉपर ऑथोराइज हो रही है ना, यानी सेम पॉइंट को घुमा के वापस लिखा है। रिव्यू करो आप चेंज रिक्वेस्ट को, चेंज की जो भी रिक्वेस्ट डाल रहे हैं उनमें प्रॉपर ऑथोराइजेशन के लिए तो जा रही है ना, ऐसा नहीं कि भाई किसी ने मन मर्जी आई वही एंट्री चेंज कर रहा है, आगे कोई ऑथोराइज करने वाला बंदा ही नहीं है, ऐसा नहीं होना चाहिए। रिव्यू करो change request to ensure proper authorisation, तो इंटरनल कंट्रोल आएगा। इसके बाद आप देखो जो भी ये ईआरपी में प्रोसेस है आपका, ईआरपी सॉफ्टवेयर के अंदर, उसके अंदर रोल्स और रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ है ना हर एक इंडिविजुअल की क्लियरली डिफाइंड है, हर एक इंडिविजुअल की, कि भाई मेरे को असाइन किया हुआ है फाइनेंस मॉड्यूल तो मेरे पास केवल इसी का एक्सेस है, एक को असाइन किया हुआ है एचआर मॉड्यूल तो केवल उसको उसके पास ही एक्सेस है, ठीक है। समझ में आ रही है आपको बात? हर बंदे के रोल्स और रेस्पॉन्सिबिलिटी डिफाइंड होने चाहिए कि इसके पास ये एक्सेस रहेगा। इसके बाद assess qualifications of individuals assign to financial reporting roles. जिस बंदे को आपने फाइनेंशियल रिपोर्टिंग वाला रोल दिया है ईआरपी के अंदर, फाइनेंशियल अकाउंटिंग वाला, रिपोर्टिंग वाला, उस बंदे की क्वालिफिकेशन देखो। भाई मान लो मेरे को अकाउंटिंग करने का काम दे दिया, जबकि मैंने अकाउंटिंग कभी पढ़ी ही नहीं है, मैं तो टेक्नोलॉजी फील्ड से था, तो क्या मतलब है उस, उसको यूजर बना रखा, वो क्या अकाउंटिंग सही कर रहा होगा। Validate that individuals responsible for financial reporting have appropriate knowledge.
जो बंदा इंडिविजुअल रेस्पॉन्सिबल है फाइनेंशियल रिपोर्टिंग करने के लिए, तो उस बंदे के पास अप्रोप्रिएट नॉलेज है, ये चेक करो आप। मान लो मैं सीए था तो मुझे फाइनेंशियल रिपोर्टिंग रोल दे दिया उन्होंने, बोला ठीक है, तो इसमें क्वालिफिकेशन वाला पॉइंट तो असेस हो गया, लेकिन मेरे को अकाउंटिंग करनी थी इंड एएस के अकॉर्डिंग और इंड एएस मैंने आज तक पढ़े नहीं, तो सर अप्रोप्रिएट नॉलेज नहीं है मेरे पास, ठीक है। तो ये कुछ आपको पॉइंट देखने हैं इंटरनल कंट्रोल और फाइनेंशियल रिपोर्टिंग ईआरपी के थ्रू। नेक्स्ट आ जाइए लास्ट पॉइंट ईआरपी वाले में, ERP system for inventory management. कई बार क्वेश्चन पूछेगा कि इन्वेंट्री को आपको मैनेज करना है ईआरपी के थ्रू, तो ईआरपी में कोई सिस्टम बनाया जा सकता है इन्वेंट्री मैनेज करने के लिए? बिल्कुल बनाया जा सकता है। कैसे बनाओगे तो वो आपके सामने लिखा है। सबसे पहले steps to be followed to enable ERP. ERP में इन्वेंट्री मैनेज करने के लिए क्या क्या स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे, उसमें शॉर्ट फॉर्म मैंने बनाई है mid track depot, mid track depot, mid track कर ले डिपो को, मिड ट्रैक करेगा डिपो को, मिड ट्रैक करेगा डिपो को, तो mid M I D track D I P U, ठीक है, मिड ट्रैक डिपो। तो steps to be followed to enable ERP, यानी आपको अगर इन्वेंट्री मैनेजमेंट करना है ईआरपी के थ्रू तो क्या क्या आपको इनेबल करवाना पड़ेगा, ईआरपी के अंदर क्या क्या स्टेप्स लेने पड़ेंगे। सबसे पहले आपको मेंटेन करना पड़ेगा bill of materials management. ERP के अंदर एक मॉड्यूल डालना पड़ेगा बिल ऑफ मटेरियल्स मैनेजमेंट का, यानी जो भी मटेरियल वगैरह आप परचेस करते हो उसके बिल वगैरह के इन्फॉर्मेशन उसमें स्टोर हो जाए, कितना मटेरियल, इतनी क्वांटिटी ऐसे ऐसे अपने पास आया, इस तरीके से अपने पास आगे चला, इतना यूज में आया, उसका स्टॉक मेंटेन हो जाए। इसके बाद implement purchase order controls, purchase order के कंट्रोल्स इंप्लीमेंट करो। परचेज ऑर्डर कंट्रोल्स का मतलब क्या है? परचेज ऑर्डर, देखो सॉफ्टवेयर में जैसे परचेज ऑर्डर क्रिएट होता है कि भाई परचेज की रिक्वेस्ट डालनी है अपने को सप्लायर को, तो परचेज ऑर्डर बनता है। तो परचेज ऑर्डर ईआरपी सॉफ्टवेयर में जाएगा कि भाई इतना परचेज ऑर्डर हम लगा रहे हैं सप्लायर के पास, तो परचेज ऑर्डर ऐसा डाल दिया किसी भी बंदे ने तो उसका मतलब नहीं कि बस वो परचेज ऑर्डर लग गया सामने वाले सप्लायर पे, उसका कंट्रोल होना चाहिए। उसका कंट्रोल मतलब परचेज ऑर्डर डाला तो उसको ऑथोराइज करने वाला एक बंदा होना चाहिए। वो बंदा देखेगा कि ये परचेज ऑर्डर डाला है सप्लायर के बाद इतनी क्वांटिटी का इस प्राइस पे, तो सही है ना, तो ऑथोराइज कर देगा, आगे परचेज ऑर्डर चला जाएगा। तो परचेज ऑर्डर के कंट्रोल्स इंप्लीमेंट होने चाहिए, वरना इन्वेंट्री में पता है घपला क्या हो सकता है। मान लो मैं परचेज की रिक्वेस्ट डालता हूँ, परचेज ऑर्डर डालता हूँ, कोई ऊपर कंट्रोल करने वाला नहीं है, ऑथोराइज करने वाला नहीं है, <clears throat> मैं सप्लायर से सेटिंग कर लूँगा, मैं बोलूँगा देखिए चालीस का प्रोडक्ट है ना, मैं पचास का परचेज ऑर्डर डालूंगा, पचास की प्राइस पे दस रुपये में से पाँच रुपये तू मुझे दे देना, पाँच तू खा लेना, समझ में आई बात। तो वो कंट्रोल्स होने चाहिए। डिफाइन अप्रोप्रिएट कॉस्टिंग मेथड्स, देखिए इन्वेंट्री के मैनेजमेंट में फिर इन्वेंट्री की कॉस्ट निकालनी पड़ेगी आपको, तो इन्वेंट्री की कॉस्ट के लिए कॉस्टिंग के मेथड्स फिर आप उस सॉफ्टवेयर में डिफाइन कर दीजिए कि फीफो मेथड से करेंगे, वेटेड एवरेज कॉस्ट से करेंगे, जो भी आपको फॉलो करना है। ट्रैक लेबर कॉस्ट, इन्वेंट्री की कॉस्ट में फिर लेबर का भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, लेबर भी तो इन्वेंट्री की कॉस्ट में ऐड होती है ना, अपन ने पढ़ा है इंड एएस टू इन्वेंट्री में।
तो लेबर की कॉस्ट कितनी लग रही है तो वो भी सॉफ्टवेयर ट्रैक कर पाए कि हाँ भाई इतने लेबर आवर्स लगे तो उसके अकॉर्डिंग इतनी लेबर कॉस्ट लगी, तो वो भी आप इंटीग्रेट करवाओ। Define overhead absorption rate, overhead भी आपको इन्वेंट्री की कॉस्ट में डालने होते हैं, फिक्स्ड और वेरिएबल, तो उसकी एक एब्जॉर्प्शन रेट होती है, किस रेट से जाएगा कैलकुलेट जो अपन करते हैं, तो वो रेट ऑटोमेटिकली सॉफ्टवेयर कैलकुलेट कर पाए, उसके अकॉर्डिंग ओवरहेड एलोकेट कर दे, वो आप इसमें डालो। इसके बाद इंटीग्रेट कर दो ERP system with general ledger module. देखो इन्वेंट्री मैनेजमेंट का ईआरपी सिस्टम बनाया, इसको जनरल लेजर वाले मॉड्यूल से इंटीग्रेट कर दो, इन्वेंट्री वाले मॉड्यूल को जनरल लेजर यानी वो अकाउंटिंग वाले मॉड्यूल से, तो क्या होगा ना, अकाउंटिंग वाले में क्लोजिंग स्टॉक चाहिए होगा, यहाँ पे वैल्यू कैलकुलेट हुई और वहाँ पे वो उठा लेगा ऑटोमेटिकली, तो रियल टाइम आपका क्लोजिंग स्टॉक अपडेट होता रहेगा। परफॉर्म पीरियडिक रिकंसिलेशन, ईआरपी में आपने स्टॉक का मेंटेनेंस कर दिया इन्वेंट्री मैनेजमेंट में, तो अब इस स्टॉक को आप पीरियडिकली फिजिकल स्टॉक से भी रिकंसाइल करते रहो ताकि आपको पता चले सब सही चल रहा है ना। और utilise the reporting capabilities, ERP के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट क्या, रिपोर्ट आप कभी भी कैसे भी निकाल सकते हो, तो उस रिपोर्टिंग कैपेबिलिटीज जो है ना ईआरपी की, उनको यूटिलाइज करना, तो इन्वेंट्री मैनेजमेंट प्रॉपर हो जाएगा ताकि आपको रिपोर्ट से पता कर सको कि कहीं दिक्कतें वगैरह तो नहीं चल रही ना। नेक्स्ट देखिए इसी में ERP, ERP system for inventory management में कैसे इंप्लीमेंट होगा उसकी बात हो गई ईआरपी। अब देखिए integration of internal control over financial reporting with respect to inventory in ERP system. ERP को यूज में लेके फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के इन्वेंट्री वाले एस्पेक्ट पे इंटरनल कंट्रोल कैसे लाया जा सकता है। फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के अंदर ईआरपी को यूज करके इंटरनल कंट्रोल कैसे ला सकते हैं फाइनेंशियल क्लोजिंग एंड रिपोर्टिंग में, वो अपन ने देखा। अब फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में इन्वेंट्री के ऊपर, अगर इन्वेंट्री के ऊपर मुझे इंटरनल कंट्रोल चाहिए तो वो ईआरपी के थ्रू कैसे इंटीग्रेट किया जा सकता है, ईआरपी सॉफ्टवेयर को यूज में लेके कैसे इंटीग्रेट किया जा सकता है वो समझ लो। तो उसके लिए आपके निमोनिक्स है enforce IP, enforce IP, IP में चार बार आई है, ठीक है, तो आईपी जोर लगा के आप बोल सकते हो इन्फोर्स आईपी। तो enforce segregation of duty, same वही पॉइंट है जो ऊपर मैंने बताया ना सर, सेम कैसे है, बस थोड़ा घुमा के लिख दिया, ठीक है, अब ध्यान रख लेना। इन्फोर्स सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटीज, आप सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटीज कर दीजिए, यानी आपको वही सेम अलग अलग बंदों को अलग अलग टास्क देने हैं। बिल भाई बिल ऑफ मटेरियल मैनेजमेंट का अलग बंदा होगा, परचेज ऑर्डर डालने वाला कोई और होगा, ऑथोराइज करने वाला कोई और होगा, सब काम एक बंदे को दे दोगे तो वो तो आराम से फ्रॉड करेगा, बस वही चीज़। Implementing access controls, access controls implement करो, सेम वही चीज़ कि इस बंदे के पास इस चीज़ का एक्सेस रहेगा, वो कंट्रोल आप मेंटेन करो, यानी आप देख लो कि इस बंदे के पास ये लैपटॉप है, इस लैपटॉप से केवल परचेज ऑर्डर लगेंगे, इसमें एक्सेस केवल परचेज ऑर्डर का इस वाले लैपटॉप से, इस वाले डिवाइस में केवल बिल ऑफ मटेरियल का एक्सेस है। जैसे आप लोगों को मैं क्लासेस का एक्सेस देता हूँ कि इस डिवाइस पे चलेगी ताकि आप कहीं और शेयर ना करो, तो वही सेम चीज़ एक्सेस कंट्रोल आप इंप्लीमेंट करो। Include work flow approval processes, work flow का जो अप्रूवल प्रोसेस है वो इंक्लूड कर लो। ये क्या है, ये एक नॉर्मल लैंग्वेज इन्होंने लिख दी कि भाई अब आप इसमें है ना वर्क फ्लो का अप्रूवल प्रोसेस बना लो। वर्क फ्लो का अप्रूवल प्रोसेस मतलब पहले भाई पीओ जनरेट होगा, तो उसके बाद ये बंदा ऑथोराइज करेगा, फिर वो पीओ आगे जाएगा, तो उसके बाद जो गुड्स आएंगे फिर उसको एक बंदा अप्रूव करेगा कि जितने गुड्स आए वो सही आए। तो अप्रूवल का प्रोसेस एक डालते जाओ सिस्टम में रेस्पेक्टिव जगह पे, ऐसा नहीं है कि बस प्रोसेस चले जा रहा है, कहीं भी बीच में अप्रूवल की जरूरत नहीं पड़ रही, तो अप्रूवल का प्रोसेस डालते जाओ।
इसके बाद इंटीग्रेट कर लो बारकोड स्कैनर्स और R F I D readers. Inventory जब आ रही है ना तो आप उनको बारकोड स्कैनर से भी सिस्टम में ले सकते हो, तो और ज़्यादा एक्यूरेसी से डेटा सही आएगा, ठीक है। या आर एफ आई डी जो रीडर्स होते हैं वो भी सेम काम करते हैं, ये टेक्नोलॉजिकल इक्विपमेंट होते हैं। Integrate technology driven data analytics tools, यानी टेक्नोलॉजी ड्राइवन जो टेक्नोलॉजी का जो डेटा एनालिटिक्स टूल है, यानी सॉफ्टवेयर का यूज़ में लेके डेटा एनालिटिक्स आप यूज़ में ले सकते हो, जिससे आपको पता चलेगा कहीं पे कोई दिक्कत है क्या। भाई डेटा आप बाहर निकालोगे, डेटा रिपोर्ट निकालोगे, रिपोर्ट से आपको पता चल जाएगा। और सेम वही लास्ट पॉइंट भी वापस सिमिलर है, प्रोवाइड मैनेजमेंट डैशबोर्ड्स और कस्टमाइज रिपोर्ट्स। आप जो सॉफ्टवेयर है उसमें मैनेजमेंट का डैशबोर्ड बना दो, यानी जिसमें से मैनेजमेंट कस्टमाइज रिपोर्ट निकाल सके, ताकि वो देख सके कि भाई सही तरीके से काम कर रहा है ना, इन्वेंट्री मैनेजमेंट, इंटरनल कंट्रोल आपका इंश्योर हो जाएगा। ये टॉपिक आपका कंप्लीट हो गया। करंट टेक्नोलॉजी इन अकाउंटिंग के तीन थे जो सबसे इंपॉर्टेंट मेन बड़ा टॉपिक था। अब आ जाइए cyber security in accounting. Accounting में साइबर सिक्योरिटी, अकाउंटिंग में साइबर सिक्योरिटी ये क्या चीज़ है? देखिए अकाउंटिंग में साइबर सिक्योरिटी की बात करें, जब भी आप टेक्नोलॉजी यूज़ में लोगे तो आपको सिक्योरिटी इंश्योर करनी है, कौन सी? साइबर सिक्योरिटी, क्योंकि टेक्नोलॉजी यूज़ करते वक्त साइबर सिक्योरिटी आपकी बहुत ज़रूरी है। टेक्नोलॉजी यूज़ करते हो तो सिस्टम्स यूज़ में आते हैं, ऑनलाइन आप जाते हो तो हैकिंग हो सकती है, आपके डेटा को चोरी किया जा सकता है, वायरसेस वगैरह डाले जा सकते हैं, तो उन सबसे बचने के लिए आपको साइबर सिक्योरिटी मेंटेन करनी पड़ेगी। वरना क्या होगा, आपने अकाउंटिंग करी, किसी ने हैक कर लिया, अकाउंटिंग एंट्री वगैरह डिलीट कर दी, मैनिपुलेट कर दी, कुछ भी किया जा सकता है, समझ रहे हो आप ये चीज़। तो साइबर सिक्योरिटी थ्रेट्स, सबसे पहले आपको साइबर सिक्योरिटी में थ्रेट क्या नज़र आ रहे हैं, क्या क्या आपको डर नज़र आ रहे हैं, क्या क्या आपको खतरा हो सकता है, आपकी सिक्योरिटी को खतरे क्या क्या हो सकते हैं। तो सर खतरे क्या है, साइबर सिक्योरिटी को थ्रेट्स क्या क्या है? The PM sir, the PM sir, PM sir खतरा हो सकते हैं सिक्योरिटी के लिए, ऐसा एक बार के लिए मान लो, बाकी ऐसा नहीं है, ठीक है। तो cyber security threats the PM sir, the PM sir. तो the PM sir cyber security threats क्या क्या हो सकते हैं? सबसे पहला denial of service DOS attacks, denial of service DOS attacks. इसके बाद phishing attacks, malware attacks, supply chain attacks, insider threats, ransomware attacks. सब ऑलमोस्ट सेम टाइप के होते हैं, थोड़ा थोड़ा सा डिफरेंस है, बस फटाफट से समझ लीजिए, अल्टीमेटली याद करना है। डिनायल ऑफ सर्विस अटैक्स में क्या होता है, इसमें जिस सिस्टम को आपको हैक करना होता है ना, हैकर्स क्या करते हैं, उस सिस्टम पे एकदम से लोड डाल देते हैं, ट्रैफिक का लोड डाल देते हैं ताकि वो हैंग हो जाए, उस पर वर्किंग ना हो पाए, ठीक है। उसको मान लो ख़राब करना हो तो सपोज किसी का ऐसा हो कि भाई हमें तो A I R one C A dot com वालों की वेबसाइट को ख़राब करना है, ठीक है, उनको मतलब रोकना है, उस पर ज़्यादा ऑर्डर जा रहे हैं तो उसको हमें रोकना है कुछ टाइम के लिए। तो उन्होंने लोगों को बैठा दिया हैकर्स को, और हैकर्स उस पर क्या एकदम से ट्रैफिक डालेंगे तो सर्वर की कैपेसिटी से बाहर चला जाएगा, तो वेबसाइट हैंग हो जाएगी, वेबसाइट हैंग हो जाएगी और फिर वो कुछ टाइम तक, हो सकता है कुछ दिन तक वर्क ही ना करे। तो ये होता है डिनायल ऑफ सर्विस अटैक्स, ठीक है, कि मैं सर्विस ही नहीं दे पाऊँगा, फिर ऐसा अटैक हुआ है मेरे ऊपर।
फिर फिशिंग अटैक्स, फिशिंग अटैक्स आप जानते हैं बहुत बार आजकल होता है ये, तो आपके पास ऐसे व्हाट्सएप पे या कहीं पे भी मैसेज में आता है लिंक और उस पर बोलता है इस लिंक पे क्लिक करो ये मिलेगा, फलाना मिलेगा। मेल पे आता है कि इस पर क्लिक करो आपको एक प्राइज़ जीत गए हो, उस पर जैसे लिंक करते हो आपके पासवर्ड वगैरह सब चले जाते हैं और पैसा बैंक से खाली हो जाता है। वही होते हैं फिशिंग अटैक्स। मालवेयर अटैक्स, सामने वाले ने मेरे पीसी में आ, या जो भी मैं यूज़ में ले रहा हूँ उसके अंदर वायरसेस वगैरह डाल दिए, मालवेयर वायरसेस होते हैं, तो वायरसेस की वजह से सारा डेटा करप्ट हो गया, डेटा उड़ गया, कुछ भी हो सकता है। Supply chain attacks, supply chain attacks क्या होता है, जो सॉफ्टवेयर मैं यूज़ में ले रहा हूँ ना अकाउंटिंग वगैरह के लिए, वो सॉफ्टवेयर के अंदर जो सॉफ्टवेयर मेरे पास आया उस सॉफ्टवेयर के कोड के अंदर ही किसी ने वायरस डाल दिया। थोड़ा सा फर्क है, मालवेयर अटैक में मेरे पीसी में वायरस, सॉफ्टवेयर के अंदर वायरस डालना नहीं, सप्लाई चेन अटैक्स यानी सप्लाई चेन यानी जो प्रोडक्ट मैंने खरीदा था, सॉफ्टवेयर खरीदा था, उसी में ही वायरस आ गया और जिसने सॉफ्टवेयर बनाया उसी को भी नहीं पता कि उसके अंदर किसी ने वायरस डाल दिया और सॉफ्टवेयर का सारा डेटा उस बंदे के पास जा रहा है जिसने उसके अंदर वायरस डाला हुआ है। इनसाइडर थ्रेट्स, इनसाइडर थ्रेट्स होते हैं कंपनी के एम्प्लॉयज़ की तरफ से। कंपनी के एम्प्लॉयज़ भी हो सकता है उसके पास एक्सेस नहीं था किसी सिस्टम का, तो भी उसने कहीं से जुगाड़ लगा के एक्सेस निकाला मॉड्यूल का और वहाँ से डेटा चुरा रहा है, वो वो डेटा चुरा रहा है कंपनी का या उसमें छेड़छाड़ कर रहा है फ्रॉड करने की वजह से। Ransomware attack, ransomware attacks भी वायरस वाले अटैक को ही बोला जाता है। स्पेशल जो वायरस होते हैं स्पेशल कैटेगरी के, वो रैंसमवेयर अटैक्स की कैटेगरी हाँ कैटेगरी में आ जाते हैं। तो मालवेयर अटैक्स और रैंसमवेयर अटैक्स इंस्टीट्यूट ने अलग बनाया है, बाकी मालवेयर अटैक्स में ही रैंसमवेयर अटैक्स बोला जाता है, ये अलग नहीं है पर आपको ध्यान रखना है। आगे देखिए, measures to mitigate cyber security risk. Cyber security की जो रिस्क है, साइबर सिक्योरिटी में जो आपको खतरे हैं उनको मिटिगेट कैसे कर सकते हो, उनको दूर कैसे कर सकते हो, उसके मेजर्स क्या हैं। ऐसा पेंट, आपको थोड़ा दर्द सहना पड़ेगा पर आपकी साइबर सिक्योरिटी रिस्क दूर हो जाएगी। पेंड, पेंड, पेंड में ई दो बार आएगा, दर्द थोड़ा ज़्यादा है, दर्द ज़्यादा है तो ई दो बार आएगा, पेंड। तो पी का मतलब है पासवर्ड मैनेजमेंट। आप पासवर्ड रखो, हर चीज़ पे पासवर्ड डाल के रखो, ठीक है, कोई ऐसे ही कोई भी आके एक्सेस ना करे। तो एक्सेस कंट्रोल, उसके लिए फिर आप एक्सेस कंट्रोल भी डालो। सिमिलर टाइप की चीज़ है कि भाई इस डिवाइस पे यही एक्सेस मिलेगा, इस पे यही मिलेगा, ताकि कोई दूसरा सिस्टम एक्सेस ना कर पाए। Incident response planning, incident response planning का मतलब है कि मान लो मेरे पे साइबर अटैक हो जाए आज के दिन, किसी भी तरीके का फिशिंग, मालवेयर जो भी, तो उस टाइम पे तुरंत मेरा रिस्पॉन्स क्या होगा, मैं आगे कैसे प्रोसीड करूँगा, अपने मेरे पर क्या जो इम्पैक्ट आएंगे उस थ्रेट की वजह से, जो मेरे पे अटैक होगा उसकी वजह से जो इम्पैक्ट आएंगे उनको मैं रिड्यूस कैसे करूँगा, वो सबकी प्लानिंग मेरे को करके चलनी चाहिए पहले से। इसके अलावा नेटवर्क सिक्योरिटी, नेटवर्क सिक्योरिटी मुझे स्ट्रॉन्ग करनी पड़ेगी, यानी इंटरनेट कनेक्टिविटी है तो फायरवॉल वगैरह लगानी पड़ेगी। जो आपने देखा होगा इंटरनेट जो भी यूज़ में लेते हैं उसमें फायरवॉल इनबिल्ट होता है ताकि थोड़ी सी सिक्योरिटी बढ़ जाती है। इसके बाद एम्प्लॉय ट्रेनिंग, मुझे अपने एम्प्लॉयज़ को ट्रेनिंग देनी पड़ेगी कि भाई सॉफ्टवेयर यूज़ करो ना तो ध्यान से करना है, ऐसे फालतू वगैरह लिंक्स पे क्लिक मत करते रहना।
कुछ एम्प्लॉयज़ होते हैं, आदत होती है उनको ऑफिस के लैपटॉप वगैरह में छेड़ते रहते हैं, कोई भी वेबसाइट एक्सेस कर लेते हैं उल्टी सीधी, फिर वायरसेज आ जाते हैं। इसलिए कुछ कंपनीज तो अब उनको ब्लॉक ही कर देती हैं कि भाई आप सिर्फ आ, ये काम काम की चीज़ें एक्सेस कर पाते हो लैपटॉप पे, बाकी चीज़ें आप वेबसाइट पे जा ही नहीं सकते। एनक्रिप्शन, आप जो कंपनी है ना डेटा को एनक्रिप्ट फॉर्म में रखे, यानी कोई अगर हैक भी कर लेना तो एनक्रिप्टेड फॉर्म में कोई फ़र्क ही नहीं पड़ेगा। डेटा बैकअप, डेटा का टाइम टू टाइम बैकअप करे, ऐसा नहीं कि आज अकाउंटिंग का डेटा है इसी सिस्टम में पड़ा है, एक दिन पूरा डेटा क्रैश हो गया, कोई चोरी करके ले गया, डिलीट कर गया, तो क्या करे, तो कंपनी को data backup time to time करते रहना चाहिए, ठीक है। तो बस यही थे आपके मिटिगेट करने के मेजर्स। नेक्स्ट आ जाइए future of technology in accounting. Accounting के अंदर टेक्नोलॉजी का फ्यूचर क्या है, ठीक है। अब टेक्नोलॉजी फ्यूचर में कैसी कैसी आ रही है आपको क्या ही बताया जाए, तो उसमें सबसे पहले ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी बहुत सुना होगा आप लोगों ने इसके बारे में, ठीक है, सबने सुना है इसके बारे में, लेकिन बहुत कम लोगों को समझ में आता है। तो थोड़ा बहुत जितना मुझे पता है, जितना मुझे समझ आता है उतना मैं आपको बता देता हूँ, जितना सिलेबस में लिखा है। तो ब्लॉकचेन का मीनिंग क्या है, देखिए, it is a decentralised and transparent ledger that enable secure transaction. ये होता क्या है ब्लॉकचेन? ब्लॉकचेन है ना एक बहुत स्पेशल टेक्नोलॉजी है जिसके अंदर ट्रांजैक्शंस हमेशा सिक्योर रहते हैं, ट्रांजैक्शंस हमेशा सिक्योर रहते हैं, इसमें ट्रांजैक्शन की सिक्योरिटी पे कभी खतरा नहीं आ सकता। मैं इसका आ, थोड़ा अलग एग्जांपल लेके आपको समझाता हूँ, फिर आपको ब्लॉकचेन समझ में आ जाएगा। ब्लॉकचेन समझाने के लिए थोड़ा सा मेरे को आपको टाइम देना पड़ेगा। देखिए ब्लॉकचेन होता क्या, आज आपको लगता है कि यार गवर्नमेंट जो है ना आ, वो लोगों से पैसा लेती है टैक्स के नाम पे, अब उस पैसे को कहाँ यूटिलाइज करती है, क्या करती है पता नहीं, खुद के आ, वोट लेने के लिए लोगों को खिला देते हैं। कुछ गवर्नमेंट तो ऐसी हैं लोगों को मुफ्त का सामान बांटने में लगी हुई है कि मुफ्त का ये ले लो ये ले लो ताकि वोट मिल जाए। टैक्स बेचारा कोई भर के कमा आ, कमा के भर रहा है बेचारा मेहनत करके, यहाँ अपन इतनी यहाँ मेहनत करता हूँ, कभी कभी मुझे लगता है मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ, यहाँ रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, दिन रात मेहनत कर रहे हैं, फिर गवर्नमेंट को 35% के लगभग इनकम टैक्स चला जाता है, 18% जीएसटी चला जाता है, 50% तो टैक्स में चला जाता है। और फिर वो गवर्नमेंट क्या करती है, कुछ गवर्नमेंट तो स्पेशल है, आप जानते हो दिल्ली वाले ये लोग तो वो तो मुफ्त में, ये भी मुफ्त में ले लो, ये भी मुफ्त में ले लो, लोगों को मुफ्त में बांटना है, लोगों से काम ही मत कराओ, जो मेहनत करके कमा रहा है वो ऐसी तैसी कराए, बाकी सबको मुफ्त में बांटो। तो ऐसी चीज़ें होती हैं। तो अब आप लोग कुछ नहीं कर सकते, आपको पता नहीं कि भाई गवर्नमेंट क्या कर रही है, उस पैसे का अपने यूज़ में ले रहे हैं, अपनी अय्याशी में उड़ा रहे हैं या लोगों का भला कर रहे हैं, क्योंकि वो सब गवर्नमेंट के कंट्रोल में है। आप गवर्नमेंट से रिकॉर्ड मांगोगे तो दे देंगे रिकॉर्ड, पर वो भी गवर्नमेंट के कंट्रोल में है। भाई रिकॉर्ड एडमिन तो वही है, वो कभी भी रिकॉर्ड को चेंज कर सकते हैं। आपको समझ में आ रही है ये बात बिल्कुल। तो इसके लिए ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी मार्केट में है अभी, जिसका बहुत बड़ा फ्यूचर है, धीरे धीरे हर जगह ये इम्प्लीमेंट करी जाएगी, ठीक है। और ये जो मैंने आपको एग्जांपल दिया ना, वहाँ पे भी एक टाइम पे जाके इम्प्लीमेंट करी जाएगी। अगर कोई अच्छे पॉलिटिशियन है जैसे मोदी जी जैसे लोग हैं, तो वो इस पर वर्किंग करेंगे, क्योंकि उनको करप्शन ख़त्म ही करना है ऑलमोस्ट, तो वो लोग इसे इम्प्लीमेंट करेंगे इन चीज़ों में भी। इस टेक्नोलॉजी में क्या है ना, डिस्ट्रीब्यूटेड नेटवर्क होता है, डिस्ट्रीब्यूटेड डिसेंट्रलाइज्ड पावर, यानी इंफॉर्मेशन सिर्फ गवर्नमेंट के पास नहीं होगी। गवर्नमेंट कितना टैक्स कलेक्ट कर रही है, रियल टाइम अपडेट गवर्नमेंट कुछ लोगों को देगी, ऐसा नहीं कि पूरी पब्लिक को ही दे देगी। पब्लिक एक तरीके से आप पब्लिक बोल सकते हो कि पब्लिक के पास इंफॉर्मेशन है, ट्रांसपेरेंट लेजर है, लेकिन ऐसा नहीं पूरी पब्लिक के पास इंफॉर्मेशन है, कुछ लोगों को, पूरी पब्लिक को दे देंगे तो भी दिक्कत होती है, ठीक है, पब्लिक में हर इंसान को भी सब चीज़ें नहीं दी जा सकती। तो ब्लॉकचेन में क्या होगा ना, तो ये जो इन्फॉर्मेशन है, इन्फॉर्मेशन कौन सी, अपने एग्जाम्पल में कितना टैक्स आ रहा है, कहाँ कहाँ पैसा जा रहा है, कहाँ कहाँ खर्च हो रहा है, ये इन्फॉर्मेशन का जो एक्सेस है, ये इन्फॉर्मेशन का एक्सेस बहुत लोगों के पास है, बहुत लोगों के पास है, ठीक है, मल्टीपल लोगों के पास है, मल्टीपल लोगों के पास है, बहुत सारे लोगों के पास इस इंफॉर्मेशन का एक्सेस है जो डिसाइड करे जा सकता है अलग अलग फील्ड के। हो सकता है गवर्नमेंट ने बोला कि एक इनकम टैक्स के इन पर्सन को देंगे, एक जीएसटी वाले पर्सन को दे देंगे, एक कैबिनेट मिनिस्टर को दे देंगे, एक फलाना इसको दे देंगे, एक उस पर्टिकुलर स्टेट के चीफ मिनिस्टर्स को दे देंगे, एक उस स्टेट के गवर्नर को दे देंगे, एक हर स्टेट में कैपिटल के आईएएस को दे देंगे। तो उन्होंने ऐसे डिसाइड किया, ठीक है, वो उनका मैटर है कि किस किस को दिया जाएगा। तो बहुत सारे लोगों के पास ये इन्फॉर्मेशन है, वो आराम से इसको देख सकते हैं। अब इतने लोगों के पास होगी ये इन्फॉर्मेशन, तो वो सब उसको ट्रेस कर पाएंगे, ट्रैक कर पाएंगे क्या चल रहा है, अभी कितना पैसा आया गवर्नमेंट के पास, कितना गया, सब उनको दिखेगा, सब उनको दिखेगा, पूरा का पूरा उनको दिखेगा। ट्रांसपेरेंट लेजर है, डिसेंट्रलाइज। डिसेंट्रलाइज मतलब अब इस इन्फॉर्मेशन का एक्सेस केवल गवर्नमेंट एक, एक बंदे के पास नहीं है, सिर्फ एक गवर्नमेंट के पास नहीं है, अब सबके पास है। डिसेंट्रलाइज्ड यानी सब लोग इस इन्फॉर्मेशन को चेंज कर सकते हैं। ये चाहे तो ये भी बदल सकता है, ये चाहे तो इसमें मान लो दस करोड़ का टैक्स कलेक्शन दिख रहा है, ये चाहे तो सौ करोड़ दिखा सकता है, ये चाहे तो इसमें चेंज करके उसको पाँच करोड़ ही कर सकता है। सब चेंज कर सकते हैं, सबके पास इन्फॉर्मेशन है। पर सब चेंज करेंगे तो वहाँ इन्फॉर्मेशन ऑटोमेटिकली अपडेट नहीं होगी। चेंज करेंगे तो ये आएगा कि इस बंदे ने चेंज की रिक्वेस्ट डाली है, इस बंदे ने बोला है कि इसको पाँच करोड़ करो। फिर बाकी लोग देखेंगे क्या ये बंदा सही बोल रहा है। अगर बाकी सब लोगों ने अप्रूव कर दिया कि हाँ ये बंदा सही बोल रहा है, वहाँ इन्फॉर्मेशन गलत दिख रही है, तो अपडेट हो जाएगी। पर बाकियों में से किसी ने मना कर दिया कि नहीं ये बंदा गलत बोल रहा है, तो वो इन्फॉर्मेशन अप्रूव नहीं होगी। समझो कितनी इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजी है। क्रिप्टो करेंसी जो है ना, बिटकॉइन वगैरह, वो इसी टेक्नोलॉजी पे बना है। ट्रांसपेरेंट लेजर है, उसमें कोई एक बंदे के पास कंट्रोल नहीं है, सबके पास कंट्रोल है, सब चेंज कर सकते हैं। पर वो अप्रूव कब होगा? जब सब मेजोरिटी से उसको वोट करेंगे तभी अप्रूव होगी वो चेंज। तो यानी गवर्नमेंट ने बोला, गवर्नमेंट ने गलत दिखाना चाहा, तो इनमें से मान लो कोई एक आदमी ईमानदार हुआ, वो मना कर देगा, बस नहीं होगा वो चेंज रिफ्लेक्ट। तो इन्फॉर्मेशन पूरी ट्रांसपेरेंट रहेगी, ट्रांजेक्शन सिक्योर रहेंगे। ट्रांजेक्शन सिक्योर कैसे रहते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी में क्या होता है, ब्लॉक्स बनते हैं, ब्लॉक्स बनते हैं, ब्लॉक्स किस चीज़ के? इन्फॉर्मेशन के। इन्फॉर्मेशन क्या आती? इनकम टैक्स कितना आया, तो एक ब्लॉक में कुछ इन्फॉर्मेशन स्टोर होगी कि इस बंदे से इतना इनकम टैक्स आया। अगले ब्लॉक में इन्फॉर्मेशन स्टोर होगी कि यहाँ पे इतना इनकम टैक्स आया, पैसा खर्च हुआ। इसमें होगी कि इस बंदे से इतना आया, यहाँ पे इतना खर्च हुआ।
मतलब इंफॉर्मेशन छोटे छोटे टुकड़ों में, छोटे छोटे ब्लॉक्स बना के, छोटी छोटी फाइल्स बना के अलग अलग जगह स्टोर करी जाएगी। कुछ इन्फॉर्मेशन इस फाइल में, कुछ इन्फॉर्मेशन इस फाइल में, कुछ इसमें, कुछ इसमें, ऐसी करोड़ों फाइल बनाई जाएंगी। ये तो मैंने बहुत कम बनाई है, करोड़ों फाइल्स बनाई जाएंगी और इनको चेन की तरह कनेक्ट कर दिया जाएगा, चेन की तरह कनेक्ट कर दिया जाएगा इन फाइल्स को, चेन की तरह। चेन की तरह कनेक्ट करने का मतलब क्या है, ये जो सेकंड फाइल है ना, इसमें प्रीवियस फाइल का जो लास्ट रिकॉर्ड है ना, प्रीवियस फाइल का लास्ट रिकॉर्ड वो दिखेगा। थर्ड फाइल में सेकंड फाइल का लास्ट रिकॉर्ड दिखेगा, फोर्थ फाइल में थर्ड फाइल का लास्ट रिकॉर्ड दिखेगा, ऐसे जिससे कनेक्टिविटी रहेगी। अब पता क्या होगा, कोई भी हैकर आया तो पता है हैकर मान लो पहले इस फाइल को हैक करने की कोशिश करता है, वो कर लेगा, हैक करने में कोई बड़ी बात नहीं है, हैकर सब कुछ कर सकते हैं, इसको कर लिया तो केवल उसको थोड़ा सा डेटा मिला। अब वो थोड़े से डेटे का क्या करेगा सर, सेकंड फाइल भी हैक कर लिया सर, करोड़ों फाइल है और हर फाइल का एनक्रिप्शन टेक्नोलॉजी अलग होती है इसमें ऑटोमेटिकली, क्योंकि ये फाइल अलग तरीके से बनी है, इसमें अलग कोड होंगे, इसमें अलग कोड होंगे सब में। उसको दोबारा इस पर इतनी मेहनत करनी है, दोबारा इस पर करोड़ों फाइल होंगे ना, उसको 300-400 साल लग जाएंगे एक डेटा को हैक करने में, नहीं कर पाएगा वो। समझ में आ रही है बात? तो सर वो ऐसा तो कर सकता ना, मान लो उसने एक फाइल हैक करी, इस फाइल का डेटा मैनिपुलेट कर दे, कर दे इस फाइल का डेटा मैनिपुलेट, क्या होगा, इस फाइल में डेटा क्लोजिंग में मान लो कोई डेटा था वो 10 दिख रहा है और सेकंड फाइल में प्रीवियस फाइल का डेटा, मैंने बोला था हम इसमें लिंक करते हुए चलते हैं, तो वो 10 दिखना चाहिए था, वो 10 दिख रहा होगा इसमें। अब इस हैकर ने फर्स्ट फाइल में डेटा 10 की जगह 12 कर दिया, तो सेकंड फाइल में तो 10 ही दिखेगा क्योंकि वो पहले ही रिकॉर्ड में सेट हो गया होगा। अब किसी ने अगर इसको 12 किया है तो समझ में आ गया कि इसमें गड़बड़ हुई है, तो बस वो ट्रैक कर लेंगे चेंजेस। तो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी बहुत सिक्योर है, डिसेंट्रलाइज्ड और ट्रांसपेरेंट लेजर है, ये मैंने आपको बताया। डिस्ट्रीब्यूटेड नेटवर्क इसमें ऑफर किया जाता है जहाँ पे इंफॉर्मेशन शेयर करी जाती है और वेरीफाई करी जाती है मल्टीपल पार्टिसिपेंट्स के थ्रू। मल्टीपल पार्टिसिपेंट्स होते हैं जिनको इन्फॉर्मेशन दी जाती है और वही वेरीफाई करते हैं कोई चेंजेस होता है तो भी। ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है। तो अकाउंटिंग में भी यही है, सॉफ्टवेयर में ब्लॉकचेन में आपने इंफॉर्मेशन स्टोर करवाई, मल्टीपल यूजर्स को एक्सेस दिया, जब भी चेंज होगा तो मल्टीपल यूजर्स हाँ बोलेंगे तो ही चेंज अप्रूव होगा, ठीक है। कोई हैक करेगा तो भी एक डेटा जा सकता है पर दूसरे से पता चल जाएगा क्या हैक हुआ है, सब कुछ हो जाएगा। तो ब्लॉकचेन अकाउंटिंग में आएगा। तो ब्लॉकचेन अगर अकाउंटिंग में फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में आया तो उसका इम्पैक्ट क्या होगा, तो उसका इम्पैक्ट क्या होगा, C S rise, C S rise, ठीक है, कुछ बढ़ेगा आपका, सी एस राइज होगा, ठीक है, सी एस राइज हो जाएगा। तो कॉस्ट रिडक्शन है, तो कॉस्ट रिडक्शन हो जाएगी। कॉस्ट रिडक्शन यानी मतलब आपका जो भी आप ऑथोराइज करने के लिए अलग अलग बंदे बैठा रहे थे, जरूरत नहीं, अब आप मल्टीपल यूजर्स को ही एक्सेस दे रहे हो, उनके सामने ट्रांसपेरेंट लेजर है, वो ही वहाँ पे ऑथराइज कर सकते हैं। Streamline audit processes, audit process पूरा स्ट्रीमलाइन हो जाएगा। सबसे ज़्यादा बेनिफिट ऑडिट प्रोसेस में होगा क्योंकि ऑडिटर जब भी ऑडिट करेगा उसको एक पूरा व्यवस्थित ट्रांजैक्शन दिखेगा, स्ट्रीमलाइन प्रोसेस दिखेगा, वो ट्रैक कर सकता है, यहाँ चेंज हुआ तो यहाँ गलती है, यहाँ से पकड़ो, यहाँ दिक्कत हो सकती है। Real time financial reporting, financial reporting real time, real time data सबको दिखता रहेगा। इंप्रूव डेटा इंटीग्रिटी, डेटा की जो ऑनेस्टी है, डेटा एकदम पूरा सही है, ट्रू एंड फेयर है, उसकी इंप्रूव होगी। डेटा की इंटीग्रिटी, डेटा की जो इंटीग्रिटी है वो इंप्रूव हो जाएगी। सिंप्लीफाइड रिकन्सिलेशन, रिकन्सिलेशन करना आसान होगा क्योंकि हर चीज़ बिल्कुल ट्रू चल रही है, ब्लॉकचेन में कुछ गड़बड़ होने के चांसेस भी नहीं है। इनहेंस्ड ऑडिट ट्रेल सेम वही रिपीट हो रहा है, ऑडिट ट्रेल इनहेंस हो जाएगी। ऑडिट ट्रेल मतलब ऑडिटर को कुछ भी पकड़ना है तो वो आराम से कहीं पे चेंज हुआ तो तुरंत लिंक कर लेगा, अच्छा यहाँ चेंज हुआ था तो यहाँ पे देखेगा उधर पहले क्या था क्या नहीं था, उस अकॉर्डिंग वो ऑडिट में उसको हेल्प मिल जाएगी। ट्रांसपेरेंसी इनहेंस हो ही रही है, सेम चीज़ें रिपीट हो गई आपकी। नेक्स्ट आइए फ्यूचर ऑफ टेक्नोलॉजी में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जिसे आप एआई भी बोलते हो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मतलब क्या है? It refers to simulation of human intelligence in machines enabling them to perform task that would require human intervention. आप ह्यूमन इंटेलिजेंस को मशीन में डाल रहे हो, मैं मशीन्स को, मैं एक मशीन को ह्यूमन इंटेलिजेंस दे रहा हूं ताकि वो ऐसे टास्क परफॉर्म कर ले जो कि बिना ह्यूमन इंटरवेंशन के हो ही नहीं सकते थे, जिनमें ह्यूमन इंटरवेंशन की रिक्वायरमेंट थी। मान लो मेरी एक मैंने एक मशीन बनाई और इसको मैंने एक ह्यूमन इंटेलिजेंस दे दी, इंसान के पास जितना दिमाग है वो इस मशीन को दे दिया मैंने, वो इस मशीन को मैंने दे दिया, इसमें सिमुलेशन चला दिया। इससे क्या हुआ, अब ये ऐसे टास्क कर सकता है जो ह्यूमन इंटरवेंशन के बिना हो नहीं सकते थे, यानी अब ये वो भी काम कर सकता है जो एक ह्यूमन कर सकता था किसी भी फील्ड में। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कैसे होता है? मशीन लर्निंग के थ्रू। आप एक मशीन को लर्निंग देते हो कुछ, और वो मशीन फिर इंसानी दिमाग की तरह खुद से चीज़ें सीखती है और खुद से चीज़ें करने लगती है, सेम जो इंसान कर सकता था। इसका एक एग्जाम्पल आपने देखा होगा मार्केट में अब ऐसे रोबोट्स आए हैं जो न्यूज़ में भी आते रहते हैं, जिनको आप बात करो पूरा एकदम आप जो बोलोगे उस क्वेश्चन का जवाब देंगे सही तरीके से, ऐसा लगेगा जैसे आप इंसान से बात कर रहे हो। फिर आप उनसे जो जो बातें करते हो ना उसके बेसिस पे वो डेटा स्टोर करते जाते हैं और चीज़ें खुद से ही सीखते जाते हैं। मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में क्या हो रहा है कि मशीन ऑटोमेटिकली चीज़ें लर्न कर रही है। जैसे एक इंसान है, आपको बचपन से कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो सिखाई नहीं गई, किसी ने सिखाई नहीं, पर आपने खुद ने सीख ली लोगों को देख के उनसे बातें करके। समझ में आ रही है आपको बात? तो मशीन को आपने इतनी ह्यूमन इंटेलिजेंस दे दी कि वो लोगों से बातें करके खुद से लर्निंग ले रहा है, खुद से सीख रहा है कि अब आगे कैसे करना है। समझो आप ये बात, वो ही है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। एक तरीके से एआई बोलते हैं ना, एआई से दुनिया बदल जाएगी, तो वो ये है कि एआई हो सकता है एक दिन इंसानों को क्रॉस कर जाए, वो वाली चीज़ भी हो सकती है। पर मैं आपको बताऊं उससे ऊपर नहीं जा सकता, क्योंकि जो बनाएगा उसको उससे ऊपर तो कोई जा ही नहीं सकता। जैसे भगवान ने अगर इंसानों को बनाया तो इंसान भगवान से ऊपर कभी नहीं हो सकता, तो वो उस चीज़ को नहीं समझ सकता कभी भी। वो चीज़ तो फिक्स है, उसमें तो कभी सोचने की बात ही नहीं है। पर हाँ, ये एकदम ऐसे लेवल पे आ सकते हैं जहाँ इंसान अपना पूरा रेप्लिकेसी एआई के अंदर डाल सकते हैं। तो एआई कहाँ यूज़ लिया जा सकता है? डेटा को एनालाइज करने में, प्रेडिक्शंस फ्यूचर के लगाने में। एआई में मान लीजिए मैं किसी कंपनी के स्टॉक की डेटा की डिटेल डाल दूँ कि पास्ट में क्या ट्रेंड रहे थे प्राइसेस के, कंपनी का फंडामेंटल डेटा, तो वो एआई में ह्यूमन इंटेलिजेंस डाल दे तो वो ऑटोमेटिकली फ्यूचर के प्रेडिक्शन लगाने लग जाएगा कि ये शेयर कहाँ जा सकता है कहाँ नहीं जा सकता, वहाँ बहुत यूज़ में आ सकता है ये। एआई और मशीन लर्निंग दोनों साथ में चलेंगे। एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आप किसी में डालोगे मशीन में तो वो मशीन लर्निंग करने लगेगी अपने आप से, ठीक है, जैसे इंसान अपने आप से सीखता है। तो are technology that enable computers to learn and perform task without being programmed to do so. ये टेक्निक्स ऐसी टेक्निक्स है जिसकी वजह से जो कंप्यूटर्स हैं वो ऐसे काम भी सीख जाएंगे, ऐसे काम भी परफॉर्म करने लगेंगे जो कि आपने कभी उनमें प्रोग्राम ही नहीं करे थे, जो कि मैंने उनको कभी बताया ही नहीं था, वो भी करने लग जाएंगे क्योंकि वो खुद से ही सीख रहे हैं चीज़ें। ये होती है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो इसके बेनिफिट्स या एडवांटेजेस क्या होंगे? सर बेनिफिट्स एडवांटेजेस क्या है? आफत है सर, ये आफत हो सकती है ह्यूमैनिटी के लिए, है ना, तो आफत है, A double F A T, आफत। तो ऑटोमेटेड डेटा एंट्री, अकाउंटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहे हैं यहाँ पे पूरे एडवांटेजेस, वैसे तो बहुत सारे हैं, अपन सिर्फ अकाउंटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे। तो automated data entry, data entry automate हो जाएगी भाई, सब कुछ ऑटोमेट हो जाएगा। डेटा एंट्री में जो ऑलरेडी अपन ने बातें करी वही यहाँ पे आएंगी, वो सब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वजह, इन सब की वजह से तो आप सॉफ्टवेयर वगैरह बना पा रहे हो। सॉफ्टवेयर ये क्या है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, बस छोटे लेवल की है। तो डेटा एंट्री ऑटोमेट हो रही है। ठीक है, फ्रॉड डिटेक्शन, आप एआई टूल बना दोगे तो एआई टूल खुद से फ्रॉड डिटेक्ट कर पाएगा चीज़ों में कि कहाँ कहीं फ्रॉड हो रहा है, क्या उसमें दिमाग है कि भाई यहाँ अकाउंटिंग ये होनी चाहिए थी, ये क्यों हुई, फ्रॉड है कहीं ना कहीं। फाइनेंशियल फोरकास्टिंग कर पाएगा, यानी फोरकास्ट कर सकता है कि फ्यूचर में कंपनी के ये प्रॉफिट वगैरह सेल क्या हो सकती है, पास्ट ट्रेंड ये सब देख के मार्केट को एनालाइज करके। अकाउंटिंग पूरी ऑटोमेट हो ही जाएगी। टैक्स कंप्लायंस भी वो कर पाएगा, वो ऑटोमेटिकली कैलकुलेट कर लेगा इतना टैक्स बनता है, वो ऑटोमेटिकली इनकम टैक्स पोर्टल पे जाके बैंक से पेमेंट कर देगा। आजकल ऑटोमेटिक ई मैंडेट पेमेंट होने लग गए हैं। आप नेटफ्लिक्स वगैरह का सब्सक्रिप्शन लेते हैं, एक बार कार्ड डाल देते हैं, ई मैंडेट ऑन कर देते हैं, तो हर महीने जब सब्सक्रिप्शन आना होता है वो ऑटोमेटिकली बैंक से पेमेंट कट जाता है, तो वो ऑटोमेटिकली करता रहेगा खुद ही कैलकुलेट करके। अब चैलेंजेस या रिस्क क्या है? बहुत रिस्क है। सबसे पहले डेटा प्राइवेसी, आपने एक एआई टूल को पूरे डेटा का एक्सेस दे दिया तो डेटा की प्राइवेसी कहाँ बची? वो एआई टूल से कोई भी डेटा हैक करके ले जा सकता है। वही सेकंड सिक्योरिटी कंसर्न, सेम चीज़ें रिपीट करके लिखा है, सिक्योरिटी कंसर्न हमेशा रहेंगे। टेक्निकल कॉम्प्लेक्सिटी, एआई टूल्स हमेशा टेक्निकल रहेंगे तो कॉम्प्लेक्सिटी आएगी लोगों को समझने में, ठीक है, लोगों को समझने में बहुत दिक्कत आएगी एआई यूज़ कैसे करना है। जैसे कि मैं आज के टाइम बताऊं, आपके ग्रैंडफादर या ग्रेट ग्रैंडफादर अगर कोई होंगे तो वो लोगों को आज अगर आप इंटरनेट दोगे, मोबाइल दोगे तो उनको समझने में दिक्कत आती है। हो सकता है समझ में आ जाए उनको, पर कुछ तो नहीं समझ पाते हैं क्योंकि उनको ये सब चीज़ें कॉम्प्लेक्स लगती हैं। तो आज आप स्मार्टफोन्स ये सब नॉर्मल है, पर एआई जब इस लेवल पे आएगा तो हो सकता है आपको वो एकदम कॉम्प्लेक्स लगे, आपको समझने में दिक्कत आए। तो बस वही चीज़ें। Need to train employees, complex चीज़ें रहेंगी तो एम्प्लॉयज़ को ट्रेन वगैरह करना पड़ेगा, क्योंकि भाई कितना ही एआई यूज़ कर लो एम्प्लॉयज़ वगैरह तो रहेंगे, उनको एआई को भी तो मैनेज करना है, तो एम्प्लॉयज़ वगैरह को ट्रेनिंग देनी पड़ेगी।
अब नेक्स्ट और लास्ट टॉपिक पे आ जाइए इस चैप्टर में, Ind AS and information technology. हमने इस चैप्टर में पढ़ा अकाउंटिंग टेक्नोलॉजी वाला पार्ट कि टेक्नोलॉजी क्या क्या यूज़ में ली जा रही है अकाउंटिंग में, क्या सिक्योरिटी थ्रेट्स हो सकते हैं या उनको मिटिगेट कैसे कर सकते हैं, फ्यूचर में क्या क्या टेक्नोलॉजी अकाउंटिंग में यूज़ में ली जा सकती है, ये सब अपन ने बात करी। अब अकाउंटिंग और टेक्नोलॉजी को लिंक करने की बात करते हैं। इंड एएस, अपने पास अकाउंटिंग का मतलब अपन इंड एएस की बात कर रहे हैं। इंड एएस और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आपस में एक दूसरे का सहारा कैसे बन सकते हैं, एक दूसरे को कैसे सपोर्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले है role of technology in Ind AS implementation and validation, यानी इंड एएस को इंप्लीमेंट और वैलिड करवा वैलिडेट करवाने के लिए टेक्नोलॉजी कैसे रोल प्ले करेगी। यानी अगर किसी कंपनी को इंप्लीमेंट करना है कि मेरा इंड एएस, ये इंड एएस एकदम सही इंप्लीमेंटेशन हो जाए, इंड एएस फॉलो हो जाए अकाउंटिंग में, ठीक है, तो उसके लिए टेक्नोलॉजी कैसे रोल प्ले करेगी। तो उसके लिए बताया गया कि इंड एएस देखो एक प्रिंसिपल बेस्ड फ्रेमवर्क है। कैसे, फॉर एग्जाम्पल पीपी की बात करें, लिखा हुआ है पीपी, आप पीपी की डेफिनेशन है, इस आइटम को पीपी मानोगे, पीपी मान लोगे तो उससे आप इनिशियली कॉस्ट पे इस वैल्यू पे रिकॉर्ड करोगे, पूरा एक प्रोसीजर है, पूरा एक फिक्स प्रोसीजर है। ऐसे ही आपको मान लो फाइनेंशियल असेट रिकॉर्ड करनी है तो इंड एएस संजय में बोला गया है कि आप अगर ये कंडीशन फुलफिल करते हो तो एसीएम मेथड पे दिखाओ, ये कंडीशन फुलफिल हो रही है तो एफवीटीओसीआई पे, ये कंडीशन फुलफिल हो रही है तो एफवीटीपीएल पे। ऐसे ind as 115 में अपन ने देखा कॉन्ट्रैक्ट में परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन कितनी है, उसको आइडेंटिफाई करने के लिए पूरा तरीका है कि डिस्टिंक्ट गुड और सर्विस है या नहीं है, तो ये कुछ कंडीशन है, इसके बेसिस पे आप डिसाइड कर लेते हो। ये आपकी पूरी कंडीशंस वगैरह दे रखी है। ऐसे ind as 108 operating segment में अपन ने देखा हुआ है कि ये सेगमेंट ऑपरेटिंग सेगमेंट है कि नहीं है, क्या हम इन दोनों सेगमेंट्स को एग्रीगेट करके अकेला एक सिंगल ऑपरेटिंग सेगमेंट दिखा सकते हैं कि उसकी कंडीशन है, ये कंडीशन फुलफिल हो जाए तो। तो इंड एएस एक पूरा कंडीशन बेस्ड यानी प्रिंसिपल बेस्ड फ्रेमवर्क है। तो टेक्नोलॉजी इंड एएस इंप्लीमेंटेशन के प्रोसेस को पूरा वैलिडे-, वैलिडेशन प्रोसेस को ऑटोमेट कर सकती है by configuration at the account level, यानी रूल बेस्ड वैलिडेशन। मतलब क्या है, सॉफ्टवेयर के अंदर देखो, सॉफ्टवेयर जो है, सॉफ्टवेयर के अंदर अकाउंट लेवल पे आप कॉन्फ़िगरेशन डाल दो कि भाई सेल्स के अकाउंट में कितनी परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन, उसके बेसिस पे डेटा जाएगा, तो रूल बेस्ड वैलिडेशन डाल दो कि भाई इस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर ऑटोमेटिकली सॉफ्टवेयर आइडेंटिफाई कर ले कितनी परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन है। या फिर मान लो फाइनेंशियल असेट का अकाउंट है, तो फाइनेंशियल असेट के अकाउंट के अंदर ही सॉफ्टवेयर में कॉन्फ़िगरेशन डाल दो, यानी कोडिंग कर दो, जिससे जो भी फाइनेंशियल असेट का कॉन्ट्रैक्ट होगा, ईआरपी सॉफ्टवेयर है तो कॉन्ट्रैक्ट भी सॉफ्टवेयर में रहेंगे तो इंटीग्रेट हो जाएगा, तो सॉफ्टवेयर से वो पकड़ ले और उस सॉफ्टवेयर को खुद ही एनालाइज कर ले, कंडीशन आप डाल दो कि ये कंडीशन हो तो एफ वी टी पी एल, ये हो तो एफ वी टी ओ सी, ये हो तो ई सी एम, तो वो फाइनेंशियल असेट में उस अकाउंट में ऑटोमेटिकली उस मेथड से अकाउंटिंग करने लग जाए, अकाउंटेंट को कोई दिमाग ही नहीं लगाना। तो इंड एएस इंप्लीमेंटेशन पूरा ऑटोमेट हो सकता है टेक्नोलॉजी यूज़ करके। लेकिन अगर अकाउंट लेवल कॉन्फ़िगरेशन आप नहीं कर पा रहे हो, सॉफ्टवेयर में नहीं किया गया है कोडिंग वगैरह, तो आप फिर external source of technology use में ले सकते हो, यानी माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल भी यूज़ में ले सकते हो वैलिडेशन करवाने के लिए, जो कि जनरली बहुत लोग यूज़ में लेते हैं। और मैंने भी अपने स्टार्टिंग फेज में जब ये क्लासेस स्टार्ट करी थी तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल पे मेरी अच्छी कमांड है, तो मैंने बहुत सारी चीज़ें इसमें बहुत शीट्स बनाई थी फार्मूलाज वगैरह डाल के। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में आपके पास बहुत फार्मूलाज होते हैं, if we lookup और भी बहुत डिटेल्ड फार्मूलाज होते हैं, ऑफसेट मैच जो आपने अगर कभी यूज़ में लिए हो, तो इन फार्मूला से बहुत कंडीशन लगा के अभी भी मेरी वो शीट्स चलती है जिनमें पूरा डेटा ऑटोमेटिकली मेरे पास कैलकुलेट होकर मिल जाता था, ठीक है। तो वही है कि अकाउंट लेवल कॉन्फ़िगरेशन ही हुआ तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल भी यूज में लिया जा सकता है, जिसे आप एक्सटर्नल सोर्स ऑफ टेक्नोलॉजी बोलोगे। उसमें क्या करोगे, मान लो फाइनेंशियल एसेट की बात करें तो मुझे इस फाइनेंशियल एसेट को F V T P L, F V T O C या अमोर्टाइज्ड कॉस्ट के पे दिखाया, तो जितने भी फाइनेंशियल एसेट के कॉन्ट्रैक्ट हैं उनका डेटा आप एक्सेल में मेंटेन कर लो या सॉफ्टवेयर से एक्सेल में निकाल लो। क्या क्या डेटा आप कॉलम डाल लो, कॉलम डाल लो रेस्पेक्टिव आपको जो भी कंडीशन होती है कि आप इसे कॉन्ट्रेक्चुअल कैश फ्लो कलेक्ट करने वाले हो, आपका इंटेंशन है इसको बीच में बेचने का, या आप इसको ट्रेडिंग पर्पज से रखने वाले हो, ऐसे कॉलम डाल लो और उन कॉलम में कॉन्ट्रैक्ट में से डेटा डाल लो कि क्या क्या इंटेंशन है वो कॉन्ट्रैक्ट में लिखा होगा। उसके बाद फाइनल कॉलम में इफ या जो भी कंडीशन वाले रूल है वो डाल दो लॉजिकल फंक्शन एक्सेल के, और उसके अकॉर्डिंग आप फॉर्मूला सेट कर दो, वो ऑटोमेटिकली फॉर्मूला आपको दे देगा F V T P L, F V T O C I, A C M, जो भी आप आउटकम चाहते हो। या आप समझते होगे जिन्होंने एक्सेल यूज़ किया, जिन्होंने नहीं किया वो बस सुन लो और आगे बढ़ जाओ, उनमें कुछ नहीं कर सकता। यहाँ पे एक्सेल में वो सब चीज़ें करना अपने को नहीं सीखना है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कैसे टेक्नोलॉजी यूज़ की जा सकती है इंडिया इंप्लीमेंटेशन एंड वैलिडेशन के लिए। अब इसमें सेकंड पॉइंट है इसी टॉपिक के अंदर, steps to automate the Ind AS implementation process using technology. अब टेक्नोलॉजी यूज़ करके इंडियस इंप्लीमेंटेशन का प्रोसेस कैसे ऑटोमेट किया जाता है, किया जा सकता है, उसके कुछ स्टेप्स है क्या? तो देखो ये स्टेप्स कुछ स्पेसिफिक नहीं है, ये आप बना के लिखने का। ये जो टॉपिक है ना, क्वेश्चन एग्जाम में इससे रिलेटेड आ सकते हैं, बुक्स में अपने पास रहते हैं। तो इसके जो क्वेश्चन है इसमें आपको अपनी तरफ से आंसर लिखना होता है, बना के आंसर लिखना होता है, इसमें कुछ भी आपको ऐसा याद रखने की ज़रूरत नहीं है। फिर भी जो कॉमन स्टेप्स होते हैं वो मैंने यहाँ लिखे हैं, तो अगर आप ये याद रख लेते हो तो फिर आप एग्जाम में एज it is ये लिख के आ जाना, फिर आपको बना के लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और अगर आप ये याद नहीं रखते हो तो फिर आप बना के लिख के आना, क्योंकि ये टॉपिक ऐसा है जिसमें बना के इंस्टीट्यूट अपनी तरफ से लिखता है, आपको और कोई तरीका नहीं है इसके अंदर। तो ये उनमें से मैंने कॉमन स्टेप छाट दिए हैं, जो जो कॉमन स्टेप्स होते हैं, मेन कॉमन मेन और कॉमन स्टेप्स, और वो मैंने यहाँ पे आपको दे दिए। क्वेश्चन से मैं आपको दिखा दूंगा। तो इंडियस इम्प्लीमेंटेशन करना है और उसको ऑटोमेट करना है इस प्रोसेस को टेक्नोलॉजी के थ्रू, तो कैसे किया जा सकता है? देखो सबसे पहले तो आप क्या करो, ये प्रोसेस, ये जो स्टेप्स है ना ऊपर नीचे भी हो सकते हैं, डिपेंड करेगा कि आप कैसा सॉफ्टवेयर यूज़ में ले रहे हो या एक्सेल के थ्रू कर रहे हो, बिना सॉफ्टवेयर कर रहे हो, वो डिपेंड करेगा सब कुछ। तो इसमें मैं बोल रहा हूँ ना, स्टेप्स आप अपने मन से कर सकते हो, बस आप सुनते जाओ क्या क्या हो सकता है इसमें, कैसे किया जा सकता है। सबसे पहले तो आप अपने अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर को अदर ऑपरेशनल सिस्टम्स के साथ इंटीग्रेट कर दो, यानी जिस सॉफ्टवेयर में अकाउंटिंग हो रही है ईआरपी में बाकी सिस्टम्स भी इंटीग्रेट कर दो, inventory management, supply chain operation, contracts वगैरह के। तो उससे क्या होगा भाई, फाइनेंशियल एसेट वगैरह के कॉन्ट्रैक्ट्स वगैरह हम ईआरपी में मेंटेन करें, वो अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर से लिंक करो, भाई वो लिंक नहीं होगा तो वो डेटा को वेरीफाई कैसे कर पाएगा कि हाँ इस कॉन्ट्रैक्ट में ये लिखा हुआ था और उसके अकॉर्डिंग अपने को इस मेथड के अकॉर्डिंग अकाउंटिंग करनी है। तो पहले तो वो इंटीग्रेट करो, वो इंटीग्रेट करो। अब इंटीग्रेट करने के बाद आपको क्या करना है, अब इंटीग्रेट करने के बाद एक तो यह है कि सॉफ्टवेयर में कोडिंग कर लो, उसके अकॉर्डिंग वर्किंग करेंगे। लेकिन अगर सॉफ्टवेयर में कोडिंग नहीं कर पाए हम तो क्या करते हैं, एक्सेल। तो एक्सेल के लिए क्या करना पड़ेगा, डेटा एक्सेल में निकालना पड़ेगा, एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो अपन उसकी बात करते हैं पहले, फिर बाद में वो हाँ कोडिंग वगैरह पे आ जाएंगे। तो आप क्या कर लो, एक्सट्रैक्ट कर लो relevant data from accounting package contract documents. जो भी अकाउंटिंग का सॉफ्टवेयर है उसको अगर इंटीग्रेट कर दिया होगा तो वहीं से आप एक्सट्रैक्ट कर लो डेटा को, एक्सट्रैक्ट कर लो जो भी आपको डेटा चाहिए। मान लो अपन फाइनेंशियल एसेट का एक कॉन्ट्रैक्ट किया था तो उसका डेटा को अपन ने एक्सट्रैक्ट कर लिया अपने, ठीक है। बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट कर रखे थे फाइनेंशियल एसेट के, उसको एक्सट्रैक्ट कर लिया अकाउंटिंग पैकेज से एक्सेल फॉर्मेट के अंदर, कॉलम्स के अंदर अपन ने पहले प्री डिफाइंड प्री डिफाइंड एक टेम्पलेट बना लिया, जिसे कस्टम क्वेरीज भी बोला जाता है। एक टेम्पलेट आप फिक्स कर सकते हो ऐसे ईआरपी सॉफ्टवेयर में कि मुझे इस कॉलम में ये डेटा चाहिए, इस कॉलम में ये, इस कॉलम में ये, उस अकॉर्डिंग आपने इन्फॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट कर ली एक्सेल के अंदर। या कॉन्ट्रैक्ट डॉक्यूमेंट से, मान लो अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर को इंटीग्रेट नहीं किया, मेरे को सब कुछ एक्सेल पे करना है, तो कॉन्ट्रैक्ट डॉक्यूमेंट से मैंने एक्सेल में इंफॉर्मेशन बना ली, एक्सेल में इंफॉर्मेशन जचा दी, ठीक है। तो वही नेक्स्ट पॉइंट भी सेम उसी तरीके से, यूज कस्टम क्वेरीज या pre defined templates to extract information. Pre defined templates मतलब पहले से एक फिक्स फॉर्मेट बना लो जिसमें डेटा एक्सट्रैक्ट होके आ जाएगा आपके पास। Clean the data by removing unnecessary information. कई बार किसी सॉफ्टवेयर में प्री डिफाइंड टेम्पलेट नहीं है, वो एक साथ आपको 10-15 कॉलम निकाल के देगा। उस कॉन्ट्रैक्ट को जब आप एक्सट्रैक्ट करोगे एक्सेल में तो 10-15 कॉलम बना के दे देगा, और उसमें से 3-4 कॉलम आपके काम में ही नहीं आने वाले एनालाइज करने के लिए, तो वो 3-4 कॉलम आप हटा दो, क्लीन कर दो डेटा, यानी उन कॉलम को डिलीट कर दो। जो कॉलम चाहिए वही रखो ना, फालतू में इतनी बड़ी एक्सेल शीट बनाने की क्या जरूरत है। फाल मतलब पॉइंट सोचो क्या पॉइंट है, ये क्वेश्चन के सॉल्यूशन में लिखे हुए हैं, इसलिए मैंने बोला इसमें आप बना के बस अपनी मर्जी से लिखने का और कुछ नहीं है। Analyse the clauses in contract, clause जो भी है कॉन्ट्रैक्ट में उनको अब एनालाइज करो अब आप कि भाई क्या क्या क्लॉज लिखा हुआ है, भाई उसमें कॉलम में डेटा आ गया ना, एनालाइज करना है अब आपको। अब एनालाइज करके आपको क्या करना है, एक डिफाइन करना है। सबसे इंपॉर्टेंट सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप ये है, क्राइटेरिया और rules for categorising contract as per relevant Ind AS. आप क्राइटेरिया और रूल्स बना लो, आप क्राइटेरिया और रूल्स बना दो for categorising contract as per relevant Ind AS. जैसे ind as 109 के according F V T P L, F V T O S या ए सी एम, किस मेथड पे दिखाएं इस फाइनेंशियल एसेट को, तो क्राइटेरिया और रूल बना दो कि भाई ये कंडीशन फुलफिल हुई, इफ ये ये हुआ तो ए सी एम, अदरवाइज ये ये हुआ तो F V T O C I, otherwise F V T P L. तो ये क्राइटेरिया आप रूल बना दो, लॉजिकल फंक्शन आप जानते हो एक्सेल के, वो यूज़ करके आप ये कर सकते हो, ठीक है। तो पहले क्राइटेरिया डिसाइड कर लो कि आपको रूल क्या बनाना है, यानी ind as के कंडीशन, ind as के रूल्स आपको फॉलो करने हैं, ठीक है। ind as के रूल आप पता कर लो और वो डिफाइन कर लो, एक बार लिख लो आप अपने पास। इसके बाद अब आप क्या कर दो, कोडिफाई कर दो, कोड डाल दो, ठीक है, कोडिंग कर दो अब आप ईच क्लोज। अब यहाँ पे कोडिंग वाली बात आ गई, वही जो पर मैंने बोला था अगर इंटीग्रेट करा होगा तो कोड कर दो, कोडिफाई कर दो each clause by assigning appropriate parameters, tags, attributes, labels या values based on defined criteria, ठीक है। अब इसमें पूरी लैंग्वेज ऐसी टेक्निकल आ जाएगी जो अजीब लगेगी, पर ये याद रख लेना, बाकी तो फालतू है, इसमें तो कोई भी 4-5 पॉइंट लिखो चलता है। तो codify each clause by assigning appropriate parameters, tags, attributes, labels या values based on defined criteria. जो आपने क्राइटेरिया डिफाइन किया, जो अभी अपन ने बना लिया कि हाँ भाई ये ये कंडीशन होनी चाहिए, तब इस मेथड से इस मेथड से ऐसे दिखाएंगे, जो भी चीज़ आपको करवानी है ऑटोमेट। अब उसका कोडिंग कर दो, उसकी कोडिंग कर दो आप अप्रोप्रिएट पैरामीटर या टैग्स या एट्रीब्यूट्स, लेबल्स या वैल्यूज डाल के कि भाई इस वाले आ, कोड को आपने ये कोडिंग दे दी, भाई ये आ, अगर हम कॉन्ट्रेक्चुअल कैश फ्लो लेना चाहते हैं और इंटेंशन है मैच्योरिटी तक होल्ड करेंगे, तो उसको आपने एक पैरामीटर टैग या एट्रीब्यूट डाल दिया, कुछ भी आपने उस पर टैग या लेबल वैल्यू कुछ भी डाल दी, ठीक है। कोडिंग इसी तरीके से करी जाती है, इसको आपने ए बोल दिया, इसको बी बोल दिया, इसको सी बोल दिया, इस तरीके से कोडिंग कर दो। इसके बाद असाइन करो स्कोर्स, वेट्स या बुलियन वैल्यू जीरो और वन टू पैरामीटर्स। जो भी आपने पैरामीटर्स बना लिए, जो भी आपने पैरामीटर्स बना लिए उनको आप बुलियन वैल्यूज अलोकेट कर दो। बुलियन वैल्यूज का मतलब क्या है, स्कोर्स या वेट्स। बुलियन वैल्यूज होती हैं जीरो और वन। ये बिल्कुल टेक्निकल लैंग्वेज है, जो लोग एक्चुअल में सॉफ्टवेयर कोडिंग करते हैं, सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स होते हैं, वो लोग ये वर्डिंग यूज में लेते हैं, उनके लिए आपको बिना बात में दे रखी है, पर आप थोड़ा सा सुन लो। ये क्या है, आपने कोडिंग डाली, मैं एक्सेल के तरीके से बताता हूँ। एक्सेल में आपने फंक्शन डाला, अब उस फंक्शन में देखो जीरो और वन असाइन कर दो, भाई जीरो हुआ तो यस, वन हुआ तो नो, इस तरीके से कुछ भी आप अपने अकॉर्डिंग कोड रख लो। तो अब आप देख लो जिसमें जीरो जीरो आया यानी वो यस है। भाई मान लो मेरा ये था कि ये फाइनेंशियल एसेट है या नहीं है, मान लो ये एनालाइज करना था मुझे, तो जीरो जीरो यानी यस, वन यानी नो, ठीक है, या फिर जीरो यानी नो, वन यानी यस, कुछ भी कर सकते हो, वो आपके ऊपर है। तो आप असाइन कर दो कि बुलियन वैल्यू जीरो का मतलब क्या होगा और वन का मतलब क्या होगा, रेस्पेक्टिव पैरामीटर्स कि भाई इस वाली कंडीशन को फुलफिल किया तो जीरो आना चाहिए आंसर, इस कंडीशन को फुलफिल किया तो आंसर वन आना चाहिए, जिसे आप स्कोर, वेट या बुलियन वैल्यूज भी बोल सकते हो। तो ये सब बात चल रही है, तो ये आप सॉफ्टवेयर में कर दो, यहाँ तक सॉफ्टवेयर की बातें थी, ये सॉफ्टवेयर में अगर कोडिंग करते हो। अब एक्सेल की बातें वापस, अगर एक्सेल में कर रहे हो तो क्या करना है, establish conditions using Excel formulas, जो अभी तक मैं एग्जांपल दे रहा था आपको, लॉजिकल फंक्शंस लगा दो, if we lookup ये सब लगा के। इसके बाद या फिर सॉफ्टवेयर से कर रहे हो तो डेवलप करो ऑटोमेटेड एल्गोरिदम स्क्रिप्ट या use to evaluate data. Software में ऑटोमेटेड एल्गोरिदम स्क्रिप्ट या रूल्स, ये जो अभी समझाए थे मैंने आपको, ये सब आपको सॉफ्टवेयर में बनाने पड़ेंगे, ठीक है, डेवलप करवाने पड़ेंगे डेटा को इवेल्युएट करने के। तो डेटा इवेल्युएट हो जाएगा एक्सेल में या फिर सॉफ्टवेयर में, बता दिया मैंने। उसके बाद क्या करना है, आपको आउटकम मिलेगा। तो based on the analysis and finding, जो सॉफ्टवेयर में कंडीशन आपने लगाई एक्सेल में या सॉफ्टवेयर में, उसे एनालाइज हुआ होगा और फाइंडिंग्स आई होगी आपके पास, आप इवेल्युएट कर लीजिए रिजल्ट को या डिटरमाइन कर लीजिए, आपको रिजल्ट मिल जाएगा आपका। यानी स्कोर या वेट्स जो भी आपने पैरामीटर्स को असाइन करे थे उससे आंसर आएगा। आंसर में जीरो वन ऐसे आया होगा बुलियन वैल्यू सपोज, तो जीरो मतलब येस था, वन मतलब नो था, अपने अकॉर्डिंग जो भी आपने असाइन किया होगा, खत्म। इसके बाद जो भी रिजल्ट आया उसको आप डॉक्यूमेंट करोगे, मतलब जो भी आपने कंडीशंस वगैरह लगाई थी, रेशनली जो भी था, रेशनली जो भी आपने प्रोसेस यूज़ किया था ऑटोमेट करने के लिए, उसको आप डॉक्यूमेंट करके रखोगे। और जो आपकी एनालिसिस उसका जो भी रिजल्ट आया उसका भी आप डॉक्यूमेंटेशन करके बुक्स में, बुक्स ऑफ अकाउंट्स बना के रखोगे, मतलब जो भी डॉक्यूमेंट्स है वो आप अपनी फाइल्स बना के रखोगे, क्योंकि बाद में किसी को रिव्यू करना है, चेक करना है, वो कर सके। इसके बाद देखिए लास्ट इसमें point, advance technology that may be adopted है। ऑटोमेट करना है इंडिया इम्प्लीमेंटेशन प्रोसेस, तो कुछ एडवांस टेक्नोलॉजीज और हैं जो मार्केट में अवेलेबल है जिनको अडॉप्ट किया जा सकता है। सबसे पहले बिजनेस इंटेलिजेंस सॉफ्टवेयर को आप यूज़ में ले सकते हो। बिजनेस इंटेलिजेंस सॉफ्टवेयर इन सब में बहुत हेल्प करता है, कॉन्ट्रैक्ट से डेटा वगैरह लेके उनको एक्सट्रैक्ट करवाने में, एनालाइज करवाने में। इसके बाद यूटिलाइज कर सकते हो OCR technology to extract information automatically. OCR एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो आपने यूज़ भी करी होगी बहुत लोगों ने शायद। इसमें क्या होता है, पेपर पे कोई भी डेटा लिखा हुआ है, कॉन्ट्रैक्ट बना हुआ है, उसको अगर आप ओसीआर टेक्नोलॉजी से स्कैन करोगे ना तो पेपर पे जो लिखा हुआ है ना उससे भी वो स्कैन करके आपको वर्ड फॉर्मेट में, एक्सेल फॉर्मेट में जैसा भी चाहिए वैसा दे देता है। तो वो आप काम में ले सकते हो, अप्लाई कर सकते हो machine learning and NLP techniques to extract data automatically. ये भी सेम वैसा ही है कि आपने डेटा मशीन में अपलोड कर दिया सॉफ्टवेयर में, और मशीन लर्निंग है उस सॉफ्टवेयर के अंदर आपने मशीन लर्निंग डाल दी, एआई, एनएलपी टेक्निक, ये भी आपकी लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग टेक्निक्स होती हैं जो कि बहुत टेक्निकल चीज़ें हैं जिस पे आपको जाना नहीं है, बस नाम ध्यान रखना। तो machine learning and NLP techniques लगा दो तो उससे क्या होगा, मशीन लर्निंग ऑटोमेटिकली वो उस कॉन्ट्रैक्ट को पढ़ के डेटा रेलिवेंट डेटा कलेक्ट कर लेगी और एनालाइज करके आपको आंसर दे देगी। इसके बाद यूटिलाइज कर सकते हो workflow automation tools to streamline the process. आप वर्कफ्लो ऑटोमेशन टूल्स बना सकते हो, मतलब वही ऑटोमेशन के टूल्स आप बना लीजिए और उसका प्रोसेस तैयार करके आप डाल दीजिए ताकि आपका प्रोसेस हमेशा के लिए स्ट्रीमलाइन हो जाए। एक बार आपने प्रोसेस बना दिया तो हर बार तो बस वो डेटा ऑटोमेटिकली लेगा और कैलकुलेशन करके ऑटोमेटिकली काम होता जाएगा। तो वर्कफ्लो ऑटोमेशन टूल्स आप बना सकते हो। तो ये इन्होंने बताया, बस टेक्निकल चीज़ें हैं, इनमें तो कोई भी कुछ पॉइंट्स आप ध्यान रख लेना। बाकी ये वाला टॉपिक में मैंने आपको बोला बना के लिखने का है, समझ के अपनी अंडरस्टैंडिंग के बेसिस पे लिखने का है, इसका क्वेश्चन मैं दिखाऊंगा। बाकी जितने भी टॉपिक इस चैप्टर में थे वहाँ आपको रटना था, बस ये लास्ट टॉपिक ऐसा है जिसमें आप बना के अपनी अंडरस्टैंडिंग से लिख सकते हो। फिर भी पॉइंट्स दिए हैं, इनमें से आप याद कर लोगे, पाँच छः पॉइंट्स आपका काम हो जाएगा। ये आपका चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। फालतू एकदम घटिया चैप्टर था पर अपन ने कर लिया है, इसमें कुछ समझने जैसा है नहीं। एक बार जो अपन ने पढ़ा है फटाफट से दो मिनट में रिवाइज करते हैं, फिर क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए Accounting and Technology में अपन ने समझा इस चैप्टर में कि अकाउंटिंग प्रोफेशन में टेक्नोलॉजी कैसे यूज़ आ रही है और उसका इम्पैक्ट क्या हो रहा है। जिसमें सबसे पहले करंट टेक्नोलॉजी इन अकाउंटिंग क्या क्या यूज़ आ रही है, ऑटोमेशन प्रोसेस यानी सॉफ्टवेयर और अदर टूल्स यूज़ में लेके हम मैनुअल प्रोसेस ऑटोमेट करें, जिसके कुछ बेनिफिट्स और ड्रॉबैक्स मैंने आपको बताए। फिर रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन एक इमर्जिंग टेक्नोलॉजी है जिसने फाइनेंशियल रिपोर्टिंग को रिवॉल्यूशनाइज कर दिया पूरा का पूरा, सॉफ्टवेयर रोबोट्स यानी बॉट्स को यूज़ में लेके मैनुअल एंड रिपीटेटिव टास्क के लिए। इससे आप डेटा एक्सट्रैक्ट करके कैलकुलेशन परफॉर्म करिए और रिपोर्ट्स जनरेट कर देते हैं मिमिकिंग ह्यूमन इंटरवेंशन, और ये CFS बनाने में जनरली काम में लिए जा रहे हैं। क्लाउड कंप्यूटिंग का मतलब है computing services over the internet मिलना। इसके कुछ एप्लीकेशन देखे, बेनिफिट्स देखे, चैलेंजेस, ड्रॉबैक्स। इसके बाद एंटरप्राइज रिसोर्स प्लानिंग, इसका मीनिंग था कि आप सॉफ्टवेयर है जो कि ऑर्गेनाइजेशंस को day to day business activities को मैनेज करने में काम में आता है, अकाउंटिंग, सप्लाई चेन ऑपरेशंस वगैरह। ये मल्टीपल बिजनेस प्रोसेसेस को कनेक्ट कर देता है और डेटा डुप्लीकेशन हटा देता है। डिफाइंड डेटा स्ट्रक्चर पे ये एस्टेब्लिश है विद कॉमन डेटाबेस यानी स्कीमा। इसके बेनिफिट्स अपन ने देखे। ये सिस्टम वर्क कैसे करता है, वही डिफाइंड स्टैंडर्ड डेटा स्ट्रक्चर है जहाँ एक डिपार्टमेंट की information authorised users immediately available हो जाती है और real time data other business processes में अक्रॉस डिपार्टमेंट वोवन होता चला जाता है। और ये जब काम में आता है ज़्यादातर जहाँ बिजनेस, मेजर बिजनेस फंक्शन के लिए मॉड्यूल बनाए गए हों।
अब integrating internal control over financial reporting with ERP करना हो या financial closing and reporting with ERP करना हो तो उसके कुछ स्टेप्स दिए गए थे, जो अपन ने देखा कि फाइनेंशियल रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट्स का आइडेंटिफिकेशन प्रोसेस में होना चाहिए, डॉक्यूमेंटेड प्रोसेस का रिव्यू होना चाहिए। इसके बाद चेंज मैनेजमेंट फंक्शनैलिटी को आप यूज़ करोगे वैलिडेट करने के लिए चेंजेस को, और चेंजेस आप ये देखोगे कि डिजाइनेटेड इंडिविजुअल्स ने ऑथोराइज करें ना, चेंज रिक्वेस्ट को आप रिव्यू करोगे प्रॉपर ऑथोराइजेशन के लिए। रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है प्रोसेस में वो क्लियरली डिफाइन होनी चाहिए। क्वालिफिकेशन जो है इंडिविजुअल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग रोल्स में वो उनकी आप चेक करोगे, और जो इंडिविजुअल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के अंदर है उनके पास अप्रोप्रिएट नॉलेज है कि ये आप चेक करोगे। ईआरपी सिस्टम इन्वेंट्री मैनेजमेंट के लिए मैंने स्टेप्स बताए, ये आप देख लोगे। Bill of material management, purchase order controls, costing के method, labour cost, over absorption rate वगैरह। फिर internal control over financial reporting inventory के ऊपर कैसे ईआरपी से आ सकता है, जिसके मैंने कुछ आपको पॉइंट्स बताए। सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटीज़ आपको इन्फोर्स कराना है, एक्सेस कंट्रोल्स इंप्लीमेंट कराने हैं, वर्कफ्लो अप्रूवल प्रोसेस आपके पास होना चाहिए, इंटीग्रेट करवा लो बारकोड स्कैनर्स और आरएफआईडी रीडर्स इंटीग्रेट कर लोगे, technology driven data analytics tools और मैनेजमेंट को डैशबोर्ड और कस्टमाइज रिपोर्ट्स दे दोगे। अकाउंटिंग में साइबर सिक्योरिटी के थ्रेट्स क्या क्या आ सकते हैं, denial of service attack, phishing attacks, malware attacks, आपका supply chain attacks, insider threats और रैंसमवेयर अटैक्स। अब इनको मिटिगेट कैसे किया जा सकता है, password management, access control, incident response planning, network security, employee training, encryption, data backup. फिर टेक्नोलॉजी का फ्यूचर क्या है आपका अकाउंटिंग के अंदर, ब्लॉकचेन डिसेंट्रलाइज्ड ट्रांसपेरेंट लेजर होती है जिसमें सिक्योर ट्रांजैक्शन होते हैं। इसमें डिस्ट्रीब्यूटेड नेटवर्क पे डेटा शेयर किया जाता है और वेरीफाई किया जाता है मल्टीपल पार्टिसिपेंट्स के थ्रू। और इसका इम्पैक्ट क्या आएगा फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के ऊपर, जो मैंने आपको बताया एक तरीके से फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में क्या क्या हेल्प कर पाएगा। फिर artificial intelligence, artificial intelligence human intelligence का एक सिमुलेशन है जो मशीन्स में डाला जाता है ऐसा टास्क परफॉर्म करने के लिए जो ह्यूमन ही कर सकते थे। ये डेटा को एनालाइज करके फ्यूचर के प्रेडिक्शन लगा सकता है और ये मशीन लर्निंग के साथ अगर इन्वॉल्व कर दिया तो ये टास्क खुद से भी लर्न करके परफॉर्म करने लगेगा। इसके अपने बेनिफिट्स और चैलेंजेस देखे। इसके बाद देखिए इंड एएस और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इंड एएस और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का आपस में लिंक क्या है। इंड एएस के इंप्लीमेंटेशन और वैलिडेशन में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी काम में दे सकती है, क्योंकि आप अकाउंट लेवल पे कॉन्फ़िगरेशन कोडिंग करके आप इंड एएस का वैलिडेशन करा सकते हो। इसके अलावा अगर कॉन्फ़िगरेशन नहीं करते तो आप एक्सेल यूज़ में लेके भी वैलिडेशन कर सकते हो, जो कि अपन ने यहाँ स्टेप्स के थ्रू देखा कि कैसे ऑटोमेट किया जा सकता है इंड एएस इंप्लीमेंटेशन प्रोसेस। आप अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर को इंटीग्रेट कर दीजिए, इसके बाद आप एक्सट्रैक्ट कर लीजिए डेटा, इरेलीवेंट डेटा क्लीन कर दीजिए, एनालाइज कर लीजिए कॉन्ट्रैक्ट, डिफाइन कर दीजिए क्राइटेरिया, क्वालिफाई कर दीजिए ईच क्लॉज को, असाइन कर दीजिए बुलियन वैल्यूज, इस्टेब्लिश कर दीजिए कंडीशन एक्सेल में, और अगर सॉफ्टवेयर में तो डेवलप कर दीजिए एल्गोरिदम्स। इसके बाद आपके एनालिसिस फाइंडिंग्स के बेसिस पे आप रिजल्ट पता कर लीजिए, उसको डॉक्यूमेंट कर लीजिए, कुछ ऑटोमेटेड टूल्स और आप यूज़ में ले सकते हैं। ये था इस चैप्टर का पूरा कंसेप्ट।
अब आ जाइए आप QUESTION BANK पे। QUESTION BANK में टिक लगाना है, इस चैप्टर में कुछ स्पेशल नहीं है, फटाफट से टिक लगाते हैं, कंप्लीट करते हैं। लेक्चर जरूर थोड़ा लेंदी हो गया, पर ये फटाफट से अपन ने फालतू जो कचरा था कंप्लीट किया है। क्वेश्चन वन देखो, बहुत बड़ा क्वेश्चन देखने को मिलेगा आपको। कुछ ईआरपी के थ्रू कंपनी ट्रांजैक्शन कर रही है, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग की वीकनेस नजर आई है internal control over financial reporting में। आपको पता है ये जो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के ऊपर इंटरनल कंट्रोल ईआरपी से करना था ना, वही पॉइंट्स में बता रखा है क्या क्या वीकनेस है। जैसे देखो डॉक्यूमेंटेड प्रोसेस नहीं है, मैंने बोला रिव्यू करो, डॉक्यूमेंटेड प्रोसेस होना चाहिए फाइनेंशियल रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट्स का। इसके बाद देखो चेंजेस जो हैं वो प्रॉपरली ऑथोराइज नहीं है, ऐसा बोला गया है। तो बस आपको वही पॉइंट दे भी रखे, याद नहीं करोगे तो भी यहाँ से याद आ जाएंगे, क्वेश्चन में भी खुद नहीं दे दिए इन्होंने। इलस्ट्रेटिव स्टेप्स पूछे, बस आप वही कोई भी पाँच छः स्टेप्स लिख देना, मैंने आपको बताया हैं, तो वही यहाँ पे बोल्ड करे हुए हैं, बस आपको वही आंसर में लिखने हैं। जो कीवर्ड्स मैंने आपको नोट्स में दे रखे हैं वो एज इट इज़ लिखना पड़ेगा, इस, इस चैप्टर में ध्यान रखना पड़ेगा। और कहीं नहीं बोला क्योंकि ये थियोरी वाला चैप्टर है पूरा का पूरा, मतलब थ्योरी कौन सा आपका कोई कंसेप्ट की थ्योरी नहीं है, ये रटने वाला चैप्टर है जो थियोरी सब्जेक्ट में होता है। इसके बाद नेक्स्ट सर, इसमें तो बहुत सारे पॉइंट्स हैं, पर जितने मैंने लिखवाए मैक्सिमम उतने ध्यान रखने हैं, पाँच छः एग्जाम में लिखने हैं, उससे ज़्यादा नहीं लिखने, उसमें आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें कंपनी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, इंड एएस टू लगा रही है इन्वेंट्री के लिए, तो इन्वेंट्री के लिए ईआरपी सिस्टम चाहती है कंपनी, और internal control over financial reporting चाहिए उसका इन्वेंट्री मैनेजमेंट पे, इन्वेंट्री मैनेजमेंट पे, तो वो आप पूरा गाइड कर दोगे। इसके बाद इन्होंने कुछ पूछे हैं स्टेप्स, अगर कंपनी ईआरपी सिस्टम अफोर्ड नहीं कर पा रही है इन्वेंट्री मैनेजमेंट के लिए, फिर भी कंपनी इंड एएस टू इंप्लीमेंट करना चाहती है तो पॉसिबल है, बिल्कुल पॉसिबल है। मैंने बताया था ना इंड एएस का इंप्लीमेंटेशन करना पॉसिबल है, पॉसिबल है। अगर कंपनी ने अकाउंट लेवल पे कोडिंग नहीं करवाई यानी सॉफ्टवेयर यूज़ नहीं करी है तो कैसे एक्सेल यूज़ में लेके एक्सटर्नल टेक्नोलॉजी, वो आप बताओगे। तो पहले आप ईआरपी के थ्रू बता दोगे इन्वेंट्री मैनेजमेंट, तो वही maintain bill of material, implement purchase order, mid track depot वाला। और इसके बाद integration of ICOFR in ERP system, ये कैसे आएगा, ईआईपी वाला, ईआईपी वाला, ठीक है, ई चार आई और पी, ठीक है। मेन कीवर्ड भाई यही है, यही आपको लिखना है, आसपास की लैंग्वेज बना के लिखना। सर बहुत बड़ा पैराग्राफ लिखा है इन्होंने, कुछ नहीं लिखना, बस मेन कीवर्ड लिखना है, आसपास के आ, दो चार वर्ड आप बना के लिखोगे और कुछ भी नहीं। आसपास के वर्ड नहीं बन पाए तो भी कोई बात नहीं, मेन कीवर्ड यही है, इसी के मार्क्स मिलने वाले हैं, जो आपको नोट्स में दिया है बस वो याद करना, ठीक है। इसके बाद वही अब ईआरपी सिस्टम अगर नहीं लगा पाए तो इन्वेंट्री मैनेजमेंट का ऑटोमेशन वगैरह करना है तो कैसे होगा, इसमें थोड़े बहुत पॉइंट लिखे हैं, बाकी और भी क्वेश्चन इसके देखेंगे। आप एक्सपोर्ट कर लीजिए रेलिवेंट डेटा, अकाउंटिंग पैकेज से निकाल लीजिए, लेबल लगा दीजिए कॉरस्पॉन्डिंग डेटा पे, मैंने बताया था ना, आप असाइन कर दीजिए parameters, tags, attributes, labels, values. इसके बाद आप फार्मूलाज इस्टेब्लिश कर दीजिए कंडीशन एक्सेल में फार्मूलाज के थ्रू जो बताया था। आप फार्मूलाज किसके लिए लगाओगे, इन्वेंट्री के लिए, material cost, labour cost, overhead absorption road rate, ये सब के लिए आप फार्मूलाज लगा लीजिए, कॉस्ट कैलकुलेट हो जाएगी और स्प्रेडशीट में आपको रिपोर्ट मिल जाएगी, फाइनल आंसर मिल जाएगा। तो ये बनाने के आंसर होते हैं, बना के लिखने का होता है पूरा का पूरा, अपनी मर्जी से बना के कुछ भी लिखो। पहली बात ये पूरा क्वेश्चन फालतू है, बहुत कम चांस होते हैं ऐसा इतना क्वेश्चन आने का, ये वाला फालतू क्वेश्चन है ये, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, इस चैप्टर के जो क्वेश्चन आप देखोगे ना अपने पास जो अवेलेबल है वो अजीब अजीब वाले क्वेश्चन है। एग्जाम में क्या डायरेक्ट क्वेश्चन भी आ सकते हैं। ऑटोमेशन प्रोसेस क्या होता है बताओ, उसके बेनिफिट्स और लिमिटेशन वो अपने पढ़ा। क्लाउड कंप्यूटिंग क्या है, बेनिफिट्स लिमिटेशन, ऐसा नॉर्मल भी पूछ सकता है, तो आपको मालूम है नोट से छापना है। इसमें अपने पास जो क्वेश्चन है वो अजीब कैटेगरी वाले हैं, मतलब जिनमें फालतू में क्वेश्चन बड़ा दिखाया जा रहा है कि स्टडी टाइप कुछ होगा नहीं। बाकी कंपनी देखो इंपोर्ट करिए ऑयल सीड, कुछ कॉन्ट्रैक्ट एंटर करें, ठीक है, अब इन सब की इन्फॉर्मेशन है। यहाँ पे कंपनी ये डिसाइड करना चाहती है कि ये कॉन्ट्रैक्ट डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट है क्या ind as 109 के अकॉर्डिंग या नहीं है। तो डेरिवेटिव वगैरह की मीनिंग ind as 109 में अपन ने देखी है, तो उसके अकॉर्डिंग आंसर देना है कि नहीं। यहाँ पे आप देखो कंपनी जो है ना ईआरपी अकाउंटिंग पैकेज है उसमें प्रॉपरली उन्होंने कॉन्फ़िगर नहीं किया, ठीक है, ईआरपी के अंदर, यानी अकाउंट लेवल पे कॉन्फ़िगरेशन नहीं किया, इसलिए कंपनी जो है ये external source of technology use में लेके पता करना चाहती है नेचर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट डेरिवेटिव है या नहीं है। यानी ये Accounting & Technology चैप्टर का क्वेश्चन है, 109 का ऊपर आ गया लेकिन उसका क्वेश्चन नहीं है। आपको Accounting & Technology यूज में लेके ind as का इंप्लीमेंटेशन करवाना है, 109 के अकॉर्डिंग पता करना है ये कॉन्ट्रैक्ट, ये कॉन्ट्रैक्ट क्या डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट है या नहीं है। तो टेक्नोलॉजी कैसे इंप्लीमेंट करोगे, कौन सी वाली, एक्सटर्नल सोर्स वाली। इन्होंने बोला कि ईआरपी पैकेज हम कॉन्फ़िगर नहीं कर पा रहे हैं, तो आप क्या करोगे, एक्सट्रैक्ट डेटा करोगे अकाउंटिंग पैकेज से। इसके बाद आप वही क्लीन कर लीजिए, कोई अननेसेसरी इन्फॉर्मेशन डिफाइन कर दीजिए, criteria for categorising the contract, condition बना लीजिए एक्सेल फॉर्मूला से, फंक्शन यूज़ करोगे मैंने बताया था, और असाइन कर दीजिए अप्रोप्रिएट लेबल वैल्यूज। वही सेम पॉइंट है जो मैंने लिखे, आप अपनी मर्जी से बना के लिख सकते हो सोच सोच के, और या फिर नोट्स में याद कर लीजिए। तो इसमें तो यही कुछ पॉइंट्स लिखे हैं, बाकी पॉइंट्स वही फालतू सेम रिपीटेड पॉइंट्स। अब यहाँ पे देखो एक पॉइंट मैं पढ़ाता हूँ, ये पॉइंट पढ़ के आपको सोचना चाहिए क्या पॉइंट लिखा है। Open the exported data in Microsoft Excel, मतलब ये पॉइंट है इंस्टीट्यूट का लिखा हुआ, ये आंसर में इंस्टीट्यूट ने लिखा है, बताओ, मतलब शर्म आनी चाहिए उनको ये पॉइंट बनाते हुए, ये बिल्कुल फालतू है। जो मेन पॉइंट है जो आपको ध्यान रखना है वो मैंने नोट्स में आपको इनकॉर्पोरेट कर दिए। तो नोट्स में तो बहुत सारे थे, तो आप सारे छाप के आ सकते हो, ठीक है, तो जो भी होगा आपको मार्क्स पूरे मिलेंगे। फिर नेक्स्ट, ऐसे एक एंटिटी है जो ब्रॉडबैंड सर्विस और वॉइस कॉल सर्विस दे रही है अपने कस्टमर्स को, मतलब ये कंपनी क्या है, टेलीकॉम कंपनी है, तो सिम कार्ड में ब्रॉडबैंड की सर्विस भी देती है, वॉइस कॉल की सर्विस भी देती है और बहुत सारी सर्विस देती है, मॉडम वगैरह भी इंस्टॉल करती है। आपको देखना है कि ये कंपनी के ने जो कॉन्ट्रैक्ट किया है इसमें परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन कितनी है ऑटोमेटेड प्रोसेस के थ्रू। बस ये ऑटोमेटेड प्रोसेस से समझ जाना, ये Accounting & Technology चैप्टर का क्वेश्चन है। ऊपर तक ऐसा लगता है ind as 115 का क्वेश्चन है कि परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन कितनी है, पर ऑटोमेटेड प्रोसेस से कैसे पता करेंगे, तो बस वही आपको बताना है। आप सबसे पहले वही, अब इसमें ऊपर नीचे लिख देते हैं, ये क्लॉज एनालाइज कर लीजिए, क्वालिफाई कर दीजिए each clause using parameter tags, assign कर दीजिए boolean value, define criteria, develop automated algorithm, utilize scores और वेस्ट टू पैरामीटर्स। सेम वही चीज़ें, कुछ भी नहीं है।
नेक्स्ट, टी लिमिटेड ट्रांसपोर्ट की कंपनी है जो बस चलाती है अलग अलग सेक्टर्स में, डिफरेंट रूट्स पे, तीन जगह वो बस चला रही है। तीन सेगमेंट इन्होंने बताया कि हमारे तीन सेगमेंट है। अब सेगमेंट वन और टू जो है ना उसको एग्रीगेट करना चाह रहे हैं ये, तो क्या इंडेक्स के अकॉर्डिंग ये एग्रीगेट कर सकते हैं, उसमें कुछ कंडीशन है वो फुलफिल हुई तो करेंगे, नहीं करेंगे तो इंडेक्स का क्वेश्चन होता, पर अब ये इंडेक्स का नहीं, ये क्या बन गया यहाँ पे देखिए, steps involve to automate the process to decide whether appropriate to aggregate segment one and two, यानी इस को ऑटोमेट करने के लिए क्या प्रोसेस लेने पड़ेंगे, टेक्नोलॉजी का क्वेश्चन, ताकि आप देख सको कि एग्रीगेट करें कि नहीं करें सेगमेंट, तो प्रोसेस से ऑटोमेट किया जा सकता है क्या, बिल्कुल सेम वही लिखना है आप। तो स्टेप्स टू ऑटोमेट प्रोसेस समझ में आ गए, क्वेश्चन देखिए लास्ट में लाइन पढ़नी है बस, सबसे इंपॉर्टेंट, ऊपर का सब फालतू है, कुछ पढ़ना ही नहीं है, मेरे को क्वेश्चन नहीं पढ़ा रहे हैं डायरेक्टली, इससे मतलब वही स्टेप, रेलिवेंट डेटा एक्सट्रैक्ट कर लो, डिफाइन क्राइटेरिया, अप्लाई एल्गोरिदम्स और use based on analysis finding, evaluate कर लो रिजल्ट, डॉक्यूमेंट कर दो और रिजल्ट को और आपके रेशनल को, और आप एडवांस टेक्नोलॉजी वाला एक पॉइंट लिख दिया, use tool such as business intelligence software, खत्म। कोई भी उसमें से पॉइंट्स उठा के आप लिख सकते हो अपनी इच्छा से, पाँच छः पॉइंट्स खत्म, बाकी आप बना के भी लिख सकते हो। फालतू है एकदम, बिल्कुल फालतू है, कचरा है, कुछ भी नहीं है, इसमें दिमाग लगाने मत बैठना। नेक्स्ट क्वेश्चन में ऐसा ही है, एक कंपनी है जो मार्केट में एंटर हुई है और ये कंपनी एक कंसिडरेशन पे कोई कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर रही है। इस कॉन्ट्रैक्ट में क्राइटेरिया कस्टमर के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया है, उसमें देखना है कि ये कॉन्ट्रैक्ट वन वन फाइव के अकॉर्डिंग है या नहीं है, कितने कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, एक कॉन्ट्रैक्ट्स में कितनी सर्विसेज हैं, वो सब आपको पता करनी है। तो ये बिल्कुल क्वेश्चन इंडेक्स का लग रहा है। अब आगे देखो स्टेप्स बताओ, to automate process to perform above task, automate कैसे करोगे, सेम वही चीज़ है, कुछ भी अलग नहीं है। तो सबसे पहले वही integrate accounting software with other operational system, assign specific tags और एट्रीब्यूट्स, यूज कस्टम क्वेरीज और pre defined templates to extract information. इसके अलावा इस क्वेश्चन में इन्होंने एडवांस टेक्नोलॉजीज बता दी, utilize OCR technology, apply machine learning NLP techniques to extract data, utilize workflow automation tools to streamline contract identification process. इसी के साथ ये क्वेश्चन भी कंप्लीट। तो इसी के साथ इस चैप्टर के सारे क्वेश्चन अपन ने देख लिए हैं, कोई नई चीज़ नहीं थी, बस क्वेश्चन में अपन ने देख लिया कि कैसे आपको आंसर करना था, जो मैंने आपको नोट्स में लिखवाया वही आपको आंसर में लिखना था। यहाँ पे कोई सॉल्व करने जैसा कुछ नहीं था प्रैक्टिकल, बस वही चीज़ छापनी है आपको, जितना मैंने लिखवाया उतना ही छापना। ऐसा नहीं कि सर इन्होंने पैराग्राफ भर दिए तो कुछ नहीं कर सकते, जो कीवर्ड्स हैं जो बोल्ड हैं बस इसी के मार्क्स हैं, वही मार्क्स मिलेंगे आपको, उसके अलावा कोई काम का नहीं है। आसपास की लैंग्वेज बना के लिख सकते हो। और ये जो स्टेप्स टू ऑटोमेट वाली चीज़ें थी ना, इसमें आप अपनी मर्जी से भी बना के आंसर दे सकते हो, बिल्कुल फालतू कचरा है। इसी से रिलेटेड क्वेश्चन है। बाकी क्वेश्चन मैंने बताया किसी भी टॉपिक के जो नोट्स में पूछ सकता है, ईआरपी क्या है, बेनिफिट्स क्या है, साइबर सिक्योरिटी भी पूछ सकता है, थ्रेट्स भी पूछ सकता है, वो जो भी पूछेगा वो डायरेक्टली नोट्स में से उठा के छाप के आना है। इसी के साथ ये फालतू कचरा चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाता है। ये चैप्टर अपन ने कंप्लीट कर लिया।
और चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया आज, और चैप्टर कंप्लीट हो गया और आपके एफआर का पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट हो गया। ए टू जेड जो भी आपके सिलेबस में था मैंने सब आपको कवर करवा दिया है, कुछ भी अपना पेंडिंग नहीं है, हर एक चीज़ मैंने कवर करा दी है। तो आज आपका एफआर का सिलेबस कंप्लीट है और आप लोगों को बड़ी खुशी हो रही होगी, मुझे भी बहुत खुशी हो रही है कि हमने एफआर जैसे वास्ट सब्जेक्ट को इतने कम टाइम में फटाफट से कंप्लीट किया है। और आप लोग अगर इस लेक्चर तक आ गए हैं तो आप लोगों की भी बहुत शिद्दत है, क्योंकि इस सब्जेक्ट को देखना एक भारी भरकम चीज़ हो जाती है अपने आप में, लेंदी सब्जेक्ट है, वास्ट सब्जेक्ट है। तो अब देखिए अब आगे क्या वर्किंग करनी है, कैसे क्या करना है, क्या आ, कैसे स्ट्रेटेजी रखनी है, कैसे रिवीजन करना है, एग्ज़ाम में प्रेजेंटेशन कैसे करनी होती है, आंसर कैसे फ्रेम करने हैं, कैसे लिखने हैं, ये सब चीज़ें, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। लेकिन आप इस वीडियो में नहीं बताऊँगा, ये वीडियो अपना टॉपिक से रिलेटेड था, ये ख़त्म हो गया। मैं इसके बाद आपको एक गाइडेंस का वीडियो दूंगा जो सिर्फ आप लोगों के लिए होगा, नहीं आपके इसी ड्राइव के अंदर ही रहेगा, आपके पास आएगा। उस वीडियो को ज़रूर से देखना, वो गाइडेंस की तरह लास्ट लेक्चर होगा, मस्ट वॉच, जिसे मैं बोलूँगा एक तरीके से लास्ट वीडियो फॉर गाइडेंस। तो वो आपको देखना ही देखना है, उसको गलती से भी मत छोड़ना। इसके बाद अब वही मैं आपको देने वाला हूँ, तो उस वीडियो में मैं आप लोगों को पूरा बताऊँगा कि क्या क्या आपको फॉलो करनी है, अभी स्ट्रेटेजी रिवीजन कैसे करना है, सब्जेक्ट हैंडल कैसे करना है, क्योंकि अब सबसे अल्टीमेट चीज़ है एग्जाम में मार्क्स लाने हैं, तो मार्क्स कैसे आएंगे, क्या प्रेजेंटेशन करनी है, सब बताया है, पर वापस अब पूरा डिटेल में बताऊंगा आपको कैसे प्लानिंग करनी है सब्जेक्ट की, इतना वास्ट सिलेबस है तो। और जो भी चीज़ें हैं आपके साथ डिस्कस करनी है सब अपन करेंगे। कुछ आपको और बातें बतानी होंगी तो वो भी बता दूंगा। कुछ आपको लगता है कि मुझे अपने बारे में अपने टाइम पे मैंने कैसे क्या पढ़ाई करी थी वो लगता है, तो मैं वो भी आपके साथ शेयर कर दूंगा। आपको मोटिवेशन अगर उससे मिले कि हम लोगों ने किस सिचुएशन में कैसे कैसे क्या पढ़ाई करी थी, आज तक कभी शेयर किया नहीं, तो उसमें मैं आपको वो सब चीज़ें भी शेयर कर दूंगा। उस वीडियो को ज़रूर से देखना, ऐसा नहीं कि कोर्स कंप्लीट हो गया तो उसको ना देखो, वो सबसे इंपॉर्टेंट सेशन होगा, क्योंकि अभी तक सिर्फ आपने लेक्चर सुने हैं, कंटेंट पढ़ा है। अब उस कंटेंट को आप रिवाइज़ कैसे करोगे ताकि एग्जाम में मार्क्स ला सको, वो वही सेशन आपको बताएगा। वो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है, तो उसको ध्यान से सुन लेना, अटेंड जरूर करना, वो आपको वीडियो मिलेगा मस्ट वॉच करके, गाइडेंस वीडियो आपके बैच के अंदर ही, तो वो आप अटेंड कर लीजिएगा। और अभी जो मैंने आपको पढ़ाया है पूरा एफआर आज कंप्लीट हो गया है। अगर आपको एफआर अच्छा लगा हो, मेरा पढ़ाया हुआ समझ में आया हो, तो आप रिव्यू ज़रूर देना, मुझे मैसेज ज़रूर से करना। आप सभी के पास मेरा नंबर है, हर किसी स्टूडेंट को मैंने मेरा नंबर शेयर किया हुआ है, तो आप लोगों को मेल पे मिला होगा। और फिर भी किसी स्टूडेंट के पास अगर नंबर नहीं है तो मैं नंबर वापस दे देता हूँ, जिस पे आपको अगर कोई भी डाउट पूछने हो, ये मेरा पर्सनल नंबर है जो मेरे पास ही रहता है, तो अगर कोई भी आपको डाउट पूछने हो तो आप मुझे इस नंबर पे मैसेज डाल देना। कुछ लोग हिचकिचाते हैं, कुछ स्टूडेंट्स थोड़ा हेजिटेट करते हैं डाउट पूछने से पहले, तो आपको कुछ नहीं सोचना, आप कभी भी मैसेज कर दो। मैं आपकी एज का ही हूँ, कोई ऐसा नहीं है चालीस पचास साल वाला टीचर हूँ। तो दोस्त समझ के, फ्रेंड समझ के आराम से मैसेज करो, डाउट सारे मैं आपके पूरे सॉल्व करता हूँ। मैं कोशिश करता हूँ, कई बार तो एक मिनट में तुरंत ही रिप्लाई चला जाता है, ठीक है। पर बहुत ज़्यादा मैसेजेस हो जाते हैं, दिन के दो तीन हज़ार मैसेजेस हो जाते हैं। आजकल तो ऐसा सीन है कि इतने स्टूडेंट्स हो गए तो दो तीन हज़ार मैसेजेस मेरे पास पर्सनल नंबर पे आ जाते हैं, जिसमें भी मैं आपको बताऊँ क्लास वाले स्टूडेंट्स के तो मैक्सिमम पाँच दस परसेंट डाउट्स होते हैं, बाकी तो अदर स्टूडेंट्स के होते हैं जो कहीं और से पढ़े होते हैं, तो उनके भी अपन करते हैं सॉल्व, तो वो दिक्कत नहीं। आप आप करो मैसेजेस। कहने का मतलब यह है कि जब मैं बाकी लोगों के मेरे पास मैसेजेस आते हैं, उनके जो मेरे से क्लास में नहीं पढ़ते तो अपन उनके सॉल्व करते हैं, तो आप भी आराम से करो। बाकी क्लास वाले स्टूडेंट्स के डाउट्स कम रहते हैं, मुझे पता है, क्योंकि मैं ऑलरेडी मुझे पता है कहाँ डाउट आ सकते हैं, वो आपको ऑलरेडी लिए हुए हैं मैंने। आप मोबाइल नंबर पे कांटेक्ट करो, व्हाट्सएप है तो यहाँ पे, टेलीग्राम है तो भी यहाँ पे, व्हाट्सएप टेलीग्राम का ये नंबर है। और इंस्टाग्राम पे कनेक्ट करना है तो आप वहाँ पे भी कनेक्ट कर सकते हो, A I R one C A Ajay, आप यहाँ पे भी कनेक्ट कर सकते हो मुझसे। तो वहाँ पे भी आपको कुछ पूछना है, कनेक्ट होना है तो वहाँ पे भी कनेक्ट हो सकते हो। जहाँ पे आपको कंफर्टेबल हो वहाँ आप मेरे से कनेक्ट कर लेना और डाउट मैसेज वगैरह पूछ लेना, जो भी गाइडेंस चाहिए हो वो भी बताऊँगा। बाकी गाइडेंस वीडियो सभी के लिए तो आएगा ही। और रिव्यू ज़रूर देना आपको कैसी लगी क्लासेस, क्योंकि आपका जो मैसेज है वही आ, हमें बताता है कि हम किस पोजीशन पे हैं, हमें क्या और इम्प्रूव करना है। अगर कुछ बुरा लगा हो, कुछ गलत लगा हो तो वो भी बताना। और क्लासेस के दौरान अगर मैंने कुछ बोले हों ऐसी चीज़ें, मतलब मैं कई बार डांट भी देता हूँ, कुछ चीज़ें बोल भी देता हूँ, किसी को बुरा लगा हो, कोई मेरी बातों से हर्ट हुआ हो तो उसके लिए मैं क्षमा माँगता हूँ आप लोगों से दिल से, किसी को अगर बुरा लगा हो, क्योंकि ऐसा कोई इंटेंशन होता नहीं है। बस ये है कि अपन जब क्लास में पढ़ाते हैं तो वो बोल दिया जाता है कुछ बातें, तो अगर कभी किसी को बुरा लगा हो तो उसके लिए मैं माफ़ी भी चाहूँगा। और बाकी रिव्यू ज़रूर से शेयर करना, और अगर क्लासेस अच्छी लगी हो तो ज़रूर बताना, और अपने जूनियर्स को भी रिकमेंड कर देना, क्योंकि हम लोगों के लिए और कोई प्रमोशन का कुछ भी सोर्स नहीं होता है, आप लोग ही हो। अगर आप अपने जूनियर्स को रिकमेंड करोगे तो फिर वो आगे रिकमेंड करेंगे और ऐसे ही हमारा भी काम चलता रहेगा, ठीक है। और हम लोग भी आप लोगों के लिए पूरी मेहनत करते रहेंगे। जो भी आपको टिल एग्ज़ाम्स सपोर्ट चाहिए, हर सपोर्ट मिलेगा आपको। एग्ज़ाम्स तक कभी भी आप कनेक्ट कर सकते हो। और हमारा स्टाफ भी आपको टाइम टू टाइम कांटेक्ट करता है। हमारा एक स्टाफ हमने बैठाया हुआ है जो आपको कॉल करता रहता है, आपसे पूछता है कि आपके परफॉर्मेंस, आपके पढ़ाई कैसे चल रही है, कोई दिक्कत आ रही है नहीं आ रही, तो आप कॉल अटेंड कर लिया करो। हमारा स्टाफ कभी भी प्रमोशन के लिए कॉल नहीं करेगा, ये मैं आपको बता दूँ। हमारी टीम की तरफ से अगर कॉल आया तो कभी वो ये नहीं बोलेंगे कि ये चीज़ आ रही है, ये ख़रीद लो, वो ख़रीद लो। हमारी तरफ से कभी भी ऐसा नहीं होता है, कभी भी ऐसा मैसेज नहीं आएगा, कभी भी कॉल नहीं आएगा। सिर्फ आपको गाइडेंस के लिए कॉल आएगा। तो हमारी तरफ से कॉल आए तो ऐसा मत सोचना कि प्रमोशन के लिए आ रहा है, आप उठा लेना, वो गाइड ही करेंगे। वो हमारी तरफ से हम हर बच्चे को करवाते हैं, क्योंकि हमें पता है कुछ बच्चे हमें मैसेज करने से ऐसा डरते हैं, पता नहीं क्या डरते हैं। अरे आप लोगों जैसा ही हूँ मैं, क्लास में ज़रूर थोड़ा स्ट्रिक्ट होकर पढ़ाना पड़ता है, फोकस करके, वरना बैच जो ड्यूरेशन दिया उससे पता नहीं कितना खिंच जाए। बाकी मैं भी नॉर्मल इंसान ही हूँ, आराम से मैसेज करो। बाकी डिटेल में और बातें अपन करेंगे गाइडेंस वाले वीडियो में, उसमें आपके साथ बहुत सारी बातें करेंगे, सब मैं आपको समझाऊंगा बताऊंगा, कोई दिक्कत वाली आपको बात नहीं है, पूरा अच्छे से समझेंगे, अच्छे से बातें करेंगे अपन लोग। और आप लोग तब तक पढ़िए और कोई भी दिक्कत हो मुझे मैसेज करिए और रिव्यू ज़रूर देना। मैं रिक्वेस्ट करता हूँ आप लोगों से, रिक्वेस्ट तो है ये मेरी, आपने पूरा बैच कंप्लीट किया है, बहुत बच्चे करते हैं बीच में भी, बैच के बीच में भी, पर अब बैच कंप्लीट हो गया तो ये मेरी रिक्वेस्ट है आप सभी से, जितने भी स्टूडेंट्स हैं, आप लोग शायद इस अटैम्प्ट के लिए भी टेन थाउजेंड से ऊपर पंद्रह हज़ार के लगभग ही है शायद बच्चों क्लासेस देख रहे हैं एफ आर की मेरी, आ, जो रेगुलर बैच परचेज़ करके। तो आप लोग फिर रिव्यू दोगे तो अच्छा लगेगा। और मान लो आप पंद्रह हज़ार बच्चे हो तो आप पंद्रह हज़ार में से दस हज़ार बच्चे तो रिव्यू दे ही सकते हो ना। तो अब दस हज़ार बच्चों के अब मैं रिव्यू डालूंगा तो सोचो कितना अच्छा लगेगा मुझे, मुझे भी अच्छा लगेगा, आपको भी अच्छा लगेगा कि आपकी फैकल्टी के ठीक है रिव्यू जा रहे हैं मार्केट में। ठीक है, अगर बुरा लग रहा है, कुछ गलत लगा है, कुछ समझ नहीं आया तो वो भी ज़रूर मुझे बताना, मैं उस पर भी पूरा इम्प्रूव करने की पूरी कोशिश करूँगा। हमारी कोशिश यही रहती है जितना हम इम्प्रूव कर सकें। मैंने आपको नोट्स भी ऐसे ही बना के दिए हैं जिसमें मैंने आपको पूरा डिटेल्ड कंटेंट इस तरीके से दे दूँ समराइज्ड वे में कि आपको कभी एग्जाम में दिक्कत ही ना आए। और रिवीजन वीडियोस पूरे यूट्यूब पे मैं अवेलेबल कराता हूँ, यूट्यूब पे अपलोडेड है, वहाँ से अब आप कंटेंट रिवाइज करते जाना, फिर नोट्स पढ़ना, फिर QUESTION BANK से। फिर भी डाउट आता है फिर मुझे मैसेज करो। कनेक्ट होने के लिए व्हाट्सएप, टेलीग्राम और ये मेरी इंस्टा आईडी है, आप कहीं पे भी कनेक्ट हो सकते हो। तो आज के लिए बस इतना ही है। Thank you so much, Radhe Radhe.